Hello hello hello, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल। ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो प्लीज थम्स अप कर दीजिए बेटा। ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो प्लीज थम्स अप कर दीजिए। Hello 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 hello, क्या हाल चाल रामलाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल। ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो प्लीज थम्स अप कर दीजिए, प्लीज थम्स अप कर दीजिए, प्लीज थम्स अप कर दीजिए। आज कोई चार किलो भात खा के तो नहीं आए हैं? चालीस रोटी और तीस किलो भात खा के आ जाते हो यहाँ के, बोलते हो सर नींद लग रहा है और दो घंटे बाद भूख भी लग रहा है। ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो फटाफट थम्स अप कर दीजिए। हेलो हेलो हेलो, आप सभी बच्चों को एमआर का बहुत बहुत नमस्कार। स्वागत है Competition Wallah की यूट्यूब चैनल पे, जिसमें हम UMEED 2.0 के सेक्शन में आज पढ़ने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास का second chapter electric potential and capacitance. तो साहब वैसे तो आपका मैग्नेटिज्म एंड मैटर अगला लेक्चर होगा, आप मैग्नेटिज्म एंड मैटर पे पहुंच गए हैं। उसके बाद ऑप्टिक्स, मॉडर्न फिजिक्स और सेमीकंडक्टर का सेक्शन ही आपका बचता है। लेकिन मेरे पाँव में चोट लगने की वजह से और फिर थोड़ा सा फीवर हो गया था मुझे बहुत ज़्यादा, इसलिए इस लेक्चर में थोड़ा डिले हुआ। कोई बात नहीं, चलिए स्टार्ट करते हैं finally electric potential and capacitance का ये खूबसूरत लेक्चर, जिसमें बहुत अच्छे तरीके से डिटेल्ड में आपको हम कंसेप्ट समझाएंगे। कोई भी ऐसा कंसेप्ट नहीं होगा जिस पे हम आपको सवाल नहीं कराएंगे। सारे कंसेप्ट पे, सारे थ्योरम पे, सारे फॉर्मूले पे आपको सवाल भी कराया जाएगा with 100% PYQ। Previous year question जितने भी होंगे वो सारे आपको कराए जाएंगे। ठीक है बेटा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर में जो हमारा गोल होगा, जो हमारा मैप है जिसके थ्रू हम आगे बढ़ेंगे, वो आपको समझाते हैं। सबसे पहले बात करेंगे बेटा ELECTRIC POTENTIAL के कंसेप्ट को समझेंगे और उस पर लगभग लगभग 40 क्वेश्चन करेंगे इंक्लूडिंग पीवाईक्यू, इंक्लूडिंग पीवाईक्यू। उसके बाद हम ELECTRIC POTENTIAL एनर्जी के कंसेप्ट को समझेंगे और कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी के बहुत सारे सवाल बनते हैं, सिस्टम के पोटेंशियल एनर्जी लिखने के बहुत सारे सवाल बनते हैं, ये सब कुछ हम करेंगे इंक्लूडिंग पीवाईक्यू प्लस पीवाईक्यू। उसके बाद बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स ऑफ कंडक्टर, कंडक्टर की कुछ इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रोस्टैटिक कंडीशन होती है, उसके कुछ थ्योरम होते हैं, वो सारी चीज हम समझेंगे। इलेक्ट्रोस्टैटिक कंडक्टर्स के कंसेप्ट को हम समझेंगे। उसके बाद Equipotential Surface के कंसेप्ट को समझेंगे और उस पर कुछ न्यूमेरिकल करेंगे। उसके बाद हम आएंगे फाइनल डेस्टिनेशन, फाइनल टॉपिक, और आप यूं कहें कि कंप्लीट ट्वेल्थ नहीं, कंप्लीट फिजिक्स में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है neet पॉइंट ऑफ व्यू से CAPACITANCE का। तो सारे टाइप के हम CAPACITANCE समझेंगे। CAPACITANCE Parallel प्लेट का, स्फेरिकल Capacitor का, Cylindrical Capacitor का, कॉम्बिनेशन ऑफ Capacitor होते हैं दो स्फीयर के कॉम्बिनेशन से, वो समझेंगे। उसके बाद बेटा Capacitor पे बेस्ड हम सर्किट समझेंगे, series and parallel combination of Capacitor समझेंगे, उस पे सवाल करेंगे। इफेक्ट ऑफ डायलेक्ट्रिक समझेंगे कि Capacitor पर डायलेक्ट्रिक का क्या इफेक्ट होता है। डायलेक्ट्रिक डालने के तरीके भी अलग होते हैं, सीरीज में डायलेक्ट्रिक डालते हैं, पैरेलल डायलेक्ट्रिक डालते हैं। क्वेश्चन ऑन सी इक्विवेलेंट अलग से करेंगे। टोटल 70 से ज्यादा सवाल इस पे करेंगे विथ PYQ, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन की जहां तक बात है, मैं कोशिश करूंगा कि किसी चीज पे ज्यादा ना रुके, थोड़ा सा रफ्तार बनाए रहें, लेकिन जल्दीबाजी भी ना करें, चीजें आपको समझ आए और बहुत अच्छे से सारे सवाल हम आपको करा दें। तो लेक्चर का ड्यूरेशन <clears throat> फाइव आवर तो होगा, ठीक है ना बेटा। अब अपन कोशिश करेंगे five hour plus minus something, clear है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेटा हम समझते हैं कि इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड हम पढ़ चुके हैं। इलेक्ट्रोस्टैट का पहला section electric charge and field हम पढ़ चुके हैं। इसमें स्पेशली आपने क्या पढ़ा था सर? चार्ज के बारे में पढ़ा था, उसके बाद इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स समझा था और ELECTROSTATIC FIELD समझा था, ठीक है साहब। Electrostatic force and electrostatic field आपने समझा था, बहुत अच्छी बात है, अच्छी बात है। तो अब एक नया चैप्टर ELECTROSTATIC POTENTIAL की क्या जरूरत पड़ी, ELECTRIC POTENTIAL ENERGY, ELECTRIC POTENTIAL की क्या जरूरत पड़ी। तो देखो बेटा, हर सिक्के का दो पहलू होता है, हर सिक्के का दो पहलू होता है। अगर तुम एक पहलू देख के काम चलाना चाहते हो तो तुम्हारा फिजिक्स में काम चल जाएगा, लेकिन यहां पर, यहां पर मेरे कहने का मतलब यह है, समझना थोड़ा सा, कि फिजिक्स में किसी भी फेनोमेना को एक्सप्लेन करने के दो मेथड होते हैं। दो मेथड होते हैं किसी भी फेनोमेना को एक्सप्लेन करने के दो मेथड होते हैं। कौन कौन से दो मेथड होते हैं? Force method slash field method, मतलब ये एक ही मेथड है। फोर्स या फील्ड मेथड से एक्सप्लेन करो। अरे भाई फोर्स ही फील्ड है, किसी क्यू चार्ज पे फोर्स लगता है तो फोर्स है, एक कूलम पे फोर्स लगता है वो फील्ड है। और इसका दूसरा मेथड है Potential Energy और पोटेंशियल, Potential Energy और पोटेंशियल।
मान लो कि मैं मार्कर को यहां से छोड़ रहा हूं तो मार्कर फ्री फॉल करता हुआ नीचे गया। एक छोटा सा सवाल बेटा, समझने की कोशिश करना कंसेप्ट। अगर मैं यहां पे मार्कर को छोड़ दूं तो मार्कर नीचे गया, अब इसको कैसे एक्सप्लेन करोगे कि मार्कर नीचे क्यों गया? सुनना अच्छे से, ये तुम्हें समझ आएगा कि फिजिक्स का ये इतिहास रहा है, यही तो परंपरा है, और उस परंपरा को हम कैसे तोड़ सकते हैं। कौन सा इतिहास, कैसा परंपरा? किसी भी फिनोमेना को दो तरीके से एक्सप्लेन करने की इतिहास, किसी भी फिनोमेना को दो तरीके से एक्सप्लेन करने, समझने का इतिहास। जैसे मार्कर मैं यहां से छोड़ता हूं तो पहला एक्सप्लेनेशन आप नाइन्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि सर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा, sorry sorry I am sorry, gravitational force लगेगा, इसको नीचे खींच लेगा। पहला एक्सप्लेनेशन तो यही है ना कि अगर मार्कर को मैं छोड़ूंगा, इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा और इसको नीचे खींच लेगा, तो फोर्स मेथड हो गया। दूसरा पता है क्या है कि सर इसको यहां से छोड़ोगे ना तो इसमें ना एक एनर्जी स्टोर है, कौन सा? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। और जब छोड़ोगे ना तो ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करके नीचे आएगा और काइनेटिक एनर्जी बढ़ाएगा। मतलब पोटेंशियल डिक्रीज करके काइनेटिक बढ़ा रहा है, और कोई भी बॉडी नेचुरली अपनी पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करना चाहती है। और जब आप पोटेंशियल एनर्जी से एक्सप्लेन कर रहे होंगे तो आपको फोर्स घुसाने की जरूरत नहीं है, आपको फोर्स उसमें घुसाने की जरूरत नहीं है। हंड्रेड परसेंट ये बात क्लियर हुआ कि नहीं हुआ पिक्चर बताओ कि अगर मैं इस मार्कर को यहां से छोड़ दूं, तुम कहोगे इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे लगा और ग्रेविटेशनल फोर्स इसको खींच के ले आया, तो पक्की बात है तू यहां पे खड़ा रहेगा, मैं पीछे से एक लात मारूंगा खींच के, तो क्या होगा? आगे गिर जाओगे मुंह के बल। हाँ, तो यहां पे मार्कर है, ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे लगा, ये गिर गया, एक मेथड हो गया। दूसरा मेथड क्या होता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स लगने से ये डिस्प्लेसमेंट हुआ और फोर्स लगा तो वर्क हुआ, और उस वर्क की वजह से इसकी पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज हुई। तो हम कहते हैं कि जितना वर्क हुआ उसके निगेटिव वैल्यू को चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी नाम दे देते हैं, और कहते हैं कि पोटेंशियल कम हुआ, पोटेंशियल कम हुआ इसलिए काइनेटिक एनर्जी बढ़ गया, इसलिए वो नीचे आ रहा है। यहां पे फोर्स लगा तो फोर्स से एक्सेलरेशन डेवलप हुआ तो उसकी स्पीड बढ़ी तो उसकी काइनेटिक एनर्जी आ गई। चार्ज में भी यही लगता है, सेम लगता है चार्ज में। चार्ज में क्या होता है कि मान लीजिए, मान लीजिए, पहले एक मिनट रुकिएगा, मान लीजिए, मान लीजिए बेटा, मान लीजिए कि ये पॉइंट है ए, और ए पॉइंट से किसी क्यू चार्ज को धीरे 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 उठा के अगर मैं बी पे रखता हूं तो मुझे वर्क करना पड़ेगा क्या? एक्सटर्नल एजेंट को कुछ वर्क करना पड़ेगा क्या? हां या ना? तो आपका जवाब होना चाहिए सर बता नहीं सकते हैं, एक्सटर्नल एजेंट को वर्क करना पड़ भी सकता है या नहीं भी पड़ सकता है। क्यों?
अगर मेरी बात सुनिएगा, अगर यहां पे कोई भी ELECTRIC Field नहीं है, ELECTRIC Field है ही नहीं, और मैं किसी क्यू चार्ज को लेके घूम रहा हूं, आओ चलो क्यू चार्ज को लेके घूम रहा है, मान लो ये क्यू चार्ज है, यहां ले ले ले, ये क्यू चार्ज है, ये ये मार्कर पे ये ये बॉडी क्यू चार्ज है। अब मैं यहां से क्यू चार्ज उठाया, समझना बेटा कंसेप्ट, यहां से क्यू चार्ज उठाया, लेके जा रहा हूं, लेके जा रहा हूं, तो क्या मुझे वर्क करना पड़ेगा? जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। क्यू चार्ज को उठा के लेके चलो, हमेशा एक्सटर्नल एजेंट को वर्क करना पड़े यह जरूरी नहीं है। क्यों वर्क करना पड़ेगा? आसपास में कुछ है ही नहीं, एनवायरनमेंट में कोई एक्सटर्नल ELECTRIC Field नहीं है, तो बिना किसी एक्सटर्नल ELECTRIC Field के, बिना किसी एक्सटर्नल फील्ड के अगर मैं किसी चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाऊंगा, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाऊंगा, तो मुझे कोई वर्क नहीं करना। तो यहां पे ये जो एक्सटर्नल एजेंट वर्क कर रहा है क्यू चार्ज को ले जाने में, वो ELECTRIC Field के अगेंस्ट कर रहा है। ये वर्क किसके अगेंस्ट हुआ है? अगेंस्ट, अगेंस्ट Electrostatic Field. ये याद रखना, ऐसे नहीं कि एक्सटर्नल एजेंट का work per unit charge change in potential होता है, ऐसे नहीं, ये वर्क अगेंस्ट Electrostatic Field हुआ है। तो Electrostatic Field इसमें है प्रेजेंट, उसके प्रेजेंस में धीरे धीरे इस चार्ज को उठा के उठा के उठा के उठा के यहां रख रहा हूं धीरे धीरे। मतलब एक और कंडीशन है कि डेल्टा के ही क्या होना चाहिए, जीरो। बिना ये दोनों बातें बताए मास्टर सीधा बता देता है, मास्टर सीधा बता देता है कि एक चार्ज को यहां से उठाया, यहां रख दिया, तो उस चार्ज को ले जाने में जितना वर्क डन होगा उसको क्यू से डिवाइड कर देंगे, तो work done in bringing unit charge from A to B, unit charge कैसे हो गया? क्योंकि क्यू से डिवाइड कर दिया, is equal to change in potential energy. लेकिन ये एक्सटर्नल एजेंट ने जो वर्क किया है क्यू को ले जाने में, उसको क्यू से डिवाइड करके पर यूनिट वर्क जो आपने निकाला है, पर यूनिट वर्क जो आपने निकाला है, ये एक्सटर्नल ELECTRIC Field के अगेंस्ट वर्क हुआ है और स्पेशल कंडीशन काइनेटिक एनर्जी जीरो है, धीरे धीरे आप ले गए हैं, तभी ये फॉर्मूला सही है, तभी ये फॉर्मूला सही है। तो याद रखिएगा, चेंज इन पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है फाइनल पॉइंट का पोटेंशियल माइनस इनिशियल पॉइंट का potential is equal to work done by external agent from A to B बटा क्यू। क्यू को क्यू डिवाइड कर रहे हैं क्योंकि एक यूनिट कुलम को एक पॉइंट से दो पॉइंट तक ले जाने में, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में जो वर्क डन होता है, एक कुलम को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में जो वर्क डन होता है उसी को हम चेंज इन पोटेंशियल कहते हैं। तो work done is equal to क्या लिख सकते हैं? Work done is equal to लिख सकते हैं, एक्सटर्नल का work done is equal to लिख सकते हैं Q into delta V, Q into delta V, ये आएगा Q into delta V। Sir एक बात बताओ, एक्सटर्नल एजेंट के वर्क डन को हम चेंज इन पोटेंशियल भी लिख सकते हैं क्या? हाँ, हमेशा नहीं। Change in potential external agent के लिए डिफाइंड नहीं होता है। चेंज इन पोटेंशियल तब डिफाइंड होता है जब external agent against conservative force लग रहा हो और change in kinetic energy zero हो, तो आप ये लिख सकते हैं। तो बेटा ये बहुत ही खूबसूरत फॉर्मूला है जो आपको क्या होना चाहिए, रटा हुआ होना चाहिए। क्या होना चाहिए? रटा हुआ होना चाहिए। यहां से एक और बहुत सुंदर सा रिलेशन निकलेगा, डेल्टा वी क्यू बराबर डेल्टा यू है, तो डेल्टा वी बराबर क्या लिख सकते हैं? डेल्टा वी बराबर लिख सकते हैं डेल्टा यू बाई क्यू। तो change in potential is equal to, देखिएगा ध्यान से, change in potential, change in potential is equal to total change in potential energy per unit charge, total change in potential energy per unit charge, ठीक है। तो डेल्टा वी का यूनिट क्या हो जाएगा? Joule per coulomb. Change in potential का यूनिट क्या हो जाएगा? जूल पर कूलम। क्या यह बात आपको समझ आई? क्या यह बात बहुत अच्छे तरीके से आपको फील हुआ बेटा? फील हुआ? बताओ चेंज इन पोटेंशियल क्या होता है? चेंज इन पोटेंशियल होता है एक्सटर्नल का work done per unit charge. तो क्यू को इधर ले जाएंगे तो Q delta V is equal to external का work done, Q delta V is equal to external का वर्क डन। सर क्या यहां पे ELECTRIC Field भी था? हाँ। तो सर वो भी कुछ वर्क करेगा? हाँ। तो सर उसके रिलेशन को आपने कहीं लिखा ही नहीं है, आप लिखिए, किसने मना किया, आप लिखिए। अब बताइए अगर कंजर्वेटिव फॉर वर्क करे तो वर्क एनर्जी पावर ग्रेविटेशन से आपको समझाते आ रहे हैं कि अगर कंजर्वेटिव फोर्स इलेक्ट्रिक फोर्स का वर्क हो तो इलेक्ट्रिक फोर्स के वर्क के negative value per unit charge को हम कहते हैं change in potential, divided by ये क्या हो जाएगा, negative work done by conservative force को हम क्या कहते हैं, delta U, change in potential energy बटा क्यू, ये रिलेशन होगा। तो याद रखना अगर कंजर्वेटिव फोर्स का वर्क डन हो तो निगेटिव वर्क डन बराबर होता है change in potential energy. Q से डिवाइड कर दिया तो पर यूनिट वर्क डन बराबर चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी होगा। ये हमेशा सही है, ये एक्चुअल में हमेशा सही है, ऑलवेज वैलिड, क्योंकि कंजर्वेटिव फोर्स के लिए पोटेंशियल एनर्जी डिफाइंड होता है। लेकिन ये तब सही है जब चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या हो, जीरो हो। बताओ, देखो ये बहुत ही माइक्रोस्कोपिक कंसेप्ट है। 99% बच्चे को इसमें कंफ्यूजन होता है कि सर कहीं माइनस आ रहा है, कहीं माइनस नहीं आ रहा है, सर कैसे समझे इसको। बेटा यहां पे माइनस इसलिए आ रहा है क्योंकि कंजर्वेटिव फोर्स है और यहां पे कोई कंडीशन नहीं लगता, ये हमेशा सही है, ये हमेशा सही है। यहां पे कंडीशन लगता है कि change in kinetic energy zero होना चाहिए और एक्सटर्नल फोर्स जो लग रहा है वो कंजर्वेटिव फोर्स के अगेंस्ट लग रहा होगा, अपने आप नहीं कि कहीं एक्सटर्नल लगा के पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन होगा, अपने आप नहीं, इस कंडीशन के साथ। फटाफट आग लगा दो कमेंट बॉक्स में अगर ये कंसेप्ट तुम्हें समझ आया तो, ये कंसेप्ट तुम्हें समझ आया तो। डायरेक्ट फॉर्मूला लिख के मैं नहीं जाना चाहता था, मैं इस तरीके से आपको समझाना चाहता था, विजुअलाइज कराना चाहता था कि आपको भविष्य में कहीं कोई कंफ्यूजन ना हो। अब सुनना, अब सुनना, अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से। ये वर्क एनर्जी थ्योरम सारे फिजिक्स के थ्योरम का बाप होता है, इसका कोई वायलेशन नहीं है, कोई स्पेशल कंडीशन नहीं है, ये हमेशा वैलिड होता है, ये बाप है बाप। Work done by all the forces is equal to change in kinetic energy, चाहे कंजर्वेटिव फोर्स हो या नॉन कंजर्वेटिव फोर्स हो। क्लियर है? ये आपका कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ये हमेशा वैलिड नहीं है। Only valid, only valid when, when work done by non conservative force is zero. तब आप कहते हैं initial kinetic plus initial potential is equal to kinetic plus potential. यहां पे जब नॉन कंजर्वेटिव एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा होगा, एक्सटर्नल फोर्स जीरो होगा, एक्सटर्नल फोर्स का वर्क डन जीरो होगा, I am sorry, external force का वर्क डन जीरो होगा, तब आप ये थ्योरम लगाते हैं। अच्छा सर ये कब लगाते हैं? Work done by conservative force is equal to minus change in potential energy, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं negative work done by conservative force या electric force change in potential energy. अरे भाई साहब इस माइनस को यहां लगाओ या यहां लगाओ, बात बराबर है, ये हमेशा वैलिड है। अभी अभी यही तो समझा है मैंने, यही चीज तो समझा है कि negative work done by the conservative force change in potential energy होता है, यही तो समझा है। देखो negative work done by, negative work done by the conservative force change in potential होता है, ये तो क्यू क्यू दोनों तरफ डिवाइडेड है। क्लियर है? ये वाला कब वैलिड होता है? देखो work done by non conservative force को हम डेल्टा यू लिख सकते हैं, जैसे यहां पे लिखा है, मैंने लिखा है, देखो ना, work done by conservative force को, <clears throat> work done by conservative force को हमने डेल्टा यू लिखा तो है, sorry sorry work done by external force, non conservative force को हमने डेल्टा यू लिखा है। देखो work done by non conservative force, external force delta U लिखा है, क्या हमेशा सही है? नहीं। इसका कंडीशन है जब काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट हो और <clears throat> non conservative force, non conservative force acting against, acting against, against conservative force. समझ आया? समझ आया ये बात? चलिए आगे बढ़ते हैं और एक सवाल करते हैं। सवाल को ध्यान से पढ़ना, क्योंकि इस सवाल में मैंने तुम्हें फंसाने की कोशिश की है, इस सवाल में मैंने तुम्हें फंसाने की कोशिश की है। सारा कंसेप्ट जानते हुए भी तुम गलत कर सकते हो, सारा कंसेप्ट जानते हुए तुम गलत कर सकते हो। करके दिखाओ, करके दिखाओ। अब सवाल की बारी, धुआंधार सवाल करेंगे एकदम, आग नहीं लगा दिया तो देखना, धुआंधार सवाल करेंगे। वर्क टन नहीं, टन नहीं, टन नहीं, अरे भाई साहब डन डन डन, <laughs> टन नहीं, done. Work done in bringing six coulomb, कितना कुलम चार्ज है? Six coulomb charge from B to A is eighty joule. Then find potential of A if, if potential at B is minus sixty volt. करो करो करो, करके दिखाओ, करके दिखाओ। हाँ ये कौन है? आओ कभी हवेली पे। हाँ बेटा, तुम्हारे जैसे ही लोग हैं जो बाद में ऐसा कहते हैं कि सुना है वो ट्यूशन पढ़ाने लगी है, सुना है वो ट्यूशन पढ़ाने लगी है और मेरे नाम के बच्चों को मुर्गा बना के मारने लगी है। सुना है वो ट्यूशन पढ़ाने लगी है और मेरे नाम के बच्चे को मुर्गा बना के मारने लगी है। तुम जैसे लोगों का यही हालत होता है। चलो देखो इधर, तो यहां पे मैंने चेंज क्या किया कि बी से ए लेके जा रहा, कहां लेके जा रहा? बी से। और जब सवाल में सिंपल वर्क डन लिखा हो तो एक्सटर्नल का वर्क होता है। इसमें एक्सटर्नल का ही नहीं लिखा, लेकिन सिंपल वर्क होता है तो उसको एक्सटर्नल ही मानते हैं। तो work done by external is equal to Q delta V होता है। क्या होता है? क्यू डेल्टा वी होता है। वर्क डन बाय एक्सटर्नल क्या है? <clears throat> 80। क्यू कितना है? Six joule, sorry six coulomb, चार सिक्स कूलम। फाइनल पोटेंशियल किसका लोगे? ए का, V A minus V B. ये <clears throat> 80 है और ये 6 है, तो ये हो जाएगा तुम्हारा 40, ये हो गया 3, तो ये हो गया 40 by three is equal to, हमें ए का पोटेंशियल चाहिए, रहने देते हैं वी ए, माइनस बी का पोटेंशियल 60 वोल्ट दिया है तो माइनस 60, तो ये हो जाएगा तुम्हारा प्लस 60, इधर ले जाओगे तो ये माइनस 60 हो जाएगा, तो वी ए बराबर 40 by three minus sixty, forty by three minus sixty. अब इसका एलसीएम लो, तो ये तुम्हारा आ रहा 180 माइनस 40, तो माइनस one forty by three joule. कितने लोगों का सही है? हाँ माइनस पचास, वाह माइनस पचास आ रहा क्या? नहीं पचास तो नहीं आ रहा। और निगेटिव वन फोर्टी बाई थ्री है, दो सौ बीस बटा तीन, बहुत बढ़िया, आग लगा दिस, बहुत बढ़िया। हर तरह का जवाब दे देना। देख ले कुछ डेटा छूट रहा हो वो भी बता दे। रामलाल, पहली बात तो निगेटिव आएगा, निगेटिव आ रहा भाई, सब सॉल्व किया तुम्हारे सामने। जानबूझ के मैंने क्या किया, फ्रॉम बी टू ए ले लिया, इनिशियल पॉइंट बी और फाइनल पॉइंट ए। हमेशा याद रखना ये चेंज फाइनल माइनस इनिशियल होता है, तो वी ए माइनस वी बी होगा। क्लियर है? क्लियर है? माइनस वन फोर्टी बाई थ्री समझ में आ गया। कोई भी गलती कहीं हो रहा है तो उसको सुधार लीजिए और आगे बढ़िए। सुनिए अब, तो अभी तक हमने क्या डिफाइन किया? हमने डिफाइन किया change in potential. Change in potential क्या होता है सर? चेंज इन पोटेंशियल होता है work done by external agent from A to B, मतलब initial to final divided by initial A है फाइनल बी है, पर यूनिट चार्ज। अब अगर हमें पोटेंशियल डिफाइन करना है तो सबसे पहले यह समझिए कि पोटेंशियल वर्क के टर्म्स में डिवाइड कर रहे हैं, डिफाइन कर रहे हैं आप। पोटेंशियल किसके टर्म्स में डिफाइन कर रहे हैं? वर्क के टर्म्स में। और क्या किसी एक पॉइंट पे वर्क डिफाइंड होता है? सदियों से बच्चे पूछते आ रहे हैं, सदियों से पूछते आ रहे हैं कि sir potential at a point is not a physical quantity क्यों बोलते हैं? और ऐसा क्यों कहते हैं कि पोटेंशियल कोई फिजिकल क्वांटिटी नहीं होता है? क्योंकि पोटेंशियल जो यहां तुम डिफाइन कर रहे हो वो वर्क के टर्म्स में डिफाइन कर रहे हो। और क्या किसी एक पॉइंट पे वर्क डिफाइन कर सकते हो? एक ही पॉइंट पर सोच के बताओ, क्या एक ही पॉइंट पे वर्क डिफाइन कर सकते हो? नहीं। वर्क कैसे डिफाइंड होता है? जब किसी एक पॉइंट से दो पॉइंट दूसरे पॉइंट तक आप डिस्प्लेस करते हो, चार्ज को लेके जाते हो। तुम बोलो मैं चार्ज को यहां रख रहा हूं, अब वर्क बताओ। अब रख रहे हो तो काहे का वर्क? रखे रहो, रखे रहना, साथ ले जाना जब जाओगे। हम चार्ज को यही रखेंगे, वर्क बताओ। हम चार्ज को कहीं नहीं ले जाएंगे, वर्क बताओ। हम चार्ज को कहीं नहीं ले जाएंगे, वर्क बताओ। ना बता पाएंगे भैया, होगा ही नहीं, वर्क डिफाइंड ही नहीं होगा। जब वर्क डिफाइंड नहीं होगा तो डेल्टा we define नहीं होगा, मतलब पोटेंशियल डिफाइंड नहीं होगा। वर्क हमेशा एक पॉइंट पर डिफाइन नहीं होता तो पोटेंशियल भी एक पॉइंट पर डिफाइन नहीं होता। यहां पे वर्क दो पॉइंट के बीच डिफाइन होता है, इसलिए पोटेंशियल दो पॉइंट के बीच डिफाइंड होता है। क्या सुंदर डेफिनेशन बताया, क्या सुंदर कंसेप्ट बताया कि हम कहते हैं electric potential is not a physical quantity, not defined at a point. क्यों कहते हैं? और किसी एक पॉइंट पे ELECTRIC POTENTIAL की वैल्यू फिक्स नहीं होती है, वो रेफरेंस पे डिपेंड करती है। हम क्यों कहते हैं डिपेंड्स ऑन रेफरेंस? हम किसी एक पॉइंट पे डिफाइन क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि पोटेंशियल वर्क के टर्म्स में डिफाइंड होती है और वर्क एक पॉइंट पे डिफाइन नहीं होता। ठीक है साहब, अब यहां पे मान लो कि किसी एक पॉइंट पे मुझे डिफाइन करना है, ये final point B minus V है, तो हम कहते हैं कि हम इंफिनिटी से ला रहे हैं। At, at a, at A is infinity. हम कहते हैं कि चार्ज को हम इंफिनिटी से उठा के ला रहे हैं। कहां से उठा के ला रहे हैं? इंफिनिटी से। और इंफिनिटी बहुत दूर है, इसलिए वहां का पोटेंशियल हम जीरो मान लेते हैं। तो यहां से उठा के जब हम यहां लाएंगे किसी पॉइंट तक, तो फाइनल पॉइंट हो गया तुम्हारा बी, इनिशियल पॉइंट हो गया इंफिनिटी, बराबर work done by external agent from infinity to point B per unit charge. और इंफिनिटी पे पोटेंशियल हम जीरो मान लेते हैं, इंफिनिटी पे पोटेंशियल हम क्या मान लेते हैं? जीरो मान लेते हैं। तो इसीलिए यहां का पोटेंशियल जीरो हो गया, तो किसी बी पॉइंट का पोटेंशियल आ गया work done from infinity to B point per unit charge. इसी को अगर लैंग्वेज में लिखोगे तो क्या कहोगे? अगर इसी को लैंग्वेज में लिखोगे, भाषा में लिखोगे तो क्या कहोगे इस स्टेटमेंट को? बोलोगे work done in bringing unit charge, क्योंकि क्यू से डिवाइड किया है, work done in bringing unit charge from infinity to point B is a potential of point B. Work done in bringing unit positive charge slowly, external में जरूरी है slowly, from infinity to the point is called electric potential at that point. It's called electric potential at that point. It's called electric potential at that point. अच्छा सर, अगर मान लो कि इस फील्ड में कोई Electric Field नहीं था और कोई एक्सटर्नल एजेंट चार्ज को ले आया, तो Electric Field नहीं था और फिर किसी क्यू चार्ज को लेके घूमोगे तो उसमें वर्क तो जीरो आएगा, वर्क डन होगा ही नहीं, तो उस फील्ड में पोटेंशियल जैसी कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करेगी। मतलब यहां भी वर्क जो ये हुआ है वो कंजर्वेटिव फील्ड के अगेंस्ट हुआ है। अच्छा, तो negative work done by electric force in bringing unit positive charge from infinity to that point is called electric potential at that point. यहां पे स्लोली जैसा कंडीशन नहीं लिखा है, यहां पे स्लोली जैसा कंडीशन नहीं लिखा है, बताओ क्यों? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी का, पोटेंशियल का तो ये ओरिजिनल फॉर्मूला है, ये असली फॉर्मूला है, इसीलिए यहां पे स्लोली नहीं लिखा है। और negative work done by the conservative force he delta U होता है। Negative work done by conservative force क्या होता है? डेल्टा यू होता है। तो कंजर्वेटिव फोर्स का negative work done per unit charge potential को डिफाइन करेगा, लेकिन एक्सटर्नल एजेंट का positive work done per unit charge slowly लाना पड़ेगा। क्या दोनों डेफिनेशन बहुत क्रिस्टल क्लियर है? अच्छा सर, ये तो फॉर्मूला वर्क एनर्जी पावर से तुम पढ़ते आ रहे हो कि कंजर्वेटिव फोर्स का negative work done delta U होगा। हाँ, वर्क डन को क्या लिख सकते हैं? देखो माइनस माइनस है, वर्क डन को एफ डॉट डी आर लिख सकते हैं। दोनों तरफ क्यू से डिवाइड कर दो, दोनों तरफ क्यू से डिवाइड करेंगे तो फोर्स पर यूनिट चार्ज इधर भी क्यू से डिवाइड करेंगे, तो ये हो जाएगा work done unit charge, work done unit charge is equal to change in potential is equal to force per unit charge is electric field. तो यहां से चेंज इन पोटेंशियल और Electric Field में बड़ा सुंदर सा रिलेशन आया है इंटीग्रल फॉर्म में ई डॉट डी आर। तो याद रखिएगा दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट formula, delta V is equal to minus E dot D R, delta V is equal to minus E dot D R, delta V is equal to minus E dot D R. Clear है? चलो, वही delta V is equal to minus E dot D R जो डिफरेंशियल फॉर्म में रिलेशन है, उसी को अगर इंटीग्रल फॉर्म में, सॉरी इंटीग्रल फॉर्म में जो रिलेशन है उसी को डिफरेंशियल फॉर्म में चेंज करोगे, इस डी आर को उठा के नीचे लाओगे, तो यहां पे जो रिलेशन आता है ई का वी के टर्म्स में, वो आता है पार्शियल डिफरेंशिएशन। पार्शियल डिफरेंशिएशन क्यों कहते हैं? क्योंकि जब मैं पोटेंशियल का एक्स के साथ डिफरेंशिएट करूंगा तो ये Electric Field नहीं देगा, ये Electric Field का सिर्फ एक्स कंपोनेंट देगा। और जब मैं पोटेंशियल का वाई के साथ डिफरेंशिएट करूंगा तो Electric Field का वाई कंपोनेंट देगा, और जब मैं पोटेंशियल का जेड के साथ डिफरेंशिएट करूंगा तो ये Electric Field का जेड कंपोनेंट देगा। समझ रहे हैं आप ये बात?
इसीलिए हम कहते हैं ये पार्शियल डिफरेंशिएशन है। और यहां पे जब x के साथ डिफरेंशिएट करेंगे तो yz आपका कांस्टेंट होगा, y से डिफरेंशिएट करेंगे बेटा तो xz कांस्टेंट होगा, और z से डिफरेंशिएट करेंगे तो y और x कांस्टेंट होगा। क्या ये बात समझ में आता है? क्या ये बात समझ में आता है? अब मुझे बताओ, पोटेंशियल स्केलर होता है कि वेक्टर होता है? सर पोटेंशियल का तो कोई डायरेक्शन नहीं होता है। पोटेंशियल क्या होता है? स्केलर होता है, डिपेंड्स ऑन रेफरेंस होता है। क्यों करता है मैंने बता दिया। चेंज इन पोटेंशियल रेफरेंस पे डिपेंड नहीं करेगा, क्योंकि चेंज इन पोटेंशियल तो सीधा वर्क होता है। लेकिन लेकिन पोटेंशियल रेफरेंस पे डिपेंड करता है, पोटेंशियल रेफरेंस पे डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन रेफरेंस। लेकिन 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 यहां पे जो आप जो आप Electric Field डिफाइन कर रहे हैं वो कर रहे हैं माइनस डीवी बाई डीआर। इस स्केलर पोटेंशियल का डिफरेंशिएशन को कहते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। किसी भी चीज को अगर मैं डिस्टेंस से डिफरेंशिएट कर दूं, किसी भी चीज को अगर मैं डिस्टेंस से डिफरेंशिएट कर दूं, पोजीशन वेक्टर से डिफरेंशिएट कर दूं, तो पोटेंशियल ग्रेडियंट मिलता है। और ये जो पोटेंशियल ग्रेडियंट है, ये जो पोटेंशियल ग्रेडियंट है, इसको हम कहते हैं बेटा वेक्टर। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। पोटेंशियल होता है स्केलर, पोटेंशियल होता है स्केलर, लेकिन ये जो पोटेंशियल ग्रेडियंट है वो क्या होता है? वेक्टर होता है, क्योंकि dV by dr exactly electric field को बता रहा है। अच्छा, ये माइनस साइन मैथमेटिकली तो तुम्हें समझ आ गया डेफिनेशन से कैसे आया है, लेकिन ये फिजिकली क्या बता रहा है? ये माइनस साइन फिजिकली क्या बता रहा है? ये माइनस साइन फिजिकली बता रहा है कि Electric Field के डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज होगा। कैसे? देखो ना, अगर Electric Field के डायरेक्शन में चल के जाओगे, मतलब ई की तरफ चल के जाओगे, डेल्टा आर जब पॉजिटिव होगा तो माइनस डीवी आ रहा है, मतलब पोटेंशियल क्या होगा? डिक्रीज होगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात, in the direction of electric field, in the in the in the direction of electric field, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट बात है। In the direction of electric field, field field field, potential always decreases. In the direction of electric field potential always decreases. अच्छा, किसका Electric Field? पॉजिटिव चार्ज का Electric Field, निगेटिव चार्ज का Electric Field, सिलेंडर का Electric Field, रिंग का Electric Field, किसका Electric Field? तो सुन, किसी भी चीज का Electric Field, चाहे वो पॉजिटिव चार्ज का Electric Field हो या निगेटिव चार्ज का Electric Field, उसके डायरेक्शन में जाओगे तो पोटेंशियल हमेशा घटेगा। किसी भी चार्ज के Electric Field की डायरेक्शन में जाओगे तो पोटेंशियल हमेशा घटेगा। बच्चा पता है क्या कहता है? बच्चा पता है क्या कहता है? सर हम कंफ्यूज आ रहे हैं, सर अगर पॉजिटिव चार्ज का Electric Field हो तो हम तो समझ गए कि ए से बी तक जाएंगे तो पोटेंशियल घटेगा, ए से बी तक जाएंगे तो पोटेंशियल घटेगा, लेकिन सर निगेटिव चार्ज का Electric Field हो तब तब तब, अरे तब भी अगर तुम यहां से Electric Field की डायरेक्शन में जाओगे तो पोटेंशियल घटेगा ही।
मतलब ये यूनिवर्सल कंसेप्ट है, ये यूनिवर्सल कंसेप्ट है कि जब भी हम Electric Field के डायरेक्शन में जाते हैं, कहां जाते हैं जल्दी बता, कहां जाते हैं? जब भी हम Electric Field के डायरेक्शन में जाते हैं पोटेंशियल क्या होता है? घटता है। जब भी हम Electric Field के डायरेक्शन में जाते हैं पोटेंशियल क्या होता है? घटता है। चाहे वो किसी भी चीज का Electric Field हो, पोटेंशियल घटेगा। बता यहां पे किसका पोटेंशियल ज्यादा है? ए का पोटेंशियल ज्यादा है क्योंकि हम Electric Field के डायरेक्शन में गए हैं तो बी पे पोटेंशियल कम होगा। यहां पे किसका पोटेंशियल ज्यादा है? Electric Field इनवर्ड होता है निगेटिव चार्ज के लिए, तो यहां पे ए का पोटेंशियल ज्यादा होगा बी के कंपेयर में। Electric Field की डायरेक्शन में तुम चलो पोटेंशियल घटेगा, चाहे वो किसी भी चीज का Electric Field हो, चाहे वो पॉजिटिव चार्ज का Electric Field हो या निगेटिव चार्ज का Electric Field हो। क्लियर है ये बात? क्लियर है ये बात? चलिए साहब आगे बढ़ते हैं। Electrostatic Potential Energy हम थोड़ा समझेंगे, अभी रुकिए, अभी रुकिए, हम पहले पोटेंशियल के बारे में पीएचडी कर लेते हैं, अभी रुकिए। कंसेप्चुअली तुम इतना साउंड बना दूंगा ना, मजा आ जाएगा। अब यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें लिखी, इसको एक एक करके समझते हैं, तभी सवाल करने में मजा आएगा। चल पहला स्टेटमेंट पढ़, Electric Potential depend on reference, सही है कि गलत बता? एकदम सही है, 200%। Electric Potential depends on reference. अगर तुम इंफिनिटी पे रेफरेंस मान के यहां पे पोटेंशियल भी ले रहे हो, अगर कहीं और रेफरेंस मानोगे तो इसका पोटेंशियल चेंज हो जाएगा। बट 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 यहां और लिख ले, but delta V change in potential does not depends on reference, depends on reference. Clear है? Next, potential not have a unique value at a point. Yes, very true, very true. Potential, potential के बारे में कि potential not have a unique value at a point. किसी भी पॉइंट पे पोटेंशियल कुछ भी हो सकता है। एक बात बताओ, क्या positive charge negative potential create कर सकता है? हाँ या ना में जमाना बताना। Can positive charge create, create negative potential? Can positive charge create negative potential? Yes और नो? यस और no? Can positive charge create negative potential? Yes और नो? यस और no? Can positive charge create negative potential? Yes. भैया ये सब ना रेफरेंस पे डिपेंड करता है। रेफरेंस अगर इधर से उधर कर दिया ना तो एक ही समय सेकंड में ना बात, जज्बात, भावनाएं सब बदल जाएगी, रेफरेंस बदल जाएगा। यस, जोरदार। Next point, scalar physical quantity. Yes, potential is a scalar, potential is a scalar. ये पोटेंशियल के बारे में पॉइंट है, है ना, ये मत समझो क्या स्केलर है sir. Potential, potential is a scalar physical quantity. Yes. Change in potential does not depends upon reference. Yes लिख दिया। <clears throat> इसका यूनिट क्या होता है? Joule per coulomb, volt, volt या न्यूटन मीटर पर कूलम। बहुत आसान है ये बात। Potential gradient is a vector, बिल्कुल सही बात अभी समझाया आपने। In the direction of electric field potential always decreases, बिल्कुल सही बताया। अच्छा एक बात बताओ, perpendicular to the electric field अगर मैं चलूं तो, in perpendicular to electric field, स्टेटमेंट तुम पूरा करोगे, डैश को तुम फील करोगे। In perpendicular to electric field, field potential, बोलो इसको फिल करो। अच्छा डैश बनाओ ना, डैश बनाओ सर, तब फिल करेंगे, अलग नखरे हैं तुम्हारे। In perpendicular to the electric field potential, जब डायरेक्शन में जाऊंगा तो घटेगा, अपोजिट जाऊंगा तो बढ़ेगा, परपेंडिकुलर जाओगे तो कांस्टेंट रहेगा। अरे यार गजोधर, कांस्टेंट रहेगा, बुझाया? चलो आगे चलते हैं जोरदार, चलो फटाफट फटाफट। Potential decrease in the direction, बहुत ना इंपॉर्टेंट बात है, कई बार लिख दिया। चलो ये ए है, ये बी है, बताओ पोटेंशियल कहां ज्यादा होगा? सर ऐसे जा रहा है Electric Field, ए पे पोटेंशियल ज्यादा होगा बी के कंपेयर में। मान लो यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, बताओ पोटेंशियल कहां ज्यादा होगा? सर बी पे ज्यादा होगा। यही बात अभी मैं सम... एक मिनट, हाँ बी पे ज्यादा होगा ए के कंपेयर में। यही बात मैं आपको समझा चुका हूं, Electric Field के डायरेक्शन में पोटेंशियल हमेशा कम होता है। इधर बताओ, ए पर और बी पर Electric Field और पोटेंशियल को कंपेयर करना है इन तीन डायग्राम में। बेटा अच्छे से समझना, neet में कई बार इस पे सवाल पूछे गए हैं। ए पर और बी पर में से पोटेंशियल कहां ज्यादा होगा? सर ए पर पोटेंशियल ज्यादा होगा बी के कंपेयर में, Electric Field की तरफ जा रहे हैं, देख रहे हो Electric Field का डायरेक्शन ऐसे। Electric Field कहां ज्यादा होगा? सर Electric Field ज्यादा होगा ए पर, क्योंकि लाइन क्राउडेड है, बी पे कम होगा। क्लियर है बात? अच्छा यहां बताओ बेटा, यहां बताओ बेटा, यहां पे Electric Field कहां ज्यादा होगा? सर Electric Field की वैल्यू तो बी पे ज्यादा लग रही है ए के कंपेयर में, क्योंकि क्राउडेड लाइन है, लेकिन Electric Field आगे जा रहा तो पोटेंशियल ए पे ज्यादा होगा। अब यहां पे बच्चों का खुल जाता है धोती, कहते हैं सर ये बात समझ नहीं आया कि जहां Electric Field कम वहां पोटेंशियल ज्यादा, ऐसे कैसे हो सकता है सर? फील्ड कम और पोटेंशियल ज्यादा, फील्ड कम और पोटेंशियल ज्यादा, ऐसे कैसे हो सकता है सर? इसमें तो सर भारी कंफ्यूजन है, ये सर बात समझ नहीं आई। हाँ ये ठीक लग रहा, जहां पोटेंशियल ज्यादा वहां पे फील्ड भी ज्यादा इस डायग्राम के लिए, लेकिन इस डायग्राम के लिए तो नहीं समझ आया। <laughs> ये तो नहीं समझ आया यार। अरे यार यहां पे बी पे फील्ड ज्यादा और ए पे पोटेंशियल ज्यादा, तो सुन मेरे लाल, पीले नीले हरे, पोटेंशियल और Electric Field में डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं होता है, रिलेशन होता है चेंज इन पोटेंशियल और Electric Field में। यही वेलोसिटी और एसेलरेशन वाला कहानी है। समझ में आया कि नहीं आया? आगे देखो, अगर मैं तुमसे यहां पे Electric Field पूछूं तो ये इक्वी डिस्टेंस लाइन है, है ना, तो ए पर, बी पर, सी पर, डी पर हर जगह Electric Field बराबर होगा, क्योंकि ये यूनिफॉर्म Electric Field को बता रहा है। किसको बता रहा है? यूनिफॉर्म Electric Field को बता रहा है। लेकिन पोटेंशियल की बात करूं तो ए पर पोटेंशियल सबसे ज्यादा होगा बी से, ए, ए पर पोटेंशियल ज्यादा होगा बी के कंपेयर में, बी और सी पे पोटेंशियल सेम होगा, और सबसे कम पोटेंशियल होगा डी पर। बताओ मानते हो कि नहीं? अगर जोरदार चमका ना तो कमेंट बॉक्स में नजर घुमाऊंगा ना तो आग ही आग दिखना चाहिए, आग आग दिखना चाहिए मुझे।
आग ही आग दिखना चाहिए कमेंट बॉक्स में। क्या ये तीनों डायग्राम एकदम धुआंधार क्लियर है? तीनों डायग्राम एकदम धुआंधार क्लियर है? तीनों डायग्राम एकदम धुआंधार क्लियर है तो बता दीजिए प्लीज। चलिए अब है electric potential due to point charge and combination of point charge. बेटा मान लो कि यहां पे प्लस क्यू चार्ज है, तो यहां से आर डिस्टेंस पे पोटेंशियल होगा बेटा के क्यू बाई आर, और इस आर डिस्टेंस पे जो potential K Q by R आपने निकाला है, इसकी डायरेक्शन किधर होगी? इसकी डायरेक्शन किधर होगी? सर इस पोटेंशियल की कोई डायरेक्शन नहीं होती सर, ये स्केलर होता है, मतलब पोटेंशियल की कोई डायरेक्शन नहीं है, डायरेक्शनलेस इंसान है। बहुत घटिया है रे तू, कुछ तो डायरेक्शन रख। अरे हम स्केलर है, हमारा पास सिर्फ नंबर रहता है, हमारा पास डायरेक्शन नहीं रहता है, हम सिर्फ नंबर हैं। ठीक, तब तो बड़ा आसान है रे। Electric Field में तो ये भी देखना होता है बुद्धि से कि इधर की इधर, डायरेक्शन हम बुद्धि से देखते हैं। यहां पे तो बुद्धि लगाने की जरूरत ही ना पड़ेगी क्योंकि ये तो स्केलर है। अब बताओ जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ाऊंगा पोटेंशियल घटेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल डिस्टेंस है। ग्राफ बनाओगे V versus R का तो कैसा बनेगा? Rectangular hyperbolic. NCERT के दो पेज में ये रिलेशन दिया हुआ है कि बताओ कि दो ग्राफ अगर मैं ऐसे बना दूं तो कौन सा Electric Field का है और कौन सा पोटेंशियल का है। मान लो ये ग्राफ ए है और ये ग्राफ बी है, तो कौन सा पॉइंट चार्ज के फील्ड का है, कौन से पॉइंट चार्ज का पोटेंशियल का है। तो देखो Electric Field होता है इसी डिस्टेंस पर, इसी आर डिस्टेंस पर Electric Field देखोगे तो ये K Q by R square. देखो electric field inversely proportional to R square and potential inversely proportional to R. Clear है? हाँ सर। तो अगर डिस्टेंस को डबल करोगे तो Electric Field चार गुना कम होगा लेकिन पोटेंशियल आधा होगा। तो पोटेंशियल धीरे धीरे कम हो रहा है। देखो ये जो नीचे आया है ना ग्राफ, ये ए वाला, वो पोटेंशियल है तुम्हारा। क्यों सर? अरे भैया डिस्टेंस डबल करने पे थोड़ा ही कम हुआ, डिस्टेंस बढ़ाने पे थोड़ा कम हुआ, लेकिन Electric Field ज्यादा कम हो रहा। बी Electric Field को बताई, बी किसको बताई? Electric Field को बताई। और मुझे तुमसे यही उम्मीद है कि तुम यही जवाब दे रहे होगे। क्या दे रहे हो बताओ? बी Electric Field, बहुत बढ़िया, ए पोटेंशियल। बहुत अच्छे हो तुम, अच्छा अच्छा जवाब दे रहे हो, हमको दिल से अच्छा लग रहा है बेटा, दिल से अच्छा लग रहा है। आओ आओ अब सुनो, ये जो पोटेंशियल हमने निकाला है, क्या आर डिस्टेंस पे क्यू चार्ज की वजह से इतनी ही पोटेंशियल होगा? जरूरी नहीं है। हमने इंफिनिटी पे रेफरेंस लेके निकाला है।
ठीक है, इंफिनिटी पे रेफरेंस लेके निकाला है, लेकिन हमेशा ये हो जरूरी नहीं है। अब मान लो प्लस क्यू चार्ज है, उससे आर डिस्टेंस पे इस पॉइंट पी पर, और एक प्लस क्यू चार्ज से पीछे आर डिस्टेंस इस पॉइंट पी पर टोटल पोटेंशियल लिखना है, मतलब दो चार्ज की वजह से। तो दो चार्ज की वजह से जब पोटेंशियल लिखोगे तो दोनों का लिख के जोड़ लो। तो बताओ इस चार्ज की वजह से यहां पे पोटेंशियल कितना होगा? के क्यू बाई आर. इस चार्ज की वजह से यहां पे पोटेंशियल कितना होगा? के क्यू बाई आर. तो बताओ कितनी क्यू? तो सर दुई, दुई, दुई के क्यू बाई आर हो जाएगा, दुई के क्यू बाई आर. समझ आ रहा? हाँ। अच्छा, अगर इसी पॉइंट पे फील्ड पूछूं तो सर फील्ड में लोचा है, इसका डायरेक्शन इधर, इसका डायरेक्शन इधर, दोनों कैंसिल कर दिस, तो नेट ELECTRIC FIELD पी पे हो जाएगा जीरो। तो क्या आपको ये समझ आ रहा है कि जहां पे ELECTRIC FIELD जीरो वहां पे पोटेंशियल कुछ भी हो सकता है? जहां पे ELECTRIC FIELD जीरो है वहां पे पोटेंशियल जीरो, नॉन जीरो कुछ भी आ सकता है। क्लियर है ये बात? क्लियर है बात? अब मैं तुम्हें एक अद्भुत सवाल कराता हूं, अद्भुत, एकदम जोरदार अद्भुत सवाल कराऊं? तैयार हो? उस सवाल को देखने के बाद ना तुम्हारा सारा मोह माया दूर हो जाएगा, सारा मोह माया दूर हो जाएगा। कराऊं? कराऊं? चल, ये चार कॉम्बिनेशन मैंने बनाया है। स्क्वायर लिया है, सेंटर से कॉर्नर का डिस्टेंस एल बता दिया है, सेंटर पे हमें फील्ड एंड पोटेंशियल लिखना है पहले डायग्राम में। तो पहले फिगर में मैं इसको वन बोल देता हूं पॉइंट, इसके सेंटर को दो बोल देता हूं, इसके सेंटर को तीन बोल देता हूं, इसके सेंटर को चार बोल देता हूं। तो पहले इसके सेंटर पे ELECTRIC FIELD बोलो क्या होगा? सर इसके सेंटर पे ELECTRIC FIELD होगा, इसके वजह से इधर, इसके वजह से इधर, इसके वजह से इधर, इसके वजह से इधर जीरो। पोटेंशियल क्या होगा? पोटेंशियल होगा फोर के क्यू बाई एल। मानता है क्या पहले डायग्राम के फिगर वन के सेंटर पे पोटेंशियल है four K Q by L and ELECTRIC FIELD है जीरो, मानता है? चल अब सुन बेटा ध्यान से, यहां पे अगर मैं ELECTRIC FIELD निकालूं तो इसका ELECTRIC FIELD होगा इसकी तरफ और इसका भी होगा इसकी तरफ, इसका ELECTRIC FIELD होगा इससे दूर, निगेटिव का होगा इससे दूर। तो नेट ELECTRIC FIELD जब तू निकालेगा तो नॉन जीरो आएगा, निकाल के देख लेना कितना आएगा, ये तुमने निकालना सीखा है। नेट ELECTRIC FIELD की डायरेक्शन इधर आएगी, वो आएगा कुछ ना कुछ आएगा। लेकिन अगर मैं पोटेंशियल लिखूं तो इसके वजह से जितना प्लस होगा उतना ही इसके वजह से निगेटिव होगा, खत्म। जितना इसके वजह से प्लस उतना इसके वजह से माइनस, पोटेंशियल क्या हो जाएगा तुम्हारा जीरो। ये उल्टा नहीं हो गया? इस केस में ELECTRIC FIELD जीरो तो पोटेंशियल है, इस केस में पोटेंशियल जीरो तो ELECTRIC FIELD है। इतना ही नहीं, अभी और सुनिए, थर्ड में यहां पर अगर मैं इलेक्ट, ELECTRIC FIELD देखूं, चलो तो जीरो नॉन जीरो बस बता दो मुझे, तो माइनस का इसकी तरफ ELECTRIC FIELD और इस माइनस का इसकी तरफ कैंसिल कर देगा, इस प्लस का इससे दूर और इस प्लस का इसके दूर कैंसिल कर देगा। तो यहां सर ELECTRIC FIELD तो जीरो आ रही है। और पोटेंशियल देखें तो जितना इस निगेटिव का आएगा माइनस एक्स उतना इस प्लस का आएगा प्लस एक्स जीरो, इस प्लस का जितना आएगा इस माइनस का उतना आएगा जीरो। सर यहां तो ELECTRIC FIELD पोटेंशियल दोनों जीरो है, एकदम चमत्कारी। अच्छा जरा ये देखिए, ये देखिए यहां पर ELECTRIC FIELD जीरो होगा कि नहीं? यहां पे ELECTRIC FIELD आएगा नॉट इक्वल टू जीरो, कुछ ना कुछ आएगा। क्यों आएगा? देखो जितना इसका इधर होगा उतना ही इसका इधर होगा, तो ये कैंसिल। लेकिन जितना इस पॉजिटिव से दूर होगा उतना इस निगेटिव के लिए इस तरफ होगा, मतलब ELECTRIC FIELD आएगा। और पोटेंशियल की बात करें तो तीन चार्ज पॉजिटिव पॉजिटिव पोटेंशियल देंगे और एक निगेटिव पोटेंशियल देगा, तो पोटेंशियल भी कुछ ना कुछ आएगा। अगर कोई कहे कि ELECTRIC FIELD जीरो है तो पोटेंशियल बताओ, कुछ भी हो सकता है। अगर कोई कहे कि पोटेंशियल जीरो तो ELECTRIC FIELD बताओ, कुछ भी हो सकता है। अरे बाबा कुछ भी हो सकता है, इस दुनिया में भरोसा मत करना एक दूसरे पर। क्या ELECTRIC FIELD एंड पोटेंशियल की वैल्यू पे कोई भी पॉसिबिलिटी पॉसिबल है? देखिए ना, देखिए ना, आप इस पूरे संसार के नियम को देखिए, मत करिएगा किसी पे भरोसा। समझ आ रहा? समझ आ रहा? रिपीट कर दीजिए। हाँ बहुत बढ़िया, इसी को हम रिपीट करते हैं, आ, यकीन बैच में रिपीट करेंगे बेटा, आना अच्छे से, है ना। इसमें कोई भी कहीं डाउट है तो बता दो, कहीं कोई डाउट नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे ट्रू फॉल्स बताना है, फटाफट ट्रू फॉल्स बताओ। If electric field is zero at a point then potential must be zero at that point. <laughs> Electric field अगर कहीं पे जीरो है तो पोटेंशियल जीरो होगा, फॉल्स। क्यों फॉल्स? ये रहा ना, ELECTRIC FIELD जीरो है, क्या यहां पोटेंशियल जीरो है? नहीं, पोटेंशियल नॉन जीरो है। ये कह रहा है कि electric field zero at a point then potential must be zero, तो फॉल्स हुआ, फॉल्स हुआ। Next, if if electric field is constant then potential must be constant. <laughs> चल निकल बे, ELECTRIC FIELD अगर कांस्टेंट है किसी पॉइंट पे तो पोटेंशियल जीरो होगा, कांस्टेंट जरूरी नहीं है, ये तुम्हारा फॉल्स होगा। यहां पे अगर स्टेटमेंट ऐसा होता ना कि if electric field is अच्छा ELECTRIC FIELD कहीं कांस्टेंट है then potential must be constant, नहीं नहीं नहीं, जैसे electric field is equal to minus dV by dr आ रहा है, डीवी बाई डीएक्स लिखता हूं। अच्छा वी की वैल्यू अगर मैं टू एक्स लिख दूं तो वी की वैल्यू यहां पे टू एक्स पुट करो तो सर ये टू कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, dx बाई dx क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो बताओ यहां पे <clears throat> यहां पे Electric Field की वैल्यू कुछ आ रही, कांस्टेंट आ रही है जो भी आ रही, और पोटेंशियल क्या है, वेरिएबल है। तो ये कह रहा है कि Electric Field अगर कांस्टेंट है तो पोटेंशियल कांस्टेंट होना चाहिए, गलत हुआ। Next, if potential is constant then electric field must be zero. हाँ, क्योंकि Electric Field होता है minus dV by dr। अगर बेटा पोटेंशियल कांस्टेंट है तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो होगा, ये ट्रू है। ये क्या है, ट्रू है, ये ट्रू है, ये ट्रू है, ठीक है, ये ट्रू है। थर्ड इज फॉल्स, कौन बता रहा, थर्ड फॉल्स बता रहा, बहुत बढ़िया। इफ पोटेंशियल इज कांस्टेंट, कहीं पे पोटेंशियल कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन करोगे तो जीरो आएगा। भाई साहब क्या करूं, potential is non zero then electric field must be non zero. कहीं पोटेंशियल नॉन जीरो मतलब पोटेंशियल है तो वहां पे Electric Field होना ही चाहिए, नहीं फॉल्स। क्यों होना चाहिए भाई, जरूरी थोड़ी ना, जरूरी थोड़ी ना। जहां पर पोटेंशियल अगर है तो वहां पे Electric Field होना ही चाहिए, नहीं यहां पे पोटेंशियल है कि नहीं है बताओ, यहां पे पोटेंशियल है कि नहीं है? हाँ सर पोटेंशियल है। क्या पे Electric Field है? नहीं है, Electric Field जीरो है। पहला डायग्राम है। Last one, last one, if electric field is zero, electric field कहीं पे जीरो है, then potential may be non zero. Yes true, may be non zero, true. May be लिखा है ना बेटा, मस्ट नहीं लिखा है, क्या लिखा है, मे बी नॉन जीरो। तो जहां पे Electric Field जीरो हो रहा है वहां पे potential may be non zero, मतलब पोटेंशियल कुछ आ सकता है। हाँ देखो यहां पे Electric Field जीरो है, पोटेंशियल कुछ आ सकता है। जहां पे Electric Field जीरो है वहां पे पोटेंशियल नॉन जीरो आ सकता है। तो स्टेटमेंट होगा false false true false true. किसी में भी डाउट है तो तुम ये नंबर बता दो बेटा मुझे, एक दो तीन चार पांच नंबर बता दो, नहीं तो पांच डन लिख दो। नंबर बता दो नहीं तो पांच डन लिख दो फटाफट। या तो नंबर बता दो नहीं तो पांच डन लिख दो। नंबर बता दो नहीं तो पांच डन लिख दो। संघर्ष करना पड़ेगा, संघर्ष करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। मैं तुम्हें लॉलीपॉप दे के नहीं भेज सकता। पांच डन लिख दो या नंबर बता दो। पांच डन लिख दो नहीं तो नंबर बता दो। पांच डन, वेरी गुड बेटा, पांच done, very good very good, no doubt sir, बहुत बढ़िया बेटा, पांच डन। कुछ बच्चे थर्ड लिख रहे हैं, पांच डन, अरे सैल्यूट है तुम्हें, आग लगा दी इस पे। थर्ड लिख रहे हैं, मैं बताता हूं, पोटेंशियल इज कांस्टेंट, ठीक है, देन Electric Field मस्ट, अरे यार क्या हो बे तुम डिफरेंशिएशन नहीं पढ़े हो क्या? ई बराबर होता है डीवी बाई डीआर। अगर किसी भी कांस्टेंट चीज को डिफरेंशिएट करोगे तो जीरो आएगा। तो अगर कहीं पोटेंशियल कांस्टेंट है तो Electric Field तो जीरो ही आएगा बेटा। रामलाल बेटा, रामलाल बेटा, राम, ये थर्ड कैसे लिख रहे हो मेरे भाई? मत लिखो नहीं तो रो दूंगा मैं, दिल से बुरा लग रहा है मुझे थर्ड लिखने वाले। श्रेया वर्मा थर्ड, श्रेया वर्मा ईमानदारी से बताना, डिफरेंशिएशन जैसी चिड़िया का नाम सुना है?
भाई मेरे पोटेंशियल अगर कांस्टेंट है, पोटेंशियल अगर कांस्टेंट है तो Electric Field must be zero. अगर पोटेंशियल कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है। अच्छा, इसका तो एग्जांपल भी है कि हॉलो स्फीयर के अंदर, हॉलो स्फीयर के अंदर Electric Field जीरो होता है। क्यों जीरो होता है? क्योंकि सर स्फीयर के अंदर हर पॉइंट पे पोटेंशियल कांस्टेंट होता है। ओ भाई साहब, Electric Field जीरो इसलिए क्योंकि पोटेंशियल कांस्टेंट है। हाँ बे, तो इसका तो जीता जाता एग्जांपल दिखा दिया मैंने तुम्हें। अब तुमको शर्म आ रहा कि नहीं आ रहा बता? जीता जाता एग्जांपल दिखा दिया। पांच डन, चार कह रहे कुछ बच्चे। If potential is non zero, मतलब नॉन जीरो का मतलब वहां पे पोटेंशियल है, तो Electric Field must be non zero, मतलब Electric Field होना ही चाहिए कुछ ना कुछ। अगर पोटेंशियल कुछ ना कुछ है तो Electric Field होना ही चाहिए, गलत है। यहां पे क्या पोटेंशियल है? हाँ। क्या पे Electric Field जीरो है? हाँ। तो बोला Electric Potential अगर नॉन जीरो तो Electric Field भी नॉन जीरो आना चाहिए। कहां है? यहां पोटेंशियल नॉन जीरो है लेकिन Electric Field जीरो है, इसलिए फॉल्स होगा। देखो क्या लिखा है मैंने, फॉल्स लिखा है। पांच डन, पांच डन, एक दो तीन चार पांच, बहुत बढ़िया, सुंदर सुंदर सुंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Find electric potential at origin. Origin पे Electric Potential क्या होगा? अगर चार्ज मैंने क्यू रखा है वन कॉमा जीरो पे, क्यू रखा है दो कॉमा जीरो पे, क्यू रखा है चार कॉमा जीरो पे, क्यू रखा है आठ कॉमा जीरो पे, क्यू रखा है सोलह कॉमा जीरो पे, एंड सो ऑन। मैं चाहता हूं कि रफ्तार में अगर कलम लेके बैठो तो इसका गर्दा उड़ा दो। चलो बताओ, यहां पे पोटेंशियल बताओ। इस क्यू का यहां पे पोटेंशियल होगा बेटा के क्यू बाई एक, इस क्यू का पोटेंशियल होगा के क्यू बाई दो, यहां पे पोटेंशियल लिख रहे हैं हम। इसका पोटेंशियल होगा के क्यू बाई चार, ओ हो हो, इसका पोटेंशियल होगा के क्यू बाई आठ। तो नेट पोटेंशियल में के क्यू बाहर आ जाएगा, तो ये बचेगा one plus half plus one by चार प्लस वन बाई आठ। दिमाग और दिल दोनों यहां रखो तभी समझ आएगा। ये बनेगा तेरा जीपी सीरीज। क्या बनेगा? GP series. इसका फर्स्ट टर्म होगा <clears throat> वन एंड इसका कॉमन रेशियो निकल के आ रहा हाफ, तो इसका जो सम बनेगा जीपी सीरीज का होगा first term divided by one minus common ratio, first term one minus half, तो एक में से हाफ घटाओगे हाफ आएगा, दो आ जाएगा, टोटल दो आ जाएगा। तो यहां पे पोटेंशियल क्या बचेगा? यहां पोटेंशियल बचेगा टू के क्यू, आग लगा दे, two K Q, two K Q is your correct answer, two K Q is your correct answer. क्या आंसर है? Two K Q is your correct answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जोरदार जोरदार जोरदार। चलिए आगे देखते हैं, चलिए आगे देखते हैं। A charge Q is placed at each corner of cube of side A. है कितने चार्ज है बे? A charge Q is placed at each corner of cube of side A, then potential at the center of the cube. A charge Q placed at each corner. अरे बाबा, अरे बाबा, कितने हैं बे? एक चार्ज को कैसे रखेंगे ईच कॉर्नर पे? <laughs> सवाल का लैंग्वेज गलत है बेटा। A charge Q is placed at one corner of cube होगा। <laughs> सवाल गलत है। हालांकि तुम्हारे लिए काला अक्षर भैंस बराबर।
तुम्हारे लिए काला अक्षर भैंस बराबर। इस सवाल में गलती बता क्या है? अच्छा आंसर भी दे दिया, लो जय सिया राम, गैल भैंसिया पानी में, आंसर भी दे दिया। और सवाल का पहला ही लाइन गलत है। कैसे गलत है? आ ए पॉइंट चार्ज मतलब एक point charge placed at each corner of cube. अरे एक ही चार्ज को हर कॉर्नर पे कैसे रखेगा यार? <laughs> एक ही चार्ज को हर कॉर्नर पे कैसे रखेगा? पहले तो <clears throat> सवाल को सही बना दूं, ए हटा दे तो हो गया charge Q is placed at each corner, मतलब Q charge, Q Q charge हर कॉर्नर पे रखा है। अब थोड़ा सही है, charge Q is placed at each corner, eight charge लिख देता हूं, eight, eight charge Q is placed at each corner of cube, then find potential at the centre of cube. देखो एक क्यूब की वजह से सेंटर पे पोटेंशियल कितना होगा, तो कॉर्नर से क्यूब का डिस्टेंस बताओ कितना होगा, कॉर्नर से क्यूब के सेंटर का डिस्टेंस बताओ कितना होगा, distance between, distance between corner to centre. तो तुमने केमिस्ट्री में बहुत पढ़ा होगा बॉडी सेंटर, फेस सेंटर, तो बताओ कि फेस डायगोनल नहीं, बॉडी डायगोनल का डिस्टेंस होता है, अगर साइड लेंथ ए है तो रूट थ्री ए, तो ये हो जाएगा root three A by two. क्या होगा? Root three A by two. अब पोटेंशियल लिखोगे एक चार्ज की वजह से होगा के क्यू बटा distance root three A by two into eight से मल्टीप्लाई कर दो, आठों चार्ज के लिए लिख दो, <clears throat> ठीक है। तो यहां पे के को लिखोगे फोर पाई एप्सिलॉन not, तो हो जाएगा दो ऊपर जाएगा तो होगा सोलह, देखो ना दो आठ दूना सोलह, क्यू बटा four pi epsilon naught root three A, तो फोर से सोलह काटोगे तो चार आएगा, तो ये बनेगा चार क्यू बटा root three pi epsilon naught A. अगर आठ चार्ज होगा तो ये आंसर आएगा, आठ चार्ज होगा फॉर एट चार्ज ये आंसर आएगा, फॉर एट चार्ज, आठ चार्ज के लिए ये आंसर आएगा। ये आंसर मैच कर रहा, फोर क्यू बटा फोर नाइन नहीं, फोर क्यू बटा root three pi epsilon naught ये आंसर आ रहा। अगर आठ चार्ज लेते हो, आठ चार्ज लेते हो तो थर्ड आंसर आएगा। क्लियर है बेटा? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बड़ा सुंदर सवाल है ये, लास्ट ईयर का PYQ है बेटा। यहाँ पे भाई साहब को मैंने बोला था पीवाई ईयर लिखने के लिए, वो भूल गए, लेकिन शायद तुम्हें मुझे पे मेरे पे भरोसा होगा, है कि नहीं है बता, है कि नहीं भरोसा बता। ये PYQ है। Four charge minus Q minus Q minus capital Q minus small Q, two Q two Q and plus two Q plus two Q, placed one placed one at each corner, सबको एक एक कॉर्नर पे रख दिया of the square. Then relation between capital Q and small q for which potential at the center of a square is zero. यहां पे ना कॉर्नर से सेंटर के डिस्टेंस स्मॉल एल मान ले, क्योंकि नेट पोटेंशियल जीरो लेना है तो स्मॉल एल कट जाएगा सब में। फटाफट बेटा रिलेशन निकालो तो, फटाफट रिलेशन निकालो तो फटाफट रिलेशन निकालो तो। हाँ भाई है PYQ का सवाल है, फटाफट रिलेशन निकालो तो। क्या आ रहा जवाब, क्या आ रहा जवाब? सॉल्व कर रहे हो कि PYQ का आंसर ही रटा हुआ है? तो बेटा कुछ नहीं करना, पॉइंट चार्ज के फॉर्मूले के कंसेप्ट से यहां पे इसका पोटेंशियल लिखो, इसका लिखो, इसका लिखो, इसका लिखो और नेट पोटेंशियल को जीरो कर दो, ए आंसर आएगा। क्लियर है क्या? बहुत हलवा सवाल है, इसमें टाइम खराब करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, ये बहुत सुंदर सवाल है, बहुत अच्छा सवाल लिखा है मैंने, जरा ध्यान से पढ़िए। फोर चार्ज, अरे रामलाल ये क्यू है, Q minus Q, Q minus Q are placed at each corner of a square as shown in figure. Then potential is zero at a point. Potential कहां पे जीरो होगा? देखो ये प्लस क्यू है, ये प्लस क्यू है, ये माइनस क्यू है, ये माइनस क्यू है, तो इसके सेंटर पे पोटेंशियल क्या होगा बोलो? तो जितना माइनस का इन दोनों का उतना इस दोनों प्लस का, तो ओ पे तो पोटेंशियल जीरो है, ओ पे तो पोटेंशियल जीरो है। अब मान लो अगर मैं यहां देखता हूं ई पर, तो बेटा ध्यान से एकदम, ध्यान से एकदम बेटा, अगर ई पे देखूं तो माइनस क्यू के वजह से जितना निगेटिव पोटेंशियल आएगा उतना ही इस प्लस के वजह से पोटेंशियल आएगा, तो इसका और इसका पोटेंशियल एक दूसरे को खत्म कर देगा, और जितना माइनस क्यू का उतना प्लस क्यू का यहां पे। अरे भाई साहब तो यहां भी फोटो तो वही बनेगा, इस प्लस का इस माइनस का कैंसिल, इस प्लस का और इस माइनस का कैंसिल, मतलब इसके साथ साथ इन सब पे पोटेंशियल जीरो होगा। तो तुम्हारा आंसर क्या जाएगा? First, E F G H zero. First is your correct answer, first is your correct answer. ये गलत है, सिर्फ एक बच्चा ये आंसर दे रहा, सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं कि यहां भी पोटेंशियल जीरो होगा, यहां भी जीरो होगा, यहां भी जीरो होगा, यहां भी जीरो होगा, यहां भी जीरो होगा। टोटल पॉइंट कितने आएंगे? पांच। बढ़िया सवाल है, बढ़िया सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। Charge Q2 is at the centre of a circular path. Circular path के सेंटर पे Q2 charge है with radius small r. Work done in carrying charge Q1 once around the equipotential path. Equipotential path का मतलब है कि इस Q1 को मैं इस सरफेस पे घुमा रहा हूं जहां पे हर जगह पोटेंशियल सेम है। तो वर्क डन का फॉर्मूला मैंने तुम्हें सिखाया था Q delta V। अगर पोटेंशियल हर जगह सेम है तो चेंज इन पोटेंशियल होगा जीरो, तो वर्क डन होगा जीरो। तो तुम्हारा आंसर आएगा सी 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 एंड सिर्फ सी। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? चलिए अगला सवाल टीवी स्क्रीन पर आपके सामने है। Three charge plus Q are placed at a corner of a isosceles triangle. Three charge each Q, कितना चार्ज है? थ्री चार्ज। अरे three, three charge plus Q plus Q plus Q.
ठीक है। ABC of side ABC, triangle ABC, यही corner ABC of side BC and AC बराबर 2a। BC और एसी कितना है? 2a। ये रहा बीसी और ये रहा तुम्हारा एसी, ये दोनों का लेंथ 2a and 2a है। इन दोनों का लेंथ क्या है? 2a and 2a। D and E are the mid point of BC and AC. मतलब अगर ये 2a है तो इसका आधा ये डिस्टेंस ए होगा, इसका आधा ये डिस्टेंस ए होगा। The work done in taking a charge plus Q, ये प्लस क्यू चौथा चार्ज है जिसको मैं डी से ई तक ले जाऊंगा। कहां से कहां तक ले जाऊंगा? डी से उठा के ई तक ले जाऊंगा। तो वर्क डन कितना होगा बेटा? सबसे पहले ये देखो कि वर्क डन बराबर क्यू डेल्टा वी जब तुम लिखते हो तो इसमें ये कौन सा चार्ज है? ये वो चार्ज है जिसको घुमा रहे हो, घुमा रहे हैं, जिसको घुमा रहे हैं। और ये डेल्टा वी क्या इस चार्ज की वजह से आता है? नहीं, ये रिमेनिंग चार्ज का, रिमेनिंग चार्ज का Potential Difference है। तो रिमेनिंग चार्ज तुम्हारा यहां पे, यहां पे, यहां पे। अब मुझे बताओ, इस क्यू का जितना पोटेंशियल डी पे होगा उतना ही ई पे होगा। हाँ, तो इस क्यू के वजह से Potential Difference दोनों पे आ नहीं रहा। इस क्यू के वजह से जितना पोटेंशियल यहां पे होगा, एक मिनट एक मिनट, दूसरे तरीके समझाता हूं, दूसरे तरीके समझाता हूं। इस क्यू के वजह से जितना पोटेंशियल यहां पे होगा उतना ही पोटेंशियल इस क्यू के वजह से आएगा, तो दोनों ऐड होगा। और इस क्यू से थोड़ा अलग पोटेंशियल आएगा, वो ऐड आएगा, तो तीन पोटेंशियल यहां पे ऐड हो रहे हैं। अब अगर मैं इस पॉइंट पे पोटेंशियल देखूं तो जितना पोटेंशियल इसका यहां पे आया था उतना ही पोटेंशियल इसका यहां पे आएगा, जितना पोटेंशियल इसका यहां पे आया था उतना ही पोटेंशियल इसके वजह से यहां पे आएगा, और ये डिस्टेंस उतना ही होगा जितना ये डिस्टेंस है। तो जब तुम पोटेंशियल कैलकुलेट करोगे डी और ई पे तो दोनों सेम आएगा, डी पर ई पे पोटेंशियल सेम आएगा, तो वर्क डन क्या आ जाएगा आपका? जीरो। हाँ, एक बच्चा कह रहा है MR sir is worst teacher of the physics. हाँ सही बात है बेटा, तो तुम यहाँ अपने टाइम क्यों खराब कर रहे हो, तुम तो पढ़ लो ना यार, जो अच्छे टीचर उससे पढ़ लो। बेटा मुझे तुम्हारे भविष्य की बहुत चिंता है, तुम यहाँ पे समय मत खराब करो, तुम पढ़ लो, है ना। और बाकी जो 2700 बच्चे देख रहे हैं वो तो बेवकूफ़ है, है ना। लेकिन देखो दुनिया में जब बेवकूफ़ रहेंगे तभी तो अच्छे इंसान की कीमत है ना, इनको टाइम खराब करने दो और तुम जाके पढ़ लो, है ना। देखो मैं फिर से एक बार समझाता हूं बेटा। देखो ये डिस्टेंस यहाँ पे ए है और ये डिस्टेंस ए है, तो जब आप, जब आप इस प्लस क्यू के वजह से यहां पे पोटेंशियल कुछ लिखेंगे, मान लो एक्स आया, यहां के इस, इसके वजह से पोटेंशियल यहां पे एक्स आया, इसके वजह से एक्स आया, और यहां से ये लेंथ की वजह से वाई आया, तो नेट पोटेंशियल यहां पे कितना होगा, टू एक्स प्लस वाई, यही तो पोटेंशियल हो जाएगा। और जब आप पोटेंशियल इसके वजह से यहां लिखोगे तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर है, तो ये आएगा वाई, इसके वजह से एक्स और इसके वजह से एक्स, तो यहां का नेट पोटेंशियल कितना होगा, ई का, ई का भी होगा टू एक्स प्लस वाई। तो पोटेंशियल जितना डी का आ रहा है उतना ही ई का आ रहा है, डी और ई है ना, देखो जितना डी का है उतना ही ई का आ रहा है, समझ में आया, जितना डी का है उतना ही ई का आ रहा है, है ना, जितना डी का है उतना ही ई का आ रहा है, तो वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो। नेक्स्ट देखिए, ये neet 2017 का सवाल है। कब का सवाल है बेटा, neet 2017 का सवाल देखिएगा। The diagram below shows region of equipotential. Equipotential का मतलब है कि 10 वोल्ट हर जगह पोटेंशियल है, इसका 20 वोल्ट हर जगह पोटेंशियल है, 30 वोल्ट हर जगह पोटेंशियल है और 40 वोल्ट हर जगह पोटेंशियल है। <clears throat> ठीक है, तो बोला है, तो बोला है कि इस चारों डायग्राम के लिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। A positive charge is move from A to B in each diagram. पहले डायग्राम में पॉजिटिव चार्ज को ए से बी तक ले जाओगे तो जो वर्क डन होता है क्यू डेल्टा वी, वो पाथ पे डिपेंड नहीं होता है, वो फाइनल और इनिशियल पॉइंट के पोटेंशियल पे डिपेंड करता है। Does not depends upon path, does not depends on path, does not depends on path. ये वर्क डन पाथ पे डिपेंड नहीं करता, ये वर्क डन किस पे डिपेंड करता है, स्टेट पे डिपेंड करता है। ये वर्क डन किस पे डिपेंड करता है, स्टेट पे डिपेंड करता है। तो बताओ यहां पे वर्क डन कितना होगा, तो सर we का पोटेंशियल 40 और ए का 10, तो 40 माइनस 10 30, क्यू इंटू 30। यहां देखो तो यहां का भी बी का 40 और ए का 10, तो इसमें भी क्यू इंटू 30। यहां बी का 40 और ए का 10। सरफेस कैसा इक्विपोटेंशियल इस पे डिपेंड नहीं करता। यहां पे देखो बी पे 40 और ए पर 10, तो यहां पे वर्क डन बताओ क्या होगा, Q delta V, delta V बताओ 40 में से 10 जाएगा 30 आएगा। तो यहां पे same work done same in all four cases, work done is same in all four cases, work done is same in all four cases, work done is same. होता है बेटा, एक्चुअल में दिक्कत क्या है ना इस सोसाइटी का, कि जिसकी बराबरी नहीं करते ना, या जिसकी बराबरी हम नहीं कर पाते ना, उसकी बदनामियां शुरू कर देते हैं। हाँ मैंने देखा है, कुछ लोगों को देखा है। एक बात बताओ, पीडब्ल्यू को, पीडब्ल्यू तो छोड़ो, साइड रखो, अलग सर को तुम क्यों पसंद करते हो?
तो अलख सर को इसलिए नहीं पसंद करते हो कि आज अलख सर को बहुत बच्चे पसंद करते हैं, या अलख सर को अरविंद केजरीवाल ने अवार्ड दिया, सम्मानित किया, या कल सोनू सूद सर ने अलख सर को सम्मानित किया, ये और सारे न्यूज़ चैनल वाले अप्रिसिएट कर रहे हैं अलख सर को, उनके बारे में अच्छा बोल रहे हैं। और यहां तक तो कि इंडिया के रिस्पेक्टेड एजुकेशन मिनिस्टर साहब ने पीडब्ल्यू की तारीफ करी। तो तुम्हें लगता है कि सब लोग तारीफ कर रहे हैं तो चलो हम भी तारीफ करते हैं। आप इसलिए अलख सर की रिस्पेक्ट नहीं करते हो या पीडब्ल्यू की रिस्पेक्ट नहीं करते हो। आप पीडब्ल्यू की रिस्पेक्ट किस वजह से करते हो? रीजन क्या है पीडब्ल्यू का रिस्पेक्ट करने का, या उसको प्यार देते हो या मानते हो? उसका रीजन सुनो। उसका रीजन यह है कि जब पूरी दुनिया 2015-2016 में लाखों रुपए फीस लेके एक बंद कमरे के अंदर जो कंटेंट पढ़ाते थे, बंद कमरे के अंदर, बंद कमरे के अंदर क्या हो रहा है पता ही नहीं, और बाहर एकदम बवंडर बना देते थे कि पता नहीं ये वैसा है, ये ऐसा है, बहुत बड़े टीचर और महान टीचर लाख रुपए पैसा लेके बंद कमरे के अंदर पढ़ाते थे। तब अलख सर ने पूरी फिजिक्स और बहुत सारा केमिस्ट्री फ्री में पढ़ा के यूट्यूब पे डाल दिया। नहीं आते थे उनके व्यूज, लेकिन धीरे धीरे लोगों ने देखा, बच्चों ने देखा, उससे मदद ली, उसको अप्रिसिएट किया। वो तो छोड़ो, जब कोविड आया तब भी लोगों ने नहीं छोड़ा। पूरी दुनिया, बहुत बड़े बड़े टीचर, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन, जब कोविड के समय में एक दूसरे की मदद करने का, हेल्प करने का समय था, तो भी चालीस चालीस हजार, पचास हजार, पचास हजार, साठ हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार में ऑनलाइन कोर्स लॉन्च किया लोगों ने। उस समय तो सोचना चाहिए था ना कि हमने बहुत लंबे समय तक करोड़ों खरबों रुपए कमाए हैं, इतनी फीस ली है लाख लाख रुपए की, तो कोविड के समय चलो थोड़ा सा फ्री में पढ़ा देते हैं। लेकिन पीडब्ल्यू ने उस समय, अलख सर ने उस समय आपको पढ़ाया। अब शायद इसलिए पसंद करते हैं। बहुत महान टीचर नहीं है अलख सर, बहुत महान, बहुत बड़े बड़े टीचर हैं, बहुत बड़े बड़े, बहुत महान महान टीचर हैं, बहुत बड़े टीचर हम लोग नहीं है। और बड़े टीचर काहे का साहब, कौन सा रॉकेट साइंस पढ़ा दोगे तुम? neet जेई में इलेवन ट्वेल्थ का फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ाना है, कौन सा रॉकेट साइंस पढ़ा दोगे तुम? यही पढ़ाओगे ना यार। मैंने देखा कई लोग मुझे कहते हैं कि पता नहीं पीडब्ल्यू वाले शायरी सुना देते हैं। हाँ सुनाते हैं, जब हम साढ़े ग्यारह घंटे पढ़ा रहे होते हैं लगातार, और उस साढ़े ग्यारह घंटे लगातार जब हम पढ़ाते हैं, ढाई सौ से ज्यादा सवाल कराते हैं, रोटेशन जैसा चैप्टर समझाते हैं, तब बीच में मोटिवेट करने के लिए थोड़ा मजाक भी कर लेते हैं। हाँ, वो बच्चे को पसंद आता है तो वीडियो काट के कहीं डाल देता है, लोग उसको देख लेते हैं, अरे जा आ, ये तो शायरी सुना रहा है, बाप रे ये क्या पढ़ाएगा, अरे जा ये क्या पढ़ाएगा। देखो जरा, देखो, जिस एनर्जी से शाम को पांच बजे क्लास पढ़ाना शुरू करते हैं ना, वही एनर्जी तुम्हें सुबह चार बजे दिखती है। वो पढ़ाते हैं, वो पढ़ाते हैं, और लंबे समय से मेहनत किया है और पढ़ा रहे, तब बच्चे देखते हैं या रिस्पेक्ट करते हैं या मानते हैं। <laughs> तुम बड़े टीचर, हमारा कोई नहीं देख रहा हमको, जा हमको कोई नहीं देख रहा, अरे जा ये शायरी सुना इसको देख रहा, हमको कोई नहीं देख रहा। अरे भाई आके देखो, आके देखो कभी, जब लगातार ढाई सौ से ज्यादा सवाल कराते हैं, पूरी थ्योरी पढ़ाते हैं, साढ़े ग्यारह घंटा साढ़े दस घंटा यहीं पे खड़े होके पूरे पीडब्ल्यू के टीचर जब पढ़ा रहे होते हैं, अरे भाई किसी को तो एक घंटे कॉमेडी सुनाओगे ना, तीन घंटे की मूवी दिखाओगे ना, उसमें भी बोर हो जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं बड़े टीचर है, लेकिन किसी का दो सेकंड का वीडियो देख के ये मत जज करो कि ये क्या करता है। कभी आओ Competition Wallah यूट्यूब चैनल पे, देखो कि साढ़े ग्यारह घंटे में वो क्या क्या मेहनत कर रहा है, क्या कंसेप्ट समझा रहा है, कितनी शिद्दत से पढ़ा रहा है, कितना डूब के पढ़ा रहा है। अरे जा, अरे जा जा, ये, ये देखो तो ये शायरी सुना। <laughs> रोटेशन जैसा चैप्टर दो घंटा पढ़ाना मुश्किल होता है, हम साढ़े ग्यारह घंटे पढ़ाते हैं और सुबह चार बजे भी डेढ़ हजार बच्चे देख रहे होते उसको। तो बीच में थोड़ा अगर कोई मोटिवेशन की लाइन बोल दी, कुछ सुना दिया बेटा, तो इससे बुरा नहीं मानते हैं। और याद रखना, ये दुनिया ना बहुत खराब चीज है, जिसकी बराबरी नहीं कर सकते ना उसकी बदनामियां शुरू कर देते हैं। आओ कभी देखो, गजब करते हो साहब, गजब करते हो। आओ देखते हैं सवाल, छोड़ो हम सवाल करते हैं, हम पढ़ते हैं, अभी भी टाइम, एग्जाम का टाइम बहुत कम है। Calculate the work done in taking charge इतना, कितना, इतना, from A to B via C in a diagram. सुन मेरी बात, जब तुम वर्क डन निकालो, क्या निकालोगे? वर्क डन निकालोगे तो उसको क्या लिखोगे? क्यू डेल्टा वी लिखोगे। क्या लिखोगे? क्यू डेल्टा वी लिखोगे। इसमें क्यू कौन सा चार्ज है? जो चार्ज सिस्टम में रखा होता है वो चार्ज, कि जिसको हम घुमाते हैं वो चार्ज, जिसको हम घुमाते हैं वो चार्ज। बेटा ये वो चार्ज है जिसको हम क्या करते हैं? घुमाते हैं, जिसको हम घुमाते हैं। और डेल्टा भी वो चार्ज होता है जो स्पेस में बैठ के Potential Difference क्रिएट कर रहा होता है। तो यहां पे इतना कुलम चार्ज को हमने सी से ए पर ले गए हैं, सॉरी इतना कुलम चार्ज ए से बी पे ले जा रहे हैं। ए कहां है बताओ? ए यहां पे है, इस पर यह चार्ज उठाया है, इसको बोल देता हूं मैं Q1, और ओरिजिन पे यह चार्ज रखा हुआ है कोई Q2। तो बताओ यहां पे Q में क्या लिखोगे? सर Q में लिखेंगे जिसको हम घुमा रहे हैं, यहां पे जो चार्ज आप घुमा रहे हो Q1, Q1, और डेल्टा भी किसके वजह से आएगा? इस चार्ज की वजह से डेल्टा भी आएगा। तो work done does not depends upon path, किस रास्ते से गए उस पर डिपेंड नहीं करेगा, हमें डायरेक्ट इनिशियल और फाइनल पॉइंट देखना है। तो हम लिखेंगे potential at B minus potential at A. यहां पे बी पे और ए पे पोटेंशियल किसका लिखोगे? इस Q2 charge का। किसका लिखोगे? इस Q2 charge का। Q1 बोलो कितना है? Minus two into ten to the power nine K, ये तुम्हारा Q2 charge बटा फाइनल पॉइंट, ये चार सेंटीमीटर में लिखोगे फोर सेंटीमीटर माइनस यही टर्म के क्यू टू बटा थ्री सेंटीमीटर। समझ आ रहा बात? समझ आ रहा है बात? अब इसको सॉल्व कर दो बेटा, फटाफट फटाफट सॉल्व कर दो, फटाफट सॉल्व कर दो, फटाफट सॉल्व कर दो। Minus two into ten to the power nine, K Q two को बाहर निकालो तो ये हो जाएगा तुम्हारा nine into ten to the power nine K की value. Q two, Q two बताओ क्या लिखोगे? क्यू टू हो जाएगा तुम्हारा ये वाला चार्ज एट मिली कुलम, तो ये हो जाएगा eight into ten to the power minus three into centimetre, centimetre बाहर निकालोगे ten to the power minus two, metre में कन्वर्ट करोगे तो ये हो जाएगा तुम्हारा बारह और ये तीन माइनस चार, तीन माइनस चार मतलब एक बटा बारह, ये वाला टर्म तुम्हारा आ जाएगा एक बटा बारह। फटाफट इसको सॉल्व कर लो बेटा, बताओ क्या आंसर आ रहा? 1.2 जूल, वेरी गुड। दूसरा आंसर आ रहा 1.2 जूल, बहुत बढ़िया। क्या समझ में आया ना कि यहां पे किसका पोटेंशियल लिखते हैं और कौन सा चार्ज लेते हैं? क्लियर है? क्लियर है? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो। A point charge Q is held at the center of a circle of radius R. Held at the center of circle of radius R. Point charge Q is held at the center of circle R. Q charge को सर्कल है जिसका रेडियस R है उसके सेंटर पे रखा है। B C R two point on the circumference of the circle. B C circumference पे पॉइंट है, तो देखो बेटा जितना Q के वजह से B पे पोटेंशियल आएगा उतना ही Q के वजह से C पे पोटेंशियल आएगा। पोटेंशियल एट B बराबर पोटेंशियल एट C, इस चार्ज की वजह से दोनों जगह पोटेंशियल सेम होगा। And A is the point outside the circle, A outside the circle है। WAB represents work done by electric field in taking charge Q naught. Q naught को उठाया है, A to B WAC work हुआ है। एक मिनट, एक मिनट, डब्ल्यू ए बी, ए से बी में डब्ल्यू ए बी वर्क हुआ है, ए से बी ले गया डब्ल्यू ए बी वर्क हुआ है, और ए से सी ले गया डब्ल्यू ए सी वर्क हुआ है। क्या ये दोनों डब्ल्यू ए बी और डब्ल्यू ए सी बराबर होगा? हाँ दोनों बराबर होगा। क्या दोनों बराबर होके जीरो हो जाएगा? एक मिनट, यहाँ पे ऑप्शन में मिस्टेक है, ये दोनों ऑप्शन आप ध्यान से देखेंगे तो सेम दिख रहा होगा, यहाँ पे इक्वल लिख देते हैं, यहाँ पे क्या लिख देते हैं हम, इक्वल लिख देते हैं, यहाँ पे इक्वल लिख देते हैं। क्या दोनों वर्क डन बराबर होगा? हाँ बराबर होगा। क्या जीरो के बराबर होगा? नहीं, क्योंकि ए पर पोटेंशियल और बी पे पोटेंशियल सेम नहीं है, ये दोनों बराबर होंगे लेकिन कुछ ना कुछ वर्क करना पड़ेगा। तो आंसर क्या होगा? अच्छा आप थर्ड दे रहे होंगे अपने हिसाब से, मैंने चेंज कर दिया, अब समझ आ रहा है ना कि चौथा आंसर हो जाएगा। चौथा और तीसरा ऑप्शन सेम था बेटा, चौथा और तीसरा ऑप्शन सेम था, चौथा और तीसरा ऑप्शन सेम था बेटा, ठीक है, चौथा एंड तीसरा ऑप्शन क्या था बेटा, सेम था, ठीक है। तो मैंने यहां पे चेंज किया थोड़ा सा चीजें, ये देखो plus Q and minus Q are placed at a point A and B. यहां पे चार्ज रखा है प्लस क्यू, यहां पे चार्ज रखा है बेटा बी पे minus Q, respectively, which are the distance 2L apart. ये डिस्टेंस 2L है, ए से बी तक डिस्टेंस 2L है। C is the mid point between A and B, A and B के बीच में ये रखा है, मतलब ये डिस्टेंस एल होगा और इधर भी डिस्टेंस एल है। The work done in moving plus Q charge along the semi circle C R D, C R path से डी तक ले जा रहा है। अब यहां पे कौन से चार्ज को ले जा रहा है? प्लस क्यू चार्ज को ले जा रहा है। तो वर्क डन में हम लिखेंगे, sorry plus capital Q, plus capital Q charge को लेके जा रहा है, तो plus capital Q into delta B. अब मुझे बताओ माइनस क्यू के वजह से जितना पोटेंशियल यहां पे आएगा उतना ही पोटेंशियल यहां पे आएगा, तो माइनस क्यू के फील्ड में इस प्लस क्यू को ले जाने में वर्क डन होगा जीरो, लेकिन इस प्लस क्यू के वजह से यहां पे और यहां पे पोटेंशियल अलग आएगा, वो लिख लेते हैं हम। बताओ डी पर पोटेंशियल बोलो, तो ये डिस्टेंस एल और ये एल, तो थ्री एल, तो यहां लिखोगे K Q by three L minus K Q, C पर डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये टू एल और ये एल है, तो ये बचा हुआ एल बटा एल। ध्यान से देखो बेटा, अच्छे से देखो, तो यहां पे नीचे आ जाएगा तुम्हारा थ्री और ऊपर हो जाएगा टू, तो ये minus two K Q by three L, K की वैल्यू नीचे रखोगे चार, माइनस सिक्स, माइनस सिक्स, पहला जवाब आ रहा, पहला जवाब आ रहा, क्लियर है क्या? पहला जवाब आ रहा, समझ आ रही है बात, समझ आ रहा है बात? ये खुद करके दिखाओ जल्दी से, बढ़िया सवाल फ्रेम किया है, बढ़िया सवाल फ्रेम किया, खुद करके दिखाओ, खुद करके दिखाइए, बढ़िया सवाल फ्रेम किया है। क्या है सवाल, क्या है सवाल? A point charge Q is surrounded by the eight identical charge at a distance R. एक Q charge को सेंटर पे रख दिया और eight identical charge R distance पे ऐसे प्लेट, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ।
Shown in a figure. How much work is done by the force of electrostatic repulsion? सुन, यहां पे वर्क डन बराबर Q delta V या डेल्टा U नहीं लगा सकते हो। काहे सर? क्योंकि सवाल में देखना, अभी तक तुमने जितने भी सवाल किए वहां पे सिर्फ वर्क लिखा था। अभी तक आपने जितने भी सवाल किए हैं वहां पे सिर्फ वर्क लिखा था। जितने भी सवाल किए वहां पे सिर्फ वर्क लिखा था। यहां पे क्या लिखा है? यहां पे क्या लिखा है? Work done by electrostatic repulsion, मतलब एक्सटर्नल एजेंट का वर्क, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का वर्क है। जब इलेक्ट्रिक फील्ड का वर्क होता है कुछ नहीं करना, यहां पे माइनस क्यू डेल्टा we लगाना बस। When the point charge at the center is removed to infinity, पहले ये पॉइंट चार्ज यहां था, इसको उठा के इंफिनिटी पे रख दिया, तो इंफिनिटी पे सर पोटेंशियल तो जीरो होता है। हाँ, यहां पे पोटेंशियल लिख लेते हैं हम, क्यू डेल्टा वी लगाएंगे, माइनस क्यू ये वाला चार्ज है जिसको हम घुमा रहे हैं, ठीक है। फाइनल पोटेंशियल इंफिनिटी पे जीरो माइनस इनिशियल पोटेंशियल यहां पे क्या होगा, तो सर एट चार्ज की वजह से होगा एट के क्यू बाई आर, बस। तो बेटा ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा तुम्हारा plus, plus eight K Q by R, plus eight K Q by R answer होगा। प्लस एट के की जगह फोर पाई एप्सिलॉन not नीचे रख देना, थर्ड आंसर। दूसरा जवाब दे रहे बच्चे, कुछ बच्चे तीसरा जवाब दे रहे हैं, दूसरा बच्चे कौन से जवाब दे रहे हैं? अच्छा ये Q and Q, Q square हो जाएगा, हाँ, अरे रे रे sorry sorry sorry, Q square, अरे सॉरी, दूसरा होगा, दूसरा होगा, बिल्कुल सही है, प्रिंटिंग मिस्टेक, मेरी गलती, बहुत सारे बच्चे मेरी गलती की वजह से गलती कर रहे हैं। नहीं बेटा, नहीं बेटा, गलत बात, गलत बात, ये तो वर्क डन हो ही नहीं सकता क्योंकि वर्क डन का डायमेंशन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होगा, तो V में Q और ये Q, Q स्क्वायर होगा ना, यहाँ पे सिर्फ Q है बेटा। रामलाल गलत बात, रामलाल गलती कर रहे हो, गलती कर रहे हो, ये करो। An alpha particle of charge 2e is accelerated from the rest through a potential difference 500 volt, then final kinetic energies. हाँ सुनना, यहां पे अल्फा पार्टिकल को accelerated from rest through a potential difference 500 volt, तो क्या यहां पे कोई एक्सटर्नल एजेंट वर्क कर रहा है? क्या यहां पे कोई एक्सटर्नल एजेंट वर्क कर रहा है? क्या यहां पे कोई एक्सटर्नल एजेंट वर्क कर रहा है? क्या यहां पे कोई एक्सटर्नल एजेंट वर्क कर रहा है? नहीं। यहां पे जब भी कोई चार्ज पार्टिकल को बेटा रिलीज करे ना, तो एक्सटर्नल एजेंट वर्क नहीं कर रहा। जब एक्सटर्नल एजेंट वर्क ही नहीं कर रहा तो यहां पे कौन वर्क करेगा? सर यहां पे वर्क कर रहा है इलेक्ट्रिक फोर्स। तो इलेक्ट्रिक फोर्स का वर्क बराबर लिखेंगे आप डेल्टा के ई।
और work done by electrostatic field अकेला है उसको माइनस डेल्टा यू लिख सकते हैं। तो ये रिलेशन आएगा आपका, ये रिलेशन आएगा आपका। तो आप कह रहे हैं कि alpha particle is accelerated from the rest through a potential difference of 500 volt. तो माइनस डेल्टा यू को आप लिख सकते हैं क्यू डेल्टा we. कौन है? अल्फा पार्टिकल है तो इसकी चार्ज होगी टू ई, चार्ज क्या होगी? Two E. Potential difference कितना है? 500 वोल्ट। Potential Difference कितना है? 500 volt is equal to change in kinetic energy. तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा आपका 1000 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सर ये माइनस नहीं आया बेटा, माइनस बस ये बता रहा है, माइनस बस ये बता रहा है कि यहां पे जब तुम छोड़ दोगे ना तो work done by electrostatic force खुद ब खुद निगेटिव होगा। ये जो है ना वर्क, या ऐसे समझो तुम, ऐसे समझो, ऐसे समझो, मैं बताता हूं, चिंता मत करो, मैं बताता हूं। देखो यहां पे काइनेटिक एनर्जी क्या हो रहा है? गेन। जब अल्फा पार्टिकल को रख दोगे, छोड़ दोगे तो अपने आप काइनेटिक एनर्जी गेन करेगा। हाँ, तो ऑब्वियस सी बात है, ये माइनस बता रहा है लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी को। अगर पोटेंशियल एनर्जी लॉस होगा तभी तो काइनेटिक एनर्जी गेन होगा ना बेटा, इसीलिए ये प्लस आएगा। क्योंकि देखो ये डेल्टा यू लॉस होना है और माइनस पहले दिया तो लॉस में डेल्टा यू निगेटिव आएगा, माइनस माइनस ये तुम्हारा पॉजिटिव हो जाएगा। अब ज्यादा इसको लेंदी करने का कोई मतलब है नहीं, समझिए छोटा सा कंसेप्ट है कि आप यहां से एक फॉर्मूला ऐसे बना सकते हैं कि जब भी एक्सटर्नल वर्क डन जीरो तो डेल्टा के काइनेटिक एनर्जी में उतना ही गेन होगा जितना पोटेंशियल एनर्जी में लॉस होगा। बस ये डायरेक्ट बराबर कर दो, बात खत्म। जितना पोटेंशियल एनर्जी में लॉस है, प्लस माइनस छोड़ो, जितना पोटेंशियल एनर्जी में लॉस है उतना काइनेटिक एनर्जी में गेन होगा। क्लियर है क्या? ये बात आपको समझ में आया? लास्ट क्वेश्चन में माइनस क्यों हुआ, कहां है लास्ट क्वेश्चन में बेटा? माइनस इसलिए हुआ क्योंकि यहां पे जब भी लिखा हो work done by the force of electrostatic repulsion, जब भी वो बोल दे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन का वर्क लेना है, इलेक्ट्रिक फोर्स का वर्क लेना है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के वर्क में माइनस लेना पड़ता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के वर्क में माइनस लेना पड़ता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के वर्क में माइनस लेना पड़ता है। अभी से पहले आपने माइनस क्यों नहीं लिया? क्योंकि किसी भी सवाल में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का वर्क नहीं पूछा था, सिंपल वर्क पूछा था। क्या पूछा था बेटा? सिंपल वर्क पूछा था। क्या पूछा था? सिंपल वर्क पूछा था। हर सवाल में कौन सा वर्क पूछा था बेटा? सिंपल वर्क पूछा था। हर सवाल में कौन सा वर्क पूछा था? सिंपल वर्क पूछा था। क्लियर है? चलिए ये सवाल देखिए, द ELECTRIC FIELD, ये neet 2015 का है, neet 14 या 15 का है, 14 का है। Electric potential at a point इतना is given by V is equal to this. V क्या दिया हुआ है? Minus x square y minus x z cube plus four. Then electric field at that point is. देखो बेटा ये पोटेंशियल दिया हुआ है, हमें ELECTRIC FIELD चाहिए, तो तुम इसको लेंदी कैलकुलेशन से बचने के लिए, लेंदी कैलकुलेशन से बचने के लिए एक काम कर सकते हो।
कि x के साथ अलग डिफरेंशिएट करो। क्या करो? X के साथ अलग डिफरेंशिएट करो। मतलब सबसे पहले तुम ex निकालो, मतलब सर x के साथ अलग करें, हाँ, तो जब x के साथ इसको डिफरेंशिएट करोगे बेटा तो माइनस वाई कांस्टेंट होगा, हाँ, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होगा? Two x. फिर x के साथ करोगे तो x का डिफरेंशिएशन वन, ये बनेगा माइनस जेड क्यू, चार का डिफरेंशिएशन जीरो, तो ये आएगा तुम्हारा ई एक्स। और sorry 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 E X बराबर होगा minus of dv by d x, तो एक माइनस यहां पे पहले से लगा होगा, तो ये टर्म हो जाएगा तुम्हारा two y x plus z q i cap. सिर्फ मैंने इसको एक्स एक्सिस एक्स के टर्म्स में डिफरेंशिएट किया। अब यहां पे देख लो कि पहला टर्म किसमें मैच कर रहा, तो आई कैप में तो सिर्फ इतना है गलत है, आई कैप में सिर्फ इतना है गलत है, आई कैप में सिर्फ इतना है गलत है, माइनस है प्लस आना चाहिए। मेरे हिसाब से डी आंसर आएगा यार, मेरे हिसाब से डी आंसर आएगा। क्या कहते हो, क्या कहते हो? क्या तुम कह रहे हो थर्ड? क्या कह रहे हो थर्ड? नहीं नहीं, देखो ध्यान से, देखो ध्यान से। अच्छा ये बताओ, अगर तुम ये पूरा फॉर्मूला लगाते is equal to minus dv by dx i cap plus dv by dy j cap plus dv by dz k cap, तो तो लेंथी नहीं होता। हाँ सर लेंथी तो होता, लेकिन एक्चुअल में तुम्हें यही करना है। लेकिन मैंने सिर्फ ex किया और मेरा आंसर मैच कर गया। बच्चे क्या कह रहे हैं यार, जेड क्यू कैसे है? अच्छा जेड क्यू, हाँ जेड क्यू ही तो लिखा है, जेड क्यू ही तो लिखा है। देखो यहां से x का डिफरेंशिएशन करोगे तो ये टू एक्स आएगा, तो two x y, y constant है, z q as it is, इसका कौन डिफरेंशिएशन करोगे तो सही तो है। यहां पे एक ही तो ऑप्शन मैच कर रहा, डी तो सही है सर। अगर पूरा करके एक पेज खत्म होगा, हाँ पूरा करके एक पेज खत्म होगा। वी देकर ELECTRIC FIELD पूछे तो क्या करेंगे बेटा, इंटीग्रेट करेंगे। गीतांजलि कुमारी हमको समझ नहीं, अरे भाई बेटा आप मूर्ख होते हैं ना बेटा, दो चार तो मूर्ख होते हैं ना, सब बच्चों को कैसे समझ आ जाएगा? भगवान भी पढ़ाएंगे ना तो सबको समझ नहीं आ सकता। देखो 90% बच्चों का, 95% बच्चों का डी आ गया, अब इससे ज्यादा क्या चाहिए? बाकी यार ये नहीं मानते हो कि 50% एकदम मूर्ख होता है, निगेटिव में बुद्धि होता है, उसका क्या करेंगे? हाँ मैच नहीं करेगा तो पूरा मत करो <laughs> मैच नहीं करेगा तो भी पूरा मत करो। पता है क्या करो, वाई से डिफ्रेंशिएट करो बस, वाई मैच करो। सर वो भी कर जाए तो ऐसा कोई सवाल ही नहीं बना, दो करके हो जाएगा तेरा, दो करके हो जाएगा तेरा। चलो ये बताओ, ये पोटेंशियल एंड Electric Field का रिलेशन ये दिया है, then find Electric Field at दो comma minus four comma three. अब यहां पे Electric Potential तो एक्स का फंक्शन है, तो सीधा Electric Field तुम्हारा निकलेगा minus dv by D x. सिर्फ एक्स से डिफरेंशिएट करो, तो एक्स से डिफरेंशिएट करो तो माइनस बाहर, कांस्टेंट वन अपॉन तीन बाहर आ जाएगा, एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, फोर का डिफरेंशिएशन जीरो, तो ये आ जाएगा तुम्हारा तीन से तीन कटेगा माइनस एक्स स्क्वायर। एक्स की वैल्यू क्या दी हुई है, यहाँ पे दो दिया हुआ है, तो एक्स की वैल्यू दो रखो तो माइनस चार वोल्ट पर मीटर आएगा, माइनस चार वोल्ट पर मीटर आएगा। हैं, आठ कैसे निकाल रहे हैं यार, ये आठ कैसे निकाल रहे हैं, तीन बाहर, ऊपर बचेगा एक्स स्क्वायर, तीन से बटा तीन खत्म हो जाएगा। अरे रामलाल यार कैसी बातें कर रहा है, माइनस चार आ रहा है यार आंसर। हाँ एक्स से किया है तो यहाँ पे आई कैप लगा सकता है, ले माइनस चार आ रहा है आंसर यार, रामलाल कैसी बातें कर रहा है। चल अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे जाते हैं, Electric Potential due to charge ring समझते हैं, है ना। पच्चीस से ज्यादा सवाल मैंने करा दिए तुम्हें पॉइंट चार्ज के फील्ड के ऊपर, पच्चीस से ज्यादा सवाल पॉइंट चार्ज के फील्ड के ऊपर। मैंने तो चालीस बोला था, पोटेंशियल पोटेंशियल पे तुम्हें पचास साठ सवाल करा दूंगा। इधर इधर Electric Field at the centre of charge ring of radius R and Q. देख Electric Field होता है तेरा स्केलर, हाँ सर, तो किधर भी चार्ज रख, अगर सारा चार्ज आर डिस्टेंस पे है तो इसके सेंटर पे पोटेंशियल होगा ये क्यू पे यार, चार्ज कितना क्यू कहां है, सब आर डिस्टेंस पे, किधर है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सर अगर इस चार्ज रिंग जिस पर चार्ज क्यू है और रेडियस आर है, उसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पर एक्सियल लाइन पर जाके अगर हम पोटेंशियल लिखे तो यहां पे बेटा पोटेंशियल होगा, इस सरकमफ्रेंस से इसका डिस्टेंस निकाल लो। क्या सरकमफ्रेंस के हर पॉइंट से इस पॉइंट के डिस्टेंस वही आएगी? हाँ सर, सरकमफ्रेंस के हर पॉइंट से इस पॉइंट की डिस्टेंस उतनी आएगी। तो क्या लिखोगे पोटेंशियल? पोटेंशियल लिखोगे के क्यू बटा ये एक्स और ये आर नब्बे डिग्री पर, तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा? ये डिस्टेंस हो जाएगा root under R square plus X square. Sir ये हमको नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं, अगर मैं एक्स को जीरो रख दूं तो क्या सेंटर पे पहुंच जाओगे? हाँ, तो एक्स को जीरो रख पे सेंटर का पोटेंशियल कितना आएगा? जरा एक्स को जीरो रख के देखो, एक्स को जीरो रख के root under R square, root under R square R बनेगा, तो ये हो जाएगा के क्यू बाई are, ये आएगा पोटेंशियल तुम्हारा। मतलब फॉर्मूला सही है तब तो इसके साथ वेरीफाई हुआ है, ये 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 फॉर्मूला सही है तब भी तो इसके साथ वेरीफाई हुआ है। बताइए प्लीज।
अब इसका ग्राफ जरा बना के देखते हैं। क्या बना के देखते हैं? ग्राफ बना के देखते हैं पोटेंशियल और डिस्टेंस का। तो बेटा सेंटर पे सबसे ज्यादा पोटेंशियल होता है के क्यू बाई कैपिटल आर। उसके बाद देखो सेंटर पे सबसे ज्यादा होगा के क्यू बाई कैपिटल, उसके बाद एक्स बढ़ाओगे तो पोटेंशियल घटेगा। तो देखो ऐसा कुछ ग्राफ बनता है। सेंटर के आसपास थोड़ा सा पोटेंशियल क्या रहता है? कांस्टेंट। उसके आगे जाओगे तो भी घटेगा, पीछे जाओगे तो भी घटेगा। ये याद रखना बेटा। क्या ये ग्राफ पूरे रीजन में रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक है? नहीं। सेंटर के बहुत पास देखोगे ना छोटे वैल्यू ऑफ एक्स पर, अगर एक्स को बहुत छोटा रखोगे तो छोटे का स्क्वायर और छोटा होता है, पोटेंशियल के क्यू बाई are ही आएगा। इसीलिए, इसीलिए सेंटर के पास पोटेंशियल थोड़े दूर तक कांस्टेंट रहता है और फिर रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक घट जाता है। ये रिंग का पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ है। क्या बेटा? रिंग का पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ है। एक बार और बता दें, आओ हम क्यों नहीं बताएंगे, बताओ। कितना चार्ज सर? क्यू चार्ज। कितने डिस्टेंस पे? आर डिस्टेंस पे। तो हर छोटे छोटे चार्ज का पोटेंशियल लिख के ऐड कर दो तो टोटल चार्ज क्यू है, सारा आर डिस्टेंस पे तो के क्यू बाई आर. अब ऐसे रिंग रखोगे, ऐसे रिंग रखोगे और उसके सेंटर पर रूट की पावर थ्री। अरे जयनाथ जटेजा जी, वो ELECTRIC FIELD में आता है, कैसी बकलोली कर दी, कह रहा है यहां पे पावर थ्री बाई टू नहीं आएगा क्या? ये भगवान मेरे लाल सुन, ये आर है ये एक्स है, तो ये डिस्टेंस क्या होगा? Root under R square plus x square, hypotenuse, ये बेस ये परपेंडिकुलर, तो हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज हो गया ये। और यहां पे पोटेंशियल लिखने के लिए डिस्टेंस लिखते हैं, तो डिस्टेंस एज इट इज लिख दो, बस बस potential distance as it is लिख दो, हो गया। ठीक है, ग्राफ समझ में आया, एक्सिस पे पोटेंशियल समझ में आया, रिंग के सेंटर पे पोटेंशियल समझ आया, क्या क्लियर एकदम धकाधक। Electric potential on the axis of charge ring क्या क्लियर है? एक्सिस ऑफ चार्ज रिंग पे पोटेंशियल क्या होता है सर? होता है के क्यू बटा root under R square plus x square, जहां पे सेंटर से डिस्टेंस इसकी एक्स है, ये रेडियस आर है। इसका ग्राफ कैसा होता है सर? सेंटर पे थोड़ा कांस्टेंट रहता है, बाद में रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक हो जाता है। बताइए क्लियर है क्या? चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सवाल आज ही बैठ के मैंने नया लिखा, एकदम ब्रांड न्यू क्वेश्चन है, एकदम अभी इसका फीता काट रहे हैं। सवाल पढ़ के देखो, पहले नहीं देखा होगा, चलो करके दिखाओ। एकदम नया सवाल, एकदम नया सवाल, आज ही मैंने फ्रेम किया इसको। A charge ring of charge Q and radius R, charge ring है जिसका रेडियस आर है और चार्ज है इस पर क्यू। चार्ज क्या है इस पर? चार्ज क्या है इस पर? Q. Also a point charge minus Q by two, एक तो प्लस क्यू चार्ज है रिंग के सरकमफ्रेंस पर, एक चार्ज है माइनस क्यू बाई टू, एक चार्ज है minus Q by two, is placed at the center of ring, then find distance on the axis of ring where electric potential is zero. Distance on the axis of ring, जहां पे ELECTRIC POTENTIAL क्या है? जीरो है। जहां पे ELECTRIC POTENTIAL क्या है? जीरो है।
चलिए करके दिखाइए कैसे करेंगे साहब। तो सबसे पहले Charged ring के वजह से एक्स डिस्टेंस पर जो पोटेंशियल आएगा वो लिखो, वो आएगा के क्यू, पॉजिटिव चार्ज है, बटा रूट अंडर एक्स आर, तो root under R square plus x square. चलो ये तो पॉइंट चार्ज है, सेंटर पर रखा है, तो पॉइंट चार्ज की वजह से पोटेंशियल तो सिंपल आता है। माइनस चार्ज है तो माइनस क्यू बाई टू, क्योंकि देखो माइनस क्यू बाई टू तो माइनस क्यू बाई टू और डिस्टेंस एक्स, बस ये potential is equal to zero. जब इसको उस तरफ ले जाओगे, जब इसको इस तरफ लेके जाओगे तो के क्यू से के क्यू कट जाएगा क्या? हाँ। इस तरफ ले जाओगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये बनेगा टू एक्स बराबर root under R square plus x square. ये रूट को इधर ले आओगे तो ये बनेगा four x square is equal to R square plus x square. X square को इधर लाओगे थ्री एक्स स्क्वायर बराबर कैपिटल आर स्क्वायर, तो x is equal to R square by three का रूट, मतलब आर बाई रूट थ्री, चौथा आंसर। मतलब कैसा लगा सवाल करके बताइए, कैसा लगा ये जोरदार सवाल करके? थोड़ा सा कंसेप्ट नया है, थोड़ा सा कंसेप्ट नया है, मतलब कंसेप्ट नया क्या है, पॉइंट चार्ज और रिंग पर मिक्स्ड मैंने सवाल बना दिया, कोई खास बात नहीं है, कोई खास बात नहीं है बेटा। तू थोड़ी देर रुक जा, तू थोड़ी देर रुक जा भाई, रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, तेरी बारी आएगी। चलो वापस चलते, वापस चलते बेटा, आओ आओ देखो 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 देखो, आओ आओ देखो देखो देखो, electric potential at the centre of half ring. ऐसे कहने को तो बहुत भारी भरकम बात लग रहा है कि electric potential at the centre of half ring, मतलब हाफ रिंग पर मान लीजिए कि चार्ज है टोटल क्यू और रेडियस है आर, तो इसके सेंटर पे पोटेंशियल कितना होगा? देखो पोटेंशियल होता है बेटा स्केलर, पोटेंशियल क्या होता है बेटा? स्केलर। करण शर्मा जी कह रहे हैं कि फोर एक्स स्क्वायर पर आर स्क्वायर कैसे आया? हे भगवान बेटा ये <laughs> ये root under R square plus x square को यहां ले गया और टू एक्स को यहां ले गया, ठीक है। जब इस रूट को इधर लाएंगे तो ये स्क्वायर हो जाएगा, ये सिंपल टू एक्स है, जब इस रूट को इधर ले जाएंगे तो ये स्क्वायर हो जाएगा, तो इसलिए फोर एक्स स्क्वायर हो गया। क्लियर है क्या? इसलिए क्या हो गया, फोर एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। चलो इधर देखो, तो electric potential at the centre of half ring, तो हाफ रिंग पे हाफ रिंग के सेंटर पे पोटेंशियल कितना होगा? तो पोटेंशियल होता है बेटा स्केलर। पोटेंशियल क्या होता है? स्केलर होता है, उसका कोई डायरेक्शन नहीं होता है। कितना चार्ज है क्यू, सारे चार्ज आर डिस्टेंस पे, तो डायरेक्ट आप लिख सकते हैं। Electric potential at the centre of circular arc, यहां भी मैंने बनाया है। अच्छा यहां पे अगर मान लो एक सर्कुलर आर्क है, उस पर चार्ज है क्यू, रेडियस है आर, एंगल है थीटा, तो यहाँ पे पोटेंशियल क्या होगा? पोटेंशियल वही होगा के क्यू बाई आर, यहाँ पे कोई बहादुरी वाली बात नहीं है। अगर बेटा यहाँ पे एंगल है थीटा तो सेंटर पे पोटेंशियल टोटल चार्ज अगर क्यू मानते हो तो के क्यू बाई आर ही होगा। लेकिन, लेकिन अगर लीनियर चार्ज डेंसिटी लेमडा दे दिया है तो लेमडा के टर्म्स में कैसे लिखोगे? लेमडा क्या होता है? चार्ज पर यूनिट लेंथ। तो एक यूनिट लेंथ पर चार्ज कितना है? एक यूनिट लेंथ पर चार्ज है लेमडा। तो इस टोटल लेंथ पे चार्ज कितना होगा? तो charge per unit length into ये लेंथ, लेंथ मतलब आर्क लेंथ, आर्क लेंथ की वैल्यू बोलो क्या होता है? R into theta. Arc length की वैल्यू क्या होती है? आर इंटू थीटा। तो ये चार्ज आ जाएगा। तो क्यू की वैल्यू क्या रखोगे? ये एंगल थीटा क्यू से कंफ्यूज होगा तो अल्फा लिख दो, आर इंटू अल्फा। तो बताओ पोटेंशियल क्या होगा? के आर अल्फा बटा capital R, K alpha K lambda alpha, K lambda R alpha, sorry lambda R alpha, तो आर से आर कट जाएगा तो आएगा K lambda alpha, K lambda alpha. हाँ थीटा जो आप कह रहे हैं ना बेटा बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन उस थीटा को लिखने में कंफ्यूज ना हो इसलिए मैंने उसको अल्फा से रिप्लेस कर दिया। बड़ा आ, सही सा पोटेंशियल आया यार, के लेमडा अल्फा, क्या रहा? के लेमडा अल्फा पोटेंशियल आ रहा बेटा, के लेमडा अल्फा। सही है क्या? सही है क्या? सही है क्या? नहीं कोटा स्टूडियो नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है कोटा स्टूडियो। अच्छा रॉन्ग है, ठीक है। अरे जल्दी जल्दी बता दे, सही है क्या? यस सर, सही है क्या? डायमेंशन से वेरीफाई कर दो, कर लो। पोटेंशियल का डायमेंशन क्या होता है सर? K charge upon length. Theta का कोई डायमेंशन नहीं है, लेमडा है तुम्हारा चार्ज अपॉन लेंथ, एकदम सही है, चलो एकदम सही है। चलो नेक्स्ट देखो, electric potential due to hollow, hollow या सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर। तो बेटा अगर कंडक्टिंग लिखते हो ना तो हॉलो और सॉलिड एक ही चीज होता है। स्फीयर और the non conducting hollow sphere और shell, non conducting hollow sphere बोलो या सेल बोलो, Non-Conducting Solid Sphere नहीं बोल सकते। उसके वजह से पोटेंशियल जब लिखोगे तो सेल है तो चार्ज कहां पे होगा? सरफेस पर। तो इसके सेंटर पे जो पोटेंशियल आएगा वो उतना ही आएगा जितना इसके सरफेस पर पोटेंशियल होगा, जितना इसके सरफेस पर पोटेंशियल होगा। और अंदर में हर जगह पोटेंशियल इतना ही आएगा। बाहर में कहीं भी आर डिस्टेंस पर पोटेंशियल लिखोगे तो आएगा K Q by small R. क्या आपको बात समझ में आ रहा? कहीं भी बाहर में जो पोटेंशियल लिखोगे K Q by small R होगा, लेकिन अंदर में हर जगह पे पोटेंशियल सेम रहेगा। तो इसका जब ग्राफ बनाओगे पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस का, neet में बेटा कई बार पूछा है, सेंटर से लेके सरफेस तक पोटेंशियल सेम होगा, सेंटर से लेके सरफेस तक पोटेंशियल सेम होगा।
सरफेस तक पोटेंशियल एकदम सेम होगा, बाहर में रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक होगा, बाहर में रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक होगा, बाहर में क्या होगा? रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक होगा। क्लियर है ये बात? क्लियर है ये बात? चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। Electric potential due to Non-Conducting Solid Sphere, derivation is not in syllabus. हाँ बिल्कुल बात है, डेरिवेशन सिलेबस में नहीं है। तो इसके वजह से अगर कहीं भी आप बाहर में पोटेंशियल लिख रहे हैं, कहां लिख रहे हैं? बाहर में लिख रहे हैं, तो इसका behaviour exactly point charge hollow sphere जैसा होगा, K Q by small R. इसके सरफेस पर अगर पोटेंशियल लिखेंगे, कहां लिखेंगे? सरफेस पर पोटेंशियल लिखेंगे तो K Q by capital R ही होगा। लेकिन इसके सेंटर से कहीं पे अंदर में पोटेंशियल लिखेंगे, कहीं भी अंदर में पोटेंशियल लिखेंगे, अंदर में पोटेंशियल लिखेंगे तो अंदर में जो पोटेंशियल की वैल्यू होगी वो होगी K Q by three R cube. Sir गलत कर रहे हो डायमेंशन, तो सही कह रहे हो, डायमेंशन गलत हो गया। पोटेंशियल चाहे पॉइंट चार्ज का हो, लाइन चार्ज का हो, रिंग का हो, स्फीयर का हो, किसी भी चीज का हो, होता नीचे और एक ही डिस्टेंस है। तो सर अब एक्चुअल में ऊपर में दो डिस्टेंस और आएगा, फिर टू आएगा, नीचे टू आएगा, three capital R square minus small R square, ये आएगा पोटेंशियल। तो कहीं अंदर में आर डिस्टेंस पर जब आप पोटेंशियल लिखेंगे, कहीं अंदर में आर डिस्टेंस पर, तो ये पोटेंशियल का एक्सप्रेशन होगा। सर आपको तो याद है, हमें याद ना ही हुआ तो, आपको याद नहीं है तो कुछ भी गलत सलत लिख लो, कुछ भी गलत सलत लिख लो। और स्मॉल are को कैपिटल आर जब रखोगे तो तुम पहुंच जाओगे सरफेस पर, और सरफेस पर पोटेंशियल होना चाहिए के क्यू बाई are. तो अगर तुम्हारा ये एक्सप्रेशन मैच कर गया तो सही हो सकता है, तो मैच कराओ। देखो स्मॉल are को कैपिटल आर अगर रखोगे, स्मॉल are को कैपिटल आर रखोगे तो थ्री आर स्क्वायर में से एक आर स्क्वायर जाएगा तो टू आर स्क्वायर बचेगा। टू आर स्क्वायर में से टू आर क्यूब काटोगे तो टू से टू कटेगा, आर स्क्वायर से आर क्यूब कटेगा तो नीचे आर आएगा के क्यू बाई आर. वो तो एकदम वेरीफाई हुआ जोरदार की नहीं। <laughs> टप्पू कुमार सिंह आया इंटरटेन करने के लिए, वो कह रहे हैं सर अगर डेरिवेशन आ गया तो, डेरिवेशन आ गया ना तो काम करना, मास्टर के चरणों में लेट जाना और बोलना कि जा हमको तो मास्टर नहीं पढ़ाया है, हम तो नादान बालक हैं। और स्मॉल are को जीरो रखोगे तुम पहुंचोगे सेंटर पर, सेंटर का पोटेंशियल याद रखना सरफेस का डेढ़ गुना होता है, थ्री बाई टू गुना होता है K Q by capital R. अब मुझे बताओ कि स्मॉल are को जीरो रखने पे ये आ रहा है क्या? हाँ, स्मॉल are को जैसे ही तुम जीरो रखोगे, यहां देखो स्मॉल are को जैसे ही तुम जीरो रखोगे, ओ दादा ये जीरो होते ही आर स्क्वायर से आर क्यूब कटेगा तो नीचे का R, three K Q by two R match कर गया, मैच कर गया। तो भाई साहब इसको तुमने याद रखा और इसको याद रखने से ये फॉर्मूला वेरीफाई हो गया। तो अगर तुम कुछ गलत भी लिखोगे, अगर तुम कुछ गलत भी लिखोगे तो भाई यहां पे लॉजिक से वेरीफाई हो जाएगा चीजें। अब देखो जरा देखो, पता है यहां पे माइनस ये तीन क्यों है और यहां दो क्यों है? ये इसीलिए है कि तीन में से एक घटाओगे तो दो बने और दो से दो कट जाए जब स्मॉल are को कैपिटल आर रखो तो, इसीलिए यहां पे तीन है नीचे दो है। और जब स्मॉल are को जीरो रखोगे तो सीधा तीन बटा दो आना चाहिए सेंटर पे, सीधा तीन बटा दो आना चाहिए सेंटर पे। बोलो एकदम जोरदार मजा आया कि नहीं आया? मतलब एकदम जोरदार मजा आया कि नहीं आया? ठीक है, अब अंदर का फॉर्मूला ये है और बाहर का फॉर्मूला ये है, तो अंदर में इसके अकॉर्डिंग ग्राफ बनेगा, बाहर में इसके अकॉर्डिंग ग्राफ बनेगा। तो जब आप इसका ग्राफ बनाएंगे बेटा तो अंदर में देखो K Q three R square two R cube, ये सब कांस्टेंट है, ये सब क्या है? कांस्टेंट है। देखो K Q three R square two R cube, ये सब कांस्टेंट है। यहां पे V in directly proportional to minus R square आ रहा है। जब भी वाई एक्सिस पे जो फिजिकल क्वांटिटी आप रख रहे हो potential directly proportional to minus x square हो, मतलब ये पैराबोलिक ग्राफ बनेगा डाउनवर्ड, माइनस होने की वजह से डाउनवर्ड, तो ग्राफ ऐसा बनेगा, पैराबोला, ऐसा पैराबोलिक ग्राफ। लेकिन ये सिर्फ तभी तक बनेगा जब तक आप अंदर से सरफेस तक पहुंच रहे हो, क्योंकि बाहर जाने के बाद तो ये पॉइंट चार्ज जैसा बिहेव करेगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक बनेगा। कैसा बनेगा? रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक बनेगा। तो भैया ध्यान रखिएगा, ये अच्छे से याद रखना पड़ेगा आपको कि पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ अंदर में जो बनता है वो पैराबोलिक होता है, आ सकता है कभी भी सवाल। और बाहर में जो बनता है वो रेक्टेंगुलर, अगर रेक्टेंगुलर ना भी लिखा हो तो hyperbola is important, hyperbolic, rectangular hyperbolic बनता है। कैसा बनता है? रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक बनता है। क्लियर है ये बात? हाँ, आग लगा दे, बिल्कुल आर लगा दे। आर जीरो कैसे हुआ? आर जीरो ऐसे हुआ कि हमने सेंटर से डिस्टेंस मेजर कर रहे थे और आर को अगर हम जीरो मान लेंगे इफ, तो हम सेंटर पे पहुंच जाएंगे, क्योंकि सेंटर से आर डिस्टेंस मेजर कर रहे थे, तो आर को जीरो रखा तो ये पोटेंशियल आ गया। बस लगा दो, लगा दो एकदम। अच्छा, कई लोग तो इसमें इसलिए करते हैं कि उनका नाम पढ़ लिया जाए ना। बहुत छोटे बच्चे हो यार, बहुत भोले हो, अभी यहाँ पे जीवन मरने की लड़ाई चल रही है और तुम्हें मजाक सूझ रहा है। चलो, hollow sphere conductor radius R, potential 100 volt at its outer surface, then potential inside the hollow at a distance r by 2 from the center is। आराम से सवाल पढ़ो, हॉलो स्फीयर का सवाल है। कैसा सवाल है? सॉलिड का नहीं है, हॉलो का है। हॉलो स्फीयर का सवाल है। कैसा है? हॉलो स्फीयर का सवाल है। <clears throat> तो उसके अकॉर्डिंग ध्यान से सोच के करो, उसके अकॉर्डिंग ध्यान से सोच के करो।
अरे ये कौन है कह रही मेरी बॉयफ्रेंड मर गया सर, मेरा बॉयफ्रेंड मर गया। अरे वो तो एक महीने पहले भी मरा था बेटा, तुम दूसरे को अब बनाना मत बनाना बॉयफ्रेंड। हर दस दिन में तुम बॉयफ्रेंड बनाती हो, उसको मार देती हो। बेटा ये देखो, ये जो कौन है, सोनम है, इसका बॉयफ्रेंड मर जाता है और तुम लोग इसके पीछे लगे रहते हो, हर दिन आके कहती है मेरा बॉयफ्रेंड मर गया। तुम तो बनोगे, एक मर गया दूसरा बनाएगी, उसको भी मार देगी, तीसरा बनाएगी उसको भी मार देगी, तुम्हारे चक्कर में सबको भोज भात मिलेगा। मत करो ऐसे। बेचारी हर क्लास में रोने आ जाती है कि मेरा बॉयफ्रेंड मर गया, और फिर दूसरे को बना लेती है, फिर अगली क्लास में फिर वो मर जाता है। <laughs> चलो देखो, hollow spherical conductor of radius r, potential 100 volt, its outer surface, then potential inside the hollow at a distance r by 2 same ही रहेगा, क्योंकि hollow sphere के अंदर पोटेंशियल क्या रहता है, सेम रहता है। हॉलो स्फीयर के अंदर पोटेंशियल क्या रहता है, सेम रहता है। हाँ मैं देखता हूं ना, जब क्लास शेड्यूल होता है तो मैं देखता हूं कि क्लास शेड्यूल हुआ है, कितने बजे क्लास है, क्या है, तो मैं देखता हूं तो पीछे पड़े रहते हैं, तुम मुझे अपना नंबर नहीं दोगी क्या, तुमको मेरे पे भरोसा नहीं है क्या, और चलो दे दो ना, और आओ ना एक लिंक भेजता हूँ, तो ऐसे कर लेते हो तुम लोग। और फिर हर क्लास में एक मारा हुआ पाया जाता है, मारा हुआ पाया जाता है। तो ऐसे मत करो, ऐसे मत करो। चलो नेक्स्ट देखो, consider a sphere of radius r having charge q uniformly distributed inside it. देखो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड इनसाइड it मतलब अंदर से लेकर के सरफेस तक चार्ज है, मतलब Non-Conducting Solid Sphere. At what minimum distance from the surface, what minimum distance from the surface, surface से कितना मिनिमम डिस्टेंस हो, the electric potential is half of the electric potential at centre. Centre पे ELECTRIC POTENTIAL कितना होता है, सेंटर पे ELECTRIC POTENTIAL होता है तुम्हारा three K Q by R, और minimum distance from the surface of the electric potential half of the electric potential at centre. Surface से एक्स डिस्टेंस पे अगर तुम ELECTRIC POTENTIAL लिखोगे तो लिखोगे के क्यू बटा आर प्लस एक्स, और ये जो पोटेंशियल है सेंटर के पोटेंशियल का आधा है, तो ये होगा three K Q by four R. जब इसको सॉल्व करोगे तो के क्यू से के क्यू कटेगा, इसको इधर ले जाओ, इधर इधर ले जाओ, तो four small r is equal to three capital R plus three. एक मिनट एक मिनट, मैंने कुछ गलत कर दिया क्या? ये क्या लिखा है, कैपिटल आर होगा ना ये, four capital R is equal to three capital R plus x, तो एक्स इज इक्वल टू आ रहा तुम्हारा R, x is equal to क्या आ रहा आर, ये होगा तुम्हारा आंसर आर। लेकिन ये बोला है कि मिनिमम डिस्टेंस, तो बेटा पोटेंशियल अंदर भी तो कहीं लिख सकते हो सरफेस से एक्स डिस्टेंस पर, यूँ घट रहा है ये, क्या आंसर आ रहा तुम्हारा? Three K Q by R लिखोगे ना, तो ये है तुम्हारा three K Q by three K Q by two R, two capital R, मतलब रेडियस अगर कैपिटल आर ले रहे हो, यहां से डिस्टेंस एक्स ले रहे हो, तो सेंटर पे consider sphere of radius R having charge Q uniformly distribute, distributed inside it. At what minimum distance from the surface the electric potential is half of the electric potential at center, half of the electric potential at center. तो बाहर में तो ये डिस्टेंस आया, आउटसाइड अगर ले रहे हो तो ये डिस्टेंस आएगा, आउटसाइड अगर ये ले रहे हो तो ये डिस्टेंस आएगा। लेकिन क्या प्रिंटिंग मिस्टेक, थ्री एक्स होगा। अरे रे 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 रे, सॉरी सॉरी सॉरी, वही तो मैं कह हूं, ये थ्री एक्स होगा, सॉरी यार। ये आर इधर जाएगा, फोर are में से थ्री आर जाएगा, आर बराबर थ्री एक्स, तो x is equal to R by three. Sorry Shaktimaan, वही मैं कह रहा हूं कि इतना ज्यादा कैसे आ जाएगा। R by three is correct answer, सही है। Next, electric potential at the centre of non conducting sphere having charge R is zero. Having charge Q होना चाहिए ना, having charge Q, having charge Q and radius R is zero, then potential at the surface will be. ये सवाल करके दिखाओ, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, एक बार अटेम्प्ट करो, ये अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल है, एक बार अटेम्प्ट करो। Potential difference does not depends upon reference, इस हिसाब से करो। Potential difference does not depends upon reference, इस हिसाब से करो। Potential difference does not depends upon reference, इस हिसाब से करो। मैं पानी पी लेता हूं थोड़ा सा। Potential difference does not depends upon reference, बताइए क्या आंसर आएगा। बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, बताइए सर। आंसर आएगा आपका पहला। कैसे आएगा पहला, हम बताते हैं। देखिए बेटा, वैसे तो सेंटर पे पोटेंशियल होता है three K Q by two R और सरफेस पर पोटेंशियल होता है के क्यू बाई आर, लेकिन इसने बोला है कि मैं सेंटर पे जो पोटेंशियल है ना वो जीरो ले रहा हूं, ले सकता है कोई, इसकी मर्जी है। तो सरफेस का पोटेंशियल बताओ कितना होगा। तो बेटा पोटेंशियल किसी भी पॉइंट का आप जीरो मान सकते हो, रेफरेंस चेंज कर सकते हो, लेकिन आपके रेफरेंस चेंज होने से, आपके रेफरेंस चेंज होने से Potential Difference चेंज नहीं होता, डेल्टा भी वही रहता है। तो स्टार्टिंग का डेल्टा भी देख लो, डेल्टा वी जो है ना तुम्हारा V naught minus V S वो सेम रहेगा। तो पहले केस में इंफिनिटी पे पोटेंशियल मान के जब ये लिखा है वो डिफरेंस ले लो, सेंटर पे बोलो three K Q by two R minus surface पे K Q by R is equal to, centre पे मान लिया जीरो तो माइनस सरफेस पे हमें ये निकालना है, माइनस बी एस हमें निकालना है। तो ये हो जाएगा बेटा आपका K Q by two R, डेढ़ में से थ्री बाई टू में से एक घटाओगे तो आधा आएगा, is equal to minus V S. Minus V S को इधर लाओ, इसको उस तरफ ले जाओ, तो V S is equal to आएगा minus K Q by two R. ये जवाब आएगा आपका। अगर आपको कोई डाउट है ना तो पूछ लो, अगर तुम्हें कोई डाउट है ना तो पूछ लो, बताऊंगा बेटा। रिपीट, राधे श्याम रमन कह रहे हैं रिपीट। बेटा देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो मैं आपको पहले समझा रहा था कि पोटेंशियल रेफरेंस पे डिपेंड करता है, पोटेंशियल रेफरेंस पर डिपेंड करता है, लेकिन change in potential difference reference पे डिपेंड नहीं करता। तुम कहीं भी रेफरेंस लो, इंफिनिटी पे, सरफेस पर या सेंटर पर, कहीं भी रेफरेंस लो, कहीं भी रेफरेंस लो, जो तुम्हारा डेल्टा भी है ना वो सेम रहेगा। तो पहले का डेल्टा भी निकाल लो, इनिशियली ये नॉर्मल कंडीशन में इंफिनिटी पे पोटेंशियल जीरो मान के, और जब यहां पे जीरो माना तो यहां पे कुछ वीएस मान लो, यहां पे तुम्हें जीरो दे दिया तो यहां पे कुछ मान लो कि वीएस होगा। अब इसका डिफरेंस बराबर कर दो, डिफरेंस हमेशा सेम रहता है, ये रेफरेंस पर डिपेंड नहीं करता है। पोटेंशियल रेफरेंस पर डिपेंड करता है, पोटेंशियल रेफरेंस पर डिपेंड करता है, पोटेंशियल रेफरेंस पर डिपेंड करता है, लेकिन चेंज इन पोटेंशियल रेफरेंस पर डिपेंड नहीं करता है। बहुत जोरदार, बहुत जोरदार सवाल है, बहुत जोरदार सवाल है, बहुत जोरदार सवाल है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, फटाफटी फटाफटी बताइएगा। Which graph best represent the variation of electric potential as a function of distance from the center of uniformly charged solid cylinder? Uniformly charged solid cylinder, किस पर? Uniformly charged solid cylinder, जल्दी बताइए। यूनिफॉर्मली चार्ज्ड सॉलिड सिलेंडर, क्या बेटा? यूनिफॉर्मली चार्ज्ड सॉलिड सिलेंडर, क्या आंसर होगा? यूनिफॉर्मली चार्ज्ड सॉलिड सिलेंडर, क्या आंसर होगा? यूनिफॉर्मली चार्ज सॉलिड सिलेंडर का मतलब ये हॉलो स्फीयर होगा कि सॉलिड स्फीयर होगा? देखो बेटा यूनिफॉर्मली चार्ज जब लिखे ना सॉलिड सिलेंडर, तो ये Non-Conducting Solid Sphere होता है, Non conducting solid sphere, non conducting solid sphere.
तो थर्ड होगा मेरे हिसाब से। देखो पोटेंशियल पहले पैराबोलिक घटा, फिर रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक घटा। दो बच्चे जवाब दे रहे हैं सर, जीरो से माइनस होके we not positive हो गया, जीरो से माइनस होके we not positive हो गया, जीरो से माइनस होके we not positive हो गया, जीरो से माइनस होके we not positive हो गया। रहने दे बेटा, रहने दे। गोली नहीं खाया था क्या सुबह सुबह? खा लिया कर, जरूरी चीज है। ये कैसे जवाब दिया बे? ये तो हॉलो स्फीयर के लिए होता, तो हमको समझ ही नहीं आया सर यूनिफॉर्मली चार्ज को क्या लेना। सुन सुन, जब सेल लिखा हो ना तो हॉलो स्फीयर लेना, हॉलो स्फीयर लेना। और जब यूनिफॉर्मली चार्ज लिखा हो, ये सिनोनिम से ये समझना पड़ेगा तुम्हें, यूनिफॉर्मली चार्ज लिखा हो, चार्ज लिखा हो, यूनिफॉर्मली चार्ज लिखा हो तो सॉलिड स्फीयर लेना। क्लियर है? सेल लिखा हो तो हॉलो स्फीयर लेना और यूनिफॉर्मली चार्ज लिखा हो तो सॉलिड स्फीयर लेना। ठीक है, uniformly charged, uniformly charged. Next, electric potential due to a group of conducting cell है, ये तो Dipole है बे। अच्छा हेडिंग गलत लिख दिया, कोई बात नहीं। Electric potential due to dipole है ये, electric potential due to dipole, वो हम सेल में भी आएंगे, चिंता मत करो। Electric potential due to dipole, dipole, electric potential due to dipole. अच्छा ये जो Dipole का ELECTRIC POTENTIAL होता है, Dipole का ELECTRIC POTENTIAL होता है, वो तो पॉइंट चार्ज का ELECTRIC POTENTIAL हुआ। सर कैसे? अरे भाई मेरे, पॉइंट चार्ज की वजह से जो ELECTRIC POTENTIAL लिखते हैं वो ऐसा ही तो Dipole का लिखोगे, क्योंकि Dipole में दो पॉइंट चार्ज ही तो है। मान लो पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज के बीच में डिस्टेंस है टू ए, और उसके सेंटर से आर डिस्टेंस पे तुम्हें कहीं पे पोटेंशियल लिखना है, तो इस प्लस क्यू का पोटेंशियल लिख लो पॉइंट चार्ज की वजह से, और इस माइनस क्यू का पोटेंशियल लिख लो, और उन दोनों को ऐड करो। लेकिन सर वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा क्योंकि प्लस की वजह से प्लस आएगा और माइनस की वजह से माइनस आएगा। तो देखो इस चार्ज से इसका डिस्टेंस क्या होगा, तो ये है कैपिटल आर और ये ए, तो ये डिस्टेंस हो जाएगा आपका आर माइनस ए, और ये डिस्टेंस हो जाएगा आपका आर प्लस ए। तो बताइए पोटेंशियल क्या लिखेंगे, के क्यू बटा आर माइनस ए और माइनस के क्यू बटा आर प्लस ए। जब R plus A R minus A LCM लोगे तो R square minus A square बचेगा, के क्यू तुम्हारा कॉमन आ जाएगा, यहां लिखोगे R plus A minus of R minus A, तो यहां से तुम्हारा ए से ए कटेगा, sorry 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 R से आर कटेगा, ये आ जाएगा टू ए। क्या आ जाएगा? टू ए। क्या आ जाएगा? टू के क्यू ए। और, और क्यू इंटू टू ए को हम कह सकते हैं P, Q into two A को हम कह सकते हैं पी, तो ये हो जाएगा तुम्हारा, ये तुम्हारा हो जाएगा के पी बटा R square minus A square. ये आपने, ये आपने ELECTRIC POTENTIAL निकाला है एक्सियल लाइन पे। कहां निकाला है? एक्सियल लाइन पे। तो याद रखिएगा, याद रखिएगा, अगर कोई Dipole है जिसका माइनस क्यू चार्ज है, टू ए डिस्टेंस पे प्लस क्यू चार्ज है, तो सेंटर से आर डिस्टेंस पर जो पोटेंशियल आता है वो आता है के पी बटा R square minus A square, ठीक है, ठीक है, केपी बटा R square minus R square minus A square बहुत इंपॉर्टेंट है। केपी बटा R square minus A square, KP बटा R square minus A square, ठीक है। अब सुनो, अगर इसको आप स्मॉल डाइपोल पूछ दो बेटा, पोटेंशियल बस खत्म हो रहा है, पोटेंशियल खत्म होके ब्रेक दे दूंगा। अगर स्मॉल डाइपोल लोगे तो कितना हो जाएगा सर? अगर आप डाइपोल स्मॉल ले रहे हो, मतलब आप ए को बहुत छोटा ले रहे हो आर से, तो ए स्क्वायर और छोटा हो जाएगा, तो पोटेंशियल बचेगा आपका केपी बटा आर स्क्वायर। तो याद रखिएगा इलेक्ट्रिक डाइपोल का पोटेंशियल एक्सियल लाइन पे होता है केपी बटा आर स्क्वायर। क्या होता है? केपी बटा आर स्क्वायर, केपी बटा आर स्क्वायर। अच्छा, इक्वेटोरियल लाइन पे क्या होगा? Electric potential due to dipole on the equatorial line at a distance small r from the center of dipole. अगर मैं डाइपोल के बीच से, डाइपोल के सेंटर से आर डिस्टेंस में यहां पे पोटेंशियल लिखूं तो क्या होगा सर? पॉइंट चार्ज का पोटेंशियल लेना है तो प्लस क्यू की वजह से यहां पे जितना पोटेंशियल होगा उतना ही निगेटिव में इस चार्ज का पोटेंशियल होगा, तो टोटल पोटेंशियल क्या हो जाएगा साहब? जीरो। टोटल पोटेंशियल क्या हो जाएगा? जीरो। मतलब इक्वेटोरियल लाइन पे, इक्वेटोरियल लाइन पे डाइपोल की इक्वेटोरियल लाइन पे पोटेंशियल क्या हो जाता है? जीरो। डाइपोल की इक्वेटोरियल लाइन पे पोटेंशियल क्या हो जाता है? Zero. Electric potential at a distance r from the centre, तो इस डाइपोल के सेंटर से आर डिस्टेंस में मान लो थीटा एंगल बन रहा है, यहां पे पोटेंशियल क्या होगा? तो बेटा पोटेंशियल स्केलर होता है। पोटेंशियल क्या होता है? स्केलर। पोटेंशियल क्या होता है? स्केलर। लेकिन डाइपोल मोमेंट तो वेक्टर होता है। इस डाइपोल का दो कंपोनेंट ले लो, पी का एक इस लाइन के लॉन्ग होगा पी कॉस थीटा और इस लाइन से परपेंडिकुलर होगा एक पी साइन थीटा। इस डाइपोल पी साइन थीटा इस लाइन के परपेंडिकुलर है, मतलब ये लाइन इस डाइपोल के लिए इक्वेटोरियल होगा, तो इसके वजह से पोटेंशियल कितना आएगा? जीरो। और इस पी कॉस थीटा की वजह से पोटेंशियल कितना आएगा sir? K P cos theta dipole moment बटा आर स्क्वायर। क्या जोरदार आया है बे। तो किसी भी जनरल पॉइंट पे थीटा एंगल के किसी भी डाइपोल से जनरल पॉइंट पे पोटेंशियल होता है केपी कॉस थीटा बटा आर स्क्वायर। सर इसको वेरीफाई करके दिखा दो, सही है? तुरंत से, तुरंत से। अगर तुम थीटा को जीरो ले लो, अगर थीटा को जीरो लोगे तो सर ये तो एक्सियल लाइन बन जाएगा, तो, तो केपी बटा आर स्क्वायर आना चाहिए, तो रखो थीटा को जीरो, कॉस जीरो क्या होता है? वन, तो पोटेंशियल बोलो क्या आएगा? केपी बटा आर स्क्वायर। हुई ला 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 ला, हुई ला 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 ला। अब सुन, अब सुन, अगर थीटा को 90 रख दूं तो ये डाइपोल और यहां से 90 एंगल पे जाके देखेगा तो, तो इक्वेटोरियल लाइन हो गया, पोटेंशियल जीरो आना चाहिए, और कॉस जीरो की वैल्यू, कॉस जीरो की वैल्यू, कॉस जीरो की वैल्यू जीरो, पोटेंशियल जीरो। हुई ला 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 ला।
राधेश्याम रमन, क्या तू एक अंग्रेजी का शब्द याद करके आया क्या, रिपीट? तो लेक्चर जब से स्टार्ट हुआ है तब से लेकर के अभी तक डायरेक्ट रिपीट रिपीट ही लिख रहा है। <laughs> कितने अजीब होते हैं ना ये बच्चे, और कितने भोले होते हैं और कितने अच्छे होते हैं। ये कह रहा है सर स्क्वायर नहीं सर जी, सिर्फ आर आएगा। बेटा ये डाइपोल का पोटेंशियल है, यहाँ पे स्क्वायर आता है। ये डाइपोल का पोटेंशियल यहाँ पे स्क्वायर आता है और स्क्वायर आना भी चाहिए। मैं आपको बताऊं क्यों आना चाहिए, डायमेंशन वेरीफाई करो, के चार्ज बटा डिस्टेंस आना चाहिए। डाइपोल में चार्ज इंटू डिस्टेंस होता है, डाइपोल मोमेंट में चार्ज इंटू डिस्टेंस होता है, तो एक डिस्टेंस एक डिस्टेंस कटेगा तो नीचे एक डिस्टेंस बचेगा, तो आर स्क्वायर आना चाहिए। ऐसे ही नहीं आया है, कारण है इसका। <laughs> इसका कारण है। तो बताओ आर आएगा कि आर स्क्वायर आएगा? आर आएगा कि आर स्क्वायर आएगा? एक बच्चा कह रहा है सर अगर साइन थीटा होता तो तो गलत होता बे, तो गलत होता, तो गलत होता, साइन थीटा होता तो गलत होता वो, और क्या। चलिए सवाल करके दिखा, और इस सवाल को करने वाले को मैं पूरे दूंगा पचास करोड़ रुपए का नगद इनाम। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ फिफ्टी पचास करोड़ हो गए ना, ये पचास करोड़ रुपए दूंगा इस सवाल को सही बताने वाले को। जो इस सवाल को बस सबसे ज्यादा सही बताएगा, सबसे ज्यादा सही क्या सही बताएगा, उसको पचास करोड़ रुपए मिलेंगे और सबसे पहले बताएगा। जो इस सवाल का जवाब सबसे पहले सबसे ज्यादा सही बताएगा उसको मिलेगा पचास करोड़ रुपए का नगद इनाम। अभी के अभी एकदम मुंह पे फेंक के मारूंगा इसी कैमरे में से और मोबाइल में से निकलेगा तेरे हाथ में। जल्दी बता, जल्दी बता, अगले साल कौन सा चैप्टर पढ़ाओगे? अबे अगले साल की चिंता तू अभी से करने लगा, बहुत चिंता फिक्र आदमी है तू। चलिए बता। जीरो। ये वाह बेटे वाह, वाह बेटे वाह, वाह बेटे वाह, सबको पचास पचास करोड़ रुपए मिलेगा। वेरी गुड वेरी गुड, सबको पचास पचास करोड़ रुपए मिलेगा, सब जीरो बता रहे हैं। वाह बेटे वाह, मौज कर दी तूने। इसलिए बेटा कहता हूं कि मन से, अच्छे से, ध्यान से क्लास में पढ़ाई किया करो, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाता है। इसका जवाब जीरो नहीं होगा।
Not equal to zero होगा। भिखारी आदमी, किस्मत में तुम्हारा करोड़पति बनना लिखा ही नहीं है। सब एक लाइन से जीरो बोल रहे हैं। एक और मरेगा, आ गया, कह रहा है I love you सो, सोनम, ये इसका नंबर है, अब नजदीक आ गया जीवन इसका। चल देख इधर, तुम्हें लगा कि ए पॉइंट से अगर बी पॉइंट पे किसी चार्ज को उठा के ले जाऊंगा तो जितना पोटेंशियल ए पे होगा उतना ही बी पे होगा। क्यों? क्योंकि देखो ना ये थीटा और थीटा सेम ही तो है। अबे गधे, डाइपोल ये रहा, और जो थीटा एंगल तू कॉस में लेता है वो डाइपोल से लेता है, तो डाइपोल तो आगे की तरफ है। तो ए पॉइंट पे जो तुम्हारा पोटेंशियल होगा वो होगा के पी कॉस थीटा बटा आर स्क्वायर, और बी पॉइंट पे जो पोटेंशियल होगा वो यहां से एंगल लोगे ना, ये एंगल थोड़ी ना ले लोगे, वो होगा के पी बटा के पी कॉस 180 माइनस थीटा बटा आर स्क्वायर। 180 माइनस थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में जाएगा क्या? हाँ, सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है? निगेटिव, और 180 फंक्शन चेंज नहीं करेगा, तो ये हो जाएगा तुम्हारा माइनस के पी कॉस थीटा। अब तुम लिखोगे work is equal to change in potential difference. क्यों? चेंज इन पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा? तो सर बी का पोटेंशियल डिफरेंस होगा माइनस के पी कॉस थीटा बटा आर स्क्वायर, माइनस ए का पोटेंशियल होगा के पी कॉस थीटा बटा आर स्क्वायर। तो ये हो जाएगा तुम्हारा माइनस माइनस प्लस प्लस, नहीं नहीं माइनस माइनस, ये माइनस रहेगा, ये माइनस माइनस <laughs> दोनों निगेटिव तो ऐड हो जाएगा, minus two K Q P cos theta बटा आर स्क्वायर। कितने भोले हो बे तुम, इतना भी भोला कोई होता है क्या? इतना भी भोला कोई होता है क्या? राधे श्याम रमन फिर कह रहे रिपीट। ऐसा तो नहीं कि रिपीट लिख के परमानेंटली वो चला गया हो और उसके बदले मोबाइल अपने आप लिख रहा हो रिपीट रिपीट रिपीट। एक बात बता, ईमानदारी से, ईमानदारी से बताना, शर्म आया कि नहीं? शर्म आया कि नहीं? दिल पे हाथ रख के एकदम ईमानदारी से, शर्म आया कि नहीं बता। हेलो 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 हेलो, बाहर से कोई हेलो हेलो कर रहा है, सब ठीक है?
अरे सर मैं वो सिखाऊं कैसे कॉपी करते हैं, बहुत बेइज्जती हो रही है।
हाँ? अरे एक मिनट रुको, बेइज्जती हो रही है अभी सचिन सर की, मैं आता हूं। कैसे
अरे ये कैसे कॉपी करना है ये बताओ।
लाइव चल रहा है क्या?
लाइव चल रहा है वो देखो उधर।
Hello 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 hello, नमस्कार नमस्कार।
गेट बंद करना।
ये किया?
हाँ, ये पूरा मुझे यहाँ से कॉपी करके यहाँ रखना है।
हाँ तो सही है ना।
अब ये देखो, ये हो जा रहा है।
अरे इस पे नहीं होता वो ब्लैंक <laughs> नहीं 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 नहीं, नहीं, नहीं।
उसी पे होता है। हाँ,
वो ब्लैंक पे जब ऐड करोगे ना तब होगा।
ये ब्लैंक पेज ऐड कर
हाँ अब हो जाएगा। अब लिखो, नहीं अब लिखोगे तब तो कॉपी होगा। लिखो एम आर, अब इसको कॉपी कर लो।
ये ब्लैंक पेज पे होता है, उस पे नहीं होता, स्लाइड पे नहीं होगा, ये इसका ड्रॉबैक है।
स्लाइड पर नहीं होगा। बच गए।
<laughs> चलो आ गया मैं, वापस आ गया, वापस आ गया। चलो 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 चलो, सब ठीक ठाक। चलो देखो, शर्म आ गया होगा ना तुम्हें, बहुत शर्मीले आदमी हो। इधर देखो, a small drop of same size are charged to V volt. In a small drop, छोटे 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 छोटे, बहुत सारे छोटे छोटे एन ड्रॉप है, सबको चार्ज कर दिया V volt से, सबका पोटेंशियल है सेम V volt potential, सबका पोटेंशियल है V। If they are coalesced to form a single drop, then its potential will be, then its potential will be, then its potential will be. ठीक है, क्या हो रहा? सारे कोलीज करके एक ड्रॉप बना रहे हैं, तो इसका पोटेंशियल क्या हो जाएगा वो पूछा है। सुन बेटा, जब भी ऐसा सवाल हो ना तो ऐसे देखा कर कि अगर इसका रेडियस स्मॉल आर मानते हो तो सारे आइडेंटिकल है, सबका रेडियस स्मॉल आर होगा। तो जब ये कोलीज करके बड़ा ड्रॉप बनाएगा, उसका जो रेडियस होता है वो होता है एन का power one by three into small R. ये रट लो, वॉल्यूम बराबर करके निकलता है, फ्लूइड में भी निकला था, फ्लूइड में भी निकला था, ये रट लो, फ्लूइड में भी यही निकला था, ये रट लो। सर ठीक है, रट लेते हैं। दूसरी चीज, अगर we volt से सबको चार्ज कर रहे हो, मान लो सब पे चार्ज है क्यू क्यू क्यू, तो चार्ज कंजर्वेशन से एन ड्रॉप पे टोटल एन क्यू चार्ज होंगे, हाँ, तो इस पर जो फाइनल चार्ज आएगा वो क्या हो जाएगा, एन इंटू क्यू। इसका पोटेंशियल एक ड्रॉप का क्या लिखोगे, के क्यू बटा स्मॉल आर। इसका पोटेंशियल क्या लिखोगे, इसका पोटेंशियल लिखोगे वी डैश बराबर के एन क्यू बटा कैपिटल आर। एन क्यू कैसे लिख दिया, sorry N N into small Q, small Q था, एन इंटू स्मॉल क्यू बटा कैपिटल आर। कैपिटल आर को क्या लिखोगे, के स्मॉल क्यू एन बटा कैपिटल आर को क्या लिखोगे, एन का power one by three into small R. तो ये के क्यू बटा स्मॉल आर तुम्हारा हो जाएगा वी, वी डैश बराबर वी एन, और एन का पावर वन बाई थ्री ऊपर जाएगा तो एन का power one minus one by three हो जाएगा टू बाई थ्री, तो पोटेंशियल हो जाएगा तुम्हारा एन का पावर टू बाई थ्री। चौथा जवाब आएगा, शायद तुम चौथा ही दे रहे थे, शायद तुम चौथा जवाब ही दे रहे थे, है ना बेटा? एक दो बच्चे दूसरा जवाब दे रहे थे, नहीं बेटा एन गुना पोटेंशियल सीधा ऐसे कैसे बढ़ जाएगा, एन गुना पोटेंशियल सीधा डायरेक्ट ऐसे कैसे बढ़ा लोगे। Next, electric potential difference between two point, sorry two point two point Due to infinite line charge of density lambda. एक इनफाइनाइट चार्ज है जिसका चार्ज डेंसिटी लेमडा है, तो दो पॉइंट के बीच में Potential Difference क्या होगा? तो बेटा Potential Difference तो ऐसे निकालोगे, delta V is equal to minus E dot delta R. हाँ अच्छा बताओ, इस लाइन चार्ज की वजह से कहीं भी आर डिस्टेंस पर Electric Field कितना होगा? सर कहीं भी आर डिस्टेंस पर Electric Field होगा टू के लेमडा बटा आर इंटू डी आर। ओ हो हो, बहुत सुंदर। और मान लो कि तुम <clears throat> दो से एक पर जा रहे हो, कहां जा रहे हो? दो से एक पर जा रहे हो, तो फाइनल पॉइंट हो गया तुम्हारा एक, इनिशियल पॉइंट हो गया तुम्हारा दो, बराबर माइनस टू के लेमडा बाहर, one upon R into D R का तुम्हें करना है इंटीग्रेशन, तुम्हें करना है इंटीग्रेशन। तो कैसे करोगे सर? वन अपॉन आर का इंटीग्रेशन हो जाएगा लॉग आर। कहां से कहां तक लेके जा रहे हो सर? Are to से आर वन। लॉग आर में अपर लिमिट पुट करोगे तो R one by R two हो जाएगा। बताओ क्या होगा? माइनस टू के लेमडा, माइनस टू के लेमडा लॉग आर वन बटा are to, और अगर are to बटा आर वन लोगे यहां पे तो ये माइनस प्लस हो जाएगा, तो V one by V one minus V two आ जाएगा टू के लेमडा लॉग, ये क्यों लिखा, लॉग are to बटा आर वन, क्योंकि are to ज्यादा है तो ज्यादा ऊपर रखोगे तो पॉजिटिव आएगा, और ऑब्वियस सी बात है एक पर पोटेंशियल ज्यादा होगा दो के कंपेयर में, पोटेंशियल एक पर ज्यादा होगा दो के कंपेयर में, एक पर पोटेंशियल, एक पॉइंट पर, इस पॉइंट पर पोटेंशियल ज्यादा होगा दूसरे पॉइंट के कंपेयर में। ठीक है, चलो अगर आप चार्ज सीट के वैसे पोटेंशियल निकालोगे, अच्छा चलो तुम्हें एक जोरदार तरीका बताता हूं, एक जोरदार चीज बताता हूं बेटा, सुनना, अच्छी चीज बताता हूं, मजा आ जाएगा, सुनना मेरी बात सुनना, अच्छी चीज बता रहा हूं। मान लो कि ये Electric Field है, मान लो ये Electric Field है, और किसी भी दो पॉइंट के बीच में तुम्हें Potential Difference लिखना है, इन दोनों के बीच में आर डिस्टेंस है और तुम्हें Potential Difference लिखना है। तो Potential Difference लिखने के लिए ना तुम मैग्नीट्यूड लिखो ई डॉट डेल्टा आर, बस, माइनस वाइनस मत लगाओ। सर माइनस मत लगाए तो कंफ्यूज नहीं होंगे? नहीं होंगे। तुम मैग्नीट्यूड निकाल लो बस। तुम ये तो फॉर्मूला जानते हो ना कि delta V E dot delta R होगा, माइनस मत लगाओ। ठीक है सर, हम डायरेक्ट लिख लेंगे delta V is equal to E dot delta R, यहां पे Electric Field कांस्टेंट है, उसकी वैल्यू आ जाएगी। अब मुझे ये बताओ, इन दोनों में से कौन सा पॉइंट हायर पोटेंशियल पे है? सर ए हायर पोटेंशियल पे है, तो अगर मैं ए के पोटेंशियल में से बी का पोटेंशियल घटाऊंगा तो क्या आएगा? सर पॉजिटिव आएगा। हाँ तो ठीक है, ई डॉट डेल्टा आर तुम्हारा पॉजिटिव आंसर आएगा, बस फतह खत्म। और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या लोगे? आर, तो ये तुम लिख दो आर ई आर, खत्म। मैं तुम्हें बस इतना सिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि जब तुम माइनस लोगे ना तो फिर बड़े लेंथ में छोटा लेंथ माइनस से कंफ्यूज होगे। तुम सिंपल लिखो ई डॉट डी आर, और तुम्हें पता है भाई साहब, पता है कि Electric Field के डायरेक्शन में जाएंगे पोटेंशियल कम होगा, बी पे कम होगा, ए पर ज्यादा होगा, तो ज्यादा में से कम घटाओगे तो पॉजिटिव ही तो आएगा। ये एम आर स्टार ही तो है, एम आर स्टार नहीं बता रही, एम आर स्टार ही तो है। अब इधर देख, इधर देख, बता electric potential difference between two point charge due to infinite thin charge sheet. अगर ये थिन चार्ज शीट है तो यहां पे Electric Field यूनिफॉर्म होगा और Electric Field की वैल्यू होगी sigma upon two epsilon naught. हाँ सर, तो किस पॉइंट का पोटेंशियल ज्यादा होगा, एक का कि दो का? चल बता, किसका पोटेंशियल ज्यादा होगा, एक का कि दो का? एक का कि दो का, किसका पोटेंशियल ज्यादा होगा? सर एक का ज्यादा होगा क्योंकि पास में ये Electric Field इधर जा रही। तो लिखोगे potential at one minus potential at two is equal to sigma upon two epsilon naught into delta R. अब डेल्टा आर तुम्हारा पॉजिटिव आना चाहिए क्योंकि एक का पोटेंशियल ज्यादा, डेल्टा आर कब पॉजिटिव आएगा? जब दूसरे में से पहले का लेंथ घटाओगे, तो ये हो जाएगा तुम्हारा R two minus R one. इन दोनों बी के पॉइंट के बीच में जो लेंथ आ रहा है आर, उसकी वैल्यू क्या लिखोगे सर? Are to में से आर वन को घटा दो, ये आएगा तुम्हारा potential. V one minus V two is equal to sigma upon two epsilon naught R two minus R one. Confuse मत होना, इधर वन माइनस टू है, ये R two minus R one है। हाँ, एक का पोटेंशियल ज्यादा है तो देखो ना, एक के पोटेंशियल में से दूसरे का पोटेंशियल घटाया, sigma upon two epsilon naught R two minus R one आएगा। क्लियर है क्या? तो ये थोड़े से एडवांस लेवल के हो गए, इसमें ज्यादा चिंता करने की बात नहीं। In infinite conducting sheet has surface charge density sigma, the distance between the two equipotential surface is r, then potential difference between these two surfaces. देखो ये चार्ज शीट है, ऐसे ले लो, ऐसे ले लो, ये चार्ज शीट है, यहां पे एक इक्विपोटेंशियल सरफेस है, मतलब यहां का पोटेंशियल कुछ V1 है और यहां का पोटेंशियल कुछ V2 है। तो V1 minus V2 बताओ, तो ये कंडक्टिंग सीट है तो बेटा Electric Field होगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। पहली बात, टू एप्सिलॉन नॉट नहीं होगा, टू एप्सिलॉन नहीं होगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट होगा, और sigma upon epsilon naught into R करोगे, दूसरा ऑप्शन डिवाइडेड बाई are तो डायमेंशनली गलत हो जाएगा, डिवाइडेड बाई are तो डायमेंशनली गलत हो जाएगा। एक बच्चा बोल रहा चौथा ऑप्शन, अरे बेटा दूसरा होगा यार, डायमेंशन भी कोई चीज होती है ना, डायमेंशन भी तो कोई चीज होती है। Electric potential due to group of concentric cell, electric potential due to group of concentric cell. जैसे ये तुमने एक सेल लिया, सेल मतलब हॉलो स्फीयर, अंदर वाले पे चार्ज रखा Q1, बाहर वाले पे चार्ज रखा Q2, अंदर वाले का रेडियस है A, बाहर वाले का रेडियस है B, ठीक है। और तुमसे पोटेंशियल पूछ रहा, मान लो कहीं R1 distance यहां पर, तो यहां पर इस पॉइंट पर पोटेंशियल क्या लिखोगे? यहां पर A पर, इस पॉइंट पे पोटेंशियल बताओ क्या होगा A पर। तो बेटा A पर पोटेंशियल जब लिखोगे तो Q1 charge अंदर वाले स्फीयर पे है और इससे ये पॉइंट बाहर है, तो बाहर वाला कंसेप्ट लगाओगे पॉइंट चार्ज सेंटर पे मान के, तो Q1 को सेंटर पे मान लोगे तो ये डिस्टेंस R1 लोगे, के Q1 बटा R1। लेकिन अगर तुम Q2 sphere पर चार्ज मानते हो तो ये पॉइंट ए तुम्हारा अंदर है, तो इस पॉइंट पे जो पोटेंशियल होगा वो उतना ही होगा जितना Q2 के वजह से इसके सरफेस पर होगा, और Q2 के वजह से इसके सरफेस पे पोटेंशियल कितना होना है, के Q2 बटा B। तो ए पॉइंट पे पोटेंशियल ये आएगा। अगर ये चमका तो बोलो जोरदार चमकी। लड़कियों को पढ़ाना मतलब पैसों की बर्बादी। वाह यार, बहुत बुरे विचार है तुम्हारे, कहां से आए हैं? ताड़ कह रहे हैं लड़कियों को पढ़ाना मतलब पैसे की बर्बादी। तुम्हें पैदा किसने किया है पता है? एक लड़की ने। उसकी तो इज्जत कर और मन लगा के पढ़ाई कर। चमका चमका, बता यहां पे तो तूने ए नहीं लिया, आर वन लिया, लेकिन यहां पे बी लिया, क्यों बता? बता क्यों लिया, बता क्यों लिया? नहीं नहीं बता क्यों लिया, बता ना क्यों लिया। अरे छोटी सोच नहीं है, बेचारा डिप्रेशन में है यार, दवाई सुबह का खाया नहीं गोली, और शाम हो गया तो उल्टा असर हो रहा है। <laughs> डिप्रेशन में नहीं है वो, वो सुबह का गोली नहीं खाया है। अच्छा मान ले कहीं are to distance यहां पे लिखूं पोटेंशियल बी पॉइंट पे, तो चल बी पॉइंट पे पोटेंशियल बता। सर बी पॉइंट तो दोनों ही स्फीयर से बाहर है, बी पॉइंट तो सर दोनों ही स्फीयर से बाहर है, तो यहां पे पोटेंशियल आएगा इस चार्ज को सेंटर पे मान के, इस चार्ज को सेंटर पे मान के, तो के क्यू वन बटा R two plus K Q two बटा are to, तो सिंपल हो जाएगा K Q one plus Q two बटा are to. क्या ये चमकी? क्या ये चमकी? अरे चमक रही की ना चमक रही बे, चमक रही की ना चमक रही, बता रहे, अरे बता रहे बता रहे। अच्छा अगर यहीं पे यहां पे R three distance C point पे पोटेंशियल लिखो तो, अब अगर मैं इस पॉइंट पे पोटेंशियल लिखता हूं तो Q1 के वजह से जितना सरफेस पर होगा उतना ही अंदर हर जगह होगा, और ये Q1 sphere के अंदर है C point, तो ये होगा K Q1 बटा A।
और इस Q2 के वजह से भी अंदर है, तो Q2 की वजह से जितना पोटेंशियल सरफेस पर होगा उतना ही अंदर में होगा। तो सरफेस पर क्या होगा सर, के क्यू टू बटा बी, ये आएगा सी पॉइंट अगर यहां पे है तो। इस आर थ्री दोनों में से कहीं नहीं आया सी पॉइंट के लिए, हालांकि सेंटर से आर थ्री डिस्टेंस पर जब पोटेंशियल लिखोगे तो आर थ्री कहीं आया ही नहीं। तो भाई साहब ये जोरदार कंसेप्ट है, जोरदार कंसेप्ट है। क्या तुमको तीन चमकी जल्दी लिख दो, तीन चमकी जल्दी लिख दो, फटाफट लिख दो, तीन चमकी। कितनी चमकी? तीन चमकी कि नहीं चमकी? अरे वो जब सुबह का गोली नहीं खाता ना तो बहुत जहर फैलाता है वो। अब वो क्या कर रहा है, जहर फैला रहा है। प्रिंटिंग मिस्टेक चमकी, बता दे भाई, मैं लिख ठीक कर लूंगा उसको, बता दे भाई, मैं इंसान हूं। अच्छा तीन चमकी, कितनी चमकी? अरे बहुत सही, बहुत सही, तीन चमकी, बहुत बढ़िया, तीन चमकी, तीन चमकी। अब सुन, अब सुन, एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। देख बेटा, देख बेटा, एक मैंने लिया सेल और उसके अंदर दूसरा सेल रख दिया। ये बेटा स्मॉल ए रेडियस का इस पर चार्ज है Q1, ये है तुम्हारा बी रेडियस का, इस पर चार्ज है Q2। अंदर वाले स्फीयर के सरफेस पर पोटेंशियल मान लेता हूं मैं V1, बाहर वाले स्फीयर के सरफेस पर पोटेंशियल मान लेता हूं V2। अब दोनों स्फीयर के सरफेस पर जो पोटेंशियल है उसका डिफरेंस है ये। Find potential difference of at surface of two sphere, at the at the surface of two sphere, at the surface of two sphere. चल निकालते हैं। सबसे पहले मैं लिखता हूं V1। V1 कहां है? अंदर वाले स्फीयर के सरफेस पर पोटेंशियल क्या होगा सर? इसके सरफेस पर Q1 charge, A radius, तो लिखो ना के Q1 बटा A। अच्छा, इस पॉइंट पर बाहर वाले चार्ज की वजह से तो पोटेंशियल लिखोगे। अब इस Q2 के अंदर आएगा ये पॉइंट, तो अंदर जब भी हो ना तो उतना ही पोटेंशियल होगा जितना सरफेस पे। तो इसके सरफेस पर Q2 की वजह से पोटेंशियल कितना होगा? K Q2 by B। तो K Q2 by B ही इस पॉइंट पे आएगा, K Q2 by B ही इस पॉइंट पे आएगा। अब जब बाहर वाले बाहर वाले स्फीयर के सरफेस पर पोटेंशियल लिखोगे इस पॉइंट पे, तो इस चार्ज की वजह से इस पॉइंट पे पोटेंशियल बोलो, तो सर इस चार्ज की वजह से इस स्फीयर के बाहर है पॉइंट, तो हमें ये डिस्टेंस लेना पड़ेगा। एक्चुअल में कितना है ये? बी है, तो हम लिखेंगे K Q one by B plus इस चार्ज की वजह से Q2 के वजह से इसके सरफेस पे पोटेंशियल हो जाएगा K Q two by B। अब जब तुम डेल्टा we निकालोगे, V1 minus V two कर लो, तो V1 बोलो sir, K Q one by A plus K Q two by B minus K Q one by B minus K Q two by B. तो यहां से तुम देख पा रहे होगे के क्यू टू बाई से K Q two by B cut जाएगा। तो यहां पे क्या बच रहा सर, यहां पे बच रहा K Q one by A minus K Q one by B. तो के क्यू वन को तुम बाहर निकालोगे, बचेगा one upon A minus one upon B. मतलब जो Potential Difference है, क्या बेटा Potential Difference है, वो सिर्फ अंदर वाले चार्ज Q1 की वजह से आया है, Q2 की वजह से Potential Difference पैदा नहीं ले रहा। भाई साहब ये तेरा मार रट्टा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रट्टा है, इसलिए ये मार रट्टा है। और ये समझने के लिए, ये कंसेप्ट याद रखने के लिए तुम्हें ये पूरा ड्राइव करने की जरूरत नहीं थी। मैं दूसरे नजर से तुम्हें दिखाता हूं। देख एक बात बता, मैं अगर इस Q2 charge की वजह से, यह ना Q2 charge यहां पे सर, अरे Q2 charge यहां नहीं, हर जगह है, ये, ये Q2 charge है, इस Q2 charge की वजह से जितना पोटेंशियल इसके सरफेस पर आएगा उतना ही हर जगह अंदर आएगा। तो इसके वजह से जितना पोटेंशियल इस टू पॉइंट पे क्रिएट हुआ है उतना ही वन पे क्रिएट हुआ है। तो Q2 के वजह से Potential Difference आएगा ही नहीं। तो किसके वजह से Potential Difference आएगा? अंदर वाले चार्ज की वजह से ही Potential Difference आएगा, क्योंकि ये Q1 यहां है, इसके वजह से यहां और यहां अलग-अलग पोटेंशियल आएगा। तो देखो अंदर वाले चार्ज की वजह से ही दोनों जगह पे पोटेंशियल का डिफरेंस आया है। तो ये याद रखने वाली बात है, ये याद रखने वाली बात है कि Potential Difference directly proportional to the inner charge and potential difference does not depends on the outer charge. हर्ष रोक लेकर निगेटिव आएगा सर, नहीं आएगा, भाग यहां से, गधा है तू, नहीं आएगा निगेटिव। ये छोटा है और डिनोमिनेटर में छोटा रखोगे तो वैल्यू बड़ी आएगी, गधा कहीं का, गधा कहीं का। चलिए इधर देख, two concentric conducting sphere of radius r and 2r having carrying a charge plus q and minus 2q respectively. Q and minus 2q respectively. If the charge on the inner sphere is doubled, then potential difference between the two sphere will becomes, will becomes, will becomes, जल्दी बता, will becomes, will becomes दो गुना, क्योंकि अंदर वाले चार्ज को डबल किया है और अंदर वाले चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है Potential Difference, अंदर वाले चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है Potential Difference, तो becomes two times, becomes two times. Clear है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात?
चलो हम अभी अभी ब्रेक देंगे, ब्रेक देंगे बेटा, ये सवाल करके दिखाओ, उसके बाद ब्रेक देंगे। Spherical conductor having charge Q and radius R is placed at the center of spherical shell of radius R and having charge Q. That potential difference between the two is, सवाल पर अच्छे से, spherical conductor having charge Q and radius small r, Q and radius small r is placed at the center of spherical shell of radius capital R and having charge Q. Spherical conductor having charge Q and radius R placed at the center of spherical shell of radius R and having charge Q. Capital R, अच्छा ये कैपिटल R और बाहर पे चार्ज Q है, कैपिटल R बड़ा है, then the potential difference between the two is small q के प्रोपोर्शनल होगा, अंदर वाला स्मॉल q है। दूसरा आंसर, दूसरा आंसर, यस यस यस, दूसरा आंसर। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। ये कर लेना प्रैक्टिस, होमवर्क देता हूं, एक आध सवाल होमवर्क भी मैं भी ले ले। ये बता, two concentric hollow conducting sphere radius r and capital R shown in the charge on the shell Q, what charge should be given to the inner sphere so that potential at any point P outside the outer surface is zero? देख बहुत इजी सवाल है, बहुत इजी सवाल है। देख, two concentric hollow conducting sphere of radius small r and capital R shown in figure, एक स्मॉल r है, कैपिटल R है, shown in figure. The charge on the outer sphere is capital Q. Outer sphere पे चार्ज कैपिटल Q रख दिया है, तो बोला है कि इनर स्फीयर पे चार्ज कितना रखो, तो स्मॉल q मान ले, और इस Q की वैल्यू कितना हो कि सेंटर से कहीं बाहर में x distance पे पोटेंशियल P पर जीरो हो जाए। तो बेटा अगर तुम दोनों स्फीयर के बाहर जाओगे, क्या करोगे, दोनों स्फीयर के बाहर जाओगे तो पोटेंशियल तो इस चार्ज को सेंटर पे मान के लिखोगे, तो प्लस क्यू के वजह से पोटेंशियल बोलो क्या होगा, के क्यू बाई एक्स, और इस क्यू के सेंटर पे मान के लिखोगे तो ये भी होगा के स्मॉल क्यू बटा x is equal to zero. इसको इधर ले जाओगे तो के क्यू बटा x is equal to minus K small q बटा एक्स, के एक्स से के एक्स कटेगा, small q is equal to minus Q आएगा, स्मॉल क्यू की value minus Q, third answer होगा। समझ आ रहा है क्या, समझ आ रहा है क्या ये बात, समझ आ रहा है क्या ये बात? चलिए चलिए हम आपको ब्रेक दे देते हैं और फिर Equipotential Surface और Electrostatic Potential Energy शुरू करेंगे, Electrostatic Potential Energy शुरू करेंगे, ठीक है। हम आपको ब्रेक दे देते हैं, तब तक ये डेफिनेशन अच्छे से पढ़ के आइएगा और देखिएगा अच्छा डेफिनेशन लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ है। Break up to, break up to 8:45 PM, ठीक है, ब्रेक अप टू 8:45 पीएम। और बहुत मेजर सेक्शन हमने कवर कर लिया, 64 पेज ये रहा, लेकिन और टोटल पेज मैं आपको बता देता हूं ईमानदारी से, सब कुछ अपन ईमानदारी रखेंगे, 173 मतलब 100 पेज और बचा है।
कितने पे थे हम अभी? अरे गर्दा उड़ा देंगे सवाल का। हम है 64 पे, 100 पेज ऑलमोस्ट बचा है, तो हो जाएगा बारह साढ़े बारह तक हो जाएगा, ठीक है। ब्रेक अप टू 8:45 बेटा, ठीक है, ठीक है। तो थोड़ा सा मुंह पे पानी मार लो, थोड़ा सा खा पी लो, मैं भी थोड़ा खा पी लेता हूँ, ठीक है ना। फिर हम शुरू करेंगे एकदम जोरदार तरीके से, ठीक है। तब तक के लिए आराम करिए, तब तक के लिए मतलब खा पी के थोड़ा सा रेस्ट कर लीजिए, आंख बंद कर लीजिए, पावर नैप ले लीजिए, फिर हम मिलते हैं।
Hello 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 hello, चलिए वापस आ गए अपन। You are three minute late, वाह यार, ठीक है, तीन मिनट में पता नहीं तुम तीस सवाल कर ले जाते हैं ना। चलो देखो इधर, ये तीन मिनट में क्या तुमने ये डेफिनेशन पढ़ लिया था? डेफिनेशन पढ़ लिया था कि ये तीन मिनट में? चलो इधर देखो, पहले आओ हम तुम्हें पहले समझाएं Equipotential Surface, फिर हम तुम्हें समझाएंगे पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है बेटा। फिर हम तुम्हें समझाएंगे Electrostatic Potential Energy. क्या समझाएंगे? Electrostatic Potential Energy. चलो देखो इधर, Equipotential Surface क्या होता है? Equipotential surface and equipotential surface is a surface with a constant potential at all the point of a surface. Surface के हर पॉइंट पे पोटेंशियल की वैल्यू क्या रहती है? सेम रहती है। सरफेस के हर पॉइंट पे पोटेंशियल की वैल्यू क्या रहती है? सेम रहती है। Electric field is perpendicular to its surface. जैसे मान लो ये एक तुम्हारा Equipotential Surface है, हमने प्लेनर बनाया, कैसा बनाया? प्लेनर सरफेस बनाया, प्लेनर सरफेस बनाया। तो यहां पे पोटेंशियल उतना ही है जितना यहां पे, उतना ही यहां पे, उतना ही यहां पे। तो इधर पोटेंशियल चेंज ही नहीं हो रहा, तो इस तरफ Electric Field नहीं होगा। Electric Field हमेशा Equipotential Surface के किधर रहेगा? परपेंडिकुलर रहेगा। Along equipotential surface electric field must be zero. Along the equipotential surface electric field must be zero. Work done in moving any charge on the surface is zero. क्यों वर्क डन जीरो क्यों होगा बताओ? वर्क डन जीरो क्यों होगा बताओ? क्योंकि बेटा हर पॉइंट पे पोटेंशियल की वैल्यू सेम है, तो चेंज इन पोटेंशियल जीरो होगा, तो वर्क डन क्या हो जाएगा? Zero. For point charge equipotential surface is spherical. Point charge के लिए Equipotential Surface कैसा होता है? स्फेरिकल। क्यों होता है स्फेरिकल? आइए हम आपको यह भी बताएं क्यों होता है स्फेरिकल, आइए हम आपको यह भी बताएं। मान लो एक पॉइंट चार्ज यहां पे, तो यहां से आर डिस्टेंस में यहां जाओगे तो पोटेंशियल क्या होगा? के क्यू बाई आर. यहां से आर डिस्टेंस में यहां जाओगे पोटेंशियल होगा के क्यू बाई आर, यहां भी होगा के क्यू बाई आर, यहां भी होगा के क्यू बाई आर, भी होगा के क्यू बाई आर. सारे पॉइंट को मिला दोगे तो रिंग बनेगा कि स्फीयर बनेगा? रिंग बनेगा कि स्फीयर बनेगा? बेटा ये बनेगा आपका स्फीयर। कैसे? ऐसे चारों तरफ है ना, चारों तरफ ये बनेगा आपका स्फीयर। अगर लाइन चार्ज होगा तो क्या बनेगा? लाइन चार्ज होगा तो ये बनेगा आपका सिलेंड्रिकल। और अगर चार्ज शीट होगा तो क्या बनेगा? प्लेनर सीट। कैसा बनेगा? प्लेनर सीट। कैसे? तो चार्ज शीट के वजह से जो Electric Field आता है वो आपका यूनिफॉर्म आता है ऐसा। अब ऐसे Electric Field के लिए Equipotential Surface कैसा होगा? तो इसके परपेंडिकुलर कहीं भी जाओगे पोटेंशियल आपको कैसा मिलने वाला है बताओ? पोटेंशियल आपको कैसा मिलने वाला है बताओ? पोटेंशियल आपको मिलेगा प्लेनर। तो ये होगा आपका Equipotential Surface. क्या सारे पॉइंट एकदम अच्छे से क्लियर है? क्या सारे पॉइंट एकदम अच्छे से क्लियर है? चलिए इस पे करते हैं हम एक सवाल, बहुत बढ़िया सवाल है, ध्यान से देखिएगा।
Figure shows a set of equipotential surface, the magnitude and direction of the electric field in the region. तो सबसे पहले हम डायरेक्शन की बात करते हैं। ये आपका Equipotential Surface है, Electric Field इससे परपेंडिकुलर होगा, तो Electric Field या तो इधर होगा नहीं तो इधर होगा। अब बताओ कौन सा लाइन सही है, ऊपर वाला कि नीचे वाला? वन एंड टू, ऊपर वाली कि नीचे वाली, कौन सा लाइन सही से मैंने रिप्रेजेंट किया है, ऊपर वाला लाइन कि नीचे वाला लाइन? तुम कहोगे सर Electric Field डायरेक्शन में पोटेंशियल कम होना चाहिए, तो इधर 40 से 30 से कम, ये सही है, इसको मिटा दीजिए, सही एकदम। और Equipotential Surface के परपेंडिकुलर Electric Field जाएगा, तो Electric Field तो ऐसे ही जाएगा, ये Electric Field होगा। अब Electric Field की वैल्यू हम लिख लेते हैं, हमने डायरेक्शन तो लिख लिया, तो माइनस लगाने की जरूरत नहीं है, हम सिंपल डेल्टा वी बटा डेल्टा आर लेते हैं। तो मुझे बताइए इस दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल कितना चेंज हुआ? सर 20 से 10, 10 वोल्ट पोटेंशियल चेंज हुआ। और इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है? तो डिस्टेंस आप Electric Field के डायरेक्शन वाला ही लेंगे, मतलब ऐसा नहीं कि कोई सा भी डिस्टेंस ले लो, ऐसा थोड़ी ना होता है। मान लो ये सरफेस लिया तो ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, कोई सा भी डिस्टेंस नहीं, आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेंगे, है ना, इस सरफेस के परपेंडिकुलर ये डिस्टेंस लेंगे। और ये डिस्टेंस कितना होगा? क्या ये डिस्टेंस आपको पता है? हाँ, दो से तीन, एक मीटर का लेंथ है ये। अरे भाई दो मीटर, तीन मीटर, एक मीटर का लेंथ है, और ये एंगल होगा तुम्हारा 45। कैसे? तो बेटा एक बात बताओ, यहां से परपेंडिकुलर तुम Electric Field बना रहे हो, ये 90 है और टोटल 135 है, तो 45 ही तो हुआ सर, ठीक है। अगर ये एंगल 45 डिग्री है तो इस वन का कंपोनेंट इस तरफ क्या होगा? वन कॉस 45, ये होगा तुम्हारा डेल्टा आर। तो डेल्टा आर तुम्हारा आ रहा बेटा वन बाई रूट टू, तो डेल्टा आर को लिखोगे one by root two, root two ऊपर चला जाएगा, दस root two is your correct answer. तो Electric Field कितना होगा? दस रूट टू, किधर? तो 45 degree with positive X axis, 45 degree with positive X axis. Sir मैं टेंथ में हूं, स्कूल पीडब्ल्यू मैनेज नहीं हो पा रहा, प्लीज हेल्प कर दो ना। क्या कर रहे हो तुम? पढ़ाई, पढ़ाई को कभी मैनेज नहीं करते हैं। अलग सर ने बहुत अच्छी बात बताई है कि आप बस पढ़िए और अपने लाइफ और बाकी चीजों को मैनेज करिए, और दिक्कत तो होगी, पढ़ाई करना इतना आसान नहीं, और बिना दिक्कत के पढ़ लेते या सब कोई बिना दिक्कत के पढ़ लेता तो बेटा सब डॉक्टर इंजीनियर बन जाते।
अच्छा <laughs> दोनों ऑप्शन सेम है बिल्कुल, दस रूट टू, ए, ए वन और थर्ड दोनों हो जाएगा, दोनों ऑप्शन सेम है तो, दोनों ऑप्शन सेम है तो वन एंड थर्ड दोनों हो जाएगा, ठीक है। Next, figure shows the variation of electric field intensity V versus distance x. What is the potential difference between the point x is equal to 2 and x is equal to 6? X is equal to 2 से लेकर के x is equal to 6 के बीच में Potential Difference कितना है? तो देखो बेटा, जब भी तुम कोई, जब भी कोई तुम दो फिजिकल क्वांटिटी का इस तरह का रिलेशन देखते हो, E is equal to minus dV by dr, तो याद रखना हमेशा डिफरेंशिएशन मतलब स्लोप। वीआर ग्राफ का, वीआर ग्राफ का, वीआर ग्राफ का स्लोप, वीआर ग्राफ का स्लोप ELECTRIC FIELD होगा, हाँ या ना? Minus of ELECTRIC FIELD, minus of ELECTRIC FIELD, क्योंकि d by dr slope, तो माइनस स्लोप क्या होगा तुम्हारा ELECTRIC FIELD। और dr को इधर ले जाओगे तो E डॉट dr बराबर होगा माइनस डेल्टा V। तो E dot dr integration, integration का मतलब एरिया, तो ER ग्राफ का area minus change in potential को बताएगा। ये तुम्हारा बेसिक मैथ का कंसेप्ट है। सुनिए, इंटीग्रेशन मतलब एरिया ऑफ द कर्व, तो E डॉट dr का जो एरिया होगा ना वो माइनस चेंज इन पोटेंशियल को बताएगा। तो इस ग्राफ का जो एरिया होगा वो माइनस चेंज इन पोटेंशियल को बताएगा। और आपको क्या करना है, दो से छह के बीच में डिफरेंस देखना है, मतलब यही एरिया देखना है। बेटा इसका जो एरिया होगा ये रेक्टेंगल है, दो से चार के बीच में गैप दो और ये दस, तो ये एरिया होगा बीस। और चार से दो के बीच में ये दो और ये दस, इस, इसका एरिया होगा दस, तो टोटल एरिया आ रहा आपका, area is equal to minus delta V. Total area आ रहा तीस बराबर माइनस डेल्टा वी, तो डेल्टा वी बराबर आएगा माइनस तीस वोल्ट। तो सर माइनस तीस वोल्ट तो है ही नहीं, अरे भाई निगेटिव छोड़, तीस वोल्ट मैग्नीट्यूड में ही आंसर दिया है, माइनस तीस होता तो माइनस तीस चूज करता। समझ आ रहा, समझ आ रहा एकदम। तो ये तो याद रखो बेटा, ये तो याद रखो कि पोटेंशियल को डिफरेंस, डिफरेंशिएट कर दो तो ELECTRIC FIELD मिलता है। तो जब इसको डिफरेंशिएट करोगे तो ELECTRIC FIELD मिलेगा, मतलब डिफरेंशिएशन मतलब स्लोप, बस माइनस का याद रखना। और जब इसको इंटीग्रेट करोगे, इंटीग्रेट करोगे तो तुमको ईआर ग्राफ का एरिया we को बताएगा, वीआर ग्राफ का स्लोप ई को बताएगा, वीआर ग्राफ का स्लोप ई को बताएगा, वीआर ग्राफ का स्लोप ई को बताएगा, ईआर ग्राफ का एरिया we को बताएगा, मतलब डेल्टा वी को बताएगा। क्लियर है बात? क्लियर है बात क्या? चलो अब हम आपको सिखाते हैं Potential Energy। Potential Energy क्या होता है समझो। Work done in bringing Q charge from infinity to the point slowly without change in kinetic energy in a field of any charge, मतलब plus Q charge, plus Q charge के फील्ड में किसी स्मॉल क्यू चार्ज को, किसी स्मॉल क्यू चार्ज को इंफिनिटी से किसी पॉइंट तक ला के रखने में जो वर्क डन होगा वही वर्क डन इसके Potential Energy में स्टोर होगा। ये तो अभी अभी मैंने सिखाया, वर्क डन जो होगा इसके अगर एक्सटर्नल का वर्क डन है तो सिंपल पॉजिटिव, वो इसके पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर होगा। और अगर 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 कंजर्वेटिव फोर्स का वर्क डन है तो negative work done potential energy में स्टोर होगा। बताओ दोनों में से कौन सा फॉर्मूला सही है? दोनों में से कौन सा फॉर्मूला सही है? दोनों में से कौन कौन सा फार्मूला सही है? जल्दी बताइए, दोनों में से कौन सा फार्मूला सही है? बेटा दोनों फार्मूला सही है। तो दोनों मैथमेटिकल फार्मूला पे दो लैंग्वेज आप लिख सकते हैं। क्या लैंग्वेज लिख सकते हैं? Negative work done in bringing Q charge from infinity to the point by electric field. अगर Electric Field वर्क करता है तो निगेटिव आएगा, Electric Field वर्क करता है तो निगेटिव आएगा। मनीष राज कह रहे हैं कि I am real MR, अभी नाम चेंज कर लिया इसने, अभी यही बेटा तूने ज्यादा गोली खा लिया है और तू बहुत जहर फैला रहा है, और फैलाना अच्छा लग रहा है, अरे और फैला। तो दोनों सही है। External work done delta U के बराबर होगा। अच्छा इसमें क्यू से डिवाइड क्यों नहीं कर रहे? अरे भाई साहब क्यू को लाने में जो वर्क डन है वही डेल्टा यू होगा। इंफिनिटी पे हम पोटेंशियल एनर्जी को क्या मान लेते हैं? जीरो। तो इसलिए किसी भी पॉइंट पे जो टोटल एनर्जी स्टोर होगी ये होगी। डेल्टा यू को हम क्या लिखते हैं बता? डेल्टा यू को क्या लिखते हैं सर? डेल्टा यू को क्यू डेल्टा we लिखते हैं। एकदम सही बे, डेल्टा यू को क्यू डेल्टा we लिखते हैं, एकदम सही बे, एकदम एकदम जोरदार, एकदम जोरदार, एकदम जोरदार। <laughs> एकदम जोरदार। समझ आ रहा? समझ आ रहा? तो बेटा जब इस इंफिनिटी से लाओगे तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी या इनिशियल पोटेंशियल जीरो होगा। देखना एक जोरदार चीज बता रहा हूं मैं, ये तो तुमने पढ़ा है, हाँ सर ये हमने पढ़ा है। एक बात बताओ, एक बात बताओ, अगर मैं यहां पे डेल्टा यू में इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी जीरो रखूं, डेल्टा we में इनिशियल पोटेंशियल जीरो रखूं, तो इसी रिलेशन को लिख सकता हूं यू बराबर क्यू इंटू we. तो कहीं पे पोटेंशियल एनर्जी लिखने के लिए क्यू चार्ज को वहां के पोटेंशियल से मल्टीप्लाई कर दो, पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा। क्या करो? क्यू चार्ज को उसके <clears throat> पोटेंशियल से मल्टीप्लाई करो, पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा। जैसे मान लो ये प्लस क्यू चार्ज है, इसके वजह से यहां पे पोटेंशियल कितना होगा? इसके वजह से पोटेंशियल होगा के, इस क्यू चार्ज का यहां पे पोटेंशियल होगा के क्यू बाई स्मॉल are, ठीक है। तो U बराबर Q इंटू we, यहां के पोटेंशियल की वैल्यू पुट करो तो होगा K कैपिटल Q बटा R into small Q रख दो, तो ये पोटेंशियल एनर्जी हो गया। तो potential energy for the two point charge system, for two point charge system, potential energy for the two point charge system, potential energy for the two point charge system क्या होता है? K Q1 Q2 बटा आर। क्या होता है? यहां पे चार्ज मान ले Q1 है, यहां चार्ज Q2 है, डिस्टेंस R है, तो क्या होगा? K Q1 Q2 बटा R। क्लियर है? क्लियर है?
और भाई बढ़िया एकदम। तो क्या करना है बता, क्या करना है, क्या करना है? तो अगर किसी पॉइंट का तुम पोटेंशियल लिखना चाह जानते हो, अगर किसी पॉइंट का तुम पोटेंशियल लिखना जानते हो, तो वहां पे किसी क्यू चार्ज में कितनी एनर्जी स्टोर होगी? क्यू इंटू we बराबर होता है potential energy. Q into V बराबर क्या होता है? Potential energy. क्या चमकी? चमकी? क्या ये बात चमक रही? क्या ये बात चमक रही? चलिए नेक्स्ट देखिए, ये बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। Two proton is moving towards each other, then potential energy of the system. Option A increase, option B decrease. बताइए क्या होगा, आराम से देख के बताइए। Two proton is moving towards each other, then potential energy of the system. अगर दो प्रोटॉन एक दूसरे की तरफ आएगा तो potential energy of the system क्या होगा? देख लेना बात, एक बात याद रखना, दुनिया में जो कुछ भी अपने आप हो, चाहे वो लिविंग थिंग्स के लिए हो रहा हो या नॉन लिविंग थिंग्स के लिए हो रहा हो, जो कुछ भी अपने आप हो उसमें पोटेंशियल एनर्जी हमेशा डिक्रीज करता है। ये गांठ बांध के रख लो, गांठ गांठ कैसे बांधते हैं, वैसे बांध के दिमाग में घुसा लो। ऐसे एक तरफ से कान बंद करो, चलो एक तरफ से कान बंद करो और दूसरे तरफ से मैं बोल रहा हूं ध्यान सुनो, एक तरफ से कान बंद कर चल, ऐसे नहीं, एक तरफ से कान बंद कर चल, बंद कर लिया क्या एक तरफ से कान? अब दूसरी तरफ से बोल रहा हूं, दूसरे कान में ऐसे करके मोबाइल के स्पीकर में सुन। दुनिया में कोई भी काम अगर अपने आप होता है, चाहे वो लिविंग थिंग्स के लिए हो या नॉन लिविंग थिंग्स के लिए हो, पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज ही होता है, पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज ही होता है। तो क्या ये अपने आप होगा? दो प्रोटॉन मतलब प्लस चार्ज, दो प्रोटॉन मतलब प्लस ही और प्लस ही, क्या अपने आप एक दूसरे की तरफ आएगा? अरे ये तो घोर कलयुग है भैया, प्लस प्लस रिपेल करेंगे। ये एक्चुअल में खुद से दूर जाना चाहते हैं, खुद से दूर जाना चाहते हैं, तो दूर जाते तो पोटेंशियल डिक्रीज करना, खुद से दूर जाना चाहते हैं, जाना चाहते हैं, तो अपने आप जब दूर जाते हैं ना तो पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करता, पास आ रहे हैं तो पोटेंशियल एनर्जी क्या करेगा? इंक्रीज। और बेटा ये मतलब सबसे आसान तरीका है पोटेंशियल एनर्जी में चेंज देखने का, सबसे आसान तरीका है। खुद से दूर जाना चाहते हैं लेकिन पास आ रहे हैं, तो पास जबरदस्ती कोई इनको ला रहा होगा, तो पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज करेगा। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, one proton and one electron is moving away, then potential energy of the system. बोलो ए इंक्रीज बी डिक्रीज, बोलो। One electron and one proton, electron मतलब निगेटिव चार्ज एंड प्रोटॉन मतलब पॉजिटिव चार्ज, मूविंग अवे। अरे भाई ये खुद से तो पास आना चाहते हैं अट्रैक्शन की वजह से, इसमें होगा अट्रैक्शन। तो अगर तुम इनको फ्री छोड़ दोगे ना तो खुद से चिपक जाएंगे, तो चिपकने में इनकी पोटेंशियल एनर्जी कम होगी। लेकिन ये क्या हो रहा है, दूर जा रहे हैं, फिर से इसका पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगा, फिर से पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, बढ़ेगा, इंक्रीज होगा पोटेंशियल एनर्जी। क्या एकदम मस्त मजा आ रहा है, एकदम मस्त मजा आ रहा है। डिक्रीज कह रहे हैं कुछ बच्चे, डिक्रीज कह रहे हैं कुछ बच्चे, डिक्रीज कह रहे हैं कुछ बच्चे। थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा बेटा कंसेप्ट समझिए। ये निगेटिव चार्ज, ये पॉजिटिव चार्ज क्या कर रहे हैं, मूविंग अवे, दूर जा रहे हैं। तो निगेटिव एंड पॉजिटिव चार्ज क्या अपने आप दूर जाएंगे? नहीं सर, अपने आप छोड़ दोगे तो, तो चिपक जाएंगे, अट्रैक्शन होगा यहाँ पे। तो अपने आप तो ये पास आना चाहते हैं, लेकिन ये दूर जा रहे हैं, इसलिए इनकी पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगी। एकदम एकदम जोरदार तरीका है ये, एकदम जोरदार तरीका है। नेक्स्ट देखिए, two proton is moving towards each other then potential energy, बोलो इंक्रीज डिक्रीज, बोलो। Two proton is moving towards each other, क्या है, दो proton is moving towards each other then potential energy. ये रिपीट हो गया क्या सवाल बेटा? अरे सॉरी सॉरी सॉरी, रिपीट हो गया ये। चलिए चलिए मैं मिटा देता हूँ, सॉरी रिपीट हो गया। नेक्स्ट देखिए, ये सवाल बढ़िया लिखा है मैंने। A deuteron and proton is released in the field of potential difference 50 volt, then find ratio of their momentum. ये कराया कि नहीं कराया? ये नहीं कराया। ये बहुत बढ़िया सवाल है, एक बार खुद करिए बेटा, बहुत बढ़िया सवाल है, एक बार खुद करिए इसको, एक बार खुद करिए। A deuteron and proton is released in the field of potential difference 50 volt. जब भी लिखे ना रिलीज्ड, जब भी लिखे ना रिलीज, तो तुम डायरेक्ट लगा सकते हो डेल्टा के काइनेटिक एनर्जी में जो गेन होगा ना वो डेल्टा यू लॉस के बराबर होगा। बस पोटेंशियल एनर्जी लॉस करके काइनेटिक एनर्जी बढ़ाएगा। इसमें work done by external zero है, इसमें एक्सटर्नल एजेंट है ही नहीं, रिलीज करके छोड़ दिया। तो एक बार ये सवाल करिए और अच्छे से करिएगा, बढ़िया सवाल है, तुक्का मत लगाइए बेटा, तुक्का मत लगाइएगा प्लीज, तुक्का मत लगाइएगा। ये बढ़िया सवाल मैंने खुद लिखा है। देखिए ड्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन, तो जब ड्यूट्रॉन की बात करेंगे तो ड्यूट्रॉन का चार्ज होता है ई और मास होता है टू एम। और जब आप प्रोटॉन की बात करेंगे, प्रोटॉन की बात करेंगे, चार्ज होगा ई और मास होगा M. Release in the field of potential difference of 50 volt, delta भी दोनों के लिए कॉमन है, सेम है। तो यहां से काइनेटिक एनर्जी जब आप लिखेंगे तो काइनेटिक एनर्जी जो ड्यूट्रॉन का आएगा, क्या वही काइनेटिक एनर्जी प्रोटॉन का आएगा?
क्या काइनेटिक एनर्जी इन दोनों का सेम आएगा? बताइए हाँ है ना। क्या काइनेटिक एनर्जी सेम आएगा? सर क्यों? क्यों काइनेटिक एनर्जी होता है बेटा क्यू डेल्टा we. तो दोनों का चार्ज बताइए सर सेम और पोटेंशियल डिफरेंस सेम, तो काइनेटिक एनर्जी सेम और काइनेटिक एनर्जी सेम, लेकिन काइनेटिक एनर्जी का रेशियो नहीं, रेशियो ऑफ मोमेंटम पूछा है। तो मोमेंटम बराबर आप लिख सकते हो root under two M K E, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी सेम हमको दिया हुआ है, तो एम भी से मत करना क्योंकि हमें वेलोसिटी नहीं पता, हमें काइनेटिक एनर्जी सेम पता है। तो ड्यूट्रॉन के लिए मोमेंटम बटा प्रोटॉन के लिए मोमेंटम बराबर होगा रूट अंडर टू, ड्यूट्रॉन का mass two M into kinetic energy K E बटा बटा root under two into mass M into K E. तो दोनों का काइनेटिक एनर्जी सेम, मास कटेगा, टू कटेगा, आंसर आएगा root two is to one. Answer क्या आ रहा? Root two is to one. तो यहां पे नन ऑफ these answer हो जाएगा, नन ऑफ these, can't say नहीं बेटा, none of these. Root two is to one, root two is to one, root two is to one. Third answer नहीं है, फर्स्ट आंसर नहीं है, फर्स्ट आंसर नहीं है, थर्ड आंसर नहीं है। बेटा आप धोखा खा गए, बढ़िया सवाल है ये, तो धोखा खाना तो लाजमी है। बढ़िया सवाल है बेटा, तो धोखा खाना तो अच्छा। अरे राधे श्याम भैया फिर आ गए, अरे राधे श्याम भैया फिर आ गए, लिख रहे रिपीट। कितने फ्री हो बे, रहा करो हमारे लिए, अच्छा लगता है जब तुम आते हो तो। चलो root two is to one. Next, electron is moving towards, two electron is moving towards इधर। अरे हो गया भाई, तू रहने दे, तू रहने दे, हो गया, तू रहने दे, हो गया। चल इधर देख, तू रहने दे, हो गया, इधर देख। अगर मान लो सिस्टम में दो से ज्यादा चार्ज हो तो क्या होगा? अगर सिस्टम में दो से ज्यादा चार्ज होगा तो क्या होगा? सिस्टम में दो से ज्यादा चार्ज होगा तो क्या होगा? सिस्टम में अगर दो से ज्यादा चार्ज है तो total number of terms of potential energy for the n charge होता है, एन चार्ज होता है n into n minus one by two. क्या होगा बेटा? N into n minus one by two. ये टोटल नंबर ऑफ टर्म्स है, n into n minus one by two, n into n minus one by two. तो देखो देखो अगर मान लो यहां पे एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, साइड लेंथ है ये, तीन मास रख दिया कोने में, तो इसका पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा? इसका पोटेंशियल एनर्जी इस पेयर के लिए होगा बेटा जी एम, अरे एम कैसे? अरे चार्ज में इलेक्ट्रोस्टेट कहां से आ गया? ओ हो हो हो, तो जैसा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आप लिखते हैं, सॉरी चार्ज में मास कहां से आ गया, जैसा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं, क्या सेम उसी तरीके से यहां पे इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी आएगा?
मान लीजिए यहाँ पे चार्ज क्यू है, क्यू है, क्यू है, तो इस पेयर के लिए क्या होगा? इस पेयर के लिए होगा K Q square by A. इस पेयर के लिए क्या होगा? K Q square by A. इस पेयर के लिए क्या होगा? K Q square by A. तो पोटेंशियल एनर्जी आ गया three K Q square by A. क्या आएगा? Three K Q square by A. समझ रहा है बात? अच्छा एक बात बताओ, वैसे चलो मास आया तो हमको तो एक कंसेप्ट ही समझ में आया ना कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल जैसे आपने ग्रेविटेशन पढ़ते समय लिखा था, क्या उसी तरीके से यहां पे Electrostatic Potential एनर्जी लिख दिया जाए तो कोई बुराई वाली बात है क्या? बताओ, कोई अगर बुराई है तो बताओ, क्या कोई बुराई है क्या? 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 नहीं, कोई बुराई नहीं है, सही है एकदम। यहां पे कितने टर्म आएंगे? तो चार पार्टिकल के लिए छह टर्म आते हैं, आपने पढ़ा है। इस पेयर के लिए बोलिए के क्यू बाई एल, इस पेयर के लिए बोलिए के क्यू बाई एल, इस पेयर के लिए के क्यू बाई एल, इस पेयर के लिए के क्यू बाई एल। तो चार पेयर बनेगा एल डिस्टेंस पे। एक डायगोनल वाला रूट टू एल और एक डायगोनल वाला रूट टू एल, दो डायगोनल वाले में बनेंगे तो टू के क्यू बटा रूट टू एल, ये आएगा आपका पोटेंशियल एनर्जी। जब आप यहां तक पहुंच गए हैं, जब आप यहां तक पहुंच गए हैं तो क्या एक तैयार है जोरदार सवाल करने के लिए? बताइए, एक बढ़िया सवाल दूंगा, मजा आ जाएगा, धोती खोल दूंगा एकदम, धोती खोल सवाल दूंगा, एक धोती खोल सवाल। एक हम्बल रिक्वेस्ट करने आया है, हम आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करते हैं बेटा पढ़ लो ना, पढ़ लो ना बेटा, पढ़ लो ना। चलो एक बढ़िया सवाल दूं, एकदम धोती खोल सवाल, बढ़िया सवाल दूं, चल दे देख। हे, बच्चा समझ गया, प्यारी समझ गई, प्यारा समझ गया। एक क्यूब है, चल क्यूब का साइड लेंथ एल है और उसके हर कॉर्नर पे चार्ज रख दिया क्यू, तो टोटल कितने चार्ज हो गए? आम लोग इस सवाल से दूर रहें, यह सवाल हमेशा हमेशा के लिए आपके दिल की धड़कन को रोक सकता है, तो कृपया करके इस सवाल से दूर रहें। आम लोग, आम जनता इस सवाल से दूर रहें, है ना। हमेशा हमेशा के लिए आपका दिल का धड़कन ये सवाल रोक सकता है। हाँ बेटा क्यू स्क्वायर है, ये छोटा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, कहने वाली बात नहीं, आगे बढ़िए। बताइए यहां पे टोटल पोटेंशियल एनर्जी के कितने टर्म होंगे? तो नंबर ऑफ टर्म का फॉर्मूला है, नंबर ऑफ टर्म का फॉर्मूला है आठ, क्योंकि आठ कॉर्नर है, eight into eight minus one by two. तो ये कटेगा तो ये होगा तुम्हारा चार और आठ माइनस एक सात चौक अट्ठाईस, टोटल अट्ठाईस पेयर बनेंगे। कितने पेयर बनेंगे? टोटल अट्ठाईस पेयर बनेंगे। पेयर कितने बनेंगे? टोटल अट्ठाईस बनेंगे। अब आओ इसका पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं। तो बेटा एक चार्ज यहां पे छूट गया, क्यों? यहां पे अगर मैं तुम्हें ढंग से समझाऊं, एक क्यूब लेके, एक क्यूब लेके समझना कि एक फेज में, एक फेज में ये एक फेज है, एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर और चार पेयर बन रहे। एक फेज में कितने पेयर बने? चार। उसी तरीके से इसके पीछे वाले फेज में कितने बनेंगे? चार। अरे भाई ये फ्रंट फेज पे चार पेयर बने, देखो ये एल पे, ये एल पे, ये एल पे, ये एल पे, और पीछे वाले में भी चार पेयर बनेंगे, देखो एक ये एल पे, एक ये एल पे, देखो इसका इसका, फिर इसका इसका, फिर इसका इसका, चार पेयर बनेंगे। उसके बाद पांच, छह, सात, आठ पेयर बनेंगे एल डिस्टेंस पर, तो होगा एट के क्यू स्क्वायर बटा एल। उसके बाद यहां पे एक फेज में डायगोनल पे, फेज डायगोनल पे दो पेयर बनेंगे। देखो टोटल कितने फेज है सर? छह। देखो एक यहां, एक बनेगा बेटा यहां, तो टोटल ऐसे ऐसे कितने फेज है? छह। हर फेज में कितने बन रहे हैं? दो, तो बनेंगे बारह। तो बारह के क्यू स्क्वायर बटा रूट टू एल। एक मिनट एक मिनट, चार यहां, चार यहां, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। I am sorry sorry sorry, ये बारह बनेंगे, सॉरी सॉरी सॉरी, बारह बनेंगे, बारह टर्म होंगे, बारह टर्म होंगे, बारह टर्म होंगे। मैंने गलत किया, मैंने गलत किया, I am sorry. फिर से बताऊं क्या? मेरे एक गलती करने के बाद ना एकदम चौड़े में आ जाता है बच्चा, हैं अरे कंफ्यूजिया दिया मास्टर, मास्टर कंफ्यूजिया दिया। अबे गलत जब मैं पढ़ाऊं तो कंसेप्ट और ज्यादा अच्छे से क्लियर होता है। देख इधर, मतलब मेरे से कोई गलती हो जाए तो इतना कंफ्यूजिया मत करो। क्यू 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 एक स्क्वायर फेस पे हो गए तो कितने पेयर बनेंगे? चार। और पीछे वाले पे रखूंगा तो इस पे चार, तो टोटल आठ हो गए। हाँ तो आठ तो हो गए आगे फ्रंट पे और पीछे फ्रंट पे आठ, ये नौ, ये दस, ये तो बन चुका, ये बन चुका, ग्यारह और ये बारह, तो बारह बनेगा एल साइड लेंथ पे और बारह बनेगा आपका रूट टू एल पे। अब चौबीस टर्म हो गए, बचे चार टर्म और, चार टर्म और कौन सा? तो यहां से लेके यहां तक एक बॉडी डायगोनल, यहां से लेके एक यहां तक एक बॉडी डायगोनल, तो दो बॉडी डायगोनल हो गए। फिर यहां से लेकर के यहां तक एक बॉडी डायगोनल, सॉरी यहां तक एक बॉडी डायगोनल, यहां से लेके यहां पे एक बॉडी डायगोनल, तो चार body diagonal, K Q square by root three L, ये बनेगा पोटेंशियल एनर्जी का टर्म। वाह, कमजोर दिल वाले इस सवाल से दूर रहे। हाँ बहुत बहुत ज्यादा हम्बल रिक्वेस्ट है बेटा, बहुत हम्बल रिक्वेस्ट है, बहुत हम्बल रिक्वेस्ट है।
क्लियर है क्या? ये क्या है भाई? चलो इसका पोटेंशियल लिख के दिखाओ। एक यहाँ पे प्लस चार्ज है, एक माइनस है और ये भी माइनस है। अब इसका पोटेंशियल लिख के दिखाओ। कोई खास बात नहीं बेटा, पोटेंशियल एनर्जी लिखने में कोई तिस्मार खान जैसी चीज नहीं करनी होती है, तिस्मार खान जैसी चीज नहीं करनी होती है। आपको क्या करना होता है कि इसका इसका पोटेंशियल लिखो तो U बराबर हो जाएगा K, ये प्लस प्लस है माइनस, तो माइनस के क्यू स्क्वायर बटा ए, फिर इसका भी बनेगा माइनस, माइनस के क्यू स्क्वायर बटा ए, लेकिन इस माइनस माइनस ये दोनों हो जाएंगे plus, plus K Q square by A. तो सर ये माइनस और प्लस ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो पोटेंशियल एनर्जी आएगा minus K Q square by A. क्या ये क्लियर है? Minus K Q square by A, क्या ये क्लियर है? क्या क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये आ गया अब कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी का सवाल। कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, इसको हम कहते हैं C O M E, conservation of mechanical energy. लेकिन sir conservation of mechanical energy तो तब लगता है ना जब एक्सटर्नल एजेंट या एक्सटर्नल फोर्स का वर्क जीरो हो। हाँ, तो यहां पे कोई एक्सटर्नल एजेंट नहीं लग रहा होगा। आप सवाल पढ़ के देख लीजिए, यहां पे सवाल पढ़ के देख लीजिए, कोई भी एक्सटर्नल एजेंट नहीं लग रहा होगा। चलिए सवाल पढ़िए। A proton is fixed at origin, a proton fixed at origin, ये फिक्स्ड है, ये हिल नहीं रहा। Another proton is released from rest from a point at a distance small r, small r distance इसको रिलीज किया। Taking charge of proton as a E and mass of proton is m, then find the speed of the proton at a distance 2r from origin. जब ये प्रोटॉन रिपल्सन की वजह से यहां से 2r distance पे चला जाएगा तो इसकी स्पीड क्या होगी ये पूछा है। At a large distance from origin, large distance पे चला जाएगा तो दो पार्ट में सवाल को सॉल्व करना है। सबसे पहले ये बताओ कि पहले पार्ट में क्या मैं कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगा सकता हूं? अगर लगा सकता हूं तो क्यों? अगर मैं कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगा सकता हूं तो क्यों लगा सकता हूं? What is the reason behind it? Mechanical energy इसलिए लगा सकता हूं कि कोई भी यहां पे एक्सटर्नल एजेंट वर्क नहीं कर रहा। तुम बोलोगे सर यहां पे फिक्स्ड किया हुआ है तो इसको पकड़ के नहीं रखोगे तो फिक्स्ड कैसे रहेगा? हाँ मान लो मैंने पकड़ के रखा हुआ है, तो मैंने पकड़ के रखा हुआ है तो मैंने फोर्स लगाया, हाँ एक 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 मिनट बेटा, Rohit Rohit Rohit, external force is not present is a wrong statement. यहां पे एक्सटर्नल फोर्स है, यहां पे एक्सटर्नल फोर्स है, कौन है? यहां पे मैंने इसको पकड़ के रखा है, है एक्सटर्नल फोर्स। अब बताओ सीओ में लगेगा कि नहीं लगेगा? लगेगा, क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स होने ना होने से फर्क नहीं पड़ता है, फर्क पड़ता है कि एक्सटर्नल फोर्स वर्क नहीं करना चाहिए। तो अगर मैं इस चार्ज को पकड़ के यहां पे रखा हुआ हूं तो मैंने कोई वर्क थोड़ी ना किया है, वर्क जीरो होना चाहिए। अरे बहुत सुंदर, तो लिखो KE plus potential energy initial वाला बराबर KE plus potential energy final वाला। अब मुझे बताओ कि इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा सर? काइनेटिक क्या होगा? जीरो, क्योंकि रिलीज क्या, पोटेंशियल क्या होगा? K charge of proton E E E square बटा डिस्टेंस आर, सही है, बराबर काइनेटिक एनर्जी मान लो half M V square, potential energy क्या होगा सर? पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा के ई स्क्वायर बटा टू आर, सीधी सी बात है। अब बताओ कुछ काटू, क्या काटो? कुछ नहीं कट रहा। के स्क्वायर बाई आर, ये के स्क्वायर बाई टू आर को इधर लाओ, तो के स्क्वायर बाई आर में से के स्क्वायर बाई टू आर घटाओगे तो ये आ जाएगा K square by two R is equal to half M V square. यहां से टू से अब टू कटेगा, एम नीचे चला आएगा, तो वी बराबर आएगा root under K E square बटा एम। बताओ कितने लोगों का जवाब ये सही है? Root under K E square by M, K E square by M R, R भी है क्या? ओहो sorry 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 sorry, M R. अरे भाई एम आर जब पढ़ाएगा तो एम आर तो आएगा, K E square by M R, sorry बेटा, सॉरी सॉरी सॉरी, आर आएगा, आर आएगा, बिल्कुल आर आएगा। Love from Kashmir, yes love you too बेटा, लेकिन पढ़ाई ज्यादा जरूरी है ना, पढ़ाई ज्यादा जरूरी है, लव से ज्यादा पढ़ाई जरूरी है, हाँ लव से ज्यादा जरूरी पढ़ाई है। समझ आ रहा, समझ आ रहा? हाँ प्रिंटिंग मिस्टेक मैंने ठीक कर दिया। अच्छा चलो इसका दूसरा पार्ट को कैसे करोगे? दूसरे पार्ट को, तो दूसरे पार्ट में इनिशियल काइनेटिक तो जीरो है और पोटेंशियल हो जाएगा आपका K E square by R बराबर लार्ज डिस्टेंस में तो पोटेंशियल जीरो और काइनेटिक हो जाएगा हाफ एम वी स्क्वायर। तो यहां पे वेलोसिटी निकालोगे तो टू ऊपर, तो root under two K E square by M R. क्या रूट टू टाइम्स ज्यादा वेलोसिटी होगा? बहुत आसान है यार। दूसरा केस में at a large distance, large distance मतलब इंफिनिटी मान लेते हैं उसको, लार्ज, बहुत लार्ज डिस्टेंस, डिस्टेंस एक्चुअल में नहीं दिया तो लार्ज डिस्टेंस, तो ये आर लार्ज रखोगे, नीचे आर लार्ज रखोगे तो ये टर्म हो जाएगा जीरो। समझ आ रहा क्या? हाँ बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया बेटा, एकदम सही है, एकदम सही आंसर, एकदम सही आंसर है, मजा आ गया बेटा, मजा आ गया। नेक्स्ट देखिए, three charge Q are kept at the vertex of equilateral triangle of side 2a, then how much work done is required in bringing them closer to a equilateral triangle of side A? देखिए तीन चार्ज है बेटा, Q Q Q, side length इनका क्या है बेटा? साइड लेंथ इनका है 2a। कितना वर्क करना पड़ेगा ताकि मैं इसके साइड लेंथ को 2a से घटा के a कर दूं? सवाल को पूरा पढ़ो, और ये work done by electric force पूछा है कि एक्सटर्नल एजेंट का वर्क पूछा है, ये पढ़ लो पहले। Work done by electric force पूछा है या work done by external agent पूछा है, ये बताओ। सर CAPACITANCE आज होगा, बिल्कुल आज होगा, बस हम CAPACITANCE पे पहुंचने वाले हैं। 78 पेज पे पहुंच गए बेटा। हम CAPACITANCE से बताएं कितना दूर है, हम CAPACITANCE से, CAPACITANCE से, CAPACITANCE से बस 15-20 पेज दूर है, बस 15-20 पेज दूर है, ठीक है। चलो बताओ, बस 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 पंद्रह पंद्रह बीस पेज दूर है। ये बताओ, three equal charge Q are have the vertex, तो किसका वर्क है ये? एक्सटर्नल है। हाँ, जब सिंपल लिखा हो तो एक्सटर्नल का वर्क होता है, जब सिंपल लिखा है तो एक्सटर्नल का वर्क होता है, ठीक है। तो देखो, work done by external agent बराबर होगा change in potential energy, simple. Work done by external agent होगा change in potential energy. Clear है बात? क्लियर है बात? चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी मतलब final potential energy minus initial potential energy. Final potential energy system का बताओ क्या होगा सर? फाइनल पोटेंशियल एनर्जी होगा के क्यू बटा ए, तीन चार्ज है तो K Q square by A, K Q square by A, A distance है ना, तो के क्यू स्क्वायर बाई एक टर्म, दो टर्म, तीन term, minus three K Q square by two A, ये आएगा। तो थ्री बाहर, के बाहर, क्यू स्क्वायर बाहर, ए बाहर, यहां पे आएगा one minus half, one minus half half बचेगा, तो आंसर आएगा बेटा three K Q square by two A. कितने लोगों का जवाब आया three K Q square by two A, three K Q square by two, very good, very good, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। एक बढ़िया सवाल मैंने लिखा है, इसको आज ही बनाया है, आज ही इसका फीता कट रहा है, बहुत बढ़िया सवाल है, इसको करके दिखाओ। A particle of charge Q and mass 4m and particle B of charge 4q and mass m allowed to fall through the same potential difference, then find ratio of their speed. ये सवाल एक्चुअली ऊपर आना चाहिए था, लेकिन क्या होता है बेटा, जब 200 पेज का स्लाइड होता है तो ऊपर नीचे थोड़ा सा हो जाता है, है ना। तो मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत प्यार से इस सवाल को एक बार करो। बढ़िया सवाल लिखा है बेटा, बढ़िया सवाल लिखा है, करो एक बार सवाल को करो, सवाल समझना। पार्टिकल ए जिसका चार्ज है क्यू, मास है फोर एम। पार्टिकल बी जिसका चार्ज है four Q, mass M, allowed to fall through same potential difference, same potential difference, then find the ratio of their speed. बताओ एक बार करो बेटा, मैं चाहता हूं ये सवाल तुम खुद करो, मैं चाहता हूं ये सवाल तुम खुद करो, मैं ऐसा चाहता हूं कि ये सवाल तुम खुद करो, मैं चाहता हूं ये सवाल तुम खुद करो। ये रिपीटेड है दो सवाल। चलो पहला जवाब बच्चे बता रहे हैं वन इज टू फोर, पहला जवाब बच्चे बता रहे हैं वन इज टू फोर, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। कैसे किया ये बताओ, कैसे किया ये बताओ। तो तुमने क्या किया कि तुम एक फॉर्मूला जानते हो कि जब भी पोटेंशियल से हम छोड़ते हैं तो काइनेटिक एनर्जी का हम फॉर्मूला जानते हैं क्यू डेल्टा वी। तो पहले ए का काइनेटिक एनर्जी हम लिखेंगे, तो ए का चार्ज है Q and potential difference delta V divided by, अगर काइनेटिक एनर्जी हम बी का लिख रहे हैं तो बी का काइनेटिक एनर्जी होगा बेटा, चार्ज है इसका फोर क्यू एंड पोटेंशियल है डेल्टा वी, डेल्टा वी से डेल्टा वी कटेगा, क्यू से क्यू कटेगा। तो काइनेटिक एनर्जी जब ए का हम लिखेंगे तो ए का काइनेटिक एनर्जी होगा हाफ, इसकी मास है four M, four M into V A का होल स्क्वायर बटा बी का काइनेटिक एनर्जी क्या लिखोगे, हाफ बी का मास है एम इंटू वी बी का whole square is equal to one by four, is equal to one by four. अब ध्यान से जरा देखना कि क्या हाफ से हाफ कटेगा, जी हाँ, एम से एम कटेगा, जी हाँ, ये चार नीचे चलाएगा तो वी ए का होल स्क्वायर बटा वी बी का होल स्क्वायर बराबर होगा एक बटा सोलह। स्क्वायर इधर लाएंगे तो वी ए बटा वी बी आ जाएगा रूट अंडर एक बटा सोलह is equal to one is to four. बताइए कैसा सवाल लगा? अच्छा सवाल लिखा है। हाँ, दोपहर में ही सेम टॉपिक था तो एक आध दो सवाल बेटा सुबह मैंने कराए थे, है ना, सिलेक्शन एक्सप्रेस में एक आध दो सवाल मैंने कराया था। ये देखिए, आप positively charge ring YZ plane, ये मान लीजिए आपका एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये आपका जेड एक्सिस है। तो ये वाई जेड प्लेन में ऐसे रखा है, पॉजिटिवली Charged ring, क्या बेटा? Positively charge ring, centre the origin. A positive test charge Q naught held origin and released along the x axis. एक छोटे पॉजिटिव चार्ज को यहां से थोड़ा डिस्टेंस पे ले जाके छोड़ दिया हमने, क्यू नॉट चार्ज को, पॉजिटिव क्यू नॉट चार्ज को along x axis. Then its speed increases continuously, first increases then decreases, decreases continuously, first decreases then increases. बहुत सुंदर सवाल, बहुत बढ़िया सवाल, करके बताइए क्या होगा इसका जवाब, मजा आएगा। चलो करके दिखाओ। तुम्हें लग रहा होगा कि जैसे जैसे चार्ज, चार्ज पार्टिकल दूर जाएगा तो इसका स्पीड पहले तो बढ़ेगा फिर घटेगा, फर्स्ट डिक्रीजेस देन इंक्रीजेस, तो तुम हो गलत। इंक्रीजेस कंटिन्यूअसली अगर तुम कह रहे हो तो तुम हो एकदम सही सर, लेकिन इंक्रीजेस कंटिन्यूअसली क्यों? सिंपल लॉजिक, छोटा सा एमआर स्टार, ये प्लस क्यू नॉट को कोई बाहरी एजेंट, कोई एक्सटर्नल फोर्स पकड़ के दूर ले जा रहा है कि रिपल्सन की वजह से ये अपने आप दूर जाएगा। सर रिपल्सन की वजह से ये अपने आप दूर जाएगा। जब ये रिपल्सन की वजह से अपने आप दूर जाएगा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी घटेगी। ओ मा गो टूरू फिजिक्स, तो काइनेटिक बढ़ेगी और काइनेटिक बढ़ेगी तो स्पीड इंक्रीजेस। कैसा लगा मेरा कंसेप्ट? <laughs> कैसा लगा मेरा कंसेप्ट? कंटिन्यूअसली पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा? घटेगा, क्योंकि अपने आप रिपल्सन की वजह से जाएगा। अरे भाई साहब ये प्लस चार्ज, ये प्लस चार्ज तो अपने आप रिपल्सन की वजह से जाएगा, और अपने आप रिपल्सन की वजह से जाएगा तो कंटिन्यूअसली उसका क्या होगा? पोटेंशियल एनर्जी घटेगा, अपने आप जा रहा है तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा। Next, two charge Q is fired towards each other particle, charge particle Q is fixed with speed v। क्या है? एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, है ना, सवाल थोड़ा ध्यान से पढ़ते। The charge Q is fired towards the another charge particle Q which is at fixed. Okay, ये चार्ज यहां पे फिक्स्ड। बहुत बढ़िया सवाल है बेटा, बहुत बढ़िया, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का बहुत शानदार सवाल है। एक पॉजिटिव क्यू चार्ज यहां पे फिक्स्ड है, क्या है बेटा? पॉजिटिव क्यू चार्ज यहां पे फिक्स्ड है। एक स्मॉल क्यू चार्ज को, स्मॉल क्यू चार्ज को we velocity से हम कर देते हैं फायर।
With speed v. Its approaches to Q up to a closest distance R. मतलब यहां पे ये Q charge जाके रेस्ट में आ जाता है, रुक जाता है। क्या हो जाता है? रुक जाता है। And then returns. If Q were given a speed 2v, then closest distance of approach will be. अगर मैं इसको डबल वेलोसिटी देता तो ये R की वैल्यू कितनी होती? क्या ये कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का बढ़िया कंसेप्ट है? कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का बढ़िया कंसेप्ट है। एक भोला बेचारा बच्चा कह रहा है, कौन है? जोर टिगर ओपी। बेटा मां बाप ने बहुत मेहनत से पैदा किया होगा तुम्हें, बहुत मेहनत से पाला पोसा होगा, नाम तो बढ़िया रख ले, है ना। अब मैं तुम्हारा डाउट बताता हूं कि कहां पे सीओमी लगाएंगे, ये नहीं समझ में आया तो समझिए, जहां पे एक्सटर्नल एजेंट या तो एब्सेंट हो, अगर हो भी तो उसका वर्क डन जीरो हो, वहां पे सीओमी। मतलब हम हम कैसे फोर्स है? नॉन कंजर्वेटिव। तो जहां हम वहां कम नहीं, जहां हम वहां कम नहीं, जहां कम वहां हम नहीं, क्योंकि हम किसी से कम नहीं, क्योंकि हम किसी से कम नहीं। जहां कम, जहां कम वहां हम नहीं, मतलब एक्सटर्नल एजेंट नहीं होगा। जहां हम एक्सटर्नल एजेंट वहां पे कम नहीं, हम किसी से कम नहीं। अरे कुछ बुझाया, कुछ बुझाया, चल देख यहां पे। तो बहुत लार्ज डिस्टेंस से जब हम इसको फायर कर रहे हैं तो यहां पे इसकी काइनेटिक है half M V square, potential है जीरो। जब यहां पे अगर रुका तो काइनेटिक जीरो और पोटेंशियल हो जाएगा के क्यू कैपिटल क्यू बटा आर। जब आप ध्यान से देखेंगे आर डिस्टेंस को यहां ले जाइए क्योंकि आपको यही निकालना है, closest distance of approach. R बराबर होगा के स्मॉल क्यू कैपिटल क्यू बटा टू ऊपर एम बी स्क्वायर नीचे। सही लिखा है क्या? स्मॉल are को ऊपर, टू इधर, एम बी स्क्वायर नीचे, एकदम सही। तो closest distance is inversely proportional to velocity का स्क्वायर, ये आएगा। और आपको याद है तो एटॉमिक फिजिक्स में भी अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग में कुछ इसी तरह का, आहा, कुछ इसी तरह का क्लोज डिस्टेंस ऑफ अप्रोच आता है। समझ में आ रहा? समझ में आ रहा? ठीक है। अब जब यहां पे स्पीड को डबल करोगे तो डबल का होल स्क्वायर यहां पे चार आएगा, मतलब चार गुना कम हो जाएगा। R by four is your correct answer. बताइए चमका कि नहीं चमका? बताओ चमका कि नहीं चमका? फायर इरमान फिर कहना है सीओमी कहां लगाते हैं। अभी मैं कुछ अलग चीज बता रहा था क्या?
अभी कुछ अलग चीज बता रहा क्या था, बकलोल इंसान। एआईपीएमटी 2005 का सवाल है, चलिए ध्यान से देखिएगा। As per the diagram a point charge plus Q is placed at the origin, point charge plus Q placed at the origin, work done in taking another minus Q charge from point A 0 comma A distance पे, 0 कॉमा ए यहां पे है, to a point B A comma 0, अरे भाई सेम ही डिस्टेंस पे है, तो प्लस क्यू का जितना पोटेंशियल होगा उतना ही पोटेंशियल यहां होगा, तो किसी भी चार्ज को उठा के यहां से यहां रखोगे तो वर्क डन आएगा जीरो। ये बेटा सवाल है एआईपीएमटी 2005 का, ये सवाल है एआईपीएमटी 2005 का। सर आप मुजफ्फरपुर से, हम भोजपुर से, neet यूजी, हम इंडिया से, तुम युगांडा से, हम इंडिया से, तुम युगांडा से, चलिए इधर देख, युगांडा वासी। To a insulated charge conducting sphere of radius 20 centimeter, 15 centimeter respectively and having equal charge itna and separate uh, wire and then separated. Two insulated charge conducting sphere, two insulated charge conducting sphere मतलब अलग अलग है, ये 20 सेंटीमीटर का है और दूसरा 15 सेंटीमीटर का है, हैविंग इक्वल चार्ज 10 माइक्रोकुलम, दोनों पे 10 माइक्रोकुलम चार्ज है, are connected by a copper wire and they are separated. दोनों को कॉपर वायर से जोड़ के फिर हमने अलग अलग कर दिया, तो both sphere will have equal charge. No, जब भी दो स्फीयर को टच करके अलग करते हो तो लास्ट लेक्चर में मैंने समझाया था, charge is directly proportional to the radius. Surface charge density जो होता है बेटा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रेडियस। क्या बेटा? Sigma, surface charge density. Surface charge density क्या होता है? Inversely proportional to radius. Surface charge density on 20 microcoulomb sphere will be greater, नहीं, जिसका रेडियस बड़ा उसका सरफेस चार्ज डेंसिटी छोटा। Surface charge density on the 15 centimetre will be greater, yes, third answer आएगा। Surface charge density on the two sphere will be equal, नहीं आएगा। याद रखिएगा प्लीज। सर समझ नहीं आया, अभी समझाते हैं बेटा, ऐसा कैसे नहीं आएगा बेटा, अरे ऐसा बेटा कैसे नहीं आएगा बेटा, सुनो ध्यान से। जब भी दो स्फीयर को टच कराओगे तो charge directly proportional to radius and surface charge density inversely proportional to radius. क्या करें सर, ये कैसे आया? ये आया मार रट्टा से, याद रखिए इसको। नहीं सर हमको बताओ कैसे आया, यकीन में कहे नहीं आए थे पिछली बार, नहीं आए थे तो चलो बता देते हैं।
जब भी दो कंडक्टर को आप जोड़ते हैं तो दोनों का पोटेंशियल क्या रहता है, सेम हो जाता है। तो इसके सरफेस पे पोटेंशियल लिखोगे, इसके सरफेस पे पोटेंशियल लिखोगे, और जब चार्ज का रिलेशन निकालोगे तो ये आ जाएगा। और मान लो चार्ज ये आ गया, सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होता है sir? Charge upon area, charge upon area. अब charge directly proportional radius and area हो जाएगा तुम्हारा फोर पाई आर स्क्वायर. तो आर फोर पाई तो कांस्टेंट है, आर से आर स्क्वायर कटेगा तो नीचे आर आ जाएगा, मतलब sigma inversely proportional to R. अब तो आसानी से बता दिया, अब तो आसानी से बता दिया। तो ये बात आपको याद रखना है कि चार्ज जब भी दो स्फीयर को कॉपर वायर से जोड़ेंगे या टच कराएंगे तो charge directly proportional to radius and surface charge density inversely proportional to radius. Surface charge density inversely proportional to radius. Clear है बेटा? चलो ये सवाल करके दिखाओ। Two sphere of radius R1 and R2 respectively are charged and joined by the wire. The ratio of electric field of a sphere is, ratio of electric field of the sphere is. तो देखो बेटा, ऐसा है कि जब आप दो स्फीयर को टच करा दोगे, two sphere of radius R1 and R2 respectively are charged and joined by the wire, then ratio of electric field will be. तो यहां पे जो चार्ज होगा Q1, इसका रेडियस है R1, इस पर चार्ज होगा Q2, radius होगा इसका R2। जो ELECTRIC FIELD आप लिखते हैं इसके सरफेस पे वो होता है K Q1 बटा R1 का स्क्वायर, पहले सरफेस पे। दूसरे सरफेस पे क्या होगा, K Q2 बटा R2 का स्क्वायर। जब आप डिवाइड करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है K से K कटेगा, Q1 से Q2 नहीं कटेगा, Q1 directly proportional radius होगा। तो यहां पे लिखोगे R1 और नीचे लिखोगे R1 का स्क्वायर, तो बटा R1 का R1 आ जाएगा। Q2 में लिखोगे R2, जिस स्फीयर का चार्ज लिख रहे हो उस स्फीयर पे चार्ज उसके रेडियस के प्रोपोर्शनल आता है, बटा R2 का स्क्वायर, तो नीचे कट के आएगा R2। ये बटा में R1 है, ये बटा में R2, R2 ऊपर R1 नीचे, मतलब ELECTRIC FIELD का जो रेशियो आएगा इनवर्स रेशियो ऑफ रेडियस आ रहा, क्या आ रहा, इनवर्स रेशियो ऑफ रेडियस आ रहा। तो आंसर होगा तुम्हारा चौथा। इसको मैं दूसरे तरीके से भी बता सकता हूं, कैसे? कंडक्टर का चाहे कैसा भी शेप हो, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। कंडक्टर का चाहे कैसा भी शेप हो, वो स्फेरिकल हो, क्यूबॉइड हो, सिलेंडर हो या प्लेट हो, कुछ भी हो, जस्ट उसके सरफेस पर जो ELECTRIC FIELD होता है, अरे अरे सॉरी सॉरी, जस्ट उसके सरफेस पर जो ELECTRIC FIELD होता है वो होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. और सर अभी अभी आपने बताया था charge density inversely proportional radius, हाँ तो सर हो गया ELECTRIC FIELD inversely proportional radius, तो E1 by E2 हो जाएगा R2 बटा R1। ले मजे कर, याद रखना, just outside the surface, just surface पर Electric Field हमेशा अगर कंडक्टर है तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not होगा, फर्क नहीं पड़ता कि वो स्फीयर है, सिलेंडर है या प्लेट है, हमेशा। समझ आ रहा है बेटा? समझ आ रहा है बेटा? समझ आ रहा है बेटा? नेक्स्ट देखिए, conducting sphere with radius 10 and 20 is allowed to touch for the some time after the sphere is charge density of the sphere will be। अरे भाई साहब चार्ज डेंसिटी पूछा है तो चार्ज डेंसिटी 10 centimetre 20 centimetre, charge density inverse ratio में होता है तो टू इज टू वन आएगा। पढ़ लो सवाल एक बार। सर लास्ट थर्ड रिपीट करो प्लीज बेटा, क्लास खत्म हो जाएगा तो सुन लेना please. Transfer rupees four thousand to my account. फिर तेरा अकाउंट भी बन गया, तो जब बैंक गया होगा अकाउंट खुलवाने तो बैंक मैनेजर, अच्छा नहीं नहीं बैंक मैनेजर चपरासी तुमको लात मार के बाहर नहीं भगाया, तुम्हारे जैसे शकल वालों का कहीं बैंक अकाउंट खुला है? बकलोल, गलती से जाना भी मत, सपना भी मत देख, चपरासी बाहर फेंक देगा, चपरासी ना उठा के बाहर फेंक देगा। ये बैगन जैसी लहसुन जैसी शक्ल वाले का बैंक अकाउंट खुलेगा? अबे लहसुन देख इधर। अच्छा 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 बताते हैं बताते हैं बेटा, एक टर्म होता है सेल्फ एनर्जी का। जैसे एक स्फीयर है हॉलो जिसका रेडियस कैपिटल आर है, उसके सरफेस पर अगर क्यू चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो यहां पे डिफाइंड होता है कि क्यू चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करने में जो वर्क डन होगा वो इसके सेल्फ एनर्जी की तरह स्टोर होगा। कितना वर्क डन होता है बेटा, आप समय नहीं है ड्राइव करने के लिए, इसका याद रखिएगा पॉइंट फाइव के क्यू स्क्वायर बटा आर, मतलब के क्यू स्क्वायर बटा टू आर इसका सेल्फ एनर्जी होता है हॉलो स्फीयर का। और ये जो सेल्फ एनर्जी इसका स्टोर है वो कहां है, तो हॉलो स्फीयर के अंदर में Electric Field तो जीरो होता है, इसका Electric Field सरफेस से लेके इंफिनिटी तक होता है। और कौन सा एनर्जी है ये? Electrostatic energy. Electrostatic energy कहां स्टोर होगा? सरफेस से लेके इंफिनिटी तक। कहां स्टोर होगा? सरफेस से लेके इंफिनिटी तक। तो याद रखिएगा ये इसका सेल्फ एनर्जी हॉलो स्फीयर का। सॉलिड स्फीयर का सेल्फ एनर्जी कितना होता है?
Solid sphere का सेल्फ एनर्जी कितना होता है? सॉलिड स्फीयर का सेल्फ एनर्जी होता है पॉइंट सिक्स, थोड़ा ज्यादा। सर ज्यादा क्यों होता है? ज्यादा इसलिए होता है कि Electric Field चाहे सॉलिड स्फीयर का लिखो या हॉलो स्फीयर के लिखो, बाहर में तो सेम आता है, बाहर में सेम होता है हॉलो स्फीयर जैसा, लेकिन अंदर में भी Electric Field एग्जिस्ट कर रहा है, तो अंदर में पॉइंट वन एक्स्ट्रा आता है। इसमें पॉइंट सिक्स को आप three by five K Q square by R लिख सकते हैं। तो याद रखिएगा बेटा, in case of solid sphere point six मतलब three by five K Q by K Q square by R, और हॉलो स्फीयर में बेटा K Q square by two R. ठीक है, ठीक है, अरे ठीक बा। जो ये एक्स्ट्रा आया ना पॉइंट सिक्स में पॉइंट वन का, point, point five plus point one लिख सकते हो, वो पॉइंट वन इसके अंदर की वजह से आया है। यहां पे अंदर में Electric Field होता है, लेकिन यहां पे अंदर में Electric Field जीरो होता है बेटा। क्लियर है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात? तो ये चीज आपको यहां पे याद रखना है। Electrostatic of conductors में कुछ चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको फटाफट रिवाइज करा देता हूं, ध्यान से देखिएगा। Electric field inside conductor is zero where conducting matter is present. मतलब कंडक्टर के अंदर Electric Field इनसाइड कंडक्टर, यहां पे एक वर्ड मिसिंग है, या आप समझ सकते हो कि कंडक्टर की बात कर रहे हैं। Electric Field इनसाइड कंडक्टर, चाहे कंडक्टर कैसा भी हो, is zero where conducting matter is present. जहां पे भी कंडक्टिंग मैटर प्रेजेंट होता है उसके अंदर Electric Field क्या होता है? जीरो होता है। Electric field always perpendicular to the surface of conductor. Conductor के सरफेस पर Electric Field हमेशा कैसा रहता है? Perpendicular. Potential at all the point is same surface to the centre. Surface से लेके सेंटर तक पोटेंशियल सेम होता है, ये तो अभी अभी बताया मैंने। After grounding its potential become zero. किसी भी कंडक्टर को अगर आप ग्राउंड करते हैं तो उसका पोटेंशियल क्या हो जाता है? जीरो हो जाता है। किसी भी कंडक्टर को अगर आप ग्राउंड करेंगे ना बेटा, तो उस पर चार्ज जीरो हो इस बात की गारंटी नहीं है। चार्ज जीरो इस बात की गारंटी नहीं है, लेकिन इस बात की गारंटी है कि उसका पोटेंशियल क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। उसका पोटेंशियल क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। सरफेस पर जो Electric Field आता है, कंडक्टिंग सरफेस पर जो Electric Field आता है बेटा, वो आता है सिग्मा अपॉन इप्सिलॉन not. कहीं भी अगर ई Electric Field है तो उस रीजन में एनर्जी डेंसिटी, जो एनर्जी स्टोर होती है वो होती है बेटा half epsilon naught E square. और कोई भी कंडक्टिंग सरफेस पर जो प्रेशर लगता है उसकी charge density sigma square by two epsilon naught. और एक्चुअल में ये दोनों चीजें सेम है, ये दोनों चीजें सेम है। क्या मैं इसको सेम प्रूफ कर दूं? करो सर। तो मैंने अभी बताया था तुम्हें कि किसी भी कंडक्टर के सरफेस पर जो Electric Field होता है वो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है।
क्या होता है? सिग्मा अपॉन इप्सिलॉन नॉट होता है। तो ये रहेगा आपका half epsilon naught, electric field को आप रखोगे सिग्मा अपॉन इप्सिलॉन नॉट का होल स्क्वायर। तो बेटा इस इप्सिलॉन नॉट से इप्सिलॉन नॉट का होल स्क्वायर हो रहा है ना, ये कटेगा तो ये आ जाएगा आपका sigma square by two epsilon naught. Sir यही तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर होता है। याद रखना ये टर्म कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर है वही एनर्जी डेंसिटी है। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, प्रेशर और एनर्जी डेंसिटी का डायमेंशन सेम होता है, इसीलिए फॉर्मूला भी सेम आया है। एनर्जी डेंसिटी का डायमेंशन सेम होता है, इसीलिए इसका फॉर्मूला भी क्या आया है, सेम आया है। Charge density is higher at sharp point of conductor. मैंने ये बात आपको पहले भी बताई थी कि कंडक्टर को शार्प पॉइंट पसंद है। क्या पसंद है? क्या पसंद है? कंडक्टर को शार्प पॉइंट पसंद है। तो ये याद रखने वाली बात है कि कंडक्टर वहीं पे जमा होता है जहां पे शार्प पॉइंट होता है। कंडक्टर वहीं पे जमा होता है जहां पे शार्प पॉइंट होता है। क्लियर है ये बात? क्लियर है बात? आइए अब हम Capacitor का सफर शुरू करें। बेटा आधे घंटे बाद मैं आपको ब्रेक दूंगा, ब्रेक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं ब्रेक दूंगा आपको। अब हम 88 पेज पर हैं और टोटल आपको पेज पढ़ना है 164, मतलब आधा से ज्यादा तो हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो आइए थोड़ा सा Capacitor के बारे में समझते हैं। क्लियर है? आइए थोड़ा सा हम Capacitor के बारे में समझते हैं। <clears throat> पानी पी लेता हूं थोड़ा सा, पानी पी लेता हूं थोड़ा सा। बेटा अब सेल्फ एनर्जी का मतलब समझने का समय नहीं रह गया है, याद कर लो, है ना। नहीं आता है, नहीं सुना है तो कम से कम फॉर्मूला याद रख लो, अगर आ गया तो लिख लेना। तू ही पानी पिएगा, ले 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 पी, पानी पिएगा, ले ले पी ले ले, प्यास लगा हुआ है, ले जा। मैंने पानी नीचे फेंक दिया, कोई बात नहीं, इसको बटोर के पी ले, फर्श पे पड़ा हुआ है ना, इसको बटोर ले, ऐसे चुल्लू भर चुल्लू में जमा करके पी ले। भिखारी आदमी तो है ही तू, पी ले।
क्या कह रहा है? क्या कह रहा है? पानी बटोर के कैसे पियेंगे, पानी खराब हो गया। मान ले एक स्फीयर लेता हूं मैं और इस पर चार्ज रख देता हूं क्यू, तो इस क्यू चार्ज की वजह से ELECTRIC FIELD आएगा, हाँ, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी स्टोर करेगा, हाँ। तो Capacitor एक डिवाइस होता है, electrical device which store electrostatic energy by storing electric charge. ये मोटा माटी डेफिनेशन है Capacitor का, मोटा माटी डेफिनेशन है, मोटा माटी। Electric device which store electrostatic energy by storing electric charge. Electrostatic energy electric charge के फील्ड में ही तो आएगा, इलेक्ट्रिक चार्ज के फील्ड में ही तो आएगा। तो सर यहां पे अगर मैं आर रेडियस के Capacitor पे चार्ज रख रहा हूं तो क्या चार्ज स्टोर हुआ? हाँ। चार्ज स्टोर नहीं करेगा क्या ये स्फीयर? चार्ज स्टोर हुआ। क्या इस चार्ज की वजह से एनर्जी स्टोर हुआ? हाँ, एनर्जी स्टोर हुआ। तो क्या ये Capacitor बना? क्या यह Capacitor है? है, मेरे हिसाब से तो है। तुम्हें क्या लग रहा? Capacitor का जो डेफिनेशन है उसको तो ये फुलफिल कर ही रहा है। पानी की इज्जत करो सर, बहुत मुश्किल से मिलता है। हाँ, तो जो निकालता है पानी वही पी लिया करना, बहुत मुश्किल से मिलता है। भाई साहब इतना स्पैम कर रहा है, इतना स्पैम कर रहा है, मान ही नहीं रहा है। चलिए तो बता, ध्यान से सोच के बता, क्या ये Capacitor है? क्या ये Capacitor है? Yes, but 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 this is this is बेकार Capacitor, this is बेकार Capacitor. Why this is बेकार? Why this is बेकार? Why this is a बेकार Capacitor? Why?
बेटा अभी मैंने जो पानी गिराया था ना, तुम्हें क्या लगा मैं तुम्हारे साथ मजाक कर रहा हूं? नहीं, मैं बहुत मासूम, बहुत भोला मास्टर हूं। देखो मैं कभी किसी से उल्टा बात नहीं करता, किसी को नहीं डांटता। मैं पता है पानी नीचे गिराया था आपको कंसेप्ट समझाने के लिए। कौन सा कंसेप्ट? पानी फर्श पे पड़ा है तो क्या पानी है? हाँ पानी है। क्या वो मेरी प्यास बुझा सकता है? हाँ बुझा सकता है। लेकिन अगर मैं बटोर बटोर के पानी पीने गया तो क्या मैं पी पाऊंगा? नहीं। मतलब पानी के पास प्यास बुझाने की कैपेसिटी है, लेकिन चूंकि वो फैला हुआ है उसको बटोर के पानी पिया नहीं जा सकता। सेम यहां पे कंसेप्ट होगा कि इसका इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी है, ऐसी बात नहीं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी नहीं है, लेकिन इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी कहां है? सरफेस से लेके इंफिनिटी तक, सरफेस से लेके इंफिनिटी तक। तो इस इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी को हम यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये सरफेस से लेके इंफिनिटी तक डिस्ट्रीब्यूटेड है ये एनर्जी, ये सरफेस से लेके इंफिनिटी तक डिस्ट्रीब्यूटेड है ये एनर्जी, तो हम इसको यूज नहीं कर सकते। हाँ ये Capacitor है, लेकिन this is a very much बेकार Capacitor, ये मेरे किसी काम का नहीं है। कहीं भी एक स्फीयर से बना हुआ Capacitor नहीं लगा होता, नहीं लगा होता, ऐसा Capacitor कहीं नहीं होता, कहीं नहीं होता। और Capacitor का डेफिनेशन इसीलिए सिर्फ इतना ही नहीं, इसको ये तो सही है, एकदम सही है, यही काम होता है Capacitor का। Capacitor is a device which store electrostatic energy by storing charge, यही काम होता है Capacitor का। लेकिन इसके डेफिनेशन को थोड़ा इंप्रोवाइज किया गया। क्या किया गया इंप्रोवाइज? तो कहा गया कि the combination of two combination of two capacitor, अरे यार, combination of two conductor, conductor used to store electrostatic energy by storing charge. Capacitor, capacitor, capacitor is a device, device in which, uh, which is, which is, which is, which is, पूरा पढ़ना बेटा मजा आ जाएगा। डेफिनेशन पढ़ना एकदम दिल तक बात नहीं पहुंची ना तो बताना, डेफिनेशन पढ़ना और दिल तक बात नहीं पहुंची ना तो बताना। Capacitor is a device which is combination of two conductor used to store electrostatic energy by storing charge. पहले डेफिनेशन क्या था कि एक डिवाइस है जो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी स्टोर करेगा चार्ज स्टोर करके। अब क्या है, डिवाइस है which is the combination of two conductor used to store electrostatic energy by storing charge. तो यहां पे Capacitor का काम क्या है? इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी स्टोर करना। कैसे? चार्ज को स्टोर करके। क्या एक स्फीयर कर सकता है? हाँ, लेकिन दो कंडक्टर का कॉम्बिनेशन से हम कराते हैं। सर इससे क्या फायदा है? इससे फायदा यह है कि Parallel प्लेट का एग्जांपल लेके बताता हूं कि मान लो बेटा हमने Parallel प्लेट Capacitor लिया, इस पर प्लस क्यू चार्ज रख दिया, इस पर प्लस क्यू चार्ज रख दिया, तो ये अच्छा Capacitor बनेगा कि बेकार? सो मच बेकार। सर Parallel प्लेट Capacitor में अगर आप यहां पे plus Q plus Q charge रखो तो, तो बेकार क्या हुआ बेटा? इसके अंदर में Electric Field जीरो होगा, निकाल के देख लो, इस प्लस इस चार्ज से दूर, इस प्लस चार्ज से दूर, नेट जीरो। यहां पे इस प्लस चार्ज से दूर और इस प्लस चार्ज से भी दूर होगा, होगा इस पॉइंट पे, यहां पे Electric Field not equal to zero और यहां पे भी Electric Field not equal to zero. तो भाई साहब इस Capacitor में एनर्जी स्टोर हो रहा है, हाँ, कैसे? चार्ज को स्टोर करके। कहां एनर्जी? सरफेस से लेके इंफिनिटी तक, सरफेस से लेके इंफिनिटी तक। इसीलिए आपने देखा होगा कि जब Parallel प्लेट Capacitor बनाते हैं तो एक पर पॉजिटिव चार्ज रखते हैं तो दूसरे पे निगेटिव रखते हैं, क्योंकि प्लस से माइनस की तरफ Electric Field होगा और ये Electric Field दोनों प्लेट के बीच में बाउंडेड होगा। यहां पे नेट Electric Field बताइए क्या होगा? जीरो। करके दिखाऊं, प्लस से दूर और माइनस प्लेट की तरफ, बता दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है कि नहीं, बता दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है कि नहीं, तो नेट Electric Field क्या होगा? जीरो। इसीलिए जब हम Capacitor बनाते हैं, इसीलिए जब हम Capacitor बनाते हैं तो Parallel प्लेट Capacitor हो या स्फेरिकल Capacitor हो, सिलिंड्रिकल Capacitor हो, एक पर रखते हैं पॉजिटिव चार्ज, दूसरे पे रखते हैं निगेटिव चार्ज। कभी रीजन पूछा था अपने मास्टर से कि अपोजिट चार्ज ही क्यों लेते हैं? हम अगर प्लस प्लस चार्ज ले तो क्या Capacitor नहीं बनेगा? क्या CAPACITANCE नहीं आएगा? सुन मेरी बात, तूने ये बात पढ़ा है कि capacitance does not depends upon charge, capacitance does not depends upon charge, does not depends upon charge. Capacitance charge पे डिपेंड नहीं करता है, यह आपने पढ़ा हुआ है। तो जब चार्ज पे डिपेंड ही नहीं करता है तो किसी भी तरह का चार्ज ले क्या दिक्कत होगा? भाई साहब जब चार्ज पे डिपेंड नहीं कर रहा है तो किसी भी तरह का चार्ज ले क्या फर्क पड़ेगा बताओ? किसी भी तरह का चार्ज ले क्या फर्क पड़ेगा? क्या फर्क पड़ेगा? कंसेप्ट का फर्क पड़ेगा। किसका फर्क पड़ेगा? कंसेप्ट का फर्क पड़ेगा। ये क्या हो गया?
सॉरी कुछ गड़बड़ हो गया बेटा, सॉरी सॉरी सॉरी, सब ठीक नहीं चल रहा क्या? ऐड कहां से आ गया? किसका फर्क पड़ेगा बेटा? एनर्जी इसमें अच्छे तरीके से स्टोर हो रहा है दो प्लेट के बीच में। जैसे मैं आपको ग्लास में बड़े इज्जत से, ग्लास में बड़े इज्जत से पानी भर के दूं कि लो बेटा पानी पी लो ना, बहुत देर से पढ़ रहे हो, प्यास लग गया होगा, पढ़ लो, पानी पढ़ लो, आ, लो पी लो पी लो, ऐसे ऐसे मुंह खोलो ना, डाल देता हूं, मुंह खोलो, नहीं बाहर नहीं डालूंगा, भरोसा करो बाहर नहीं डालूंगा, आप मुंह खोलो, मुंह खोलो ना, पानी पिला देता हूं, बाहर गिराऊंगा तो पानी बर्बाद हो जाएगा, लो मुंह खोलो, तो बढ़िया से पी लोगे, इज्जत से पिला रहा हूं। तो यहां जो एनर्जी स्टोर हो रही है, अगर वो इज्जत से स्टोर हो, एक बाउंडेड रीजन में स्टोर हो, ये तो फैला हुआ है, ये फैला हुआ है, एक बाउंडेड रीजन में स्टोर हो तो उसका यूज हो सकता है। तो स्टोर मतलब एनर्जी यूज हो सकता है। समझ में आया बेटा? देखो, any arrangement, any arrangement of two isolated conductor carrying equal and opposite charge can be called as capacitor. क्या सुंदर डेफिनेशन लिखा है, बताओ, एकदम जोरदार चमकी की ना चमकी। अभी बताया क्यों equal and equal and opposite charge रखते हैं। ये क्या हो रहा है यार, एक मिनट बेटा वेट करो, कुछ गड़बड़ हो रहा है, तकनीकी खराबी हो रही, कुछ तकनीकी खराबी हो रही, ये कमेंट वाला वो बंद हो गया, देखना एक बार। ठीक, चलो, तो हर एक चीज आपको क्लियर है ना बेटा, हर एक चीज क्लियर है ना? तो चलो अब सुनो ध्यान से। अब देखो, अगर दो कंडक्टर लेते हो, मान लो एक कंडक्टर लिया तुमने, एक पे रख दिया पॉजिटिव चार्ज, दूसरा कंडक्टर लिया बैगन के शकल जैसा, और एक लिया लहसुन के शकल जैसा, एकदम तुम्हारे शकल जैसा, तो दोनों के बीच में कुछ होगा Potential Difference, पहले का पोटेंशियल we one, दूसरे का पोटेंशियल we to. तो यहां पे CAPACITANCE इसका डिफाइंड होता है, CAPACITANCE डिफाइंड होता है, जितना चार्ज इस पर प्लस रख रहे हो उतना चार्ज माइनस रख रहे हो। तो किसी भी एक कंडक्टर का चार्ज का मैग्नीट्यूड बटा Potential Difference, ये CAPACITANCE का डेफिनेशन होता है। लेकिन ये does not depends upon, does not depends on charge and charge and potential difference. ये Potential Difference और चार्ज पे डिपेंड नहीं करता है, ये Potential Difference और चार्ज पे डिपेंड नहीं करता है। ये एक स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है, इसका यूनिट होता है फैराड, फैराडे नहीं, फैराडे चार्ज का यूनिट होता है, ये है फैराड। एक फैराड की जो वैल्यू होती है एक फैराड की जो वैल्यू होती है वो होती है वन कुलम पर वोल्ट। कैसे? इसका यूनिट देखो, ऊपर चार्ज और नीचे पोटेंशियल, कुलम पर वोल्ट क्या हो जाएगा? Coulomb per volt, coulomb per volt. Clear है? क्लियर है? डायमेंशन निकालना है तो डायमेंशन देखो, C is equal to Q by V। क्या है बेटा? C is equal to Q by V। Charge का यूनिट होता है कुलम और पोटेंशियल होता है जूलम, जूल पर कुलम। पोटेंशियल होता है बेटा जूल पर कुलम। तो कुलम ऊपर जाएगा तो कुलम स्क्वायर बाई जूल, तो CAPACITANCE का यूनिट आप कुलम स्क्वायर बाई जूल भी लिख सकते हैं। CAPACITANCE का यूनिट लिख सकते हैं coulomb square by joule. Next देखिए, कूलम स्क्वायर को क्या लिख सकते हो बेटा? आप जानते हो charge is equal to current into time होता है, तो कूलम स्क्वायर को लिख सकते हो करंट का स्क्वायर इंटू टाइम का स्क्वायर, और एनर्जी होता है बेटा M L two T minus two. जब इसको ऊपर ले जाओगे तो ये कुछ आपका डायमेंशन आ जाएगा। बड़ा इंपॉर्टेंट है CAPACITANCE का डायमेंशन, बड़ा इंपॉर्टेंट है CAPACITANCE का डायमेंशन, डायमेंशन। सर आप कभी हमें कोटा में मिलना, अच्छा इलाका तो गीदड़ का होता है, इलाका तो गीदड़ का होता है, हम साहब शेर है शेर, तुम अपने इलाका में गीदड़ की तरह रहो, हम तो शेर हैं शेर। ये क्या, चलो देखो इधर, अरे नहीं एमआर को रहने दो, ओ नहीं बेटा नहीं बेटा, बीच में देखो कोई अपना इतना कीमती समय निकाल के फालतू बकवास कर रहा है कमेंट में, इतना मेहनत कर रहा है फालतू लिखने में, इतना सोच रहा है, उसको ब्लॉक मत करो। वही तो इंटरटेनमेंट का साधन है, उसको thank you बोलो, उसके वजह से तुमको मजा आ रहा है। कोई बात नहीं, मुझे गाली दे रहा है तो कोई बात नहीं। तुम दस बज रहे हैं, छह बजे शुरू किया था, चार घंटे लगातार पढ़ रहे हो, तो लगातार ऐसे पढ़ते रहोगे पढ़ते रहोगे तो थोड़ा सा स्ट्रेस होगा ना बेटा, बोर की बात नहीं कर रहा हूं, स्ट्रेस होगा। तो थोड़ा बहुत वो फन देने आ रहा है, उसके लिए तुम्हें मतलब रिस्पेक्ट रखना चाहिए दिल में। समझ में आया कि नहीं है? वो वो ऐसा मजाक कर रहा है, वो वो तुमको हंसाने के लिए लिख रहा है बेटा।
तुम समझते नहीं हो, वो बेचारा इतना मेहनत कर रहा है, वो खुद बैठ के हंस रहा होगा अभी। <laughs> थैंक यू बोलिए उसको। हजार कमेंट लिख रहा है तो मैं उसको पढ़ थोड़ी ना रहा हूं, आधे घंटे बाद, पच्चीस मिनट बाद, चालीस मिनट बाद एक पढ़ ले रहा हूं कमेंट। इससे क्या होगा, माहौल बना रहेगा यार, माहौल इज जरूरी, समझ रहे हो, माहौल इज जरूरी। अच्छा, CAPACITANCE निकालने का यही एक तरीका है कि हम किसी और तरीके से निकाल सकते हैं, या हम किसी और तरीके से निकाल सकते हैं। अगर मैं तुम्हें एक आसान मेथड बता दूं निकालने का तो मजा आए कि ना आए बताओ। इजी मेथड बता दूं क्या, ये है तुम्हारी बहुत चोमू वाली मजदूरी। मैं तुमको आसान मेथड से निकाल के देता हूं। सर कैसे? देखो, Capacitor में एनर्जी जो स्टोर होती है तुम्हें याद है Q square by two C होती है। हाँ सर, कुछ ऐसा हमने पढ़ा था। तो बुर्बक लिखना सीधा C is equal to Q square by E. Charge हो गया तुम्हारा करंट इंटू टाइम, तो दोनों का स्क्वायर, क्योंकि चार्ज का स्क्वायर है बटा एनर्जी हो गया M L two T minus two. तो एम को ऊपर ले जा तो एम माइनस वन, एल को ऊपर ले जा, ऊपर एल है नहीं तो एल माइनस टू, ये टी माइनस टू है ऊपर जाएगा तो टी का पावर फोर और आई स्क्वायर। देख आंसर आ गया टकाटक टकाटक, आंसर आ गया एकदम टकाटक। तो ज्यादा मजदूरी नहीं करते। अब देखो capacitance of an isolated spherical conductor. अब हर अलग अलग वेराइटी वेराइटी का Capacitor का हम देखते हैं CAPACITANCE. मान लो कि एक आर रेडियस का स्फेरिकल Capacitor है, आइसोलेटेड एक स्फीयर है। सर ये तो बेकार है, बेकार है तो क्या हुआ, Capacitor तो बनेगा ना। बेकार है तो क्या हुआ, Capacitor तो बनेगा ना। चलो करो करो, चार्ज क्यू रेडियस आर, तो CAPACITANCE होता है क्यू बटा डेल्टा we. अब यहां पे एक ही स्फीयर है तो पोटेंशियल लिख लो, दो कंडक्टर नहीं एक ही है तो पोटेंशियल लिख लो। बताओ इसके सरफेस पर पोटेंशियल कितना होगा? Sir K Q by R, K Q by R. अच्छे से देखना, क्यू से क्यू कैंसिल, आर चला जाएगा ऊपर बटा के, के की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught, one upon four pi epsilon naught ऊपर चला जाएगा तो सी आएगा four pi epsilon naught R. ये रहा मेरा आंसर, ये रहा answer. C is equal to, C is equal to four pi epsilon naught R. याद रखिएगा एक स्फीयर का स्फेरिकल CAPACITANCE होता है, स्फीयर का CAPACITANCE होता है four pi epsilon naught R. एक जादू देखेगा, तुमको सेल्फ एनर्जी का डेरिवेशन चाहिए था ना, तो ये पूछ रहा था ना कि सेल्फ एनर्जी क्या होता है। दिखाओ दिखाओ, आ, Capacitor में जो एनर्जी स्टोर होता है क्या Q square by two C होता है बेटा? ये फॉर्मूला आपने पढ़ा है। देखो तुम यहाँ पे क्रैश कोर्स में आए हो ना बेटा, तो ये जानते हो, इससे हमने अभी डायमेंशन भी निकाला था, तो ये तो सही है। अरे अभी डायमेंशन निकाला तो था Q square by two C से, Q square by two C से, क्यू स्क्वायर बटा टू, सी की वैल्यू क्या आ रही, four pi epsilon naught R रख दो यहाँ पे, four pi epsilon naught R C की वैल्यू रख देते हैं, तो ऊपर हो गया क्यू स्क्वायर और फोर पाई एप्सिलॉन नॉट को तो हम के लिख सकते हैं। अरे भाई के को वैल्यू होता है, सॉरी मतलब फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के जगह पे ऊपर में के लिख सकते हो, तो के लिख दो, नीचे आ गया तुम्हारा टू are, to are, यही तो एनर्जी है। देख आंख फाड़ के, और कुछ फाड़ सकता तो सब कुछ फाड़ के देख, इससे क्या बात पता चल रहा, इससे क्या बात पता चल रहा बता, इससे क्या बात पता चल रहा, क्या बात पता चल रहा? बस सर बस एक ही शब्द कहना चाहेंगे, मजा आया। सिर्फ एक शब्द, मजा आया, सिर्फ एक शब्द, मजा आया। अलग सर आपसे बेस्ट टीचर, अरे ये तो अलग सर की बेइज्जती कर रहे हो तुम, not best. Alakh sir is best of best of bestum, best का पावर इनफाइनाइट। आइए बताइए, बहुत जोरदार चीजें चमकी। अब यहां पे कहने के लिए कुछ बात नहीं, सारा कंसेप्ट आपको दिख गया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। What is the capacitance of earth? अगर हम अर्थ की बात करें, अर्थ की बात करें तो अर्थ का CAPACITANCE कितना होगा? अर्थ भी तो एक स्फीयर है, हाँ, जिसकी रेडियस कितनी है? रेडियस है 6400 किलोमीटर, जिसकी रेडियस है 6400 किलोमीटर, तो उसकी CAPACITANCE कितनी होगी? तो हम यहां पे रख देते हैं spherical capacitor C is equal to 4 pi epsilon naught, हम यहां पे रखेंगे, वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ जाता है 711 माइक्रोफैराड। सर अगर अर्थ इतना बड़ा है अर्थ इतना बड़ा है, उसका CAPACITANCE अगर 711 माइक्रोफैराड है तो सर छोटे छोटे जो स्फीयर होंगे उसका CAPACITANCE तो और कम होता होगा। इसीलिए बेटा जब आप सवाल करते हैं ना तो यहाँ पे CAPACITANCE आपको प्रैक्टिकली दिया जाता है दो माइक्रोफैराड, छह माइक्रोफैराड, दो नैनोफैराड। नैनो का मतलब है स्मॉल एन जहां लिखा हो ten to the power minus nine, pico farad. समझ में आया? समझ में आया? समझ में आया ये बात? तो बेटा ये जो आपका CAPACITANCE की वैल्यू है अर्थ का 711 माइक्रोफैराड, हो सके तो याद रखिए, नहीं तो कोई बात नहीं। अगर आपको याद रह जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। अब चलिए एक जोरदार सवाल। Two similar conducting balls having charge plus Q and minus Q are placed at a separation D from each other in air. Radius of the sphere is R, radius of a sphere is देखो small r, and separation between them is d, which is very very greater than small r. इन दोनों के बीच में जो सेपरेशन है वो इनके रेडियस के टर्म्स में बहुत बड़ा है, मतलब इसका इफेक्ट यहां जीरो होगा पोटेंशियल का, इसके पोटेंशियल का यहां पे इफेक्ट जीरो हो गया। Calculate the capacitance of the two ball system. इसका CAPACITANCE क्या होगा, इसका CAPACITANCE क्या होगा, तो कैसे निकालेंगे इसका CAPACITANCE? CAPACITANCE होता है किसी भी एक कंडक्टर का चार्ज ले लो, दोनों पे चार्ज है Q और उस पर चार्ज है माइनस क्यू, तो स्मॉल क्यू ले लो, बटा Potential Difference लिख लो। तो Q, इसका पोटेंशियल इसके सरफेस पे क्या होगा sir, K Q by small r minus इसका पोटेंशियल इसके सरफेस पे क्या होगा, माइनस निगेटिव चार्ज है, minus K Q by small r, minus minus हो जाएगा प्लस, तो होगा के बटा टू के क्यू, स्मॉल are को ऊपर लिख लो, स्मॉल are को ऊपर लिख लो, क्यू से क्यू तो कट जाएगा, हाँ के की वैल्यू ऊपर जाएगी four pi epsilon naught R बटा टू, चार से दो काटोगे तो आएगा two pi epsilon naught R. बताओ मजा आया कि नहीं आया? Two pi epsilon naught R. दूसरा जवाब सही है एकदम, दूसरा जवाब एकदम सही है। क्लियर है क्या बेटा ये बात? क्लियर है क्या बेटा ये बात? चलो ये करके दिखाओ थोड़ा, ये थोड़ा अच्छा सवाल है, लेकिन मैं चाह रहा था इसको छोड़ दूं, लेकिन मन नहीं मानता बेटा। Two sphere of conducting A and B of radius small a and b, एक है बेटा जिसका रेडियस है स्मॉल ए, दूसरा है जिसका रेडियस है small b, are placed concentrically in air, B is given a charge plus Q, बाहर वाला जो स्फीयर है उस पे चार्ज प्लस क्यू दे दिया, and A is earth, then equivalent capacitance of this system is, इस सिस्टम का इक्विवेलेंट CAPACITANCE क्या होगा? तो सबसे पहली बात, अंदर वाले पे कोई चार्ज नहीं दिया, तो क्या अंदर वाले पे कोई चार्ज नहीं आएगा? आएगा, अंदर वाले पे चार्ज आएगा, स्मॉल क्यू मान लेते हैं।
कितना चार्ज आएगा? अंदर वाले पे उतना ही चार्ज आएगा जितना जिसको ग्राउंड किया है उसका पोटेंशियल जीरो बनाने के लिए चाहिए। तो जो अंदर वाले सरफेस को अगर आपने ग्राउंड किया है तो इनर वाले सरफेस का पोटेंशियल हो जाएगा जीरो। इस प्लस क्यू के वजह से जितना पोटेंशियल यहां पे होगा अंदर में हर जगह उतना ही होगा। तो पोटेंशियल लिखोगे के क्यू बटा बी, रेडियस है बेटा बी, क्योंकि इस प्लस क्यू की वजह से जितना पोटेंशियल यहां होगा उतना ही यहां पे होगा। हम पोटेंशियल कहां लिख रहे हैं? इनर स्फीयर के सरफेस पर। तो इनर स्फीयर के सरफेस पर इसके वजह से पोटेंशियल तो इतना ही होगा। अच्छा, इनर स्फीयर के सरफेस पर इसके वजह से पोटेंशियल क्या होगा? तो ये होगा के स्मॉल क्यू बटा A is equal to zero. बेटा के से के कट जाएगा, इसको उस तरफ ले जाओगे, इसको उस तरफ ले जाओगे तो तुम्हारा क्यू बटा small A is equal to होगा कैपिटल क्यू बटा B with negative sign, small A को उधर ले जाओ, क्यू बराबर आएगा माइनस कैपिटल क्यू ए बटा बी। समझ आ रही है बात? तो अंदर वाले सरफेस पर जो चार्ज आएगा वो ये आएगा, अंदर वाले सरफेस पे ये चार्ज आएगा, ये वाला। ओवरलैप नहीं करता हूं। अब CAPACITANCE क्या होता है सर? CAPACITANCE होता है इनर वाले सरफेस का पोटेंशियल और आउटर वाले सरफेस का Potential Difference को चार्ज के नीचे डिवाइड कर दो, ये CAPACITANCE आ जाएगा। CAPACITANCE का फॉर्मूला ये होता है कि जो भी चार्ज आपने दिया, ये वाला चार्ज नहीं लिखेंगे, जो चार्ज आपने दिया है प्लस क्यू, वो चार्ज बटा दोनों प्लेट के बीच का Potential Difference. बाहर वाले का Potential Difference मैं लिख लेता हूं वी आउट माइनस अंदर वाले का लिख लेता हूं वी इन। अब ग्राउंड किसको किया है? अंदर वाले को, अंदर वाले को। तो अंदर वाले का ग्राउंड करने की वजह से पोटेंशियल जीरो, अंदर वाले को ग्राउंड किया तो उसकी वजह से पोटेंशियल जीरो। अब हमें बाहर वाले सरफेस का पोटेंशियल लिखना है बस। अब बाहर वाले सरफेस का पोटेंशियल खुद इसके चार्ज की वजह से कितना आएगा सर? के क्यू बटा capital R, sorry B, K Q by B, ये आएगा सर के क्यू बाई बी। अरे भाई साहब, आउटर सरफेस का पोटेंशियल इसी के चार्ज की वजह से के क्यू बाई बी। अब इस चार्ज की वजह से जो अंदर है उसके वजह से बाहर का पोटेंशियल कितना आएगा? माइनस क्यू, निगेटिव चार्ज आएगा ये, के चार्ज बोलो क्यू स्मॉल ए बटा बी। यहां पर आ, जैसे ये जो चार्ज है तुम्हारा इनर सरफेस पर स्मॉल क्यू, उसके बाहर ये पॉइंट है, तो चार्ज को सेंटर में मान के ये डिस्टेंस लोगे तो ये बी आएगा, तो ये बन जाएगा आपका एक और बी नीचे। यहां से क्यू बाहर निकल के क्यू से कट जाएगा, के तुम्हारा कॉमन हो जाएगा, के बनेगा वन अपॉन अच्छे से करता हूं सॉल्व। ये है तुम्हारा ऊपर में वन बटा के कॉमन निकल जाएगा नीचे, ये बचेगा one upon B minus A by B square. यहां से बी एलसीएम ले लो, सॉरी बी स्क्वायर एलसीएम ले लो, तो होगा B minus A, B square ऊपर चला जाएगा, तो होगा four pi epsilon naught B square बटा बी माइनस ए, ये आएगा answer. Four pi epsilon naught B square बटा बी माइनस ए। बहुत जोरदार सवाल है, अच्छा सवाल है बेटा, अच्छा सवाल है। अच्छा इससे आसान वाला एक करा दूं, इससे आसान वाला एक करा दूं, बता, इससे आसान करा देता हूं, चल इससे आसान सवाल करा देता हूं। ये ले, दो स्फीयर है, अंदर वाला स्मॉल ए रेडियस का, बाहर वाला स्मॉल बी रेडियस का, अंदर चार्ज दे दिया प्लस क्यू, इसका CAPACITANCE बताओ क्या होगा, फाइंड CAPACITANCE बेटा। तो सबसे पहले बाहर वाले स्फीयर को जैसे ही ग्राउंड करोगे तो बाहर वाले स्फीयर पे कितना चार्ज आ जाएगा, तो स्मॉल क्यू मान लो। जिसको ग्राउंड करते हैं उसका पोटेंशियल क्या हो जाता है सर, जीरो हो जाता है। जिसको ग्राउंड करते हैं उसका पोटेंशियल जीरो हो जाता है। तो यहां पे प्लस क्यू के वजह से इसका पोटेंशियल लिखोगे तो आएगा के क्यू बटा इस प्लस क्यू चार्ज से ये बाहर पॉइंट है तो सिंपल आएगा बी। इस क्यू के वजह से यहां पे पोटेंशियल लिखोगे तो आएगा के स्मॉल क्यू बटा B is equal to zero, is equal to क्या लिखोगे जीरो, के से के कटा बी से बी कटा, तो small Q is equal to minus Q आ जाएगा। Small Q is equal to क्या आ जाएगा, माइनस क्यू आ जाएगा। तो अगर यहां पे तुम्हारा चार्ज माइनस क्यू आ गया तो अब दोनों सरफेस के बीच Potential Difference लिख लो, ये आउटर माइनस क्यू आ गया, ये आउटर और यहां पे इनर, तो CAPACITANCE हो जाएगा क्यू बटा Potential Difference। Potential Difference बाहर से निकाल के लिख लो, तो यहां पे लिखोगे तुम V in minus V out, बाहर वाले को ग्राउंड किया है तो ये हो जाएगा पोटेंशियल जीरो, अंदर वाले सरफेस का पोटेंशियल इसके वजह से क्या होगा, इसके वजह से होगा के क्यू बटा ए, इसके वजह से यहां पे पोटेंशियल क्या होगा माइनस के क्यू बाई बी, यहां से तुम्हारा के क्यू बाहर निकल जाएगा तो ये बचेगा बी माइनस ए बटा ए बी। इसकी वैल्यू यहां पे पुट करो तो Q divided by delta B क्या आ रहा, के क्यू ए बी ऊपर में आ जाएगा बी माइनस ए, ये टर्म बनेगा। यहां से क्यू से क्यू कैंसल, के की वैल्यू ऊपर आएगा four pi epsilon naught B minus A. बेटा ये जो दो सवाल कराए हैं ये थोड़े अच्छे लेवल के हैं और बहुत सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं, ये देख के मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। बहुत बढ़िया बेटा, मैं लिटरली सोच रहा था कि इस सवाल को छोड़ देता हूं, लेकिन आपने बढ़िया रिस्पॉन्स दिया, बढ़िया रिस्पॉन्स दिया बेटा।
बहुत बढ़िया किया, बहुत बढ़िया किया। Cylindrical Capacitor सिलेबस में इतना नहीं है, लेकिन फिर भी मैं फॉर्मूला समझा देता हूं आपको। ये बेटा एक इनर सिलेंडर है जिसका रेडियस है स्मॉल ए, और आउटर सिलेंडर है जिसका रेडियस है स्मॉल बी। तो इसका जो CAPACITANCE होगा बेटा, देखो CAPACITANCE चाहे किसी का लिखो, डायमेंशन उसका एक ही जैसा आता है। तो इसका CAPACITANCE होता है C is equal to two pi epsilon naught L, L है सिलेंडर का लेंथ, बटा लॉग बी बाई ए। इसका डेरिवेशन पे मत जाओ, क्रैश कोर्स में तुम पढ़ रहे हो, फॉर्मूला हो सके तो याद रखना, two pi epsilon naught L divided by log, natural log है on the base E, B by outer radius by inner radius. एक लॉजिक मैं यहां पे छोटा सा एमआर स्टार आपको बता सकता हूं, डायमेंशन का खेल। एक छोटा सा एमआर स्टार बता सकता हूं, डायमेंशन का खेल। पीछे प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया, देख लेते हैं। नहीं, एबी से डिवाइड करेंगे तो गलत हो जाएगा। एक मिनट रुकिए, एक मिनट बेटा रुकिए, एक मिनट रुकिए। ये डेल्टा भी हमने निकाल लिया, सी होता है क्यू बटा डेल्टा बी, राइट। तो ऊपर में charge Q and potential difference आया बेटा K Q B minus A बटा ए बी, ओके। तो क्यू से क्यू कटेगा, ए बी ऊपर जाएगा और के की वैल्यू होगी फोर पाई एप्सिलॉन नॉट। तो four pi epsilon naught A B ऊपर होगा बटा बी माइनस ए होगा, ऐसा आएगा, ये आएगा ना, ए बी बटा बी माइनस ए। और ये आना चाहिए था, यही आना चाहिए था। क्यों? डायमेंशन का खेल बताता हूं। देखो अभी तुमने CAPACITANCE निकाला था एक स्फीयर का, तो आइसोलेटेड स्फीयर का तूने निकाला था four pi epsilon naught into R. अब सुन मेरी बात सुन ध्यान से जो मैं कह रहा हूं, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे तू सिलेंडर का लिख, प्लेट का लिख, स्फीयर का लिख, कॉम्बिनेशन ऑफ स्फीयर का लिख, किसी भी चीज का लिख, डायमेंशन यही बनेगा। क्या? Epsilon naught into R, epsilon naught into R. Dimension हमेशा बनेगा एप्सिलॉन नॉट इंटू आर, मतलब एप्सिलॉन नॉट इंटू डिस्टेंस। अब चले यहां देख, एप्सिलॉन नॉट ऊपर दो डिस्टेंस, तो नीचे एक डिस्टेंस इसको काट देगा। यहां देख, देख यहां पे ध्यान से, two pi dimensionless, epsilon naught into L एक डिस्टेंस। हाँ, अब यहां पे कोई और चीज नहीं आना चाहिए, लेकिन रेडियस तो आएगा, तो रेडियस ऐसे आना चाहिए कि उसका डायमेंशन आए। तो देख लॉग से आया, लॉग बी बाई ए। बोल जोरदार चमका कि नहीं चमका, बोल जोरदार चमका कि नहीं चमका। कम से कम ये फील तो लेते जाओ कि अभी तक हमने जितने भी डायमेंशन निकाले हैं सब, मतलब सॉरी डायमेंशन नहीं, CAPACITANCE निकाले हैं, सब dimensionally epsilon naught into distance है, सब dimensionally epsilon naught into distance है। ये फील तो लेते जाओ।
ए प्लस बी नहीं होगा, अरे ए प्लस बी होगा क्या यार, फिर मैं गलत क्यों कर रहा हूं यार, डिफरेंस निकाल रहे हैं तो ये माइनस माइनस प्लस होगा, अरे सॉरी, बिल्कुल ए प्लस बी होगा क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है, इसके वजह से यहाँ पे पोटेंशियल लिखेंगे तो आएगा K Q by small A small A, और इस माइनस क्यू की वजह से यहाँ पे पोटेंशियल लिखेंगे तो आएगा माइनस के क्यू बाई। अब जब डिफरेंस निकालेंगे तो ये प्लस हो जाएगा। हाँ, डायमेंशन भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सही बोल रहे आप, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। वो माइनस यहां पे मैंने कैलकुलेशन करते समय थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया, चलिए कोई बात नहीं, ठीक कर दिया उसको। चलिए, क्या आपको इस बात का फील आया, डायमेंशन का फील आया कि नहीं आया, ये बता दो। ये कह रहा निगेटिव ही होगा, अरे यार रुक जा, मैं करता हूं, रुक। इस प्लस की वजह से पोटेंशियल लिखेंगे इतना, और इस माइनस की वजह से निगेटिव पोटेंशियल आएगा। और जब तुम, अरे यार बट बकलोल कहीं का गड़बड़ करवा दिया मेरे से, निगेटिव ही होगा गधा। ये जो है ना रामलाल बकलोल आदमी है, सुन मैंने सही किया था यार, सही किया था। तू जब पोटेंशियल डिफरेंस निकालेगा तो पोटेंशियल डिफरेंस होगा अंदर का माइनस बाहर का, V inside minus V outside. तो वी आउटसाइड वाला टर्म तो तुम्हारा जीरो हो रहा है ना, क्योंकि इसको ग्राउंड किया, तो ये टर्म तो तुम्हारा पूरा का पूरा क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। अब तुम्हें इसका पोटेंशियल लिखना है, तो इस प्लस क्यू के वजह से यहां पे पोटेंशियल लिखोगे तो ये आएगा के क्यू बाई, इस प्लस क्यू के वजह से डिस्टेंस ए लोगे के क्यू बाई ए, और इस माइनस क्यू के वजह से लिखोगे तो निगेटिव ही तो आएगा के क्यू बाई बी। कहां माइनस माइनस प्लस थोड़ी ना हो रहा, के क्यू बाहर निकालोगे तो बचेगा one upon A minus one upon B. यहां पे ये के क्यू ए बी एलसीएम लोगे तो ऊपर आ जाएगा बी माइनस ए बटा ए बी, ये वाला टर्म आएगा, तो ये माइनस भी रहेगा। मजाक कर रहा है क्या मेरे साथ रामलाल?
निगेटिव ही होगा यार, दोबारा कर दिया ना। ये कह रहा है, <laughs> आ गया मेरा बेटा, ओ मेरे बच्चे, ओ मेरे बच्चे खुश रहो, आ गया मेरा बेटा। कह रहा है कि सर आपको पता है आपसे गलती इसलिए हुई है क्योंकि आपका ध्यान मेरी तरफ है। अबे ऐसे शौक नहीं है मेरे। चल इधर देख, चल स्फेरिकल Capacitor का याद रखना, चल स्फेरिकल Capacitor का याद रखना, टू पाई एप्सिलॉन नॉट एल बटा लॉग बी बाई ए, ठीक है, ठीक है, ठीक है। वी आउटपुट ग्राउंड किया तो निगेटिव कैसे होगा यार, फिर से वही बात, इसको ग्राउंड किया है और जिसको ग्राउंड करेंगे उसका पोटेंशियल तो जीरो हो जाएगा ना, इसका पोटेंशियल जीरो है। एक बच्चे के कमेंट से मैं थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो गया, मैंने सही किया था, बार बार कमेंट करके डिस्ट्रैक्ट कर दिया तुमने। चलिए यहां देख, next is parallel plate capacitor, next is parallel plate capacitor. अब आइए हम आपको Parallel Plate Capacitor का कंसेप्ट समझाते हैं। सबसे पहली बात, इस पर चार्ज रखा हमने प्लस क्यू, इस पर चार्ज रखा हमने माइनस क्यू। तो यहां पे जो हम प्लेट लेते हैं वो कंडक्टिंग प्लेट होता है कि नॉन कंडक्टिंग? हम जो प्लेट लेते हैं, ये जो प्लेट है ये कंडक्टिंग होता है कि नॉन कंडक्टिंग? सर ये रहता है कंडक्टिंग, कंडक्टिंग प्लेट लेते हैं। और जब हम कंडक्टिंग प्लेट लेते हैं, जब हम कंडक्टिंग प्लेट लेते हैं तो उस पर चार्ज प्लेट के दोनों तरफ होता है, उस पर चार्ज प्लेट के दोनों तरफ होता है। लेकिन Capacitor में क्या होगा, जब दो अपोजिट चार्ज प्लेट को पास रखेंगे तो इधर से जो चार्ज है वो इनर कोर पे आएगा, इसका चार्ज भी इनर कोर पे आ जाएगा। क्यों? क्योंकि sir equal and opposite nature के चार्ज हो तो अट्रैक्शन से एक ही तरफ बनेगा। अगर इसका एरिया मैं बोलता हूं ए है, प्लेट का एरिया, और दोनों प्लेट के बीच में डिस्टेंस डी है, तो यहां पे सरफेस चार्ज डेंसिटी हो जाएगा तुम्हारा charge Q and area A. क्या ये बात आपको चमका? क्या ये बात आपको चमका? ये बात आपको चमका? ये बात आपको चमका? चलो अब बताओ, इसके वजह से जो कंडक्टिंग प्लेट है लेकिन नॉन कंडक्टिंग जैसा बिहेव कर रहा है, इसके वजह से ELECTRIC Field होगा इधर, और निगेटिव चार्ज की वजह से ELECTRIC Field होगा इधर। दोनों ELECTRIC Field, इंडिविजुअल प्लेट का ELECTRIC Field हम ऐड करेंगे तो नेट ELECTRIC Field आएगा between the plate, between the plate. एक प्लेट का ELECTRIC Field होगा sigma upon two epsilon naught. Reason बताओ, रीजन बताओ, रीजन बताओ। रीजन ये है कि ये नॉन कंडक्टिंग प्लेट जैसा बिहेव करेगा। दूसरे प्लेट का CAPACITANCE कितना होगा, सॉरी ELECTRIC FIELD कितना होगा, sigma upon two epsilon naught. तो नेट ELECTRIC FIELD कितना हो जाएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। इस सिग्मा को क्या रख सकता है, चार्ज अपॉन एरिया, तो इसको रखेगा चार्ज अपॉन एरिया, तो ए एप्सिलॉन नॉट आएगा। क्लियर है क्या ये बात? तो ELECTRIC FIELD की जो वैल्यू आ रही वो आ रही सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, या मैं कह सकता हूं क्यू बटा A epsilon naught, sigma upon epsilon naught या क्यू बटा ए एप्सिलॉन नॉट। है कंडक्टिंग लेकिन इसका बिहेवियर कैसा होगा, नॉन कंडक्टिंग जैसा। है कंडक्टिंग लेकिन इसका बिहेवियर कैसा होगा, नॉन कंडक्टिंग जैसा। इसीलिए बेटा ये आया है, इसीलिए ये आया है। अच्छा सर ठीक है। अब ELECTRIC FIELD का पैटर्न यहां से यहां तक जा रहा डी डिस्टेंस तक, तो इस दोनों प्लेट के बीच में अगर हम Potential Difference देखें, क्या बेटा देखें, Potential Difference देखें, तो बताओ Potential Difference क्या होगा। Potential Difference होगा delta V is equal to E dot delta R, simple. ELECTRIC FIELD आ गया sigma upon epsilon naught into दोनों प्लेट के बीच में डिस्टेंस है डी, ये आ जाएगा। चार्ज के टर्म्स में लिखोगे तो क्यू बटा ए एप्सिलॉन नॉट इंटू डी। याद रखना यहाँ पे टू का फैक्टर कहीं नहीं है डिवीजन में, टू का फैक्टर कहीं भी नहीं है डिवीजन में, याद रखिएगा। तो नॉन कंडक्टिंग क्यों, कहां नॉन कंडक्टिंग लिखा है, कंडक्टिंग है ना। अच्छा बिहेवियर नॉन कंडक्टिंग जैसा क्यों? इसीलिए बेटा क्योंकि नॉन कंडक्टिंग के एक ही लेयर में चार्ज होता है और कंडक्टर के दोनों सरफेस पे चार्ज होता है। तो है ये कंडक्टर लेकिन ELECTRIC FIELD एक प्लेट का नॉन कंडक्टिंग प्लेट जैसा आया है। क्यों आया है बेटा? इसलिए आया है कि इक्वल एंड अपोजिट चार्ज जब प्लेट पे रखोगे तो अट्रैक्ट करके इनर सरफेस एरिया पे चार्ज रहेंगे। जैसे मान लो कि ये प्लेट है, ये प्लेट है, तो इस प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज, इस पे निगेटिव चार्ज, तो दोनों सरफेस पे चार्ज नहीं रहा, एक ही सरफेस पे चार्ज आ जाएगा। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, Potential Difference क्या चमक गया आपको? CAPACITANCE क्या होता है सर? CAPACITANCE होता है चार्ज बटा Potential Difference. अब बताइए Potential Difference कितना है सर? क्यू डी बटा A epsilon naught, Q D बटा ए एप्सिलॉन नॉट। बेटा अच्छे से देखना प्लीज, क्यू से क्यू कटा, ए एप्सिलॉन नॉट ऊपर चला गया, तो ए एप्सिलॉन नॉट बटा डी। इतना स्मूथ और इजी डेरिवेशन आपको कहां मिलेगा बताओ?
तीन लाइन में सिंपल तरीके से तीनों तीनों चीजें अरेंज करके दे दिया तुम्हें। तीन लाइन में सिंपल तरीके से तीनों चीजें अरेंज करके दे दिया तुम्हें। Electric field sigma upon epsilon naught, potential difference sigma upon epsilon naught into d, sigma को किसी भी इंस्टेंट पे चार्ज अपॉन एरिया लिख सकते हैं। Capacitance charge upon potential difference, potential difference ये रहा क्यू डी बटा ए एप्सिलॉन नॉट, क्यू डी बटा एप्सिलॉन नॉट, क्यू से क्यू कटा A epsilon naught by D. जरा देखिए इसको, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, आग लगा दीजिए अगर आपको समझ आया है तो। जो बातें कर रहे हैं ना, एक दो लोग ऐसा है मुझे लग रहा है कि बात कर रहे हैं, तुम क्या कह रही हो डिम्पल? बेटा डिम्पल डिस्को जाके नाचतिया थक धक धिन, और तू बनेगा उस डिस्को में क्या बनेगा? बेटर। चले इधर, Electric Field आया, Potential Difference आया, CAPACITANCE आया, क्या तीनों चीजें एकदम क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया बेटा। अगर मैं तुमसे पूछूं force on one plate due to other तो क्या होगा? फोर्स का डायरेक्ट फॉर्मूला में चार्ज इनटू Electric Field लिख सकता हूं? हाँ लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि Electric Field यहां पे यूनिफॉर्म बन रहा है ना बेटा। ये Electric Field डिस्टेंस के साथ चेंज हो रहा है कि कांस्टेंट है? ये Electric Field तुम्हारा आ रहा है यूनिफॉर्म, तो लिख सकते हो electric field is uniform and that is equal to sigma upon epsilon naught. Electric field is uniform and that is equal to sigma upon epsilon naught. Clear है ये बात? क्लियर है ये बात? हाँ ये तो बहुत क्लियर है। अब जब यहां पे फोर्स लिखोगे तो क्यू ही लिख सकते हो। सर ये चार्ज क्यू और Electric Field आपका आपने बोला सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो सिंपल आ जाएगा सिग्मा क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट। यहां से मैं सिग्मा को चार्ज अपॉन एरिया लिख सकता हूं, तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर बटा ए एप्सिलॉन नॉट। लेकिन ये गलत है, रॉन्ग, ये फोर्स नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि आपने पूछा है force on one plate due to other, एक प्लेट की वजह से दूसरे प्लेट पर कितना फोर्स लगेगा, और यहां पे जो Electric Field आपने लिखा है ये बिटवीन द प्लेट वाला लिखा है, दोनों प्लेट के बीच में जो Electric Field होता है ना वो होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। क्या दोनों प्लेट के बीच में प्लेट है? नहीं, प्लेट तो यहां है, और ये अपने Electric Field की वजह से थोड़ी ना फोर्स लगाएगा, इसका Electric Field यहां पे आएगा। तो फोर्स लिखोगे एक प्लेट का चार्ज और दूसरे प्लेट का Electric Field, एक प्लेट का चार्ज तुम्हारा Q और दूसरे प्लेट का ELECTRIC FIELD sigma upon two epsilon naught into Q। Sigma को लिखोगे Q बटा A तो ये हो जाएगा Q square बटा टू ए इप्सिलॉन नॉट, ये करेक्ट है। देखो कंसेप्ट समझना, कंसेप्ट समझना, दो प्लेट के बीच में, कंसेप्ट समझना, दो प्लेट के बीच में ELECTRIC FIELD है ये, between the plate, between the plate, sigma upon epsilon naught between the plate, ये दो प्लेट के बीच का है। सर इस प्लेट पर फोर्स लिखना है तो इस प्लेट पर जो ELECTRIC FIELD होगा वो लिखेंगे, और इस प्लेट पर ELECTRIC FIELD between the plate वाला थोड़ी ना आएगा। इस प्लेट पर जो ELECTRIC FIELD होगा वो इस प्लेट की वजह से डिफाइन नहीं होगा, क्योंकि जहां पे चार्ज होता है वहीं पे उसके वजह से फील्ड डिफाइन नहीं होता, उससे दूर होता है। तो यहां पे इस प्लेट का फील्ड आएगा जो कि sigma upon two epsilon naught होगा। बताओ फील आया इस बात का? फील आया इस बात का? अब बात कर रहा है तुमसे प्रेशर का। प्रेशर कितना एक्सपीरियंस होता है? अबे धक बुर्बक, फोर्स अपॉन एरिया, कैसी बातें कर रहे हो? फोर्स क्या है? क्यू स्क्वायर बटा टू ए इप्सिलॉन नॉट, तो यहां पे ए स्क्वायर कर दो। अच्छा सर ए स्क्वायर है तो चार्ज बटा एरिया को तो हम सिग्मा लिख सकते हैं, और दोनों का स्क्वायर तो सिग्मा स्क्वायर हो जाएगा। Sigma square by two epsilon naught pressure आ गया। अरे सर ये तो पहले आपने बताया था कि सरफेस पर अगर सिग्मा चार्ज डेंसिटी तो प्रेशर होगा sigma square by two epsilon naught. दिखाऊं क्या? दिखाऊं क्या? ये मैं दिखाऊं क्या दोबारा जो मैंने तुम्हें समझाया था कि pressure sigma square by two epsilon naught होता है। प्रेशर क्या होता है? Sigma square by two epsilon naught. Pressure क्या होता है? Sigma square by two epsilon naught. क्या ये मैंने तुम्हें रटवाया था? हाँ। प्रूफ कर दिया? हाँ। प्रूफ कर दिया? हाँ। रटवाया था? हाँ। प्रूफ कर दिया? हाँ। If dielectric medium of dielectric constant K, dielectric constant को ही रिलेटिव परमिटिविटी कहते हैं, is placed between the plate then capacitance will be. देखो जब तुम एक डायलेक्ट्रिक को पूरे कैपेसिटर स्पेस के बीच में रख दोगे तो बेटा डायलेक्ट्रिक रखने से वहां पे ELECTRIC FIELD के गुना कम हो जाता है। यहां पे जो ELECTRIC FIELD बचेगा वो बनेगा sigma upon K epsilon naught. तो नेट ELECTRIC FIELD जो आएगा वो होगा sigma upon K epsilon naught. तो Potential Difference क्या होगा? तो Potential Difference होगा delta V is equal to sigma D बटा के एप्सिलॉन नॉट। मैं जानबूझ के ये सब लिख रहा हूं ताकि चीजें तुम्हें अंदर तक फील आए।
CAPACITANCE क्या हो जाएगा? CAPACITANCE निकाल लो, के एप्सिलॉन नॉट डी बटा ए। ये मीडियम डालने के, डायलेक्ट्रिक डालने के बाद है सर। ये एप्सिलॉन नॉट डी बटा तो, तो हमने सी नॉट पढ़ा था जब एयर था। हाँ, तो मीडियम के साथ जो CAPACITANCE आएगा, मतलब डायलेक्ट्रिक डालने के बाद, वो हो जाएगा के टाइम्स, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है के, के टाइम्स इंटू CAPACITANCE जब उनके बीच में एयर था। मतलब CAPACITANCE डायलेक्ट्रिक डालने के बाद के टाइम्स बढ़ जाता है। neet 2020 में इससे डायरेक्ट सवाल था, neet 2020 में इससे डायरेक्ट सवाल था, neet 2020 में इससे डायरेक्ट सवाल पूछा था बेटा, डायरेक्ट सवाल पूछा था। क्या ये बात क्लियर है आपको? समझ आ रहा? Energy density and electrostatic energy stored between the plate of capacitor. बेटा जो एनर्जी डेंसिटी आप लिखते हो ना, इसको यू से रिप्रेजेंट करते हैं। चलो एनर्जी डेंसिटी, वो एनर्जी डेंसिटी तुम्हारा प्रेशर के बराबर ही होता है। कितना होता है सर? सिग्मा स्क्वायर बटा टू इप्सिलॉन नॉट। ये आता ना, एक बार देख लो, लंबे समय से चिल्लाते चिल्लाते, हाँ सिग्मा स्क्वायर बटा टू एप्सिलॉन नॉट। यहां पे एग्जैक्टली जब तुम ELECTRIC FIELD के टर्म्स में देखोगे तो half epsilon naught E square आता है। क्लियर है? ये बेटा एनर्जी डेंसिटी है। ये क्या एनर्जी डेंसिटी है। तो एनर्जी डेंसिटी को एनर्जी बटा वॉल्यूम लिख सकते हो तुम। प्लेट के बीच का डिस्टेंस डी और space area A is equal to हो जाएगा half epsilon naught E square. तो ELECTRIC FIELD आएगा बेटा half epsilon naught E square into AD, E square into AD. इसको CAPACITANCE के टर्म्स में चेंज करोगे डायरेक्टली तुम्हें यह दिखेगा हाफ सीवी स्क्वायर या Q square by two C. इतना एनर्जी स्टोर होता है। ये क्या है एनर्जी? neet 2012 में एआईपीएमटी बोल दो, एआईपीएमटी बोल दो, डायरेक्ट ये सवाल पूछा था कि एनर्जी कितना स्टोर होता है। तो बच्चे इसको रट के जाते, इसको रट के जाते, ये भी तो एनर्जी है बेटा। देखो एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम ये, तो टोटल वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दो तो एनर्जी ही तो आएगा, एनर्जी ही तो आएगा। ये रहा आपका एनर्जी, ये रहा आपका एनर्जी। समझ आ रहा बेटा अच्छे से? समझ आ रहा बहुत अच्छे से? क्लियर है? क्लियर है? चलो सवाल करके देखो। A plate of parallel plate capacitor of capacitance 1 farad, 1 farad, find the plate area, separation between the distance d is इतना, then area बताओ। Plate of parallel plate capacitor of capacitance 1 farad, 1 F मतलब 1 farad, are separated by a distance 1 centimeter, then find plate area, then find plate area. चलो करके दिखाओ।
ब्रेक चाहिए यार, ब्रेक चाहिए तुम्हें। देख सी बराबर एप्सिलॉन नॉट ए बटा डी, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, कोई खास बात नहीं है। सी दिया हुआ है, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू एयर में जानता है, डी दिया हुआ है तो एरिया निकल जाएगा, कोई खास बात नहीं है, ठीक है, कोई खास बात नहीं। ये कैलकुलेशन कर लेना थोड़ा, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करते। ये सवाल देखो, thousand small water drops each of capacitance C join together to form a one large spherical drop, then capacitance of the bigger drop is. सुनो बेटा, छोटे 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 स्फीयर की CAPACITANCE मान लेता हूं सी नॉट, वो क्या होगा, हर एक स्फीयर की रेडियस अगर स्मॉल are है तो होगा four pi epsilon naught into small r, four pi epsilon naught into small r. इसको मिला के एक बड़ा स्फीयर बनेगा जिसकी रेडियस कैपिटल आर हो जाएगी, तो इसकी CAPACITANCE होगी C is equal to four pi epsilon naught into capital R. समझ रहे हो? हाँ सर, ये तो हमने अब पढ़ा ही था। अब इसको इससे डिवाइड कर दो तो C बटा C naught is equal to होगा, C की value four pi epsilon naught capital R बटा सी नॉट है four pi epsilon naught into small r. इस फोर पाई एप्सिलॉन नॉट से फोर पाई एप्सिलॉन नॉट कटेगा, और इस केस में मैंने आपको डायरेक्ट बताया कि कैपिटल आर होता है एन का power one by three into small r, बटा स्मॉल are भी कट गया, तो C is equal to होगा एन का power one by three into C naught. कितना ड्रॉप है? थाउजेंड, तो थाउजेंड का पावर वन बाई थ्री बताओ कितना होगा, दस, तो टेन सी आपका आंसर आएगा। कितना आंसर आएगा? टेन सी आपका आंसर आएगा। क्लियर है? अच्छा एक बात बताओ, इतना करने की जरूरत थी क्या? नहीं, हम जानते हैं capacitance is directly proportional to radius और radius is directly proportional to n का पावर वन बाई थ्री। जब भी छोटे छोटे ड्रॉप्स मिलके बड़े ड्रॉप्स बनते हैं या बड़े ड्रॉप्स छोटे ड्रॉप्स में टूटते हैं, तो एरिया एन का पावर वन बाई थ्री से बढ़ेगा या टूटेगा, तो area, sorry radius, radius, I am sorry, radius, radius, radius n का पावर वन बाई थ्री से घटेगा, रेडियस एन का पावर वन बाई थ्री से घटेगा। बहुत सिंपल है। अच्छा ये सवाल करो, which of the capacitor graph between the potential and charge is given the given, then which of the following is correct। सुनना बेटा, यहां पे गलती मत करना, बच्चे गलती करते हैं, कहते हैं कि सर CAPACITANCE ना चार्ज पे डिपेंड नहीं करता, सही कहते हैं। CAPACITANCE और पोटेंशियल पे डिपेंड नहीं करता, सही कहते हैं, लेकिन CAPACITANCE चार्ज अपॉन पोटेंशियल के रेशियो पे जरूर डिपेंड करता है। सुनो जो मैं स्टेटमेंट लिख रहा हूं ध्यान सुनना, capacitance depends on ratio of ratio of charge to potential, बताओ ये सही है कि गलत? सही है कि गलत बताओ। हाँ वो तुम आंसर जो भी दे रहे हो बी और सी हम देख लेंगे, जो भी आंसर दे रहे हो बी और सी हम देख लेंगे, लेकिन मुझे ये बताओ कि जो मैंने यहां पे लिखा है ये सही है कि गलत। जो भी मैंने यहां पे जो लिखा है वो सही है कि गलत, ये बता दो बस, ट्रू और फॉल्स। बच्चे सी दे रहे हैं, हम देखते हैं बेटा कि सी आंसर होगा कि नहीं होगा। ये जो मैंने लिखा है ये ट्रू है कि फॉल्स है? This is true. हाँ अकेला चार्ज पे डिपेंड नहीं करता, अकेला पोटेंशियल पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन चार्ज बटा पोटेंशियल के रेशियो पे जरूर डिपेंड करता है। चलो सर देखते हैं। तो सर हम ऐसा कह सकते हैं कि V by Q मतलब यहां पे इस ग्राफ का जो भी स्लोप होगा उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू CAPACITANCE होगी। Capacitance is inversely proportional to slope, तो स्लोप इसका ज्यादा है तो इसकी CAPACITANCE कम होगी। बिल्कुल सही जवाब दिया तुमने, सी सही है। दूसरे तरीके से भी देख सकते हैं कि सर ऐसा देख लेते हैं कि मान लो कि किसी एक पोटेंशियल पे देखते हैं कौन ज्यादा चार्ज जमा करता है। मान लो दोनों का पोटेंशियल मैंने कॉमन ले लिया, तो CAPACITANCE होता है Q by V, V दोनों का हमने सेम ले लिया, इस V पे इसने चार्ज जमा किया है ये, और इसी V पे इसने चार्ज जमा किया है ये, तो ये ज्यादा चार्ज जमा कर रहा तो इसकी CAPACITANCE ज्यादा होगी। तो C2 is greater than C1। दोनों तरीके से कर सकते हैं, दोनों तरीके से कर सकते हैं। क्लियर है ये बात? Parallel Plate Capacitor का बेटा अगर हम एरिया के साथ ग्राफ बनाएं तो C का एरिया के साथ ग्राफ कैसा बनेगा? तो capacitance is inversely proportional to area, तो इस तरह का ग्राफ बनेगा। अगर मैं चार्ज के साथ बनाए, सिर्फ अकेला चार्ज कहीं लिखा हो, तो capacitance does not depends upon charge, capacitance does not depends upon charge. D के साथ ग्राफ बनाए तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, क्योंकि C बराबर होता है एप्सिलॉन not, अरे रे सॉरी सॉरी गलत लिख दिया, गलत लिख दिया। C बराबर होता है epsilon naught A by D, जितना बड़ा एरिया रखोगे चार्ज उस पर ज्यादा जमा होगा। <laughs> और, और ये होता है epsilon naught A by D, ये तुम सेम रखो तो C is inversely proportional to D, ये बनेगा आपका रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। क्लियर है? Yes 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 yes, this one is corrected, this one is corrected. Electric field and potential only create due to charges on inner surface. एक मिनट, ये ये मैं बताता हूं अभी, ये समझो। मान लो इस प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज है, और इस प्लेट पर निगेटिव चार्ज है। यहां का पोटेंशियल है वीए, इस पॉइंट का पोटेंशियल बोल रहा हूं मैं, Potential Difference नहीं बोल रहा। इस पॉइंट का मतलब इस प्लेट का, हां तार से जोड़ा तो इस प्लेट का जो पोटेंशियल होगा वो होगा वीए, इस प्लेट का जो पोटेंशियल होगा वीबी। इन दोनों में ज्यादा पोटेंशियल पे कौन होगा वो बताओ। अगर मैं सिंपल तुमसे यह सवाल पूछूं कि एक Capacitor बना हुआ है तो इस Capacitor में ज्यादा पोटेंशियल पे कौन होगा, ये प्लेट की बी प्लेट? इस प्लेट का जितना पोटेंशियल होगा, सिंपल तार से जोड़ा है तो यहां पे भी वही पोटेंशियल होगा। तो पोटेंशियल किसका ज्यादा होगा, ए का कि बी का? तो सब पोटेंशियल ज्यादा होगा ए का। ए का पोटेंशियल ज्यादा होगा। क्यों ज्यादा होगा? क्योंकि सर इधर पॉजिटिव चार्ज है। अच्छा, यहां पे डिफरेंस कितना हो रहा है पोटेंशियल का? सर पोटेंशियल का डिफरेंस होगा क्यू बाई सी। कैसे? तो हम जानते हैं क्यू बराबर सी वी। अरे भाई साहब सी बराबर होता है क्यू बाई डेल्टा बी, तो क्यू को अपन सी भी लिख सकते हैं। तो डेल्टा बी, यहां पे जो Potential Difference आएगा वो होगा क्यू बाई सी। अब मैं तुम्हें क्या कह रहा हूं सुनना। अगर मान लो कि मैं इन दोनों पोटेंशियल के बीच में रिलेशन लिखना चाहता हूं, अगर मैं इधर जा रहा तो जितना पोटेंशियल ए पे है, जो कह रहा हूं सुनना, जितना पोटेंशियल ए पे है, अगर मैं इधर जाऊंगा तो इतने का डिफरेंस पैदा करने के लिए ये हाई पे है तो इतना का पोटेंशियल मैं घटा दूंगा तो बी का पोटेंशियल मिल जाएगा। माइनस क्यू बाई सी बराबर वीबी। इस माइनस क्यू बाई सी को उधर ले जाऊं, वीबी को इधर ले आऊं, तभी तो ये वीए माइनस वीबी, वही बात हो गया। कान को सीधा छुओ या उल्टा छुओ, वीए माइनस वीबी बराबर होगा क्यू बाई सी। ये तो तुम जानते हो कि इन दोनों प्लेट के बीच में Potential Difference Q by C आना चाहिए। लेकिन इस तरीके से समझाने का जो मेरा मकसद है वो ये है कि इस पर बेस्ड किरचॉफ्स लॉ आएगा और इस पर बेस्ड neet में बहुत सारे सवाल आते हैं कि Capacitor के एक प्लेट से दूसरे प्लेट तक आपको कैसे चल के जाना है। फिर से सुनना, फिर से सुनना, मुझे बताओ कि अगर मैं इस प्लेट के पोटेंशियल से आगे बढ़ के इस पॉइंट पॉइंट पर पहुंचना चाहता हूं तो यहां पे पोटेंशियल we है, और जब मैं आगे जाऊंगा पॉजिटिव से निगेटिव पर तो ड्रॉप मिलेगा, पोटेंशियल घटेगा क्योंकि इसका पोटेंशियल कम है। कितना घटेगा सर? यही तो डिफरेंस है, तो इतना घटाओ, माइनस क्यू बाई सी बराबर होगा वीबी। इस वीबी को इधर लाओगे तो निगेटिव और ये निगेटिव उधर जाएगा तो पॉजिटिव, तो ये हो गया वीए माइनस वीबी बराबर क्यू बाई सी। बहुत बेसिक से समझा रहा हूं बेटा। तो अगर मैं पॉजिटिव से निगेटिव प्लेट तक जाऊंगा तो पोटेंशियल होगा क्यू बाई सी, पॉजिटिव से निगेटिव प्लेट तक जाऊंगा तो पोटेंशियल को घटाऊंगा क्यू बाई सी से। क्लियर है सर? अगर आप मान लो कि यहां पे यहां पे ये पॉजिटिव चार्ज है, ये निगेटिव चार्ज है, ये पॉइंट आपका ए और ये पॉइंट है बी। अगर आप यहां पे पोटेंशियल लिखो वीबी, यहां पे पोटेंशियल लिखो वीए, और यहां से इधर चल के जाओ तो, तो सुनना बेटा, जब निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाओगे तो मान लो यहां पे लिखा तूने पोटेंशियल वीबी, अब इधर जाओगे तो पोटेंशियल बढ़ेगा। अरे बी से ए की तरफ जाओगे तो एक हाई पोटेंशियल है, माइनस से प्लस में जाओगे तो पोटेंशियल बढ़ेगा। कितना? अरे भाई साहब जितना इसका Potential Difference है Q by C, Q by C potential बढ़ेगा। मान लो चार्ज क्यू है, CAPACITANCE सी है, तो क्यू बाई सी पोटेंशियल बढ़ेगा, ये हो जाएगा आपका बी ए। इस वीबी को इधर लाओ तो वीए, इस वीबी को इधर लाओ तो minus VB is equal to Q by C. बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आप Capacitor के सर्किट में चल पाएंगे। ये बताइए जोरदार तरीके से समझ में आया कि नहीं आया? Capacitor के दोनों प्लेट के बीच में Potential Difference होता है क्यू बाई सी। अगर आप प्लस के पॉइंट को पोटेंशियल लिखते हैं वीए, उससे आप निगेटिव टर्मिनल पे जाएंगे तो वीए माइनस लिखेंगे क्यू बाई सी, ड्रॉप मिलेगा आपको। यहां का पोटेंशियल वीए, आगे जाएंगे तो इन दोनों प्लेट का जो डिफरेंस है वो घटा देंगे, तो VA minus Q by C बराबर वीबी। तो पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ जाएंगे तो पॉजिटिव प्लेट के पोटेंशियल में ये घटाएंगे, और निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ आएंगे तो क्या करेंगे, प्लस करेंगे। क्या ये बात समझ में आया? क्या आपको ये बात बहुत जोरदार तरीके से समझ में आया? ठीक है, हम आपको ब्रेक दे देते हैं, हम आपको ब्रेक दे देते हैं। ये सवाल कर, कर दीजिए, हम ब्रेक दे देते हैं। इस सवाल का आंसर बता दीजिए। ये पॉइंट है ग्राउंडेड, यहां पे ये पॉजिटिव प्लेट है, ये निगेटिव प्लेट है, चार्ज है प्लस बीस माइक्रोकुलम, माइनस बीस माइक्रोकुलम, CAPACITANCE ये रहा, और ए पॉइंट का पोटेंशियल आपसे हमने पूछा है। इस सवाल का जवाब बता दीजिए, हम ब्रेक दे देते हैं। बिल्कुल ब्रेक देंगे बेटा, बिल्कुल ब्रेक देंगे। इस सवाल का जवाब बता दीजिए, हम आपको ब्रेक देते हैं, लिख देते हैं, ब्रेक देते हैं आपको। कितना टाइम हो रहा? ठीक है, ग्यारह पांच में शुरू करेंगे, ज्यादा नहीं बचा अब। अरे बहुत कम है, पचास पेज है, हो जाएगा, हो जाएगा, बहुत जल्दी हो जाएगा। पचास पेज खत्म होने में टाइम ही नहीं लगेगा, पचास पेज है बस। बताओ क्या लिखोगे? देखो यहाँ का पोटेंशियल जीरो है, तुम ऐसे भी चल के जाते हो तो यहाँ का पोटेंशियल जीरो, और प्लस से माइनस की तरफ जाओगे तो लिखोगे minus Q by C is equal to, यहां पहुंच गए तो वी ए, तो वी ए बराबर आएगा तुम्हारा माइनस चार्ज की वैल्यू बीस माइक्रोकुलम बटा पांच माइक्रोफैराड, ये माइक्रो माइक्रो कटेगा, माइनस चार वोल्ट आंसर आएगा, माइनस चार। अच्छा लगा देख, एक बच्चा सिर्फ प्लस चार कह रहा है, बाकी सब माइनस। अरे भाई मेरे बाग बकलूल, वैसे भी ग्राउंड गया तो यहां पोटेंशियल जीरो होगा, और तुम्हारा जीरो वोल्ट इस प्लेट का पोटेंशियल जो कि हाई होना चाहिए, क्योंकि पॉजिटिव की तरफ हाई होता है, तो ऑब्वियस सी बात है निगेटिव प्लेट की पोटेंशियल ही तो ये बताएगा, निगेटिव पोटेंशियल पोटेंशियल कम आएगा तो निगेटिव आ रहा।
माइनस चार, प्लस चार वाले शर्म करो। और अब मैं तुम्हें ब्रेक देता हूं, ब्रेक के बाद डेढ़ घंटा लगेगा खत्म करने में, ज्यादा नहीं लगेगा बेटा, पचास पेज बचा हुआ है, ज्यादा नहीं बचा हुआ है, पचास पेज बचा हुआ है। हम आपको ब्रेक देते हैं, Break up to break up to eleven five P M, ठीक है भाई, चलो जल्दी मिलते हैं, जल्दी मिलते हैं, ठीक है बेटा।
Hello hello hello, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल? सारे बच्चे आ गए क्या? सारे बच्चे आ गए क्या? चलिए, अरे घर वालों ने कुछ बचा हुआ खाना वाना दिया कि नहीं दिया? मुझे तो नहीं मिला, तुम्हें तो मिल गया होगा, तुम्हें तो मिल गया होगा। चलो, ये जितने भी बच्चे बचे हुए हैं बहुत ही ज्यादा मेहनती और बहुत ही ज्यादा संघर्ष करने वाले जुझारू व्यक्ति हैं। तो चलिए अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं, सुनिएगा मैं, ठीक है। चलिए अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। दो लाइन सुनना पहले। जीतूंगा मैं ये खुद से वादा करो, जीतूंगा मैं ये खुद से वादा करो, जितना सोचते हो कोशिश उससे ज्यादा करो। तकदीर रूठे तो रूठे, हिम्मत ना टूटे, मजबूत अपना इतना इरादा करो। समझ में आया? जीतूंगा मैं ये खुद से वादा करो, जीतूंगा मैं ये खुद से वादा करो, जितना सोचते हो कोशिश उससे ज्यादा करो। तकदीर रूठे तो रूठे, हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना अपना इरादा करो। आओ आओ, बैटरी के बारे में हम बात करते हैं। बैटरी क्या होता है साहब? अभी अभी हमने Capacitor समझा, अभी अभी हमने क्या समझा? Capacitor समझा। Capacitor में सारी कहानी समझी, सब चीज समझा। Capacitor के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक हमने चलना सीखा। अब करंट इलेक्ट्रिसिटी आप पढ़ चुके हैं तो बैटरी के बारे में ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। फिर भी हम बैटरी के बारे में थोड़ा आपको बता दें। इंपॉर्टेंट बात है बेटा, इसलिए हम स्किप नहीं करना चाहते, आपको हम समझा देते हैं, समझा देते हैं कि battery is a source of energy, not a source of charge. Battery is a source of energy, not a source of charge. Battery charge का सोर्स नहीं होता। बैटरी का यह काम नहीं होता कि वो चार्ज दे, चार्ज सप्लाई करे। तो बैटरी का क्या काम होता है? बैटरी का काम होता है कि वो एनर्जी रखता है और उस एनर्जी से Potential Difference मेंटेन करता है दो पॉइंट के बीच में। हां, अगर बैटरी से कोई क्यू चार्ज ट्रांसफर हो रहा है छोटे टर्मिनल से बाहर बड़े टर्मिनल की तरफ क्यू चार्ज जाएगा, तो उस बैटरी की वजह से जो वर्क डन होगा वो Q into EMF of the battery. मान लीजिए बैटरी का Potential Difference डेल्टा वी है ईएमएफ, तो ये हो जाएगा आपका Q delta V work done by the battery.
Q delta V work done by the battery. Battery क्या करता है? पोटेंशियल देता है, पोटेंशियल सप्लाई करता है कि Potential Difference मेंटेन करता है। बैटरी क्या करता है sir? Battery Potential Difference maintain करता है। बैटरी क्या करता है सर? बैटरी दो पॉइंट के बीच में, दो पॉइंट के बीच में जहां आप लगा देंगे, इस दोनों पॉइंट के बीच में Potential Difference मेंटेन करेगा। क्लियर है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात? जैसे मान लो कि एक हमने यहां पे बैटरी लगाया, इस पॉइंट का पोटेंशियल हमने दे दिया पांच वोल्ट और बैटरी है बेटा आठ वोल्ट ईएमएफ का, तो इस पॉइंट की पोटेंशियल कितनी होगी बताओ? इस पॉइंट की पोटेंशियल कितनी होगी बताओ? तो सर जो भी होगी हायर पोटेंशियल तो सर यही होगी। तो बैटरी के अगर हायर से लोअर की तरफ जाओगे तो ये पोटेंशियल माइनस करोगे, पांच में से आठ वोल्ट का Potential Difference है ये, ये हायर पोटेंशियल है, लोअर पोटेंशियल है। हायर से लो पे जाओगे तो माइनस करोगे आठ बराबर वी, तो वी बराबर आएगा बेटा माइनस तीन वोल्ट। जरा कमेंट करके बताना क्या आंसर आ रहा, जरा कमेंट करके बताना क्या आंसर आ रहा। बहुत बढ़िया, तो तुम इतना सीख चुके हो, बहुत अच्छी बात है। अब चलो हम फटाफट ये सवाल तुमसे पूछ लेते हैं। मान लीजिए यहां का पोटेंशियल माइनस बीस है, आठ वोल्ट की बैटरी है, तो ए पॉइंट की पोटेंशियल कितनी होगी बता दो बेटा, बता दो, एकदम दिल खोल के बता दो, शर्माना नहीं, एकदम दिल खोल के बता दो। चलो तो सर यहां का पोटेंशियल होगा, बहुत इजी है, ये माइनस बीस है, हमें यहां का पोटेंशियल चाहिए। तो जब भी हायर से लोअर की तरफ जाएंगे तो बैटरी के पोटेंशियल को घटाएंगे, तो ये माइनस बीस यहां का है और माइनस आठ करेंगे तब ये वीए आएगा, मतलब वीए बराबर ए पॉइंट है, इसका पोटेंशियल होगा माइनस ट्वेंटी एट वोल्ट। देखते हैं जनता क्या कहती है। आग लगा दिया तुमने, आग लगा दिया तुमने, बिल्कुल minus twenty eight volt potential होगा। अब सुनो, एक Capacitor है, इसका निगेटिव टर्मिनल इधर है, सॉरी पॉजिटिव टर्मिनल इधर है, निगेटिव टर्मिनल इधर है, इस पर चार्ज है पॉजिटिव वाला 40 माइक्रोकुलम, निगेटिव वाला माइनस फोर्टी माइक्रोकुलम, CAPACITANCE है 2 माइक्रोफैराड, यहां पे ग्राउंड किया हुआ है, ये 8 वोल्ट की बैटरी है, इस पॉइंट की पोटेंशियल पूछी है। अब चल के दिखाओ, इस सवाल का जवाब बताओ तो मानेंगे, इस सवाल का जवाब बता दो एक बार तो मानेंगे, इस सवाल का जवाब बता दो तो हम मानेंगे, इस सवाल का जवाब बता दो तो हम मान जाएंगे तुम्हें। देखते हैं, सभी बच्चों का जवाब एक जैसा आना चाहिए। कुछ बच्चे माइनस बारह बोल रहे हैं, कुछ बच्चे एट बोल रहे हैं, कुछ बच्चे माइनस टू बोल रहे हैं, ये नहीं चलेगा। जब तक सभी बच्चों का जवाब एक जैसा नहीं आएगा तब तक मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। जब तक सभी बच्चों का जवाब एक जैसा नहीं आएगा मैं आगे नहीं बढ़ूंगा।
माइनस बारह आ रहा है, कुछ बच्चों का अट्ठाईस क्यों आ रहा है, माइनस बारह आ रहा है, माइनस बारह, माइनस बारह, पूरे स्क्रीन पर मुझे माइनस बारह दिख रहा है, तो मुझे ठीक लग रहा है। मैं देखता हूं, मैं देखता हूं। देखो तुम यहां से यहां चल के जाओ या यहां से यहां चल के जाओ, एक ही बात है। मान लो तुम ऐसे चल के जा रहे हैं तो यहां पे पोटेंशियल जीरो, चलो जीरो। हाई से लो जाओगे तो पोटेंशियल घटेगा, कितना, क्यू बाई सी। और यहां पे लो से हाई जाओगे तो बढ़ेगा, plus eight is equal to V. Minus Q की वैल्यू बोलो सर चालीस है, माइक्रोकुलम बटा दो प्लस आठ बराबर वी। यह आएगा तुम्हारा बीस, माइनस बीस में से आठ जोड़ोगे तो वी बराबर आएगा माइनस बारह, बिल्कुल सही है। वी बराबर माइनस बारह वोल्ट जितने बच्चों का आया है। बेटा सुनो, करंट इलेक्ट्रिसिटी पे एक सर्किट में चलने वाला सवाल और एक ये है ना, हंड्रेड परसेंट neet में आता है। मतलब आज चार नंबर तुम्हारा पक्का हो गया, हंड्रेड परसेंट neet में इस तरीके से सवाल पूछा जाता है। अब चलो हम कुछ PYQ सेशन लगा लेते हैं Parallel Plate Capacitor और इस सर्किट पे चलने वाले सवाल पे, फटाफट जोरदार तरीके से आइए। देखो पढ़ने में समय लगता है लेकिन सवाल करने में मजा आ जाएगा। neet 2018 का सवाल है। The electrostatic force between the metal plate of an isolated parallel plate capacitor C having charge Q and area A is. भाई साहब हम फोर्स जानते हैं ना, याद है, क्यू स्क्वायर बटा टू ए एप्सिलॉन नॉट। पहला ऑप्शन देखो, independent upon the distance between the plate. हाँ यार डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट है ही नहीं। अब चार्ज जो दोगे वो क्यू रहेगा, एरिया तो प्लेट का एरिया है, एप्सिलॉन नॉट तो इसकी मीडियम है, डिस्टेंस पे तो डिपेंड ही नहीं कर रहा, यही सही लगेगा। Linearly proportional to the distance between the plate, ना कहां प्रोपोर्शनल टू है, यहां डिस्टेंस आ ही नहीं रहा। Proportional to the square root of the distance, अबे डिस्टेंस है ही नहीं। इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस, अरे डिस्टेंस नहीं है भाई, इंडिपेंडेंट अपॉन डिस्टेंस आएगा। First is your correct answer, A A first is your correct answer. Next 2015 का सवाल है, 18 का सवाल अभी किया था, 2015 का सवाल है। A parallel plate air capacitor has capacity C. Distance of the separation between the plate is D and potential difference is V. Applied potential, potential difference V is applied between the plate. Force of attraction between the plate of the parallel plate air capacitor is. देखो बेटा, वैसे तो Capacitor के फॉर्मूले में चार्ज और पोटेंशियल आता है, तो क्या मैं कह सकता हूं capacitor is inversely proportional to potential? नहीं ना। तो यहां पे तुम्हें सब में डी दिख रहा होगा, लेकिन एक्चुअल में फोर्स डी पे डिपेंड नहीं करेगा, मैं करके दिखा दूंगा। तो आंसर डी के टर्म्स में कैसे आ रहा मैं बताता हूं। देखो जो फोर्स होता है ना वो सिंपल होता है तुम्हारा Q into ELECTRIC FIELD, और ELECTRIC FIELD को आप लिख सकते हो Potential Difference इनटू डिस्टेंस।
लिख सकते हो we by D, sir ठीक है। और क्यू को लिख सकते हो तुम सीवी, तो ये होगा सीवी स्क्वायर बाई डी, सही है यार, सीवी स्क्वायर बाई डी। यहां पे Electric Field <clears throat> याद रखना कि एक ही चार्ज का लेते तो ये we by two आएगा, CV square by two D is your correct answer. शायद ये सबसे छोटा सॉल्यूशन है आज तक का, इथरनेट पे देखोगे या कहीं भी देखोगे, मैंने खुद दूसरे बैचेज में इससे बड़ा कराया है। यहां पे टू का फैक्टर क्यों आया, फर्स्ट क्यों नहीं हुआ, मैं बताता हूं। यहां पे जब तुम Potential Difference डेल्टा भी लेते हो बेटा, तो लिखते हो ना Electric Field इंटू डिस्टेंस। ये Electric Field कौन सा लेते हो, बिटवीन द प्लेट वाला। लेकिन एक प्लेट की वजह से दूसरे प्लेट पर जो फोर्स लगेगा तो टोटल Electric Field की वजह से आएगा कि आधे Electric Field की वजह से आएगा? आधे Electric Field की वजह से आएगा। तो यहां पे Electric Field ऑलरेडी जो एक्चुअल में उसका आधा है, इसलिए टू का फैक्टर यहां आएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका डी, आंसर क्या हो जाएगा आपका डी। ए नहीं होगा बेटा, ए नहीं होगा। neet 2015 का सवाल है, डी ही आंसर है। ये लॉजिक मैं आपको बता चुका, दस मिनट समझाया था ये लॉजिक कि बिटवीन द प्लेट जो Electric Field होता है वो नहीं लेते हम। बिटवीन द प्लेट तो दोनों प्लेट का आएगा, लेकिन एक प्लेट पर जब फोर्स लिखोगे तो दूसरे प्लेट की वजह से ही Electric Field होगे, ठीक है। अगर मैं दूसरे तरीके से कराओ तक करा सकता हूं तो मैं इथरनेट पे अलग ही सॉल्यूशन मिलेगा, लेकिन ये सॉल्यूशन सबसे बेस्ट है। तो एफ इज इक्वल टू आप लिख सकते हैं CV square by D, CV square by D, बिल्कुल सही है, एकदम आसान है, एकदम आसान है। अच्छा सर, तो अब तो यहां पे देखो फोर्स इनवर्सली प्रोपोर्शनल डिस्टेंस आ गया, आप क्या करोगे? देखो बात समझाता हूं, ध्यान सुनना। ये जो फोर्स है ना बेटा, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डी दिखाई दे रहा है आपको, ऊपर पोटेंशियल भी तो है। तो, तो सर तो ध्यान से सुनना, सी का फॉर्मूला क्या होता है बोलो sir, epsilon naught A by D. तो सी का फॉर्मूला अगर पुट करोगे एप्सिलॉन नॉट ए बाई तो नीचे डी आएगा, हाँ सर डी स्क्वायर आ जाएगा, एक डी और है। और पोटेंशियल खुद ही डी पे डिपेंड करता है, कैसे? तो V is equal to A तो है Electric Field into distance, V square है तो डी स्क्वायर, ऊपर डी स्क्वायर नीचे भी डी स्क्वायर, तो कैंसिल हो जाएगा। इसीलिए जो फोर्स है वो डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं कर रहा। ठीक उसी तरीके से जैसे तुम पढ़ते हो ना मोबिलिटी, मोबिलिटी होता है drift velocity per unit applied Electric Field. अगर मैं कंडक्टर के अंदर Electric Field को डबल करूं तो मोबिलिटी कितना चेंज होगा बताओ। अगर मैं कंडक्टर के अंदर में Electric Field को डबल कर दूं, दो गुना कर दूं, तो मोबिलिटी कितना चेंज होगा बताओ। ये आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा है और ये एआईपीएमटी का पूछा हुआ सवाल है, ये एआईपीएमटी का पूछा हुआ सवाल है कि अगर मैं Electric Field को डबल कर दूं तो मोबिलिटी कितना गुना चेंज होगा। तो याद रखिएगा, does not depends on E and VD.
इंडिपेंडेंट सेम सर, लेकिन यहां तो फॉर्मूले में है बेटा, इसलिए इंडिपेंडेंट है क्योंकि वीडी के फॉर्मूले में ई आता है और ऊपर ई और नीचे ई कैंसिल हो जाएगा। और कराते हैं आपको, और कराते हैं, एक एग्जांपल नहीं देंगे, बहुत सारे देंगे। वेलोसिटी ऑफ साउंड जो आप पढ़ते हैं वो root under three P by rho कुछ आता है। अब मुझे यहां बताइए, क्या velocity of sound directly proportional to pressure होता है? नहीं, does not depends upon pressure. क्यों भाई? क्योंकि अगर प्रेशर बढ़ाएंगे तो डेंसिटी भी बढ़ जाएगा। <laughs> क्लियर है क्या? इसीलिए बेटा कंसेप्ट तो यही कहता है कि दो प्लेट के बीच में जो फोर्स आता है उसका मेन फॉर्मूला ये है और इसमें डिस्टेंस नहीं है। ठीक है, अब बताओ मजा आया कि नहीं आया? अब बताओ मजा आया कि नहीं आया? Each and every concept clear है कि नहीं है? चलो दूसरा सवाल देखो। A parallel plate capacitor is charged to the potential V after disconnecting the charged battery. एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक ये गलत जगह आ गया सवाल बेटा, ये गलत जगह सवाल आ गया, इसको हम करेंगे। गलत जगह सवाल आ गया, करेंगे उसको हम करेंगे। गलत जगह सवाल आ गया बेटा। ये सवाल देखिए, ये सवाल देखिए, neet 2020 का सवाल है। मैंने बोला था ना, एक सवाल पूछा था, मैंने थ्योरी सारी पढ़ा दी है। अब सवाल देखिए, The capacitance of a parallel plate capacitor with air as a medium is 6 microfarad. Air as a medium क्या है? 6 microfarad. Air as a medium का फॉर्मूला क्या होता है? Epsilon naught A by D, उसकी वैल्यू 6 माइक्रोफैराड है। With the introduction, with the introduction of a dielectric, the capacitance between <clears throat> them is 30 microfarad. जब 30 माइक्रोफैराड हो गया है तो उस केस में आएगा मीडियम की permittivity epsilon m A by D. The permittivity of the medium पूछा है, यहां पे डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट नहीं पूछा है। देखो बेटा, अगर एयर रखोगे तो एयर की परमिटिविटी एप्सिलॉन नॉट, मीडियम रखोगे तो मीडियम की परमिटिविटी एप्सिलॉन एम। हमसे एप्सिलॉन एम पूछा है, दोनों को डिवाइड कर दो, ए बाई डी से ए बाई डी कटेगा, 6 माइक्रोफैराड से कैंसिल करोगे तो यह 5 आ जाएगा। एप्सिलॉन एम को यहां ले जाओ, 5 को यहां ले जाओ, तो epsilon m is equal to 5 times of epsilon naught. ये होता है तुम्हारा 5 इंटू एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू होती है 8.85 into ten to the power minus twelve. ठीक है, तो बताओ आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा तुम्हारा C, 0.44 into ten to the power minus ten. Solve करके देख लीजिए, सॉल्व करके देख लीजिए। C is your correct answer. Very good, very good, very good. Next, अब पैर अच्छे से करो, पढ़ो, तुम करो, तुम करो, करो, एक बार करो, एक बार करो। चलो अच्छा सवाल है, इसमें गलती होने के चांसेस होते हैं, इसलिए मैं तुमसे करा रहा हूं।
हम्म, करो बरो बेटा, come on come on come on. A parallel plate condenser with wire between the plate of dielectric constant 2 has capacitance C. If the wire is removed, wire is removed, C by 2. अरे वाह यार, नहीं फंसे तुम, बढ़िया, C by 2. अच्छा, इसमें क्या गलती कर सकता है बच्चा? बच्चा ये गलती कर सकता है कि वो पहले समझ सकता है C और वायल के बाद समझ सकता है टू सी। नहीं, जब आयल है तब C है, आयल हटा दोगे, एयर रखोगे तो फिर तो के टाइम्स कम हो जाएगा। C by two is your correct answer. यहां पे ये गलती कर सकता है बच्चा, ये गलती कर सकता है बच्चा। ये देखो <clears throat> मेंस 2012 का सवाल है। Two metallic sphere of radius इतना इतना गिवन अ चार्ज इतना एंड इतना, if the connected by a conducting wire then final charge on the bigger sphere. अरे यार, फाइनल चार्ज तो बिगर स्फीयर का रेडियस जो भी ले, ले रहे हो बटा दोनों रेडियस का सम इनटू टोटल चार्ज। ये तो सिंपल फॉर्मूला है, यहाँ पे गलती से आ गया। ये सवाल आप पहले कर चुके हैं, ये सवाल आप पहले कर चुके हैं। ये देखिए कब का सवाल है भाई, neet 2020 का सवाल है, तो एक बार कर लेना चाहिए। A bullet of mass 2 kg having charge इतना through through with potential difference must be accelerated starting from the rest to acquire speed इतना। अरे यार ये तो देखो PYQ एक जगह टाइप किया था इसलिए ये आ गया। ये सिंपल पोटेंशियल का सवाल है, आप कर लेंगे, कोई खास बात नहीं है। ये होमवर्क दे देता हूं। चार्जिंग ऑफ Capacitor समझाता हूं, देखो देखो चार्जिंग ऑफ Capacitor में बेटा एक Capacitor लिया जिसकी CAPACITANCE C है और इस पर कोई चार्ज नहीं है, अभी इस पर चार्ज क्या है, जीरो है। इसको V volt के बैटरी से अभी जोड़ने वाला हूं, की ओपन है, अभी की क्या है, ओपन है। अब मैं क्या कर रहा, अब मैं क्या कर रहा कि इस की को क्लोज कर देता हूं। तो की को जैसे ही क्लोज करूंगा तो बैटरी चाहेगा, थोड़ा उसको टाइम लगेगा, लेकिन बैटरी चाहेगा कि उसकी Potential Difference V है तो Capacitor प्लेट पर भी Potential Difference V आ जाए। और हायर पोटेंशियल किधर होगा सर? जिधर बैटरी का हायर टर्मिनल रखोगे उधर पे पोटेंशियल हायर होगा। लोअर पोटेंशियल किधर होगा? लोअर पोटेंशियल इधर होगा। अच्छा, CAPACITANCE कितना था सर? सी। Potential Difference कितना आ गया बैटरी की वजह से? वी। तो चार्ज कितना आएगा सर? Q बराबर सी वी। प्लस चार्ज किधर सर? प्लस चार्ज इस पे आएगा सी वी और माइनस चार्ज इस पे आएगा सी वी।
एक बात बताओ, ये प्लस चार्ज जो सीवी आया वो क्यों आया? तो बेटा बैटरी का काम है Potential Difference मेंटेन करना, वो करेगा, तो कर दिया भी Potential Difference. CAPACITANCE C है तो चार्ज सी भी होगा। लेकिन इधर पॉजिटिव क्यों? क्योंकि बैटरी का हायर टर्मिनल ये है, तो जिधर हायर टर्मिनल होता है वहां पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब जो ये चार्ज आया है सीवी, वो किसने दिया है? क्या बैटरी ने दिया है? अरे बैटरी के पास तो चार्ज होता ही नहीं, तो दिया कौन है? पता है इस बैटरी ने क्या किया, यहां से चार्ज उठाया सीवी, यहां से चार्ज उठा लिया सीवी। चुकी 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 इस प्लेट से, इस प्लेट पर चार्ज था जीरो, और यहां से सीवी उठा लिया तो सीवी चार्ज की कमी हुई, सीवी उठा लिया और सीवी चार्ज की कमी, उसको उठा के यहां से घुमा के और यहां रख दिया। तो बैटरी ने कितना वर्क किया टोटल? बैटरी ने वर्क किया charge into Potential Difference V। Charge कितना किया? सीवी इंटू बैटरी का पोटेंशियल we, CV square. ये बात समझ में आया? ये बात समझ में आया? अच्छा सर ये तो ठीक है। अच्छा Capacitor में कितना एनर्जी स्टोर हुआ? Capacitor में स्टोर एनर्जी होता है हाफ उसकी capacitance C into V square. Sir battery ने तो इतना काम किया था, स्टोर कितना हुआ इतना, तो लॉस कितना होगा? सर लॉस की तो बात यह रही कि सर वर्क बैटरी ने इतना काम किया स्टोर कराने के लिए, इतना ही स्टोर हो पाया, तो जो डिफरेंस है वो लॉस में जाएगा। वो कहां जाएगा? लॉस में जाएगा। तो work done by the battery CV square minus half CV square, तो लॉस कितना हो गया? Half CV square. तो 50% बैटरी का वर्क डन स्टोर हुआ है और 50% लॉस हो गया है। 50% बैटरी का वर्क स्टोर हुआ है और 50% वर्क क्या हो गया है बेटा? लॉस हो गया है। क्लियर है ये बात? क्या आपको यह समझ में आया कि चार्ज कहां से आया? हां सर, चार्ज यहां से उठा के यहां रख दिया। कौन रखा? बैटरी ने रखा। अच्छा एक बात बताओ, पहले से ये चार्ज होता तो, पहले से ये प्लस सीवी चार्ज है और यहां पे माइनस सीवी चार्ज है। अब मैं वी वोल्ट के बैटरी को इस तरीके से जोड़ रहा हूं, देखना इसका हायर यहां है, लोअर है, अभी जोड़ा नहीं है, की ओपन है। अगर मैं की को क्लोज कर दूं, key is closed, key is closed, तो क्या होगा बताओ? तो क्या होगा बताओ? सर ये तो दुविधा में डाल रहे हो। Capacitor तो सर पहले से ही चार्ज है, देखो Capacitor तो पहले से ही चार्ज है, हाँ चार्ज है, अभी की क्लोज नहीं है, तो अभी बैटरी का कोई इफेक्ट नहीं होगा। अभी की क्लोज नहीं है तो बैटरी का कोई इफेक्ट नहीं होगा। अब बताओ क्या होगा सर?
हम यहां पे एक चीज कह सकते हैं कि बैटरी चाहे कुछ भी करे, उसके जीवन का एक ही उद्देश्य है कि जितना उसका पोटेंशियल है उतना ही पोटेंशियल ये मेंटेन करना चाहता है। तो कितना पोटेंशियल है बैटरी का? वी। तो सर यहां पे चार्ज अगर सीवी है और CAPACITANCE इसका सी है तो पोटेंशियल तो वी पहले से मेंटेन्ड है, लेकिन यहां पे पोटेंशियल ये हाई है और बैटरी को उल्टा जोड़ा है तो ये तो हाई पोटेंशियल यहां रखेगा। CAPACITANCE अगर सी है और बैटरी पोटेंशियल वी दे रहा है तो यहां पे चार्ज आएगा सीवी और यहां पे चार्ज आएगा माइनस सीवी। बोल मानता है? लेकिन पहले तो इधर प्लस था, अब इधर माइनस है। तो मुझे बताओ कि कितना चार्ज बैटरी ट्रांसफर किया है, यहां से कितना चार्ज उठाया है? तो पहले सीवी था, अब माइनस सीवी है, तो ऑब्वियस सी बात है टू सीवी चार्ज ले गया होगा। सर कैसे देखेंगे? अरे मेरे लाल, यहां से कितना चार्ज गया है वो कैसे देखोगे? तो अभी चार्ज माइनस सीवी है, मतलब माइनस निगेटिव में चार्ज है और पहले सीवी था, तो इस सीवी में से सीवी हटा लोगे, अगर मान लो सीवी ऐसे सीवी ले गए तो कितना बचेगा? जीरो। और सीवी हटा लो, टू सीवी ले जाओगे तो माइनस सीवी बचेगा। तो यहां से चार्ज कितना गया? Two CV. तो work done by the battery क्या आएगा? वर्क बाय बैटरी क्या आएगा? वर्क बाय बैटरी आएगा Q into we. Q है तुम्हारा टू सीवी और पोटेंशियल है वी, तो टू सीवी स्क्वायर। Capacitor में फाइनल एनर्जी कितनी होगी? Capacitor की फाइनल एनर्जी भी होगा बेटा हाफ सीवी स्क्वायर। कैसे सर? CAPACITANCE सी और पोटेंशियल we, तो हाफ सीवी स्क्वायर होगा। अब बताओ कितना एनर्जी लॉस हुआ, क्योंकि चार्ज यहां से यहां तक भागा तो ऑब्वियस सी बात है एनर्जी लॉस होगा। कितना एनर्जी लॉस हुआ बताओ? हाँ पांच आवर से ज्यादा हो गया तन्मय गौतम, तो आप चले जाइए। पांच आवर से ज्यादा हो गया, इसको बाद पांच घर सौ बार लिख देंगे। मेरे हाथ में है क्या? पढ़ा ही रहा हूं ना बेटा, समझ आ रहा है ना, क्या करूं? गजब गजब स्पैमर आते हैं यार। ये कह रहा है लॉस इन एनर्जी जीरो, क्यों? कि सर देखो जितनी इनिशियल एनर्जी है, इनिशियल कितनी है सर? हाफ सी वी स्क्वायर, और फाइनल कितनी है? हाफ सी वी स्क्वायर, तो लॉस जीरो हो गया। अब एक गधे, अब एक गधे, अब एक गधे, अब एक गधे, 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 initial half CV square, final जो स्टोर हुआ है वो भी हाफ सीवी स्क्वायर, और जो बैटरी ने वर्क किया वो कहां गया? बैटरी जो वर्क किया वो स्टोर करा था, तो फाइनली कितना हाफ सीवी स्क्वायर, इनिशियल कितना हाफ सीवी स्क्वायर, तो जो बैटरी ने वर्क किया वो सारा लॉस हुआ।
बैटरी वर्क क्यों कर रहा सर? एनर्जी लॉस कराने, स्टोर कराने के लिए। बैटरी ने वर्क कितना किया sir? Two C V square. Final कितना स्टोर हो गया energy? Half C V square. Initial कितना था? Half C V square. तो स्टोर्ड एनर्जी पहले भी हाफ सीवी स्क्वायर, बाद में भी हाफ सीवी स्क्वायर, तो लॉस कितना हुआ? Two CV square. जितना बैटरी ने काम किया सब खत्म हो गया। देख देख इसका एक जोरदार एमआर स्टार बताता हूं, इसको रटले काम हो जाएगा। सुन, इनिशियल एनर्जी जो स्टोर है वो, और बैटरी कुछ वर्क करेगा स्टोर कराने के लिए एनर्जी, बराबर final energy plus U loss. ये तेरा जोरदार एमआर स्टार है, इसको रट ले। देख पहले से इतनी एनर्जी थी, बैटरी ने कुछ काम करके एनर्जी स्टोर कराने की कोशिश की, finally energy plus U loss. अब इस फॉर्मूले से कर, बता इनिशियल एनर्जी कितना था, कर इस फॉर्मूले से sir half C V square. Battery ने कितना किया? Two C V square. Final energy कितना रहा? Half C V square plus U loss. Half C V square से हाफ सीवी स्क्वायर कट गया, यू लॉस हो जाएगा बेटा टू सीवी स्क्वायर। ले ले इसको रट ले, इसको रट ले, और इस तरह के सवाल में एकदम आग लगा दे। चल सुन, मेरी बात सुनना ध्यान से, मेरी बात सुनना ध्यान से और अच्छे से करना। देख अभी ये पॉजिटिव चार्ज है, ये प्लेट हायर पोटेंशियल पे है और मैं बैटरी टू भी ईएमएफ का उल्टा लगा रहा हूं, ठीक है, इस पर माइनस सीवी है। If key is close then find total loss in energy. If key is closed then find total loss in energy, then find total loss in energy. फटाफट बता बेटा, कर दे, मजा आ जाएगा, कर दे, कर दे, मजा आ जाएगा। सुन बेटा, टू भी बैटरी का पोटेंशियल है ना, तो टू भी पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करेगा, और हायर किधर होगा? बैटरी का हायर पोटेंशियल ये है, तो सर बैटरी का हायर पोटेंशियल ये है तो टू भी पोटेंशियल मेंटेन करेगा, टू भी, और इधर हायर होगा, CAPACITANCE सी है तो इस पे होगा two C V plus two C V, और इस पे होगा माइनस टू सीवी। कितना चार्ज आया है वो कैसे निकालोगे? तो बेटा फाइनल चार्ज में से इनिशियल चार्ज घटाओगे, टोटल आया चार्ज निकल आएगा। बड़ा आसान मेथड है यार, फालतू में तुम्हें कंफ्यूज कर रहा था। बताओ फाइनल चार्ज कितना है? टू सीवी, और पहले कितना था? Minus CV. डिफरेंस कितने का है? थ्री सीवी चार्ज आया, थ्री सीवी चार्ज आया। कितना चार्ज आया? थ्री सीवी, और बैटरी का पोटेंशियल है टू we. करो, अच्छे से करना, अच्छे से करना।
देखो initial energy plus work done by the battery बराबर final energy plus U loss. Initial energy कितना होगा सर? सीवी चार्ज है तो हाफ सीवी स्क्वायर एनर्जी होगा, capacitance C potential V plus work done by the battery, कितना चार्ज ट्रांसफर किया? थ्री सीवी और पोटेंशियल है टू वी, तो ये होगा three CV into two V बराबर फाइनल एनर्जी क्या होगा? तो sir final potential difference two P, capacitance V, तो half C into two V का whole square plus U loss. तो ये हो गया तुम्हारा half C V square plus six C V square, देख three C V into two V is equal to four से टू काट दो तो टू सी वी स्क्वायर आएगा plus U loss. Two C V square किधर लाओगे तो फोर सी वी स्क्वायर में हाफ ऐड करोगे तो फोर सी वी स्क्वायर साढ़े चार मतलब नौ बटा दो, nine by two C V square. हर एक चीज बहुत स्मूथ और इजी है। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Nine C V square by two is your correct answer, ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। अब देखो, when two capacitor is connected, when two capacitor is connected, two capacitor is connected with same polarity, same polarity, two capacitor is connected with same polarity, two capacitor is connected with a same polarity, मतलब ये कैपेसिटर है जिस पर प्लस चार्ज इधर है, प्लस सीवी चार्ज है मान लो, और इधर है minus CV charge. Sir minus CV charge C one V one बोल देते हैं, सी वन वी वन बोल देते हैं, मतलब इस कैपेसिटर की CAPACITANCE है सी वन, पोटेंशियल है वी वन. इस कैपेसिटर की CAPACITANCE है सी टू एंड पोटेंशियल है वी टू. पॉजिटिव वाले टर्मिनल को पॉजिटिव से जोड़ा है और जब हम की को क्लोज करेंगे तो निगेटिव वाला निगेटिव से जोड़ जाएगा, क्लोज सर्किट बनेगा, तो चार्ज एक्सचेंज होंगे। क्या होंगे बेटा? चार्ज एक्सचेंज होंगे। और एक बात बताओ, सीवी कैसा है प्लीज बता दो। देखो बेटा, पहले चार्ज था प्लेट पर माइनस सीवी और अब है थ्री सी, अब है टू सीवी। पहले प्लेट पे था माइनस सीवी, अब है टू सीवी, तो कितना डिफरेंस आया, कितना चार्ज आया होगा? तो ये माइनस सीवी में थ्री सीवी डाल दो, तो माइनस सीवी में थ्री सीवी डालोगे तो टू सीवी बचेगा। देखो यहाँ पे टू सीवी बचा हुआ है बेटा, तो जोड़ घटाव है। सुनो मेरी बात, सुनो मेरी बात, जब भी दो कंडक्टिंग प्लेट को या दो capacitor को जोड़ते हो तो चार्ज ट्रांसफर होता है। एनर्जी स्टोर कैसे निकाले? एनर्जी स्टोर बेटा half CV square, energy store half CV square. जब भी दो Capacitor प्लेट के बीच को, Capacitor प्लेट को जोड़ोगे तो चार्ज कब तक ट्रांसफर होगा? जब तक बराबर चार्ज ना आ जाए या जब तक बराबर पोटेंशियल ना हो जाए। बताओ चार्ज कब तक ट्रांसफर होगा? जब तक बराबर चार्ज ना आ जाए कि जब तक बराबर पोटेंशियल ना आ जाए? तो जब तक उनका पोटेंशियल सेम नहीं हो जाएगा तब तक चार्ज ट्रांसफर होगा। और वो कॉमन पोटेंशियल जो आएगा उसका फॉर्मूला बड़ा सिंपल होता है। अगर पॉजिटिव पॉजिटिव टर्मिनल को जोड़ेंगे तो C1 V1 plus C2 V2 बटा C1 plus C2। अब फाइनल चार्ज क्या होगा सारे Capacitor पे? तो कॉमन पोटेंशियल VC आ गया, तो फाइनल चार्ज पहले Capacitor पे होगा C1 into VC, दूसरे Capacitor पे फाइनल चार्ज होगा C2 into VC। Loss in energy का फॉर्मूला कोलिजन के कंसेप्ट से डायरेक्ट लिख सकते हैं। लॉस इन एनर्जी का फॉर्मूला कोलिजन के कंसेप्ट से डायरेक्ट लिख सकते हैं, हाफ C1 C2 बटा C1 plus C2 into V1 minus V2 relative potential का होल स्क्वायर। ये लॉस इन पोटेंशियल का फॉर्मूला आता है। बेटा रोटेशन में भी मैंने ये तुम्हें कराया था, कोलिजन में भी तुमने ये पढ़ा था, Capacitor में भी डायरेक्ट याद रखो। सर अगर हम प्लस को माइनस से जोड़ेंगे तो, तो कुछ नहीं, प्लस वाले को प्लस रखो, जो माइनस आया है उसको यहां पे माइनस कर देना। सिंपल सी बात है, हम यहां पे लिख देते हैं if opposite polarity is connected, opposite polarity is connected, जब अपोजिट पोलरिटी को कनेक्ट करोगे तो जो कॉमन पोटेंशियल होगा, पॉजिटिव चार्ज मान लो ये ये निगेटिव है, या ये पॉजिटिव है ये निगेटिव, उसके अकॉर्डिंग आप जो पॉजिटिव उसको पॉजिटिव रखो, जो निगेटिव उसको निगेटिव रख देना बटा C1 plus C2, that's it. Sir इसमें लॉस इन एनर्जी कितना आएगा? देखो अगर अपोजिट पोलरिटी को जोड़ोगे, प्लस को माइनस से जोड़ोगे तो स्पार्क होगा, ज्यादा एनर्जी लॉस होगा, प्लस माइनस जोड़ोगे तो ज्यादा एनर्जी लॉस होगा। तो याद रखना इसमें हो जाएगा तुम्हारा ये वाला term plus C1 C2 बटा C1 plus C2 into V1 plus V2 का होल स्क्वायर। और, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, ये जो बोर्ड पे लिखा हुआ है ना, इसमें आज तक neet में कितने सवाल पूछे गए होंगे गेस करके बताओ। ये जो बोर्ड पे इतना फॉर्मूला लिखा हुआ है ना, इस पे आज तक neet में कितने सवाल पूछे गए होंगे गेस करके बताओ।
हम्म, हम्म, हम्म। कितने सवाल पूछे होंगे बताओ, कितने कितने? 10, 20, 25, 3, 4, 15। मैं बताऊं, पिछले 15 साल का अगर मैं पेपर देखूं उसमें 15 से ज्यादा सवाल पूछे। 15 साल के पेपर में 15 से ज्यादा सवाल पूछे, मतलब हर साल एक सवाल, हर साल एक सवाल। अगर ये कंसेप्ट आप समझ गए तो हर साल एक सवाल लिख लो, हर साल एक सवाल, और करके मैं दिखाऊंगा, हर साल एक सवाल। चल देखो, अब यहां पे यह भी कंसेप्ट याद रखो, ड्राइव नहीं करूंगा, कि मान लो Capacitor इसकी पॉइंट की पोटेंशियल है V1, ये Capacitor C2 इस पॉइंट की पोटेंशियल है V2, तो इनके मिड पॉइंट का जंक्शन का जो पोटेंशियल आता है वो कॉमन पोटेंशियल के फॉर्मूले जैसा ही आ जाता है। यहां पे हम डायरेक्ट लिख सकते हैं ये C1 potential V1 plus, ये अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव लेंगे, निगेटिव है तो निगेटिव लेंगे, C2 V2 divided by C1 plus C2। और सिर्फ यही नहीं, अभी और सुनिए, अगर जाल जैसा ऐसा कॉम्बिनेशन हो कि मान लीजिए कि यहां पे CAPACITANCE C1 है, ये पोटेंशियल V1 लिखा है, CAPACITANCE C2 यहाँ पोटेंशियल V2, ये CAPACITANCE C3 यहाँ पे पोटेंशियल V3, तो मिड पॉइंट पे जंक्शन पे जो पोटेंशियल आएगा कॉमन इस पॉइंट का वो होगा C1 V1। याद रखिएगा CAPACITANCE तो निगेटिव होता नहीं, हमेशा पॉजिटिव होता है, CAPACITANCE कभी भी निगेटिव नहीं होता, लेकिन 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 पोटेंशियल यहां पे प्लस माइनस या जीरो कुछ भी हो सकता है। तो कॉमन पोटेंशियल आता है C1 V1 C2 V2 C3 V3 divided by C1 plus C2 plus C3। आप ये लिख सकते हैं, आप ये लिख सकते हैं। क्लियर है क्या बेटा ये बात? चलो यहां पे उसी पे बेस्ड एक सवाल फटाफट हम कर लेते हैं। Find common potential and charge on each sphere. अच्छा, कॉमन पोटेंशियल एंड चार्ज तीनों निकालना है। चलो इस पॉइंट का कॉमन पोटेंशियल बेटा फटाफट खुद से एक बार कैलकुलेट करो, हम चाहते हैं खुद से एक बार कैलकुलेट करो, खुद से एक बार कैलकुलेट करो, जल्दी जल्दी। कैसे निकालोगे सर? बहुत इजी है, बहुत इजी है सर। ये आपका C1 ये V1, तो 20 गुना 2, 20 गुना 2 प्लस 30 गुना 5, 30 गुना 5 प्लस इसको जीरो से मल्टीप्लाई करोगे जीरो बटा 3 2 5 और 5 10, तो ये आएगा तुम्हारा 200 प्लस 150 बटा 10, ये 350 बटा 10 is equal to 35 volt है। 19 ये जीरो है ना, ये तीस गुना पांच, तीस पचे डेढ़ सौ। अच्छा ये दो है यहाँ पे, अच्छा अच्छा सॉरी दो है, दो है, सॉरी सॉरी सॉरी, तो ये होगा चालीस, तो one ninety by zero, nineteen volt. क्या पोटेंशियल आया है? नाइनटीन वोल्ट, ठीक है। अब नाइनटीन वोल्ट जो पोटेंशियल है इस पॉइंट का है, कॉमन पोटेंशियल हमने निकाल लिया नाइनटीन वोल्ट इस पॉइंट का। बेटा एक बात बताना, इस दोनों में से कौन से प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज होगा, ऊपर वाले पे कि निगेटिव नीचे वाले पे? इन दोनों में से कौन से प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज होगा, ऊपर वाले पे कि निगेटिव वाले पे? सर ऊपर पे होगा पॉजिटिव और नीचे होगा निगेटिव, क्योंकि ऊपर हायर पोटेंशियल पे है। और चार्ज कितना होगा? तो पहले वाले पे चार्ज होगा सी भी, CAPACITANCE बोलो दो माइक्रोफैराड, एंड पोटेंशियल बोलो सर ये बीस और ये उन्नीस, एक, तो ये आएगा तुम्हारा दो माइक्रोकुलम, इस पर प्लस इस पर माइनस। इस पर चार्ज देखोगे तो बेटा ये है तुम्हारा माइनस प्लस नाइनटीन, ये जीरो, तो इधर प्लस चार्ज आएगा। और कितना चार्ज आएगा बोलो Q three? Sir capacitance तीन microfarad and potential nineteen volt, तो ये आएगा तुम्हारा 57 माइक्रोकुलम। इस पर चार्ज देखोगे तो ये 30 वोल्ट हायर हो गया या 19 वोल्ट लोअर हो गया, तो इस पे प्लस आएगा और इधर माइनस आएगा। चार्ज कितना होगा सर? इस पे चार्ज होगा Q2 बराबर CV, potential difference बोलो 30 और ये 19, तो ये हो गया तुम्हारा 21 वोल्ट, सॉरी 11 और 5, तो ये 55 माइक्रोकुलम आएगा। ये माइनस फिफ्टी फाइव माइक्रोकुलम और यहां पे यहां पे माइनस टू माइक्रोकुलम, तो minus fifty five minus two minus fifty seven और इस पर प्लस फिफ्टी सेवन। देखो इन तीनों का सम जीरो आया। क्यों जीरो आ रहा है? कोई रीजन बता सकते हो क्यों जीरो आ रहा? इसके नीचे वाले पर चार्ज, इसके नीचे इधर वाले पर चार्ज और इस पर इस वाले पे चार्ज, तीनों पे चार्ज का सम जीरो क्यों आया है? तीनों पे चार्ज का सम जीरो क्यों आया है? देखो प्लस माइनस तो इस चीज पे डिपेंड करता है कि किधर हायर पोटेंशियल है किधर लोअर पोटेंशियल है। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि इस प्लेट पर चार्ज, इस प्लेट पर चार्ज और इस प्लेट पर चार्ज का सम जीरो क्यों आया है? और क्या हमेशा ऐसा होता है? हमेशा ऐसा होता है? हाँ हमेशा ऐसा होता है, क्योंकि बेटा अगर मान लो Capacitor कुछ इस तरह का होगा, अगर मान लो Capacitor कुछ इस तरह का होगा, यहां पे बैटरी जोड़ो या कोई सर्किट लगाओ, चार्ज उड़ के तो नहीं जाता यहां से यहां तक, इंडक्शन से ही चार्ज इस पर आ पाएगा। तो यहां पे ये प्लेट इससे कनेक्टेड है, ये प्लेट इससे कनेक्टेड है, तो इन तीनों पे हमेशा चार्ज का सम जीरो रहेगा। और ये भी कह सकते हो कि जितना चार्ज यहां पे आया उतना गया, तो यहां से चार्ज का ट्रांसफर जीरो रहेगा।
यहां से चार्ज का ट्रांसफर क्या रहेगा बेटा? जीरो रहेगा। चार्ज का ट्रांसफर क्या रहेगा यहां पे? जीरो रहेगा। एक सवाल अगर मैं तुम्हें यह करने के लिए दूं कि find charge on each capacitor, तो निकाल सकते हो? करने को तो इसमें फालतू लूप रूल वगैरह लोग लगाते हैं, लेकिन बहुत एक प्यारा सा स्टेटमेंट है, ध्यान से सुनना। जीवन में अकेला इंसान और सर्किट में, सर्किट के किसी एक ब्रांच में लगा बैटरी, जीवन को, लाइफ को और सर्किट को दोनों को आसान बना के रखता है। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूं। जीवन में अकेला इंसान, लाइफ में अकेला इंसान और सर्किट के किसी एक ब्रांच में अकेला बैटरी, लाइफ को और सर्किट को दोनों को आसान बना के रखता है। एक कह रहा है बीटे सुन ब्रिज, कौन सा नक्शा करके आया है? शशांक सिंह। सुन मेरी बात सुन फिर से। सर्किट में लगा अकेला बैटरी और लाइफ में अकेला इंसान, सर्किट को और लाइफ को दोनों को आसान बना के रखता है। देखिए यहाँ पे हमें दोनों कैपेसिटर पे चार्ज चाहिए, भले ये तुम्हें लूप लग रहा होगा लेकिन इसको बहुत आसानी से कर सकता है। देखना कैसे, अगर इस पॉइंट पे हम जीरो वोल्ट पोटेंशियल मान ले तो सर ऐसे हम किसी भी पॉइंट पे पोटेंशियल जीरो वोल्ट मान सकते हैं क्या? हाँ, यहां पे अगर जीरो वोल्ट मानोगे तो 10 वोल्ट का डिफरेंस क्रिएट कर रहा बैटरी, ऑब्वियस सी बात है 10 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस दे रहा है। अगर यहां पे जीरो मानोगे तो यहां पे 10 वोल्ट होगा, खत्म कहानी। अगर यहां पे जीरो मानोगे तो ये 20 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस दे रहा है, इधर इधर हाई होगा, इधर जीरो से ज्यादा होगा 20 वोल्ट, ये ये जीरो और लो से हाई जाओगे प्लस 20, तो यहाँ पे प्लस 20 वोल्ट पोटेंशियल आएगा। यहाँ प्लस बीस तो कुछ नहीं लगा, ना बैटरी ना कैपेसिटर, तो यहाँ पे भी प्लस 20 वोल्ट होगा। तो इस पर चार्ज कितना होगा भाई साहब? इस पर चार्ज तुम लिख सकते हो क्यू बराबर सीवी, सी बोलो चार, पोटेंशियल बोलो, ये 20 वोल्ट ये 10 वोल्ट, तो डिफरेंस आया तेरा 10 का, 40 माइक्रोकुलम। और याद रखना इधर हाई है तो ये प्लस होगा, ये माइनस होगा। इधर से देखोगे तो ये 10 वोल्ट डिक्रीज करेगा इधर, क्योंकि हाई इधर है, ये ज्यादा होना चाहिए, तो इससे इस तरफ जाओगे तो 10 वोल्ट डिक्रीज करेगा, मतलब ये माइनस दस वोल्ट, यहां पे आएगा माइनस दस वोल्ट। तो यहां पे तुम डिफरेंस बताओ कितने का होगा, तो ये 10 और माइनस दस डिफरेंस आ जाएगा। सी भी जब लिखोगे तो सी दो और डिफरेंस आएगा 20 का, तो आएगा 40 माइक्रोकुलम। और बिल्कुल यहां पे पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, क्यों? क्योंकि 10 वोल्ट ज्यादा यहां पे माइनस आएगा, यहां पे इधर हाई है तो इधर माइनस आएगा। अब ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, तो यहां पे 40 और यहां पे 40, दोनों का सम क्या आ रहा? जीरो।
समझ आ रहा? 40 माइक्रोकूलम दोनों पे आ रहा है क्या बेटा? अब मान लो कुछ ऐसा सवाल तुम्हारे सामने आता है जीवन में कि सर अगर किसी एक ब्रांच में अकेला बैटरी नहीं हो जाए, हाँ यहां पे अकेला बैटरी नहीं है, ये कैपेसिटर है, ये यहां पे भी कैपेसिटर है, यहां पे बैटरी, यहां पे कैपेसिटर है। इस तरह का सवाल सबसे मुश्किल तुमसे पूछा जा सकता है, इससे ज्यादा मुश्किल नहीं होगा। अब कैसे करोगे सर? बहुत आसान है, सुनना ध्यान से। अगर मैं यहां का पोटेंशियल जीरो वोल्ट मान लेता हूं तो क्या बेटा यहां का पोटेंशियल मैं कुछ लिख पाऊंगा? नहीं सर, Capacitor पे चार्ज नहीं पता आपको, ये तो निकालना है। कोई बात नहीं, यहां पे पोटेंशियल we मान लेता हूं, कुछ कुछ ना कुछ तो आएगा, एक जगह जीरो माना है। क्या मैं जीरो से कूद के इधर जाऊंगा तो चार वोल्ट का डिफरेंस देगा, जीरो से चार ज्यादा तो यहां पे प्लस चार वोल्ट आएगा, हाँ तो यहां पे प्लस चार वोल्ट आएगा। और इस जीरो से इधर कूद के आओगे तो आठ वोल्ट कम करेगा क्योंकि हाई इधर है, तो ये माइनस एट वोल्ट आएगा, तो यहां का पोटेंशियल माइनस एट वोल्ट हो गया। तो इस सर्किट में ध्यान से देखो, ये तुम्हारा है दो माइक्रोफैराड का Capacitor, ये तुम्हारा है चार माइक्रोफैराड का Capacitor, और ये तुम्हारा है एक माइक्रोफैराड का Capacitor. ये पोटेंशियल बेटा जीरो, ये पोटेंशियल बेटा चार वोल्ट, और ये पोटेंशियल बेटा माइनस एट वोल्ट। तो यहां पे ये सवाल कॉमन पोटेंशियल जैसा नहीं हो गया, जरा देखना, ये सवाल इस सवाल जैसा नहीं हो गया। Capacitor, CAPACITANCE पता, यहां का पोटेंशियल पता, CAPACITANCE पता, यहां का पोटेंशियल पता, CAPACITANCE पता, यहां का CAPACITANCE पता, यहां का पोटेंशियल पता, तो कॉमन पोटेंशियल निकाल लेंगे। क्या ये सवाल डिट्टो सेम है? क्या ये सवाल डिट्टो सेम है? यहां का पोटेंशियल जीरो, CAPACITANCE पता, यहां का पोटेंशियल चार वोल्ट, CAPACITANCE पता, यहां का पोटेंशियल माइनस आठ वोल्ट, CAPACITANCE पता। क्या ये वीसी निकाल लेंगे? क्या ये वीसी निकाल लेंगे? हाँ वीसी निकाल लेंगे। और वीसी एक बार हमें निकालना आता है, C1 V1 plus C2 V2 plus C3 V3, जो V निगेटिव है उसको माइनस में रखना, जो पॉजिटिव है उसको प्लस रखना, जो जीरो उसको जीरो रखना। और एक बार तुम्हें वीसी पता चल गया, एक बार तुम्हें वीसी पता चल गया, मतलब इस पॉइंट का CAPACITANCE पता चल गया, बस खत्म कहानी। ये वीसी पता चल गया तो यहां पे potential difference into capacitance charge आएगा। अगर आपको जोरदार तरीके से ये समझ आए तो एक बार कमेंट बॉक्स में तेजी लाइए, गर्माहट लाइए, फिर हम आगे बढ़ते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं और एक सवाल ये कराते हैं आपको। ए, हिंदी में कैसे लिख दिया इसको? Potential at A is 10 volt, then find potential at B. If potential at A is 10 volt, then find potential at B. If potential at A is 10 volt, if Potential at A is 10 volt, then find potential at B. Potential at B. बढ़िया सवाल है, बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया बेटा, मजा आ गया एकदम। अब सुनो इस सवाल को कैसे करेंगे, कोई लूप रूल नहीं लगाना, कुछ नहीं लगाना। इसने बोला है, इसने बोला है कि potential at A is 10 volt, A का पोटेंशियल 10 वोल्ट सवाल में दिया है। अगर ए का पोटेंशियल 10 वोल्ट सवाल में दिया है तो इससे हम आगे जाएंगे तो 10 वोल्ट का डिफरेंस मतलब यहां का 20 वोल्ट पोटेंशियल होगा। हाँ, यहां पे 20 वोल्ट पोटेंशियल होगा, यहां पे 20 होगा तो ये वायर है सिंपल, ये 20 20 20, यहां भी 20 होगा। तो क्या इस सर्किट में एक माइक्रोफैराड, एक माइक्रोफैराड, एक माइक्रोफैराड, ठीक है, एक माइक्रोफैराड, एक माइक्रोफैराड और ये एक माइक्रोफैराड, यहां का पोटेंशियल 10 उसने दिया है, तो इसका पोटेंशियल हो गया 10 वोल्ट, CAPACITANCE हो गया एक माइक्रोफैराड, CAPACITANCE हो गया एक माइक्रोफैराड, और यहां का पोटेंशियल एक माइक्रोफैराड, यहां का पोटेंशियल 20 वोल्ट, यहां का पोटेंशियल 20 वोल्ट। अरे दादा, तो सीधा कॉमन पोटेंशियल आ जाएगा 20 गुना एक प्लस 10 गुना एक प्लस 20 गुना एक बटा तीन, बीस बीस चालीस दस पचास, पचास बटा तीन आंसर आ रहा, पचास बटा तीन आंसर आ रहा। क्या आपको या ये वाला फील आया, ये वाला फील आया? ये गिवन है क्वेश्चन में। अगर मुझे क्वेश्चन में ये बता दिया तो एक बात बताओ, बैटरी से कूदोगे तो 10 वोल्ट का हाई देगा, ये अगर 10 है तो 10 वोल्ट का हाइट यहां पे 20 दे देगा, बात खत्म। कितना आसान है यार, कितना आसान है। आओ सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ CAPACITOR समझे, सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ CAPACITOR। एक बैटरी वी वोल्ट का है, तीन CAPACITOR को सीरीज में लगाया तो होगा क्या कि charge on a charge same on a each capacitor. बेटा अगर सर्किट में ये बैटरी ने क्यू चार्ज दिया है तो यहां पे आएगा प्लस क्यू, यहां पे आएगा माइनस क्यू, यहां पे आएगा प्लस क्यू, यहां पे आएगा माइनस क्यू, यहां पे आएगा प्लस क्यू, यहां पे आएगा माइनस क्यू। क्या तीनों CAPACITOR पे चार्ज, तीनों CAPACITOR पे चार्ज सेम आएगा, क्यू क्यू एंड क्यू। तो क्या हम कह सकते हैं कि बैटरी से थ्री क्यू चार्ज आया? नहीं, बैटरी से तो क्यू चार्ज आया। तो सर यहां पे कैसे इंडक्शन हुआ होगा? मैं एक जोरदार कंसेप्ट बताता हूं, थोड़ा सा समझना बेटा, मजा आ जाएगा। पता है इस बैटरी ने क्या किया, यहां से क्यू उठा लिया तो यहां पे बचा माइनस क्यू, और इस माइनस क्यू को मतलब इस क्यू को उठा के यहां पे डाल दिया। और CAPACITOR में बेटा कंडक्टर होता है, अगर तुम क्यू डाल दोगे तो इंडक्शन से इस पर माइनस क्यू ले आएगा, लेकिन पहले इस पर जीरो था, हाँ तो इस पर माइनस क्यू ले आएगा, और इस पर चूंकि टोटल चार्ज जीरो होना चाहिए, इस दोनों प्लेट पे टोटल चार्ज जीरो होना चाहिए, तो इस पर आ जाएगा प्लस क्यू। इसी तरीके से यहां पे इंडक्शन की वजह से चार्ज फैलता जाएगा। लेकिन लेकिन याद रखना कि जितना बैटरी से चार्ज गया है उतना ही होगा each capacitor पर। ऐसा नहीं है कि Q Q Q three Q charge आया है, बैटरी ने जितना चार्ज दिया उतना ही चार्ज हर Capacitor पे आएगा। यह सीरीज कॉम्बिनेशन रेसिस्टेंस और CAPACITANCE का रूल है। ठीक है बेटा, ठीक है। अगर मान लो यहां का Potential Difference तुम्हारा है, मान लो कि यहां पे Potential Difference V1 है, यहां पे Potential Difference V1 है, यहां पे Potential Difference V2, यहां पे Potential Difference V3 है, तो sum of potential drop across each capacitor is equal to potential of the battery. Battery का जितना पोटेंशियल है वो इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में आया है, तो हर Capacitor पोटेंशियल ड्रॉप कुछ कुछ कराएगा और सारे Capacitor के लॉन्ग पोटेंशियल ड्रॉप का सम बैटरी के पोटेंशियल के बराबर होगा। V1 की वैल्यू को क्या लिख सकते हैं सर? V1 की वैल्यू को लिख सकते हैं हम Q by C1, Q by C1 plus Q by C2 plus Q by C3 is equal to Q by C equivalent. तो साहब इस तीनों Capacitor को हटा के अगर एक Capacitor लगाऊं तो वन अपॉन सी इक्विवेलेंट की वैल्यू आएगी one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. अगर सारे Capacitor की वैल्यू सेम होती, all are identical, all are same, all are same, तो यहां पे सी इक्विवेलेंट आ जाता सी बटा एन। क्या क्लियर है ये बात? अरे भाई यहां पे करोगे तो एन बाई सी और सी इक्विवेलेंट, उल्टा कर दो तो C equivalent is equal to C by N. यहां पे एक स्टेटमेंट और लिख सकता हूं मैं, C equivalent, C equivalent is lesser than, less than smallest capacitance. यहां पे जो सी इक्विवेलेंट आ रहा है उसकी वैल्यू इस तीनों में से जो सबसे छोटा होगा उससे भी छोटा आएगा। सी इक्विवेलेंट की वैल्यू इन तीनों में से जो सबसे छोटा होगा उससे भी छोटा आएगा। यह बात चमक रही क्या? यह बात चमक रही क्या? हाँ या ना? यह बात चमका कि नहीं चमका? जल्दी जल्दी बता दो। क्या ये जोरदार चमका? हाँ सर। अब एक छोटा सा एमआर स्टार सीखते जाओ, आए हो तो तुम जानते हो Capacitor के लिए Q बराबर सीवी होता है। हाँ सर। क्या हर Capacitor पे चार्ज सेम जा रहा? हाँ सर। तो हर Capacitor के लॉन्ग जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा उनके CAPACITANCE के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। CAPACITANCE की वैल्यू जितनी ज्यादा उसके अलॉन्ग पोटेंशियल ड्रॉप उतना कम। सुन मेरी बात, सुन मेरी बात, Q बराबर सीवी, अगर Q same है तो capacity potential is inversely proportional to capacitance, potential is inversely proportional to capacitance. चमका ये बात? चलिए सवाल करते हैं, सवाल करते हैं। Find potential drop across each capacitor. एक हर Capacitor के लॉन्ग पोटेंशियल ड्रॉप आपसे पूछा है। एक तरीका तो इसका यह है करने का, एक तरीका तो यह है करने का कि तीनों Capacitor का सी इक्विवेलेंट निकाल लो। चलो सी इक्विवेलेंट निकाल लो, कैसे निकालोगे? तो सर 12 और 4 का सी इक्विवेलेंट एक साथ निकाले अगर हम, तो 12 गुना चार बटा सॉरी 12 गुना चार बटा बारह प्लस चार कितना हो जाएगा, बारह चौक अड़तालीस और बारह चार सोलह, तो ये आएगा तीन। और ये दोनों मिला के तीन और इसके साथ ये सीरीज में जोड़ेंगे तो फाइनल सी इक्विवेलेंट जो आएगा तीन गुना दो बटा तीन प्लस दो, यह आ जाएगा तुम्हारा छह बटा पांच माइक्रोफैराड। तीनों Capacitor को हटा के ये Capacitor लगा सकते हो और उसके क्रॉस Potential Difference हमने दिया सौ, तो नेट चार्ज हो जाएगा सी इक्विवेलेंट इंटू we, छह बटा पांच गुना सौ, तो ये कटेगा बीस, चार्ज हो जाएगा एक सौ बीस माइक्रोकुलम। चार्ज कितना जाएगा एक सौ बीस माइक्रोकुलम। तो ये Potential Difference होता है Q बटा C, Q बोलो एक सौ बीस बटा दो, एक मिनट ये सही तो लिखा है ना मैंने, एक सौ बटा नौ बच्चा क्यों कह रहा है, मैंने तो शायद सही लिखा है। यह आएगा तुम्हारा सिक्सटी वोल्ट। We to देखोगे तो Q बटा सी टू, Q बोलो एक सौ बीस बटा चार, तो बताओ क्या होगा तीस वोल्ट। और we three लिखोगे Q बटा सी थ्री, तो क्या होगा चार्ज एक सौ बीस बटा बारह, तो बीस वोल्ट। साठ तीस नब्बे, अरे एक मिनट, एक मिनट, दस वोल्ट। और तीनों का सम बैटरी के पोटेंशियल के बराबर होना चाहिए, तो दस और तीस चालीस, चालीस साठ सौ, एकदम सही है, एकदम सही है। अच्छा अच्छा अच्छा, यहां तक जो तुम्हें समझ आया बातें, जितनी बातें तुम्हें पल्ले पड़ी सब समझ आया, सबने सही जवाब दिया। अगर मैं एक ही लाइन में इसका आंसर लिख देता तो बिना सी इक्विवेलेंट निकाले, बिना चार्ज निकाले, बिना पोटेंशियल निकाले अगर डायरेक्ट लिख देता तो मजा आता कि नहीं? और वो मजा मैं तुम्हें देना चाहता हूं, और वो मजा मैं तुम्हें देना चाहता हूं, दे दूं? आओ, मैंने तुम्हें एक चीज बताया कि पोटेंशियल ड्रॉप उतना ही ज्यादा होगा जितनी CAPACITANCE कम होगी, और CAPACITANCE ज्यादा तो पोटेंशियल कम। यहां के पोटेंशियल को अगर मैं एक्स मान लेता हूं बारह माइक्रोफैराड का, तो जितना CAPACITANCE कम होगा उसकी पोटेंशियल उतनी ज्यादा होगी। आप डायरेक्टली सीबी कर दो ना, डायरेक्टली सीबी कर दो। ये देखो बारह गुना एक्स बराबर, मान लो इसका पोटेंशियल तुम वाई मानते हो, तो बारह गुना एक्स बराबर चार गुना वाई, डायरेक्ट लिख सकते हो। तो वाई बराबर क्या आ जाएगा थ्री एक्स। और ये तो मैं डायरेक्ट कह सकता हूं कि जितना CAPACITANCE कम होगा पोटेंशियल उतना ज्यादा होगा। तो तीन गुना CAPACITANCE कम तो पोटेंशियल तीन गुना ज्यादा, तो इसको एक्स मानूंगा तो ये थ्री एक्स हो जाएगा। तो सर ऐसे तो ये छह गुना कम हुआ तो पोटेंशियल छह गुना ज्यादा होगा। इधर देख एक्स, थ्री एक्स और सिक्स एक्स, छह तीन नौ एक दस, दस एक्स बराबर सौ, तो एक्स बराबर दस वोल्ट। एक्स बराबर दस वोल्ट मतलब ये पोटेंशियल ड्रॉप दस वोल्ट होगा, यहां पे तीस वोल्ट होगा, यहां पे साठ वोल्ट होगा, काम खत्म।
काम खत्म। कितने लोगों को चमक रही है, चमक रही है, चमक रही है। ये मेथड कठिन है, कोई बात नहीं, आप ये कर लेना। I am sorry, मेरे से गलती हो गई जो मैंने ये आपको बताया, I am sorry बेटा, ये कठिन है, कोई बात नहीं। इसको ऐसे करना है कि सबसे ज्यादा में एक्स मान लो, जितना गुना CAPACITANCE कम पोटेंशियल उतना ज्यादा। कोई बात नहीं बेटा, तुम इससे कर लेना। तक दिना दिन दिन दिना दिन दिन दिना दिन दिन, तुम इससे कर लेना, कोई तुम्हारे साथ जबरदस्ती नहीं करेगा। ये क्या है बेटा, ये है N capacitor of equal capacitance connected in series, then find equivalent capacitance. Equivalent capacitance होता है C बटा N series combination, ठीक। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में भी आपने पैरेलल कॉम्बिनेशन पढ़ा था। ये कॉम्बिनेशन एकदम टोपीबाज कॉम्बिनेशन होता है, टोपीबाज कॉम्बिनेशन। एक्चुअल में इस कॉम्बिनेशन का कोई मतलब ही नहीं है। क्यों नहीं है कॉम्बिनेशन का मतलब, मैं आपको बताता हूं, मैं आपको बताता हूं। एक बात बताओ, एक बात बताओ, अगर मैं सिर्फ सिर्फ एक Capacitor लूं और उसको इस बैटरी से जोड़ दूं, तो इस बैटरी ने, इस बैटरी ने कितना Potential Difference इसके क्रॉस क्रिएट किया है? पूरा मिटा देता हूं, मैं एक नया डायग्राम तुम्हारे आंखों के सामने बनाता हूं बेटा। जो मैं बोलूंगा उसको बस देखते जाना, तुम्हें जोरदार समझ में आएगा, गारंटी है। मान लो कि एक Capacitor हमने लिया जिसकी CAPACITANCE है C1 और उसको एक V volt के बैटरी के साथ जोड़ दिया। अगर यहां पे पोटेंशियल है V, तो इसने Capacitor के अलोंग कितना Potential Difference मेंटेन किया हुआ है सर V। Clear है ये बात समझ में आ रहा? अब मैं तुम्हारे सामने एक और Capacitor C2 यहां जोड़ रहा हूं। C2 के जोड़ने के बाद, अभी C2 नहीं लगा हुआ है, मैं जो कह रहा हूं वो ध्यान से सुनना, अभी C2 नहीं है, देखो नहीं है कनेक्टेड। तो इस बैटरी ने इस Capacitor को कितना पोटेंशियल दिया है V। अब मान लो C2 लगा दिया हमने, तो इस बैटरी ने इसी Capacitor को कितना पोटेंशियल दिया, अभी भी V। तो सर इस C2 के आने से C1 पे क्या फर्क पड़ेगा? कुछ भी नहीं। सर क्या बात कर रहे हो, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, मतलब कुछ भी नहीं। मान लो कि यहां पे charge V potential capacitance C1 है तो C1 भी होगा, यहां पे चार्ज C2 भी होगा। अगर इसी सिचुएशन में मैं इसको हटा दूं तो C1 पे क्या फर्क पड़ा? कुछ भी नहीं, क्योंकि बैटरी ने V potential दिया हुआ है।
अब इसको लगा दूं तो क्या फर्क पड़ा? कुछ भी नहीं। C1 पे तो कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि C1 पर तो डायरेक्टली ये बैटरी पहले भी लगा था और बाद में भी लगा है। गजब बात है। इसीलिए हम कहते हैं कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है कि जो बैटरी का पोटेंशियल होता है उतना ही पोटेंशियल सारे Capacitor को डायरेक्ट मिलता है। मतलब potential same across each capacitor, across each capacitor, each capacitor potential is same across each capacitor and net charge is equal to sum of charge. पहले एक Capacitor था तो एक Capacitor को चार्ज दिया Q1, अब दूसरा आ गया तो दूसरे को चार्ज दे रहा है Q2, तो टोटल चार्ज क्या हो जाएगा? टोटल चार्ज हो जाएगा Q बराबर Q1 plus Q2। Q1 charge को क्या लिख सकते हैं? C1V। कैसे? Potential V, capacitance C1। Q2 को क्या लिख सकते हैं? C2V। अच्छा, दोनों को एक Capacitor मान ले तो C equivalent into V, यहां से V से V से V कटा तो C equivalent आ गया तुम्हारा C1 plus C2, C equivalent आ गया तुम्हारा C1 plus C2। ठीक है, अब सुनना, अब सुनना, एक जोरदार है हमारा स्टार। क्या तुम लिखते हो Q बराबर CV? हाँ सर। बताओ पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या पोटेंशियल हर Capacitor के लॉन्ग सेम होगा? हाँ सर। तो क्या मैं कह सकता हूं Q is directly proportional to C? हाँ है ना? हाँ, चार्ज उस Capacitor पे उतना ही ज्यादा जाएगा जिसकी CAPACITANCE ज्यादा होगी। हाँ है ना? बस इस चीज को याद रख लेना, मजा आ जाएगा। बस इस चीज को याद रख लेना, मजा आ जाएगा। आओ तुम्हें मजा दिलाते हैं, आओ देखो बेटा, यहां पे चार्ज आ रहा 100 माइक्रोकूलम। तुमसे पूछा है कि find charge on each capacitor, तो हर Capacitor पे चार्ज की वैल्यू बताओ। क्या बताओ? हर Capacitor पे चार्ज की वैल्यू बताओ, हर Capacitor पे चार्ज की वैल्यू बताओ। तो तुमने अभी पढ़ा कि चार्ज उतना ही ज्यादा होगा जितनी CAPACITANCE ज्यादा होगी। तो एक काम करो, सबसे कम किस पे होगी? सर सबसे कम इस पे होगी। तो अगर तुम इस पे मान लेते हो x, तो चार दूना आठ इस पे होगा टू एक्स, चार तीन बारह इस पे होगा three x, two x three x x, बता कितना हो गया? तीन दो पांच एक छह, सिक्स एक्स बराबर सौ, मतलब एक्स बराबर हो गया तुम्हारा पचास बटा तीन। इस पर जाएगा पचास बटा तीन, इस पर जाएगा थ्री एक्स मतलब एक सौ पचास बटा तीन और टू एक्स मतलब सौ बटा तीन। आंसर। आग लगा दे अगर समझ आया तो, आग लगा दे अगर समझ आया तो। खत्म खत्म खत्म। सर क्या खत्म? सवाल खत्म बे।
सौ बटा तीन, तीन सौ बटा तीन, दो सौ बटा तीन, तीनों को जोड़ तो दो सौ और तीन सौ, पाँच सौ, छः सौ बटा तीन, छः सौ बटा तीन कितना हो जाएगा? छः सौ बटा तीन आ जाएगा तुम्हारा दो सौ कुलम। क्या दो सौ कुलम चार्ज आ रहा है टोटल? बुद्धिहीन, दो सौ कुलम टोटल चार्ज आ रहा है। एटलीस्ट इतना तो समझ कि इन तीनों का सम इसके बराबर आएगा। जोड़ तो इन तीनों को, सौ बटा तीन, एक सौ पचास बटा तीन, पचास बटा तीन, जोड़ जोड़ तीनों को जोड़, तो दो सौ और सौ, तीन सौ बटा तीन, सौ कुलम। ऐसे मत कर बेटा, ऐसे मत कर, ऐसे मत कर। नेक्स्ट सवाल बहुत अच्छा है, इसको एक बार करके देख। सवाल पर पहले, सवाल पर चार्ज ऑन सिक्स माइक्रोफैराड, कहां है सिक्स? ये रहा, is eight microcoulomb, then find potential drop across four microfarad. Find potential drop across four microfarad. इस फोर माइक्रोफैराड जो Capacitor है, एक मिनट क्या है फोर माइक्रोफैराड, तो ये माइक्रोफैराड होगा बेटा, यहां पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, मैं ठीक कर रहा हूं, माइक्रोफैराड होगा। कह रहा है कि charge on six microfarad is eight, यहां पे चार्ज गया है एट माइक्रोकुलम इस सिक्स माइक्रोफैराड Capacitor पे, तो यहां पे Potential Difference कितना होगा? बहुत शानदार सवाल, बहुत शानदार सवाल, बढ़िया सवाल। अगर तुम कर लोगे ना, सीना चौड़ा हो जाएगा मेरा, मजा आ जाएगा, करो, मजा आ जाएगा। करो करो, देखो एक बार कोशिश करो। सभी बच्चों का जवाब सिक्स वोल्ट आ रहा है क्या? सभी बच्चों का जवाब सिक्स वोल्ट आ रहा है क्या? वायर अच्छा लगा देख के। सुन, जितना ज्यादा Capacitance उतना ज्यादा चार्ज। इस पर चार्ज आठ तो इस पर चार्ज सोलह माइक्रोकुलम, लॉक कर ले तो आठ और सोलह चौबीस माइक्रोकुलम यहां से चार्ज गया होगा, तभी तो इन दोनों में बटा है। तो टोटल चार्ज आ जाएगा चौबीस माइक्रोकुलम इस पर। तो V बराबर होता है Q by C, चौबीस बटा चार, छह वोल्ट आंसर। वायर सैल्यूट है तुम्हें, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। नेक्स्ट देख, find charge and potential across each capacitor. Her Capacitor पे चार्ज एंड पोटेंशियल बताओ। तो इसमें कौन सा मेथड लगाओगे? सुनना ध्यान से। सिर्फ सीरीज हो तो बड़ा आसान है, सिर्फ पैरेलल हो तो भी बहुत आसान है, लेकिन पहले ये पैरेलल है फिर ये दोनों मिलके सीरीज है।
फिर ये दोनों मिलके क्या है बेटा, सीरीज है। अब इसमें क्या करोगे, एक मिनट रुकना, ये चार दूना आठ, चार दूना छह, नहीं रुको रुको, ये छह माइक्रोफैराड है और ये थ्री माइक्रोफैराड है, ठीक है बेटा, ये तीन है और ये छह है। जब भी सीरीज एंड पैरेलल होना तो एकदम बेसिक मेथड से जाओ, इन दोनों को पहले पैरेलल में जोड़ लो, तो ये होगा छह गुना तीन बटा छह प्लस तीन बराबर दो माइक्रोफैराड। क्या होगा, दो माइक्रो, अठारह बटा नौ, दो माइक्रोफैराड। तो इन दोनों को हटा के दो माइक्रोफैराड का Capacitor लगा लो। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सॉरी सॉरी सॉरी, मैं क्या कर रहा हूं, एकदम गलती कर रहा था, I am sorry, I am sorry, मैं गलती कर रहा था, मैं रेसिस्टेंस का कॉम्बिनेशन लगा दिया गलती से। ये पैरेलल है तो पैरेलल में तो सिंपल एडिशन होता है, रहने दो, ये चार और दो रहने दो, चार और दो छह होगा। अरे यार चोमू नंद है बेटा, मेरे जैसे बकलोली कभी मत करना तुम, मैं भगवान से यही दुआ करूंगा। ये तो सिंपल पैरेलल है, तो पैरेलल में सिंपल एडिशन होता है, चार दो छह होगा ये, और ये होगा 120 वोल्ट की बैटरी, ये होगा 120 वोल्ट की बैटरी। सही बोल रहा हूं क्या मैं? पैरेलल है ये, है ना, कोई बात नहीं। अब ये दोनों सीरीज में, अब ये दोनों सीरीज में, अगर ये दोनों सीरीज में है तो सी इक्विवेलेंट क्या होगा, बारह गुना छह बटा बारह प्लस छह, बहत्तर बटा अठारह, चार माइक्रोफैराड, चार माइक्रोफैराड सी इक्विवेलेंट होगा। तो जो चार्ज इस पर जाएगा वो Q into C equivalent, sorry Q बराबर C equivalent into V, V एक सौ बीस गुना चार, बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी माइक्रोकुलम, ठीक है, चार्ज होगा चार सौ अस्सी माइक्रोकुलम, बोलो चार सौ अस्सी माइक्रोकुलम तो ठीक है। अब <clears throat> यहां पे Potential Difference V1 मान लेता हूं, यहां पे दोनों पैरेलल है तो Potential Difference V2 होगा। V1 की वैल्यू बोलो, V1 होगा Q बटा C, charge बोलो चार सौ अस्सी बटा बारह, बारह चौक अड़तालीस, चालीस वोल्ट होगा क्या? हाँ सर चालीस वोल्ट आ रहा। और V2 आएगा तुम्हारा अस्सी वोल्ट, V2 आएगा तुम्हारा अस्सी वोल्ट। क्या ऐसे सवाल कर लोगे बेटा? क्या ऐसे सवाल एकदम जोरदार तरीके से कर लोगे बेटा? चलो ये करके दिखाओ, फिर ये करके दिखाओ। Find charge and potential across each capacitor. यहां पे तो बड़ा आसान है, पता है यहां पे क्या करो, सौ वोल्ट की जो बैटरी लगी है ना, क्या वो सौ वोल्ट का Potential Difference डायरेक्टली इसको नहीं मिल रहा है? हाँ सर मिल रहा है। तो इस पर चार्ज मान लो Q1, इस पर मान लो Q2, इस पर भी फिर Q2 ही होगा क्योंकि सीरीज में चार्ज सेम होता है। Q1 की वैल्यू अगर तुम डायरेक्ट CV लिखो, C तुम्हारा पांच और सौ, तो 500 माइक्रोकुलम अगर तुम लिख देते हो तो कोई गलती है क्या? 500 माइक्रोकुलम अगर तुम लिख देते हो तो इसमें कोई गलती है क्या? बताओ, 500 माइक्रोकुलम अगर तुम लिख देते हो तो इसमें कोई गलती है क्या? क्योंकि इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच Potential Difference इतना होगा और इसी पॉइंट के बीच तो डायरेक्ट लगा है ये, सर इसका क्या करेंगे? तो इसका सी इक्विवेलेंट जरूर निकाल लो। बोलो इन दोनों का सी इक्विवेलेंट क्या होगा? सर सी इक्विवेलेंट होगा छह गुना तीन बटा छह प्लस तीन दो माइक्रोफैराड, अठारह नौ दो माइक्रोफैराड। तो उस पर जो Q2 charge होगा दो गुना सौ, दो सौ माइक्रोकुलम। कंसेप्ट अगर समझ गए हैं तो चीजें बड़ा आसानी से हो जाएगा। तो सर Q2 गया इधर 200 और ये गया 500, तो टोटल चार्ज 700 जाएगा क्या? अरे आग लगा दी बे तूने, आग लगा दी। टोटल चार्ज 700 जाएगा, बिल्कुल सही कह रहा। टोटल चार्ज 700 जाएगा, बिल्कुल सही कह रहा। टोटल चार्ज 700 जाएगा, बिल्कुल सही कह रहा। चल नेक्स्ट देख, in the joint diagram four capacitor, देख यहाँ पे फोर Capacitor कौन सा, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये। कैसे करेगा? सुन मेरी बात, सुन मेरी बात। क्या ये दोनों पैरेलल है? हाँ सर ये दोनों पैरेलल है, देखो ना इस दो पॉइंट और इस दो पॉइंट के बीच पैरेलल लगा है, तो सीधा कह सकते हो चार चार तो आठ हो जाएगा सिंपल में। तो ये हो गया तुम्हारा बीस, उसके बाद यहां से और यहां के बीच में आठ, उसके बाद ये बारह, और तीनों सीरीज में लगा है तीन सौ वोल्ट से। ये दोनों सर्किट सेम है कि डिफरेंट? पहले ये बता दो, ये दोनों सर्किट सेम है या डिफरेंट, इतना बता दो। ये दोनों ही सर्किट सेम है या डिफरेंट? सेम है या डिफरेंट? अगर तुमको यह समझ में आ गया, हाँ बेटा बहुत बढ़िया, अगर तुम्हें यह समझ में आ गया तो सवाल बहुत ईजी है, तुम कर ले जाओगे। अगर तुम्हें यह बात समझ में आ गया तो सवाल बहुत ईजी है, कर ले जाओगे। यहां पे देखो, ये सवाल भी मैं होमवर्क देता हूं, बहुत ईजी है। क्या करना है सर? पहले इन दोनों को हम सीरीज में ले लेंगे। सीरीज में है ये तो सीरीज में कर ही देता हूं, छह अठारह, ये दो माइक्रोफैराड आएगा, ये दो माइक्रोफैराड आएगा, और ये दो और ये दस पैरेलल में है माइक्रोफैराड। इसके साथ ये तुम्हारा चार माइक्रोफैराड है, फिर ये 90 वोल्ट की बैटरी। क्या समझ में आ रहा? हाँ सर। अब बेटा दस और दो ये बारह और ये चार बचेगा, ये बचेगा तेरा चार माइक्रोफैराड और ये बटेगा तुम्हारा दस और दो बारह माइक्रोफैराड, और यहां से एक बैटरी लगी है ऐसे। क्या ये सर्किट और ये सर्किट सेम है? अगर सेम है तो बस थम्स अप कर दो, बस थम्स अप कर दो, थम्स अप कर दो, ये सेम है तो थम्स अप कर दो, बाकी का चीज तुम आराम से निकाल ले जाओगे। इतना सिंप्लीफाई कर दिया तो कुछ बचा ही नहीं, वैसे ही मुश्किल था। ये दोनों सीरीज में, फिर ये पैरेलल में, फिर ये सीरीज में, लेकिन सोचो ये हम सीरीज में जोड़ लिए दो आएगा, ये दो और ये दस ये पैरेलल है तो बारह, बारह और चार सीरीज में है। थम्स अप कर दो बस, मैं समझ जाऊंगा। उसके बाद ये तुम्हारे लिए एक दो सवाल बेटा घर पे खुद भी करना।
अरे मजा आ गई। चलो अब सिर्फ दो टॉपिक तुम्हारा बचा है, सिर्फ दो टॉपिक बचा है, सिर्फ दो टॉपिक बचा है। कौन कौन सा दो टॉपिक बचा है मैं आपको बता देता हूं आपका। अरे वाह, 142 पेज पे आ गया यार, तो कितना बचा है? बस 20 25 पेज, 25 26 पेज बचा है। सिर्फ दो टॉपिक आपका बचा है। एक टॉपिक है, एक टॉपिक है कॉम्बिनेशन ऑफ डायलेक्ट्रिक्स, मतलब एक डायलेक्ट्रिक का इफेक्ट तो आपने पढ़ा था, कॉम्बिनेशन ऑफ डायलेक्ट्रिक। और दूसरा टॉपिक है फाइंडिंग ऑफ सी इक्विवेलेंट, मतलब सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन के वैसे सवाल आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी में अलग अलग सिमेट्रिक सर्किट, व्हीटस्टोन ब्रिज, ये सब आपने किया होगा। उसी तरीके से Capacitor के भी सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन में सी इक्विवेलेंट फाइंडिंग के सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं। और Capacitor में भी सिमेट्रिक सर्किट होता है, Capacitor में भी व्हीटस्टोन ब्रिज बनता है। तो सिर्फ दो टॉपिक आपके बचे हैं, ज्यादा नहीं बचा बेटा, ठीक है, ठीक है। चलिए चलिए शुरू करते हैं। यहां पे देखिए बेटा, effect of dielectric slab placed between the parallel plate capacitor. Sir ये तो हमने पढ़ चुका था, सर ये तो हमने पढ़ लिया था बेटा। वहां पे जब हमने पढ़ा था ना, उस केस में प्लेट के बीच में जो डायलेक्ट्रिक डाला था, सुनिएगा बात, प्लेट के बीच में जो डायलेक्ट्रिक डाला था वो पूरे स्पेस में डाल दिया था, वो पूरे स्पेस में डाल दिया था। यहां पे जो हम डायलेक्ट्रिक डाल रहे हैं वो डी डिस्टेंस प्लेट के बीच है और सिर्फ टी विथ का डायलेक्ट्रिक डाला जिसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है के। तो सर इस केस में CAPACITANCE क्या होगा? तो पहली बात तो ये याद रखना कि अगर मैं यहां पे ELECTRIC FIELD वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ बनाऊंगा तो वैसे तो पैरेलल प्लेट के बीच में ELECTRIC FIELD कांस्टेंट होता है, लेकिन यहां पे जहां पे एयर है वहां पे तो ELECTRIC FIELD ई नॉट रहेगा, लेकिन जहां पे डायलेक्ट्रिक है वहां पे ELECTRIC FIELD E naught by किया जाएगा। तो बताओ इसका ग्राफ कैसा बनेगा? सर जहां पे एयर है उस स्पेस में तो ELECTRIC FIELD constant E naught रहेगा, लेकिन जहां पे डायलेक्ट्रिक डाला है वहां पे ELECTRIC FIELD कम हो जाएगा और फिर यहां पे एयर है तो फिर ऐसा हो जाएगा। क्या आपको ELECTRIC FIELD और डिस्टेंस का ग्राफ समझ में आया? क्या आपको ELECTRIC FIELD और डिस्टेंस का ग्राफ समझ में आया?
ठीक है, अब सुनिए, इसका CAPACITANCE लिखने का एक खतरनाक शिकारी एमआर स्टार बताता हूं, सुन। CAPACITANCE लिखना सी बराबर, तुम मुझे बताओ इस डायलेक्ट्रिक का एरिया और इस Capacitor प्लेट का एरिया सेम है कि डिफरेंट? डाइलेक्ट्रिक का एरिया और Capacitor प्लेट का एरिया, Capacitor प्लेट का एरिया और डाइलेक्ट्रिक का एरिया सेम है कि डिफरेंट? सेम है कि डिफरेंट, बस इतना बताओ। Capacitor प्लेट का एरिया और डाइलेक्ट्रिक का एरिया सेम है कि डिफरेंट, ये बताओ। नेहा कह रही है डिफरेंट है, अच्छा। गीतांजलि कुमारी कह रही है डिफरेंट है, जतिन कह रहे हैं डिफरेंट है, लेकिन उसके बाद सब सेम कह रहे हैं, same, different, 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 different. बस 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 बस, तब तुम्हें सिखाने की जरूरत पड़ेगी, तुम्हें सिखाने की जरूरत पड़ेगी। मिक्स जवाब है, थोड़ा सोच के बोलो, थोड़ा सोच के बोलो, थोड़ा सा सोच के बोलो बेटा, क्योंकि पूरा कंसेप्ट इसी पे निर्भर करता है। इसका एरिया और इसका एरिया, इस प्लेट का एरिया और डायलेक्ट्रिक का एरिया सेम है कि डिफरेंट, क्योंकि आगे का सारा कंसेप्ट इसी पे डिपेंड है। कह रहे, कह रहे नो रिलेशनशिप। चल रुक बताता हूं, कुछ तो करना पड़ेगा अब तुम्हारे लिए, तुम बहुत चोमू हो। क्या करूं, देखता हूं मॉड्यूल वॉड्यूल कहीं पड़ा हुआ है तो। वाह, कुछ पड़ा है क्या कहीं? चलो देखो, लो आज तुम रात में बारह बजे तक पढ़ रहे हो, कितने बज गया? साढ़े बारह बज गया। तो हम तुम सभी बच्चों को पूरे तीस हजार रुपए नगद इनाम देते हैं, सभी physics wallah के बच्चों को पूरा कितना है, तीस हजार रुपए का नगद इनाम। सभी बच्चों को थर्टी थाउजेंड का नगद इनाम physics wallah की तरफ से, thirty thousand only physics wallah for the outstanding performance, सभी बच्चों को, ठीक है, सभी बच्चों को तीस हजार रुपए, सभी बच्चों को तीस हजार रुपए। अब देखो सभी बच्चों को तीस तीस हजार रुपए मिलेंगे क्योंकि आप रात में बारह बजे तक पढ़ाई कर रहे हैं, एक बजे तक पढ़ाई कर रहे हैं, तो ये बहुत ही आ, महानता वाली बात है, बहुत ही संघर्ष वाली बात है। तो सभी बच्चों को पूरे तीस तीस हजार रुपए का नगद इनाम लेके घर जाओ। लो तीस तीस हजार रुपए ले जाओ, तीस तीस हजार रुपए, thirty thousand only, thirty thousand, thirty thousand only, thirty thousand, पूरे तीस हजार रुपए, पूरे तीस हजार रुपए का नगद इनाम ले गए। <clears throat> चलो अब पढ़ो। अब देखो ये Capacitor प्लेट है, ठीक है। अब तुम बीच में इसके डायलेक्ट्रिक डाल रहे हो, ये तुम्हें जो लाइन दिख रहा ना, ये जो तुम्हें लाइन दिख रहा, असल में ये लाइन नहीं है, ये प्लेन में दिख रहा हो इसलिए लाइन जैसा दिख रहा। ये एक्चुअल में क्या है? ये एक्चुअल में पूरा ए एरिया है। अब ये दो प्लेट, इस प्लेट को यहां पे मान लो, अभी इस प्लेट के बीच में मैं डायलेक्ट्रिक जैसा आ गया। अब मैं डायलेक्ट्रिक जैसा जो आया हूं वो यहां से यहां तक, बीच में तो डी डिस्टेंस, लेकिन एरिया तो पूरा का पूरा यहां से यहां तक फेस कर रहा ना। ऐसा समझो, ऐसा समझो, ये पता है कैसा डाला गया है, एक प्लेट ये, एक प्लेट ये, दो प्लेट, दो प्लेट, और बीच में इसी के जैसा एक यहां पे ये डाल दिया है। एरिया सेम है, ये जो फेसिंग एरिया इसका बनेगा और इसका एरिया बनेगा वो सेम है, डी अलग है, डी अलग है, एरिया सेम है। तो जब आप ऐसे ऐसे करके डायलेक्ट्रिक डालोगे ना, एक यहां डाल दिया, एक यहां डाल दिया, एक यहां डाल दिया, एक यहां डाल दिया, इस तरह से डायलेक्ट्रिक डालोगे ना, यहां पे डायलेक्ट्रिक जब डालोगे ना तो एरिया तो सेम ही है ना बेटा, तो एरिया सेम है तो इसलिए आप रखोगे epsilon naught area same as it is, बटा जितने डिस्टेंस तक डायलेक्ट्रिक है उसका डिस्टेंस बटा डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो सर टी डिस्टेंस तक डायलेक्ट्रिक है तो टी विड्थ बटा के इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट प्लस यहां हवा है तो हवा कितने दूरी में है, तो टोटल डिस्टेंस था डी, उसमें से टी घटा दो तो हवा है डी माइनस टी तक, बटा एयर का डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है वन फॉर एयर। ये तुम्हारा CAPACITANCE होगा एकदम जोरदार। अगर ये नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, अभी आएगा देख, अभी आएगा, एकदम दिल तक पहुंचेगी बात, देख बताता हूं, एकदम दिल तक पहुंचेगी बात, देख बताता हूं। ये मान ले दो Capacitor का प्लेट है, इसके बीच में बेटा देखो ना ये एरिया सेम है, एक D1 मोटाई का कितने का बेटा? D1 मोटाई का K1 डायइलेक्ट्रिक का डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट डाल दिया। उसके बाद यहां से यहां तक D2 मोटाई का K2 डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाला मटेरियल डाल दिया। तो पता है इसका CAPACITANCE क्या होगा? C बराबर इप्सिलॉन नॉट ए, क्योंकि एरिया तो सेम है, बटा इसकी मोटाई D1 CAPACITANCE K1, इसकी मोटाई D2 CAPACITANCE K2। जा जी ले अपनी जिंदगी, बता कभी ये भूल पाएगा क्या? बोल, क्या जो मैंने बातें बताई वो पूरी इधर घुसी कि नहीं घुसी? पूरी इधर घुसी कि नहीं घुसी बता, यहां गई कि नहीं गई ये बात बता। ये जो जोरदार बात है वो यहां गई कि नहीं गई? हाँ सर बड़ा आसान है, ये प्लेट और ये प्लेट एरिया सेम है तो इप्सिलॉन नॉट ए, हम CAPACITANCE क्या लिखते हैं? इप्सिलॉन नॉट ए बटा डिस्टेंस, यही लिखते हैं ना बेटा। तो क्या करना है, epsilon naught A D one by K one D two by K two, हाँ है ना, हाँ है ना। अब कई बार तुमसे इसका इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट पूछेंगे। इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का क्या मतलब होता है? इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का क्या मतलब होता है? इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का बेटा मतलब होता है कि सारे में अगर के डाला होता तो, सारे में के डाला होता तो इसकी डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होती K epsilon naught A by D, ये होती। और अभी कितनी है? अभी इतनी है, तो लिखो epsilon naught A divided by D one by K one plus D two by K two. ध्यान से जब तुम देखोगे तो A epsilon naught A epsilon naught कटेगा, तो इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के बराबर क्या आ रहा? इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के बराबर आ रहा तुम्हारा, के बराबर आ रहा, डी को इधर ले जाओ, D divided by D one by K one plus D two by K two, ये आ रहा तुम्हारा के इक्विवेलेंट, ये आ रहा तुम्हारा के इक्विवेलेंट। क्लियर है बेटा? इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है कि पूरे में अगर एक डायइलेक्ट्रिक डाल दोगे तो इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होगा? अगर आधा आधा डिस्टेंस होता, डी वन बराबर डी टू होता, तो यहां से डी बाहर निकल के कैंसिल हो जाएगा, तो यहां होगा K one K two, K one plus K two, तो के इक्विवेलेंट आएगा K one K two divided by K one plus K two. बताओ यहां तक क्लियर है ये बात? यहां तक ये बात क्लियर है क्या? K one K two divided by K one plus K two. Neha कह रही तीस हजार रुपए मुझे दे दो, अभी अभी क्या दिया मैंने तुम्हें, कुछ और ले ली क्या तू? गलत बात बेटा, जो दिया है वही लो, बदमाशी नहीं।
बताओ के इक्विवेलेंट क्या होगा? आया समझ आ गया बेटा? समझ आ गया बेटा? अब आगे देखो, अब आगे देखो सर, ऐसे ऐसे अगर डिफरेंट डिस्टेंस में डालते जाए तो, डिफरेंट डिस्टेंस में डालते जाए तो, अगर तुम करना चाहते हो तो लो, मजा आएगा, करो। सर अगर मान लो कि यहां से D1 distance में K1 डाल दिया, यहां से D2 distance में K2 डाल दिया और D3 distance में K3 डाल दिया, तो CAPACITANCE क्या होगा? अरे झोला छाप इधर देख, एप्सिलॉन नॉट ए बटा D1 by K1 plus D2 by K2 plus D3 by K3। बोल जोरदार एम आर स्टार, बोल बोल जोरदार एम आर स्टार बोल। नेक्स्ट, ये क्या कह रहा? Dielectric slab between placed between, dielectric slab placed between capacitor in a parallel combination. अब पैरेलल कॉम्बिनेशन का मतलब समझ, पैरेलल कॉम्बिनेशन का मतलब समझ बेटा। ये एक प्लेट है, एक प्लेट है, दोनों प्लेट के बीच में डिस्टेंस है डी और एरिया ए, दोनों प्लेट के बीच में डिस्टेंस है डी, एरिया ए। अब यहां पे डायलेक्ट्रिक कैसे डाल रहे हैं देख, अब यहां पे डायलेक्ट्रिक कैसे डाल रहे हैं देख, मैं तुम्हें समझाता हूं डायलेक्ट्रिक कैसे डाल रहे हैं एक्चुअल में। तो डायलेक्ट्रिक एक्चुअल में कैसे डाल रहे हैं देख। अब क्या कर रहे हैं कि ये कैपेसिटर प्लेट ले लिया हमने और डायलेक्ट्रिक को ऐसे डाला। अब क्या ये डायलेक्ट्रिक पूरे स्पेस में आ गया? क्या क्या ये डायलेक्ट्रिक पूरे स्पेस में आ गया? तो कैसे दिखाऊं तुम्हें, ऐसे देख, ऐसे समझ पाएगा? लेटरल रख दूं तो ऐसे समझ, क्या ये पूरे स्पेस में आ गया? क्या ये पूरे एरिया में आ गया? क्या डायलेक्ट्रिक का एरिया और प्लेट का एरिया बराबर है? डायलेक्ट्रिक का एरिया और प्लेट का एरिया बराबर है, हाँ या ना? डायलेक्ट्रिक का एरिया प्लेट का एरिया बराबर है, डायलेक्ट्रिक का एरिया और प्लेट का एरिया बराबर है। क्या डायलेक्ट्रिक का एरिया और प्लेट का एरिया बराबर है? हाँ या ना में जवाब दीजिए। क्या डायलेक्ट्रिक का एरिया और प्लेट का एरिया बराबर है? नहीं। क्या डायलेक्ट्रिक का डिस्टेंस और प्लेट के बीच का डिस्टेंस बराबर है? डिस्टेंस के लिए बताइए, एरिया तो नो लिख दिया आपने, डिस्टेंस बताइए, दोनों प्लेट के बीच में जो डिस्टेंस है और डायलेक्ट्रिक का जो डिस्टेंस है वो सेम है कि नहीं?
पता है ऐसा करते हैं ना, हाँ शाम को नहीं बता रहा था, कह रहे कि ऐसे काहे करता है, ऐसे कोई पढ़ाता है, जा जा, ऐसे कौन पढ़ाता है, जा, ऐसे कोई पढ़ाता है क्या? बताओ, ऐसे पढ़ाने से तुमको ज्यादा समझ आया कि नहीं आया? मैं तुम्हें हवा में बताते रहता, क्या समझ आता? समझ आ रहा क्या? डिस्टेंस सेम है, समझ आ रहा? डिस्टेंस सेम है। अच्छा, मतलब डायलेक्ट्रिक कुछ ऐसे डाला जा रहा, डायलेक्ट्रिक कुछ ऐसे डाला जा रहा, तो सर डिस्टेंस तो ऑब्वियस सी बात है सेम ही रहेगा ना, दोनों प्लेट को टच कर रहा। हाँ, लेकिन इसका एरिया अलग है, तो मान लो इसका एरिया कुछ ए वन है। देखो ना, इस प्लेट का एरिया ऐसे ऐसे देखते हैं, एरिया ऐसे, जैसे ये सरफेस है और ये एरिया ऐसे रख दिया, तो एरिया सेम कहाँ है? देखो ना, मैं पूरा तुम्हें थ्री डी व्यू दिखा रहा हूं, देख ऐसे थ्री डी व्यू दिखा रहा हूं, देख ऐसे रखा है ऐसे, तो ये एरिया, ये वाला एरिया देख, ये एरिया और ये एरिया, तो ये तो पूरा एरिया ए बहुत है, ये तो कम ही एरिया है, तो ए वन एरिया मानेंगे। फिर दूसरा डायलेक्ट्रिक डालेंगे नीचे, फिर हम दूसरा डायलेक्ट्रिक डालेंगे नीचे, ऐसे डालेंगे दूसरा डायलेक्ट्रिक नीचे, ये ए टू एरिया का आएगा, इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के वन, इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के टू। फिर हम यहां पे मेरी मर्जी में तीसरा डाल लूं। अब मुझे बताओ, क्या इसी पैरेलल कॉम्बिनेशन को हम पैरेलली डालना कहते हैं? हाँ, इसी को हम पैरेलल बोलते हैं। तो इसमें जो CAPACITANCE आएगा, इसमें जो CAPACITANCE आएगा वो क्या होगा? ठीक है ना, वो क्या होगा जल्दी बताना क्या होगा। सर इस प्लेट ए बोलते हैं, इस प्लेट को बी बोलते हैं, इसके बीच जो CAPACITANCE आएगा वो आएगा epsilon naught by D, same आएगा सबका क्योंकि डिस्टेंस तो सबका सेम है, बटा इसका area A one dielectric K one, तो डायमेंशनली डायलेक्ट्रिक यहां आता है तो ये हो जाएगा A one K one plus A two K two plus A three K three. बोलो चमका कि नहीं चमका? ए थ्री के थ्री, समझ आ रहा? ठीक है, हो गया खत्म। बढ़िया यार। अगर आपको इक्विवेलेंट डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट पूछता है, इक्विवेलेंट डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट पूछता है, तो इक्विवेलेंट डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होगा? तो सारे को हटा के अगर के इक्विवेलेंट मानते हो, तो एप्सिलॉन नॉट सारे को हटा के अगर के इक्विवेलेंट मानते हो तो यही तो CAPACITANCE आएगा, और एक्चुअल में CAPACITANCE ये आ रहा epsilon naught D into A one K one plus A two K two plus A three K three. यहां से ध्यान से देखेंगे तो एप्सिलॉन नॉट डी से एप्सिलॉन नॉट डी कटेगा, तो के इक्विवेलेंट की वैल्यू आ जाएगी A one K one plus A two K two plus Y divided by A one plus A two plus A three. Clear है बेटा? क्या आपको सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन समझ में आएगा? प्रिंटिंग मिस्टेक, हाँ बेटा, के थ्री के थ्री, अरे यार, अरे यार, अरे यार, अरे यार, अरे यार, अरे ये यार, नीचे तो ठीक लिखा ना, देख, plus A two K two plus A three K three. अब ठीक है, अरे भैया ठीक है, ले क्लियर, समझ आया ये, समझ आया ये? चलो अब अगर कॉम्बिनेशन में डल जाए, ऐसे डाल दिया जाए, ऐसे डाल दिया जाए, तो इक्विवेलेंट CAPACITANCE कैसे लिखोगे? तो सबसे पहले ध्यान से देखना, क्या यहां पे डिस्टेंस पूरा डी है? हाँ। क्या ये आधे डिस्टेंस तक डाला है? सर नहीं लिखा, मैं बता रहा हूं आधे तक डाला है। इसका एरिया आधा है यहां पे ए बाई टू, इसका एरिया आधा है यहां पे ए बाई टू। अब कैसे लिखोगे डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, कैसे लिखोगे, कैसे लिखोगे डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट? तो डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट लिखने का एक बहुत आसान सा तरीका बताता हूं, बहुत आसान सा तरीका बताता हूं। तुम क्या करो कि ये एक अकेला x से y के बीच में एक Capacitor, ये K1 वाला का C1 CAPACITANCE लिख लो। उसके बाद तुम्हें नहीं लग रहा ये पहले लगाया फिर इसके बाद ये लगाया, तो दो Capacitor ऐसे लिख दो सीरीज में, ये तुम्हारा C2 और ये C3। अगर मैं C1 की वैल्यू पूछूं तो बेटा यहां से यहां तक डिस्टेंस पूरा D, area A by two, तो C1 की वैल्यू आएगा dielectric constant K one epsilon naught A by two into distance D. अगर मैं इस पूरे स्पेस में यहां से यहां तक K1 डाला है, यहां से यहां तक K1 डाला है, तो यहां से यहां तक जो K1 dielectric डाला है उसकी CAPACITANCE अगर लिखूं तो area A by two distance D, K one epsilon naught A by two into D. क्या मैंने C1 सही लिखा है? क्या मैंने C1 सही लिखा है? हाँ सर। C2 बताओ क्या होगा सर? यहां से अगर मैं C2 लिखना चाहूं, C2 लिखना चाहूं तो इसकी CAPACITANCE हो जाएगी K two epsilon naught A by two, क्योंकि एरिया आधा और डिस्टेंस भी आधा, तो डी बाई टू, तो ये टू से टू कट जाएगा। हाँ एकदम सही। उसी तरीके से इसकी CAPACITANCE लिखोगे तो आएगा K three epsilon naught A by D. अब इन दोनों का कौन सा कॉम्बिनेशन होना है? सीरीज सर। उसके बाद इन दोनों का पैरेलल, तो पैरेलल के लिए क्या करोगे? सी इक्विवेलेंट लिखोगे तुम, C one plus C one C three बटा C two plus C three, यही आएगा क्या आंसर बेटा? इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन कैसे होता है? सी टू सी थ्री बटा C two plus C three, यही तो लिखोगे। अब देखो आंसर सी वन बोलो क्या है sir? K one epsilon naught A by two D. और जब हम इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो sir epsilon naught A by D, epsilon naught A by D को तो कॉमन निकालो, क्यों मल्टीप्लाई करना? मल्टीप्लाई करोगे नीचे एक बार लिखो तो कट जाएगा, तो सीधा लिख लो epsilon naught A by D common into K two K three multiply कर लो, K two K three divided by K two plus K three. क्या ये आंसर आएगा? थोड़ा लेंदी है बेटा, लेकिन हम कुछ नहीं कर सकते हैं, हमें निकालना पड़ेगा। अगर वैल्यू दी होती तो ये आसान होता, वैल्यू दी होती तो ये आसान होता। ये तुम्हारा जवाब आएगा। यहां से इप्सिलॉन नॉट ए बटा डी, इप्सिलॉन नॉट ए बटा डी को बाहर निकालोगे तो आएगा इप्सिलॉन नॉट ए बटा डी को बाहर निकालोगे तो ये आएगा तुम्हारा K by two, K one by two, I am sorry, K one by two, यहां पे आ जाएगा K two K three divided by K two plus K three. Clear है ये बात? क्लियर है ये बात? संघर्ष बेटा, संघर्ष, संघर्ष, संघर्ष करना पड़ता है बेटा, संघर्ष करना पड़ता है। एक एम स्टार सीखोगे सर? अगर एग्जाम में यही चीज आ गया और चार ऑप्शन मुझे दे दिया तो सर हम तो परेशान हो जाएंगे निकालते निकालते। कब होगा कंप्लीट? मैं भगवान नहीं हूं बेटा, मैं पढ़ा रहा हूं, कोशिश कर रहा हूं, मैं भगवान नहीं हूं बेटा, है ना, भगवान नहीं हूं कि कब कंप्लीट हो जाएगा, कितने देर में कंप्लीट हो जाएगा, सब कुछ तुमको बता दूं। 146 पेज में 165 पेज है टोटल, तो 20 पेज बचा है। <coughs> ये अपन एंड पे ही है, उसके बाद सी इक्विवेलेंट के सवाल होंगे। <coughs> सुनो, मैं तेरी मेरी बात ध्यान से सुनना, मेरी बात ध्यान से सुनना। एक कह रहा है कि सर पांच घंटा कब का हो गया। तुम जानते हो ये चैप्टर कितना बड़ा है? अगर तुम्हें मैं टॉपिक का नाम लिखने के लिए दे दूं ना कि सीक्वेंस में कितने टॉपिक हैं बताओ, तो एक घंटा लगेगा, आधा घंटा लगेगा याद कर करके लिखने में। बदतमीजी कर रहा है आके, अच्छा से पढ़ा रहा हूं, समझा रहा हूं, इसकी कोई वैल्यू नहीं है। पांच घंटा कब का हो गया, तो एहसान कर रहा है यहाँ पे रुक के। चल देखिए यहाँ पे, अगर मैं तुम्हें छोटा सा एमआर स्टार बताऊं कि मान लो बेटा कि के वन डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मीडियम रखा, के टू डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मीडियम रखा, के थ्री डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मीडियम रखा, तीनों की डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट अलग अलग है, के वन, के टू, के थ्री। लेकिन हमें तो एग्जैक्टली नहीं पता ना कि के टू ज्यादा है, के थ्री ज्यादा है, के वन ज्यादा है। बताओ तो कौन ज्यादा है, के वन, के टू या के थ्री? बताओ तो कौन ज्यादा है, के वन, के टू की के थ्री, कौन ज्यादा है? के वन, के टू, के थ्री कौन ज्यादा है? तो ये मत बोल देना के वन ज्यादा है, ये ज्यादा दूर तक लगा है, के वन की वैल्यू थोड़ी ना ज्यादा है। अगर मैं ऐसा सोचूं कि सर अगर के वन बराबर के टू बराबर के थ्री होता, ये वन होता, चलो मान लो के वन, के टू, के थ्री सबकी वैल्यू वन रख दो, अगर मान लो बराबर होता है, नहीं बराबर, लेकिन मान लो वैल्यू फिक्स नहीं दी हुई है, तो मान ले कि अगर बराबर होता और उसकी वैल्यू वन होती, ईयर होता, तो सर CAPACITANCE तो आना चाहिए epsilon naught A by D. अब यहां पे रख के देखो, के वन, के टू, के थ्री की वैल्यू अगर वन रखूं तो आंसर आएगा epsilon naught A by D. रख के देखो epsilon naught A by D, यहां पे वैल्यू रखो वन, तो one by two plus one into one one divided by one one plus two, one by two one by two, half plus half one आएगा, तो epsilon naught A by D answer आ रहा है सर, आ रहा है। और मैं तुम्हें गारंटी के साथ कहता हूं, ध्यान सुनना, मैं तुम्हें गारंटी के साथ कहता हूं कि अगर एग्जाम में ऐसा सवाल आ गया तो एक ही ऑप्शन वेरीफाई होगा, टिक कर देना। सर इतनी गारंटी कैसे कह रहे हो? क्योंकि बेटा ये सवाल neet के लेवल का नहीं है, बहुत मुश्किल है। अगर ऐसे सवाल neet में आते हैं तो ये मुश्किल हुआ ना बेटा। आए थे ऐसे सवाल neet 2016 में। इसमें बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी है कि ये सवाल सही है कि गलत, इसमें बहुत कंट्रोवर्सी हुई, लेकिन अभी मैं कंट्रोवर्सी में नहीं पढ़ूंगा, अभी मैं तुम्हें एमआर स्टार की ताकत सिखाऊंगा। इधर देख, अब Parallel Plate Capacitor of area A, plate separation D and capacitance C. Capacitance C मतलब प्लेट सेपरेशन डी है, प्लेट ऐसे रखा है बेटा, प्लेट ऐसे रखा है, ये प्लेट ऐसे रखा है।
Filled with four different material having dielectric constant K1, K2, K3 and K4। यहां पे डाला डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K1, ये डाला K2, ये डाला K3 और ये डाला K4। क्या क्या डाला? K1, K2, K3, K4। Clear है क्या ये बात? इस K1 का एरिया है A by three और डिस्टेंस यहां पे आधा है D by two. इसका एरिया A by three, distance आधा D by two, इसका एरिया A by three, distance आधा D by two, यहां पे भी डिस्टेंस हो जाएगा आधा D by two, और इसका एरिया तो पूरा ही A है K4 वाले का। अब इसका पूछा कि डायलेक्ट्रिक, क्या पूछा, if a single dielectric material is to be used to have the same capacitance C in the capacitor, then the dielectric constant is given by. इसको 90% बच्चे, 95% बच्चे छोड़ के आए थे, क्योंकि अगर इसका एक्चुअल सॉल्यूशन करने पे आ जाए तो एक पेज लगेगा, और आप इथरनेट पे जाके इसका सॉल्यूशन देख सकते हैं क्या किया है। मैं सॉल्यूशन पे नहीं जाऊंगा। क्यों नहीं जाऊंगा सर, आप शॉर्ट ट्रिक बता रहे हो क्या? नहीं, शॉर्ट ट्रिक नहीं बता रहा हूं बेटा, कंसेप्ट बता रहा हूं। इसमें बताओ K1, K2, K3, K4 किसकी वैल्यू ज्यादा है, किसकी वैल्यू ज्यादा है बताओ। तो तुम्हें बोलना पड़ेगा कि सर हम वैल्यू नहीं बता सकते किसकी ज्यादा है। K1, K2, K3, K4 सबकी वैल्यू कुछ अलग अलग होगी और वैल्यू एग्जैक्टली नहीं दिया हुआ है, तो कुछ ना कुछ तो वैल्यू होगा। अगर मैं मानूं K1, K2, K3, K4 सब बराबर है, इफ K1 बराबर K2 बराबर K3 बराबर K4 और सबकी वैल्यू वन है, सर ऐसे मानोगे तो हवा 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 तो सब हवा, तो हवा का इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट तो सर वन ही आना चाहिए। तो सबको वन रखने पर जिसमें के इक्विवेलेंट की वैल्यू वन आएगा वही आंसर होगा। तो चलो इसको चेक करें, इसको चेक करते हैं। वन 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 तो ऊपर तीन और नीचे तीन, तो ये बचेगा थ्री बाई थ्री वन आएगा, और यहां पे वन रखोगे तो ये भी वन आएगा, तो इधर आ जाएगा तुम्हारा टू, टू से टू कटेगा, के इक्विवेलेंट वन आ रहा है इसमें। इसमें सबकी वैल्यू वन रखोगे वन वन वन, तो one plus one plus one three, और यहाँ पे वन रखो तीन, छह आ रहा है, इसमें गलत होगा। इसमें जब वन रखोगे तो वन प्लस वन प्लस, देखो वन रखो one by one, one by one, one by one, और ये थ्री बाई टू, तो होगा तीन प्लस तीन बटा दो, नहीं आएगा एक। इसमें वन रखोगे तो तीन से तीन कटेगा, देखो ना one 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 three, three कटेगा, यहाँ पे दो बचेगा, यहाँ दो चार, इसमें भी नहीं आएगा, तो सही आंसर आपका चला जाएगा ये। कैसे? ये बचा two by K is equal to इधर टू, तो ये टू से ये टू कटेगा, के बराबर वन आ गया, पहला आंसर है सर। लेकिन इसको करेंगे कैसे? अरे भाई इसको कैसे करेंगे मैं बताता हूं। ये कंट्रोवर्सी में फटिया फंस गया था सवाल।
neet वालों ने इसका सॉल्यूशन कैसे दे दिया कि इसको, इसको और इसको उन्होंने मान लिया पैरेलल में, लेकिन एक्चुअल में ये तीनों पैरेलल नहीं होंगे, क्योंकि इस पॉइंट का तो चलो पोटेंशियल एक ही होगा, लेकिन यहां पे इन तीनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम नहीं होगा। तो पता है इसको कैसे करेंगे, इसका के वन के फोर का यहां से यहां तक एक हम ले लेंगे सीरीज में, फिर इसको ले लेंगे हम सीरीज में, फिर इसको ले लें हम सीरीज में, और फिर इन तीनों का पैरेलल करेंगे। तुम उस झंझट में मत पड़ो, क्योंकि ऐसे सवाल या तो छोड़ने होते हैं, नहीं तो एमआर स्टार तो है ही। क्योंकि बेटा आप इतना कैलकुलेशन करके अगर चार नंबर लेते हो तो बेवकूफी हो, बेवकूफी हो। चलो ये सवाल देखो, चलो ये सवाल देखो, अच्छे से देखना। A parallel plate air capacitor has capacitance C. Now half of the space is filled with a dielectric material with a dielectric constant K as shown in a figure. The new capacitance C. तो नया CAPACITANCE C क्या होगा? तो देखो बेटा ऐसा है कि सबसे पहले बताओ ये डायलेक्ट्रिक सीरीज में है कि पैरेलल है? सर ये और ये पैरेलल ही डाला है, इस एक डायलेक्ट्रिक यहाँ और एयर का पॉइंट यहाँ फिर यहाँ, तो हम ऐसे लिखेंगे epsilon naught by A into इसका एरिया आधा ए बाई टू इंटू के, और ये हो जाएगा आपका ए बाई टू इंटू वन, तो ए बाई टू आपका बाहर आ जाएगा, ए बाई टू बाहर आ जाएगा तो इप्सिलॉन नॉट ए बाई, ये डी लिखना है, सॉरी डी है, epsilon naught A by two D into K plus one, K plus one, K plus half नहीं, के प्लस हाफ क्यों आ रहा है, ये आ गया ना फर्स्ट। एयर Capacitor होता तो CAPACITANCE इसकी क्या होती, तो epsilon naught A by D को सी लिख दिया, C by two K plus one, देखो C by two K plus one पहला जवाब आएगा। और ये सही भी है, अगर के को वन रख दो तो एयर एयर हो जाएगा, के को वन रखने पे सी आना चाहिए, के को वन रखोगे one plus one two, two से टू कट गया, देखो सही आंसर आ गया। अगर मान लो के वन होता, अगर मैं एम आर स्टार लगा के यहाँ पे सोचने की कोशिश करूं कि इफ के वन, तो सर के वन रखो तो सी डैश आएगा आपका epsilon naught A by D, C के बराबर आएगा। तो यहाँ पे वन रखो, देखो one plus one two, two से टू कट गया, सी डैश आ गया, बहुत जोरदार। यहाँ पे वन रख के देखो तो हाफ थ्री बाई टू नहीं आएगा, यहाँ पे वन रख के देखो टू सी नहीं आएगा, यहाँ पे वन रख के देखो थ्री बाई टू नहीं आएगा। <laughs> कितने लोगों ने वहां स्टार से सोचा, हालांकि बड़ा आसान था, हालांकि बड़ा आसान था, इसमें इतना ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी अगर आप एमआर स्टार से सोचते हैं तो कोई बुराई नहीं है। नेक्स्ट देखिए बेटा, नेक्स्ट देखिए, a parallel plate capacitor after charging it kept connected to the battery. देखो यहां पे बेटा अच्छे से सुनना, ज्यादा समय नहीं है, जो बता रहा हूं ध्यान से सुनना और याद रखना। अगर Capacitor को हम बैटरी से चार्ज करते हैं and battery remains connected, Battery remains connected, battery लगा हुआ रहता है, then potential remains same. चाहे तुम Capacitor प्लेट के बीच में डायइलेक्ट्रिक डालो, डायइलेक्ट्रिक डाल दो, बैटरी लगाए रखना, बैटरी रिमेन्स कनेक्टेड। या तुम Capacitor प्लेट के बीच के डिस्टेंस को डबल कर दो, पोटेंशियल चेंज नहीं होगा, पोटेंशियल चेंज नहीं होगा। सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बता रहा हूं, आंसर तो तुम बता लेना, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बता रहा हूं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। Capacitor प्लेट के अक्रॉस अगर बैटरी लगा के तुम इसके डिस्टेंस को डबल करो या इसमें डायइलेक्ट्रिक डालो, कुछ भी करो, तेरा पोटेंशियल चेंज नहीं होने जा रहा। क्लियर है? अब यही सवाल यहां लिखा है, Parallel plate capacitor after charging kept connected to the battery and the plates are pulled apart with the help of insulating handle. Now which of the following quantity will decrease? तो तुम्हारा पोटेंशियल तो चेंज नहीं होने जा रहा। अगर तुम डिस्टेंस बढ़ाओगे तो epsilon naught A by D, तो CAPACITANCE कम होगा, और Q बराबर होता है CV, V तुम्हारा रहेगा कांस्टेंट, C कम हो गया तो Q कम होगा। अगर चार्ज भी कम हो रहा, CAPACITANCE भी कम हो रहा, तो तीसरा ऑप्शन क्या सोचना, एनर्जी भी कम होगा, ऑल ऑफ this. Clear है? क्लियर है? क्लियर है? अगर आप बैटरी हटा के, बैटरी रिमूव्ड, अब डिस्टेंस डबल करो तो क्या चार्ज डिक्रीज होगा? नहीं। बैटरी हटा दोगे तो चार्ज हमेशा क्या रहेगा? सेम बना रहेगा। अगर बैटरी हटा के कुछ करते हो तो चार्ज हमेशा क्या रहेगा? सेम बना रहेगा। चार्ज क्या रहेगा? सेम बना रहेगा। चार्ज क्या रहेगा? सेम बना रहेगा। In the circuit below C1 220, C2 40, C3 50 is no capacitor can sustain more than 50 volt. Then maximum potential difference between X and Y. बढ़िया सवाल है। देखो बेटा, ये 20 माइक्रोफैराड है।
ये 40 माइक्रोफैराड है, ये 50 माइक्रोफैराड है, और कोई भी 50 वोल्ट से ज्यादा पोटेंशियल टॉलरेट नहीं करता। ये इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज है। ब्रेकडाउन वोल्टेज वो वोल्टेज होता है जो मैक्सिमम वोल्टेज कोई टॉलरेट कर सकता है। तो मैक्सिमम ये 50 वोल्ट टॉलरेट करेगा, ये 50 वोल्ट करेगा, ये 50 वोल्ट करेगा। अगर मैं इस पर 50 वोल्ट टॉलरेट करा के चार्ज देखूं तो Q बराबर होता है सीवी। तो इस पर जो मैक्सिमम चार्ज आ सकता है वो 5 दूना 10, 1000 माइक्रोकूलम आएगा। सही लिख रहा हूं क्या? 1000 माइक्रोकूलम आएगा। इस पर जो मैक्सिमम चार्ज आ सकता है 50 गुना 4, 5 चौक 20, 2000 माइक्रोकूलम आएगा। और इस पर जो चार्ज आ सकता है वो 2500 माइक्रोकूलम आएगा। इस पर मैक्सिमम चार्ज इतना दे सकता हूं, इस पर मैक्सिमम चार्ज इतना दे सकता हूं, इस पर मैक्सिमम चार्ज इतना ही दे सकता हूं। अगर इससे ज्यादा चार्ज दूंगा तो ये फूक जाएगा। लेकिन सीरीज में क्या चार्ज हमेशा सेम जाएगा? सीरीज में चार्ज हमेशा सेम जाएगा। हां, तो बताओ कितना चार्ज देना चाहिए कि ये सेफली काम करे? कितना चार्ज इस पर मैं दूं कि ये सेफली काम करे? सर 1000 दोगे तो ठीक रहेगा, 1000 से ज्यादा देते ये फूक जाएगा। और तीनों पे सेम चार्ज आना चाहिए, तो मैं मिनिमम मिनिमम वही चार्ज दूंगा जो तीनों के लिए सेफ रहे, तो मैं ये चार्ज दे सकता हूं। अगर मैं 1000 दूंगा तो पहले वाले पे 1000 चार्ज से तो पोटेंशियल 50 वोल्ट का ही आएगा। दूसरे वाले पे अगर मैं 1000 चार्ज दूं तो इस पे पोटेंशियल कितना आएगा? सर 1000 चार्ज दोगे तो V बराबर आएगा आपका Q by C, 1000 बटा 40, तो ये जीरो कटेगा तो आएगा तुम्हारा 25 वोल्ट। और तीसरे पर <clears throat> Q बताओ 1000 बटा 50, तो ये तुम्हारा 20 वोल्ट। तो 50 20 70 और 20 95, तो मैक्सिमम मैक्सिमम 95 वोल्ट आप पोटेंशियल दे सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं दे सकते। 95 वोल्ट पोटेंशियल आप मैक्सिमम दे सकते हैं, इससे ज्यादा देंगे तो काम खराब हो जाएगा। AIPMT 2014 का सवाल पढ़ के बताओ आराम से, <clears throat> आराम से। AIPMT 2014 का सवाल एक बार करके दिखाओ। चलो ध्यान से, ध्यान से बताओ क्या होगा।
बताइए क्या होगा जवाब। तो ऐसा सवाल मैंने अभी आपको करके दिखाया था। सभी बच्चों का जवाब अगर सी है तो सी ही होगा। अरे यार बोतल का ढक्कन इधर रह गया। सभी बच्चों का जवाब सी है तो सी होगा। और बड़ा आसान है देखना। देखो यहाँ पे डायलेक्ट्रिक के वन है, यहाँ पे के टू है, तो दोनों जगह ELECTRIC FIELD घटेगा, बाकी एयर में सेम रहेगा। तो यहाँ पे बढ़ रहा है तो गलत है, यहाँ पे सेम है तो गलत है, यहाँ पे ELECTRIC FIELD एक बार घटा एक बार बढ़ा तो गलत है, यहाँ पे ELECTRIC FIELD दोनों बार घट रहा तो सही है। एक बार ज्यादा इसलिए घटा क्योंकि डायलेक्ट्रिक की वैल्यू ज्यादा थी इसलिए ज्यादा घटा, ज्यादा थी इसलिए ज्यादा घटा। चलो ये सवाल करके दिखाओ एक बार, 2015 का सवाल है। A parallel plate air capacitor of capacitance C is connected to the cell of EMF V and then disconnected from it. अच्छा, disconnected from it मतलब पहले Capacitor को चार्ज करके, पहले Capacitor को चार्ज करके बैटरी हटा लिया। अगर बैटरी हटा लोगे तो चार्ज तुम्हारा सेम रहेगा। A dielectric slab of dielectric constant K which can just fill the air gap between the capacitor. मतलब a parallel plate air capacitor of capacitance C is connected to the cell of EMF V and then disconnected from it. वहां से चार्ज करके हटा लिया। सर चार्ज करके हटा लोगे, बैटरी नहीं लगा हुआ है तो चार्ज सेम रहेगा। डायलेक्ट्रिक डालोगे तो CAPACITANCE तुम जानते हो के टाइम्स बढ़ जाएगा, CAPACITANCE के टाइम बढ़ जाएगा। तो जानते हो Q बराबर CV, charge तुम्हारा है सेम, CAPACITANCE अगर C टाइम बढ़ा तो पोटेंशियल V टाइम घटेगा। तो इसमें से सही ऑप्शन बताओ। The charge change in internal energy हम देख लेंगे। Change sorry the charge on the capacitor is not conserved. नहीं कंजर्व रहेगा ना, चार्ज तो सेम रहेगा। क्या पूछा है? Which of the following is incorrect, गलत पूछा है। तो चार्ज क्या रहेगा? सेम, और ये रहा चार्ज नॉट सेम। अरे भाई साहब यही तो रॉन्ग है, यही तो रॉन्ग आंसर है। बाकी Potential Difference between the plate decreases by k times. देखो Potential Difference decreases by k times, energy stored in the capacitor decreases by k times. Energy देख लेते हैं, एनर्जी को हम लिख सकते हैं Q square by two C. Sir Q square two C क्यों लिखा? क्योंकि चार्ज सेम रखा है, तो इसी के टर्म्स में देखो ना, चार्ज सेम और CAPACITANCE तुम्हारा के टाइम्स बढ़ेगा, तो यहां से तुम्हें साफ साफ दिख रहा है एनर्जी के टाइम्स घटेगा। और इसीलिए एनर्जी का डिफरेंस देखो, एनर्जी फाइनली के टाइम्स घट गया, इनिशियली सेम था सी वी स्क्वायर, देखो इसलिए पहला करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है।
क्लियर है क्या ये बात? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ऐसे सवाल पूछे जाते हैं एग्जाम में। A capacitor having capacitance 1 microfarad with air, अगर एयर था epsilon naught A by D तो वो 1 माइक्रोफैराड था। Filled half with the dielectric as shown, filled half half half, अच्छा half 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 with dielectric as shown, how many times capacitance will becomes, how many times capacitance will become. ये तुम्हारा प्लेट ऐसे है, ये प्लेट थोड़ा गलत बना, ये प्लेट ऐसे है, ये प्लेट ऐसे है, ये पॉइंट है और ये भी। मुझे बस कमेंट करके ये बताओ सीरीज में लगा है कि पैरेलल में लगा है? सीरीज में कैसे लगता है? ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। पैरेलल में कैसे लगता है? देखो इसका एरिया आधा है A by two, half half, इसका आधा ए बाई टू, डिस्टेंस दोनों का सेम है। तो CAPACITANCE कैसे लिखोगे? CAPACITANCE लिखोगे sir epsilon naught by D देखो सेम है, एरिया आधा ए बाई टू इंटू आठ प्लस ए बाई टू चार, ऐसे लिख देंगे। ए बाई टू बाहर निकाल लो तो epsilon naught A by two आठ चार बारह आएगा। कितना आसान है यार। Epsilon naught A by D की वैल्यू वन माइक्रोफैराड दी हुई है पहले से, तो वन और ये कटेगा छह। क्या समझ में आया? सिक्स टाइम्स बढ़ रहा है। क्या समझ में आया? सिक्स टाइम्स बढ़ रहा है। बस अब लास्ट टॉपिक बचा है सी इक्विवेलेंट। बस मैक्सिमम मैक्सिमम आधा घंटा, 156 पेज पे है, 165 पेज तक आपको जाना है, मैक्सिमम मैक्सिमम आधा घंटा बस। बेटा कंप्लीट चैप्टर बहुत बड़ा है ये, सात, सात घंटा तीस मिनट में खत्म कर लिया। This is the good good very good achievement. और हर टॉपिक पे खुल के सवाल कराया है, खुल के एकदम दिल खोल के सवाल कराया है, सारे PYQ कवर किए हैं, हर चीज कवर किया है। पोटेंशियल, पोटेंशियल में आप अपने रेगुलर क्लास में जितने सवाल नहीं किए होंगे ना उससे ज्यादा मैंने कराया। पोटेंशियल, पोटेंशियल में मैंने कम से कम पचास सवाल कराए, पचास। बोलने में ना आदमी की हिल जाती है। देखिए यहाँ पे, in the arrangement shown find the equivalent capacitance between A and B. एकदम neet लेवल के सवाल है। ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट CAPACITANCE निकालना। देख ये तुम्हारा पैरेलल कॉम्बिनेशन में सिंपल एडिशन होता है, तो बीस दस तीस, ये क्या हो जाएगा तीस और ये पंद्रह। सीरीज में पैरेलल जैसा एडिशन होता है, तो तीस गुना पंद्रह बटा तीस प्लस पंद्रह, तो ये हो जाएगा तीस गुना पंद्रह बटा पैंतालीस, ये तीन, दस माइक्रोफैराड आंसर आ रहा, दस माइक्रोफैराड आंसर आ रहा।
क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? Next, find the equivalent capacitance of the combination between A and B. A and B के बीच में इक्विवेलेंट CAPACITANCE आपको निकालना है। सुनो ध्यान से, जब भी इस तरह का सवाल हो, जब भी इस तरह का सवाल हो, पोटेंशियल मेथड से करो। मतलब मान लो यहां का पोटेंशियल कुछ वीए है, तो बेटा जब तक बीच में बैटरी और CAPACITOR नहीं आएगा पोटेंशियल वही रहेगा, मतलब वो पॉइंट सेम रहेगा। अगर ये पॉइंट ए है तो यहाँ कोई बैटरी नहीं, कोई CAPACITOR नहीं, कोई बैटरी नहीं, कोई CAPACITOR नहीं, ये भी पॉइंट ए है। अगर ये पॉइंट आपका बी है तो ये भी बी है, बी है, बी है, ये बी है। ए को साइड में बनाओ, बी को भी साइड में बनाओ, और मुझे बताओ कि क्या ये सी वन ए और बी के बीच कनेक्टेड है? हाँ सर, ये सी वन ए और बी के बीच कनेक्टेड है। क्या ये सी टू भी ए और बी के बीच कनेक्टेड है? हाँ, सी टू भी ए और बी के बीच कनेक्टेड है। क्या ये भी सी थ्री भी ए और बी के बीच कनेक्टेड है? हाँ, सी थ्री भी ए और बी के बीच कनेक्टेड है। तो सी इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा? C one plus C two plus C three. C one plus C two plus C three is your correct answer. Next देखिए बेटा, ये है शॉर्ट सर्किट का सवाल, बहुत बढ़िया सवाल है, एक बार इसको करिए, बस एक मिनट, पांच मिनट का ब्रेक, पांच मिनट नहीं, एक दो मिनट का ब्रेक लेता हूं मैं, ठीक है। इस सवाल को, ये थोड़ा शॉर्ट सर्किट का सवाल है। <laughs> इधर आ गया मैं। चलो देखो, for the following circuit the equivalent capacitance between P and Q, क्या जवाब बता रहे हैं बच्चे? चौथा कह रहे हैं, देखते हैं। देखो बेटा ऐसा है कि ये पॉइंट तुम्हारा P है और यही पॉइंट P रहेगा। ये P है तो ये यहां पे, यहां पे कोई बैटरी नहीं है, सिंपल वायर है, तो ये P रहेगा। अगर ये Q है तो आगे Q नहीं जाएगा। अगर मान लो ये X है तो ये पॉइंट X, तो ये पॉइंट X, और यही से तार गया है तो ये पॉइंट आपका X होगा। समझना आप ध्यान से। क्या मैं कह सकता हूं कि ये पॉइंट P और ये पॉइंट P, तो ये दोनों कैपेसिटर सीरीज में होंगे? क्या मैं कह सकता हूं? नहीं, ये दोनों C सीरीज में नहीं है क्योंकि बीच में डिस्टरबेंस है। ये दोनों C सीरीज में नहीं है क्योंकि इधर X है, मानता हूं इधर X है, लेकिन बीच में पॉइंट P है, ये दोनों सीरीज में नहीं है। क्या ये दोनों सीरीज में है? हाँ, ये दोनों सीरीज में है क्योंकि बीच में कोई डिस्टरबेंस नहीं, दोनों सीरीज में। और इसके दोनों तरफ पोटेंशियल X और X का है, तो ये दोनों शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। शॉर्ट सर्किट का क्या मतलब होता है कि मान लो ऐसा कैपेसिटर है और इसको दोनों तरफ ऐसे मिला दो, तो इसकी CAPACITANCE क्या होगी? अनडिफाइंड। अब ध्यान से देखो, एक अननोन पॉइंट P, दूसरा अननोन पॉइंट Q, और बीच में एक अननोन पॉइंट आपने X माना, तो ये P और X के बीच में कैपेसिटर है। बहुत बढ़िया, P और B X के बीच में कैपेसिटर है। ये X और P के बीच में कैपेसिटर है, X और P के बीच में कैपेसिटर है। ये हो गया, ये हो गया, ये भी P और X के बीच में, ये भी P और X के बीच में, चलो हो गया एक दो और ये तीन। देखो ये PX, ये भी PX, ये भी PX, ये शॉर्ट सर्किट खत्म। ये X और Q के बीच में, X और Q के बीच में, ये सीरीज में C C C, ये हो जाएगा आपका थ्री सी, और इसके साथ ये C सीरीज में करोगे इंटू C बटा थ्री सी प्लस सी, ये हो जाएगा three C by four. Concept clear है शॉर्ट सर्किट का एकदम जोरदार तरीके से कंसेप्ट क्लियर है बेटा शॉर्ट सर्किट का। इस तरह का सवाल बहुत पूछा जाता है। रैंडमली आपको क्या बोल देंगे कि एक प्लेट लिया ये, एक प्लेट ले आइए, एक प्लेट ले आइए, एक प्लेट ले आइए। तो बताइए इसकी इक्विवेलेंट CAPACITANCE क्या हो जाएगी। जब भी बेटा ऐसा सवाल आपके सामने आए और आपसे इक्विवेलेंट CAPACITANCE पूछे तो सबसे पहला जो शॉर्ट ट्रिक मैं इसमें समझा रहा हूं, ध्यान से याद रखना, कितने Capacitor बनेंगे, कितने Capacitor बनेंगे। पहले सवाल सॉल्व करने से पहले यह तो देख लो कि कितने Capacitor बनेंगे। बताओ यहां पे कितने Capacitor बन जाएंगे, कितने, जितने गैप है, जितने गैप है, कितने Capacitor बनेंगे बताओ। तो यहां पे Capacitor बनेंगे एक, दो, तीन, तीन Capacitor बनेंगे। जितने गैप है उतने Capacitor बनेंगे। बच्चा कह रहा है पांच बनेंगे, नहीं बेटा, गैप के बराबर, गैप के बराबर, ठीक है। और ये पॉइंट ए दिया, ये पॉइंट बी दिया, जितने भी पॉइंट होते हैं ए और बी उसको बीच में ऐसे बना लो। सर ठीक है, ये ए हो गया पूरा और सर ये हो गया बी, इसको क्या मानोगे, इसको ए है क्या, नहीं, ए से नहीं कनेक्टेड है, बी है क्या, नहीं, तो जो नहीं पता उसको एक्स मान लो, एक्स को बीच में मान लो। अब मुझे बताओ ये गैप किसके बीच है सर, एक्स और ए बी के बीच, तो एक्स और बी के बीच एक Capacitor बनेगा। ये ये गैप किसके बीच है सर, ये गैप है एक्स और ए के बीच, तो एक्स और ए के बीच एक Capacitor बनेगा। ये गैप किसके बीच है सर, एक्स और ए के बीच, तो एक्स और ए के बीच एक और Capacitor बनेगा। ये सी और सी पैरेलल में क्या हो जाएंगे सर, टू सी, उसके बाद एक सी यहां पे बचेगा सीरीज में, टू सी और सी सीरीज में हो जाएगा बेटा टू सी बाई थ्री आपका आंसर। बताओ मजा आया, टू सी बाई थ्री समझ आया? अब इस तरह के सवाल कुछ भी आएंगे बड़े आसानी से आप कर सकते हो। ये लैडर सीरीज है, ये भी हम आपको कराएंगे। इस तरह के सवाल और है क्या, हम आपको प्रैक्टिस के लिए थोड़ा बनाते हैं। अरे रुक जा भाई, ये हैंग कर रहा है। <laughs> अरे बड़ी मेहनत से तो यहां तक पहुंचा है। 168 तक सवाल है बेटा, बहुत आसान है। चलो ये करके दिखाओ पहले, हम फिर करते, ये करके दिखाओ, चलो ये करके दिखाओ, मजा आएगा। ए और बी के बीच में CAPACITANCE निकालो, मजा आएगा बेटा, मजा आएगा, करो। ए और बी के बीच में CAPACITANCE निकाल के बताओ, ए और बी के बीच में CAPACITANCE निकाल के बताओ, मजा आएगा, करो।
तो देखो कैसे करोगे सर, अगर ये पॉइंट ए है तो यहां पे कोई कैपेसिटर नहीं लगा, ये भी पॉइंट ए है। अगर ये पॉइंट ए है तो यहां बीच में एक सीधा तार यहां पहुंच गया तो ये भी पॉइंट ए है। तो यहां पे कोई शॉर्ट सर्किट हो रहा है क्या? यहां पे कोई शॉर्ट सर्किट हो रहा है क्या? हाँ, ये वाला शॉर्ट सर्किट हो रहा। क्यों सर? ये पॉइंट ए और घुमा के ये पॉइंट भी है, तो ये शॉर्ट सर्किट हो रहा, ये गलत हो जाएगा। तो ये ए और बी के बीच और ए और बी के बीच दोनों पैरेलल, तो सी ए बी आपका हो जाएगा टू सी। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, मजा आ गया एकदम, एकदम जोरदार, एकदम जोरदार। एक क्यूब प्रॉब्लम होता है, क्यूब प्रॉब्लम कि सारे साइड के लॉन्ग एक एक कैपेसिटर लगा दिया सी का, सारे कैपेसिटर के लॉन्ग एक एक कैपेसिटर लगा दिया, सारे साइड के लॉन्ग एक एक कैपेसिटर लगा दिया। यहां पे मैं बना लेता हूं, यहां पे मैं बना लेता हूं, सारे साइड में एक एक कैपेसिटर लगा दिया। देखो ऐसे सर बहुत हो जाएंगे। अरे बहुत कितने हो जाएंगे जरा बताना, कितने होंगे बोल, नंबर ऑफ कैपेसिटर बोल, नंबर ऑफ कैपेसिटर बोल तो यहां पे कितने हो जाएंगे, नंबर ऑफ कैपेसिटर बोल तो कितने हो जाएंगे, एक दो तीन चार, चार इधर चार ऊपर, आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह होंगे और क्या, बारह होंगे। तो इसमें तुमसे पूछेगा कि एक साइड, ये point A B, A B के लॉन्ग CAPACITANCE बताओ, साइड के लॉन्ग, कोई भी दो साइड चूज कर लो उसके लॉन्ग कैपेसिटर बताओ। इसमें तुमसे पूछ सकता है कि फेस डायगोनल के लॉन्ग ए और सी के बीच CAPACITANCE बताओ, ए और सी के बीच। इसमें तुमसे पूछ सकता है बॉडी डायगोनल के बीच बताओ, ए और डी के बीच। तीन ही सवाल बनते हैं। एक बनेगा तुम्हारा, ध्यान सुनना, एक बनेगा तुम्हारा साइड के लॉन्ग ए बी, एक बनेगा तुम्हारा बॉडी के लॉन्ग ए सी, एक बनेगा तुम्हारा फेज के लॉन्ग एडी, मतलब सॉरी फेज के लॉन्ग एसी और ये बॉडी डायगोनल हो गया। अच्छा आंसर मैंने लिखा हुआ है क्या, मिटा देता हूं, आंसर मिटा दो, ये बनेगा। और इसका एक एक कैलकुलेशन एक एक पेज का है। यहां पे एक जोरदार तरीका मैं आपको बताऊंगा, एक जोरदार तरीका बताऊंगा। पहले क्या लिखा आपने, अलोंग साइड, अलोंग साइड, ये क्या है बेटा, अलोंग फेज, किसी भी फेज के अलोंग, अलोंग फेज। ये क्या है बेटा, along body diagonal, body diagonal, along face diagonal, ये भी face diagonal. Along face diagonal का मतलब है कोई भी फेज ले लो, जैसे ये फेज ले लिया तो डी और इस पॉइंट के बीच बताओ, या तुम यहां और यहां के बाद बताओ, है ना, फेज के अलोंग बताओ। तो पता है कैसे लिखते हैं, पता है कैसे लिखते हैं, पता है कैसे लिखते हैं गाइस फ्रॉम ग्वालियर बेटा? शॉर्ट सर्किट जब भी दो कैपेसिटर के, सॉरी सॉरी जब भी कैपेसिटर के दोनों एंड के लॉन्ग पोटेंशियल बराबर हो जाए उसको शॉर्ट सर्किट कहते हैं बेटा, ठीक है ना, उसको शॉर्ट सर्किट कहते हैं। सुनो सुनो, तो पहले क्या निकाल रहे हो तुम? Along side, along face diagonal, along body diagonal. तुम्हें गिनती आता है? गिनती काउंटिंग आता है? काउंटिंग काउंटिंग आता है? काउंट कर लो, पूरा हो जाएगा। सर मतलब, मतलब एक दो तीन चार पांच छह सात, आंसर। एक से सात तक गिनती गिन लो बस, खत्म। समझ में आया क्या क्या किया मैंने? बारह बटा दस, पांच बटा दस, पता नहीं क्या लिख रहा है। कैसे किया बोलो? गिनती गिनना आता है क्या? एक दो, ऐसे गिनती गिनना है। एक दो तीन चार पांच छह, लास्ट में सात है। देखिए इधर, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये तुम्हारा सी ए बी, ये तुम्हारा है सी ए सी, ये तुम्हारा है C A D, C C C, खत्म। कितने लोगों को याद हो गया ये? कितने लोगों को याद हो गया ये? सर क्या ये सच में से ऐसा होता है? <laughs> ले आंसर ये रहा, गिनती गिन ले, ए बी ए सी और ए डी। देख एक दो, फिर देख नीचे तीन, ऊपर चार, फिर नीचे पांच, ऊपर छह और ये सात। फिर से बताऊं, देखो एक दो, पहले पहले तीनों बटा कर लो। जब भी तुम्हें कोई एक पूछेगा एग्जाम में, अगर पूछता तो कोई एक पूछेगा, कैसे करोगे देखो, ऐसे तीन बटा कर लो, एक दो तीन चार पांच छह सात। ये बताओ क्या है सर? ये है साइड के लॉन्ग, ये है फेज के लॉन्ग और ये है बॉडी डायगोनल के लॉन्ग।
याद हो गया क्या? याद हो गया क्या? चलो ये सवाल कराओ, थोड़े आसान आसान सवाल पहले करा देता हूँ, फिर जोरदार सवाल तो बाद में करा ही दूंगा। सुन ये सवाल देखना, ये पॉइंट पे बेटा ए और ये पॉइंट आपका बी, यहाँ पे Capacitor लगा सी, यहाँ पे लगा सी सी, यहाँ पे लगा चार सी, यहाँ पे लगा आठ सी, मतलब एट Capacitor यहाँ पे लगे। कितने लगे? एट Capacitor, एट Capacitor. उसी तरीके से यहाँ पे सोलह Capacitor, बत्तीस capacitor, up to infinity, up to infinity. तो बताओ ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट CAPACITANCE क्या हो जाएगा? What is the equivalent capacitance A and B? What is the equivalent capacitance A and B? अच्छा गाइस फ्रॉम ग्वालियर स्पैमर था, अरे यार कोई बात नहीं बेटा, मैं समझा कि सच में कुछ डाउट पूछ रहा है तू। <laughs> होता है, होता है, इंसान है, आंखें धोखा खाती है यार, आंखें धोखा खाती है, है ना। चलो ये करके दिखाओ। तो बेटा यहां पे बनेगा, हिंट दे देता हूं, ये बनेगा तुम्हारा जीपी सीरीज और इसमें सी ए बी बराबर आएगा टू सी। क्लियर है बेटा? क्लियर है बेटा? कैसे करोगे ये तुम्हें मैंने बता देता हूं कि देखो ये ए है तो ये सारा पॉइंट ए है, और ये बी है तो ये सारा पॉइंट बी है, ये सी और ये सीरीज में सी बाई टू, ये सी बाई फोर, ये सी बाई एट, तो सी ए बी कुछ इस तरह से आएगा, एक यहां पे सी और इसके साथ ये पैरेलल में होगा सी बाई टू, तो सिंपल एडिशन, इसके साथ ये पैरेलल में होगा सी फाइव फोर, तो सिंपल एडिशन, ये होगा C by eight and so on. इसको जोड़ोगे तो ये आ जाएगा तुम्हारा टू सी। क्लियर है क्या बेटा? वाह यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो चलो ऊपर चलते हैं फिर से। अब बचा चार सवाल बचा एकदम। लैडर सर्किट का कंसेप्ट समझाता हूं पहले। देखो बेटा, लैडर सर्किट के सवाल वैसे तो एग्जाम में कम आते हैं, मतलब नहीं आया है neet में अभी तक, ना तो रेसिस्टेंस से ना तो Capacitor से, लेकिन फिर भी एक बार सीख लो, क्या पता पूछ ले, है ना, एक बार सीख लो। जैसे मान लो कि समुंदर में से एक लोटा पानी बाहर निकाल लोगे तो समंदर में कितना पानी कम हो जाएगा? तुम्हारा कोई भरोसा नहीं है, बोलोगे सर एक लोटा पानी समंदर में कम हो जाएगा। मैं अगर सिंपल तुमसे पूछूं कि समंदर में से एक लोटा पानी मैंने बाहर निकाल लिया, एक लोटा पानी मैंने बाहर निकाल लिया, तो समंदर में कितना पानी कम हो जाएगा? एकदम एकदम जहर सवाल, जहर जवाब दोगे तुम। कितना पानी कम हो जाएगा? बोले एक लोटा पानी कम हो जाएगा। कह रहा है एक लोटा पानी कम, अबे सेम रहेगा, नो चेंज, समंदर सूख जाएगा। अच्छा चलो एक काम करते हैं, समंदर में एक लोटा पानी डाल देते हैं, तो समंदर में कितना पानी बढ़ जाएगा? अगर मान लो तुम बिहार से चले गए गोवा और बिहार से एक लोटा पानी ले गए और गोवा जाके समंदर में डाल दिए, तो गोवा के समंदर में कितना पानी बढ़ जाएगा बताओ? तो एक लोटा पानी बढ़ जाएगा, कोई चेंज नहीं आएगा बेटा, इनफाइनाइट पानी है वहां पे, कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। उसी तरीके से यहां पे लैडर सर्किट क्या होता है कि ये और ये Capacitor का एक यूनिट है। यहां पे देखो ये Capacitor का जो यूनिट है वो मैं बता रहा हूं, एक वर्टिकल Capacitor ये लगा बेटा सी और ये टू सी, ये टू सी, ये आपका ए बी पॉइंट। इसी तरह के बहुत सारे ऐसे लगा लेते हो, देखो ना, इसी तरह के देखो ना, ये सी, एक वर्टिकल सी और horizontal two C, vertical C horizontal two C, vertical C horizontal two C, vertical C horizontal two C. इसी तरीके के बहुत सारे Capacitor का यूनिट लगा है। ऐसे ऐसे कितने लगे हैं, ऐसे ऐसे कितने लगे हैं, ऐसे ऐसे बेटा इनफाइनाइट लगे हैं ऐसे ऐसे यूनिट। मैं एक बार तुम्हें दिखाता हूं, यहां पे मजा आएगा। एक मिनट, ये मजा नहीं आएगा, हिल जाएगा, हिल जाएगा, रुको बताता हूं। एक ये लगा, ऐसा यूनिट एक और बनाता हूं, देख देखो ऐसा यूनिट बना ना, दूसरे कलर से चमक रहा है, देखो ये सी और टू सी। ऐसा ही एक यूनिट और बनाता हूं, देखो एक वर्टिकल यहां पे सी और एक टू सी, ऐसा यूनिट एक और बनाता हूं, देखो, और ऐसा ऐसा कितने बनाता हूं, इंफिनिटी बनाता हूं। इसी को बोलते हैं लैडर सीरीज, इसी को बोलते हैं लैडर सीरीज। अब बेटा सुनो ध्यान से, मान लो कि ये पॉइंट ए है और ये बी है, इसमें से एक हटा के एक पॉइंट यहां पे सी डी मानता हूं मैं, एक हटा दिया मैंने, एक हटा दिया, बिल्कुल यहां से हटा दिया। अगर एक हटा दिया और यहां पे पॉइंट सी डी मान लिया, लेट लेट सी डी के इक्विवेलेंट जो इक्विवेलेंट CAPACITANCE आएगा, एक्स वाई मान लेता हूं, सी डी से कंफ्यूज हो जाएंगे हम क्योंकि सी CAPACITANCE भी है। ये पॉइंट एक्स और ये पॉइंट वाई मान लेता हूं। Let capacitance between X and Y is C, मतलब X and Y is C naught.
माना, लेट सब लिख दिया हिंदी अंग्रेजी सब में। अगर मैं मानता हूं कि एक्स और वाई के बीच में CAPACITANCE सी नॉट है, मान लिया एक्स एंड वाई के बीच में CAPACITANCE कितना है, सी नॉट है। अब एक्स एंड वाई के बीच में CAPACITANCE सी नॉट, मतलब ये सारा हटा के यहां पे सी नॉट मानूंगा मैं। एक्स एंड वाई के बीच में CAPACITANCE कितना मान लिया, सी नॉट। और एक लैडर, एक यूनिट और बचा है C and two C, A और बी के बीच में। अगर इस सी नॉट को इसके साथ जोड़ दूं तो फाइनली ए और बी के बीच में CAPACITANCE कितना होगा, इस सी नॉट से ज्यादा कि सी नॉट के बराबर, सी नॉट से ज्यादा कि सी नॉट के बराबर, बताओ। एम आर स्टार भी बताऊंगा, इसका चिंता मत करो। तुम मुझे बताओ कि यहां से एक यूनिट हटा के CAPACITANCE आया सी नॉट, अब एक यूनिट और लगा दूंगा तो CAPACITANCE ए और बी के बीच क्या होगा, सी नॉट से ज्यादा, सी नॉट से कम कि सी नॉट के बराबर। अरे मेरे भाई, ये लोटा वाली सवाल है, लोटा वाला सवाल है कि ऐसे ऐसे बहुत सारे हैं। तो एक हटा के मान लो इक्विवेलेंट CAPACITANCE तुम्हारा आया सी नॉट, तो एक लगा भी दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो सी नॉट ही आएगा। ये कह रहा है ज्यादा, इक्वल इक्वल इक्वल, बेटा समझो, एक कह रहा है ये वही वही तुम्हें जो हंसी आ रहा था ना कि एक लोटा पानी डाल देंगे तो पानी समंदर में बढ़ जाएगा। हे भगवान, कहां हो, धरती पे आओ, कैसे कैसे प्रोडक्ट बनाए हो। मतलब तुम्हें देख के ना, तुम्हें देख के ना मुझे एक बात पे तो भरोसा हो गया कि ऊपर भगवान भी सही से काम नहीं कर रहे हैं, ऊपर भगवान भी सही से काम नहीं कर रहे हैं। कैसा कैसा प्रोडक्ट बना के नीचे भेज रहे हैं, तुम खुद को देखो। अरे मेरे लाल, <laughs> मैं कह रहा हूं कि ऐसे ऐसे बहुत सारे हैं, तो बहुत सारे में से अगर एक हटा दूं और CAPACITANCE सी नॉट मान लेता हूं और एक लगा दूं तो भी कैप्स कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक हटाने और एक लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक हटाने और एक लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस सी नॉट में एक यूनिट और जोड़ दूं तो ये सी नॉट ही रहेगा। अब चलो जोड़ते हैं, ये सी नॉट <clears throat> यहां देखो इस ए और ये पॉइंट है बी, तो इस ए और बी के बीच में ये दोनों सीरीज में है, तो सी नॉट और टू सी सीरीज में क्या हो जाएगा, टू सी सी नॉट बटा two C plus C naught, उसके साथ ये पैरेलल में है प्लस सी बराबर सी नॉट, ये इक्वेशन बनेगा।
plus C, यहां फिर से लिखता हूं मैं, ये दोनों सीरीज में है तो ये बनेगा two C into C naught बटा two C plus C naught, ये दोनों सीरीज में two C into C naught बटा two C plus C naught series में, ये जो भी आएगा इसके साथ ये पैरेलल है तो सिंपल एडिशन सी जोड़ के सी नॉट के बराबर आएगा, तो ये इक्वेशन बनेगा। इसको अगर हम थोड़ा सॉल्व करें, इसको अगर हम थोड़ा सॉल्व करें <clears throat> तो ये होगा तुम्हारा two C C naught plus, इसको इससे प्रोडक्ट करोगे तो ये होगा टू सी स्क्वायर, देखो two C into C, two C square plus C naught C, ये सी नॉट सी बराबर, इससे प्रोडक्ट करोगे इसको, नीचे एलसीएम लिया इसको इधर ले गए तो आएगा two C C naught plus C naught का स्क्वायर। यहां से टू सी सी नॉट और ये टू सी सी नॉट कट जाएगा, हमें सी नॉट की वैल्यू चाहिए तो सी नॉट का होल स्क्वायर देखो, सी नॉट का होल स्क्वायर, ये दोनों टर्म इधर जाएगा तो C naught C minus two C square. यहां पे सी नॉट स्क्वायर का क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, क्या बनेगा? C naught square, C naught तुम्हारा वेरिएबल है जो तूने माना था, ये इक्वेशन देख, अरे यार, minus C naught C minus two C square minus C naught C C C naught minus two C square is equal to zero. तो बेटा ये जो सी है ना वो CAPACITANCE है और सी स्क्वायर का क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना, मतलब सी नॉट का क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना। ऐसा जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है ना, x square plus b x plus c is equal to zero, तो ऐसे कंपेयर करोगे, कंपेयर करोगे दोनों इक्वेशन को, तो जैसे सी नॉट का क्वाड्रेटिक है वैसे ही एक्स का क्वाड्रेटिक है। यहां पे यहां पे यहां पे ए की वैल्यू अगर इससे कंपेयर करोगे तो क्या आएगा, वन आएगा। बी की वैल्यू इससे कंपेयर करोगे तो क्या आएगा, माइनस सी आ रहा। और यहाँ पे ये ये इसको कांस्टेंट को तुम डी बोल दो ऐसे, ये तुम्हारा कांस्टेंट होता है, इस डी की वैल्यू ऐसे कंपेयर करोगे तो क्या आएगा, माइनस टू सी स्क्वायर आएगा। अब यहां से क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या लिखते हो, तो x is equal to minus b plus minus root under b square minus four a c बटा टू ए। इसमें एक चीज याद रखना, CAPACITANCE को हम घटाते नहीं, तो इस फॉर्मूले में हम माइनस के जगह पे सिर्फ प्लस यूज करेंगे बस। यहां से तुम्हें जैसे x की वैल्यू आती है यहां से सी नॉट की वैल्यू निकल के आ जाएगी। चलो निकालते हैं, b की वैल्यू बोलो तो माइनस सी, b की वैल्यू माइनस सी है, माइनस बी फॉर्मूले में आया तो यहां पे आएगा आपका c plus root under b square, तो माइनस सी का whole square c square minus four, a की वैल्यू वन और सी की वैल्यू तुम्हारा two c square, minus two c square तो ये प्लस हो जाएगा बटा two multiply one C naught. तो C naught is equal to आएगा आठ c square plus nine c, c square nine c square, तो c plus root under nine c square बटा टू, नाइन सी स्क्वायर हो जाएगा तुम्हारा रूट के बाहर three c, three c plus c ये हो जाएगा फोर सी, फोर सी बटा two is equal to two c.
ठीक है मोहित कुमार कश्यप, ये जब नहीं आता है तो इतना मेहनत क्यों? तो लिख के ले ले, कंपाउंडर भी नहीं बन पाएगा। अब इसको लगेगा मिर्ची, लगा ले जहां लगाना है, ठीक है। अब सुन, अब सुन, अब सुन, क्या इसका कोई एमआर स्टार हो सकता है? बहुत जोरदार, बहुत जोरदार। क्या सुन, खतरनाक एमआर स्टार बताऊंगा, एकदम ही खतरनाक। सुन ध्यान से बेटा, यहां पे मैंने बोला कि एक यूनिट हटा के यहां पे CAPACITANCE तुम मान लो सी नॉट। अब तुम मुझे बताओ, इस सी नॉट को अगर मैं सीरीज में जोड़ूंगा तो सीरीज में जो CAPACITANCE आएगा दोनों CAPACITANCE के, दोनों CAPACITANCE से कम ही आएगा। तो सी नॉट और टू सी का कम आएगा ये, इसको, इसको सी नॉट और टू सी को सीरीज में जोड़ के मैं एक्स मान लेता हूं। चलो, तो ये मान लो आ गया एक्स। अब ये एक्स और सी को हम पैरेलल में जोड़ रहे हैं, तो अगर एक्स और सी को हम पैरेलल में जोड़े, तुम समझ रहे हो, मैं बताता हूं तुम्हें, मैं बताता हूं तुम्हें। ये तुम्हारा पॉइंट ए, ये तुम्हारा पॉइंट बी। एक CAPACITOR यहां पे जोड़ा है मैंने सी, और यहां पे जोड़ा है मैंने टू सी, यहां पे मैंने CAPACITANCE मान लिया है सी नॉट। अब जो मैं तुम्हें कह रहा हूं ना उसको ध्यान से सुनना, मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा। ये टू सी और ये सी नॉट को जोड़ के मैं कुछ एक्स मान लेता हूं, तो ठीक है एक्स मान लेता हूं। और ये एक्स और ये सी क्या है सर? पैरेलल में। पैरेलल में जब जोड़ते हैं तो जो भी इसका सी ए बी आएगा, क्या पैरेलल कॉम्बिनेशन में दोनों CAPACITANCE से ज्यादा आंसर होता है? पैरेलल कॉम्बिनेशन में सी इक्विवेलेंट दोनों CAPACITANCE से ज्यादा आता है। तो एक्स और सी को जब जोड़ोगे तो सी ए बी तुम्हारा सी से ज्यादा आएगा। मतलब पक्की बात है, ऑप्शन में वही तुम टिक करो जो तुम्हें सी से ज्यादा आंसर दिख रहा। अच्छा सर, जो एक्स की वैल्यू होगी वो टू सी और सी नॉट दोनों से कम आएगी क्या? हाँ, जो भी सी नॉट और टू सी को सीरीज में जोड़ के एक्स आएगा वो टू सी से भी कम आएगा। सर अगर मान लो ये टू सी होता तो टू सी से कम आएगा, मुझे पता है कम आएगा, लेकिन अगर टू सी होता तो सर टू सी और सी सीरीज में जोड़ के थ्री सी आता, लेकिन टू सी से कम है तो ये थ्री सी से कम आएगा। मतलब सही आंसर वही होगा जो C three C and C के बीच आए, सी एंड थ्री सी के बीच है, वही सही आंसर होगा। ये है तेरा एमआर स्टार। फिर से बताता हूं, फिर से बताता हूं, चिंता मत कर बेटा, चिंता मत कर, समझा के जाऊंगा, चिंता मत कर, समझा के जाऊंगा। ये तेरा देख सर्किट है, ये तेरा सर्किट है, ऐसे ऐसे अप टू इंफिनिटी तक लगे। अगर ऐसा सवाल आए ना, एक सेकंड में आंसर आएगा। देख इधर, ये ए और ये बी, ये सी, ये टू सी, ये सी, ये टू सी, ये सी, ये टू सी। मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि मान ले, एज्यूम कर ले कि तेरा सी ए बी एक्स आया, ये मैंने मान लिया, सी ए बी मैंने एक्स मान लिया। अब यहां से यहां के बीच में CAPACITANCE तेरा एक्स आ गया। अब अप टू इंफिनिटी है, मान ले कि आंसर तेरा एक्स आ गया, क्या इसमें एसआई यूनिट एक और जोड़ दूं तो कोई फर्क पड़ेगा? नहीं सर। तो एक और यूनिट अगर मैं जोड़ दूं, ये टू सी और ये सी, तो क्या इसका आंसर भी हमें वही एक्स ही आना चाहिए? हाँ सर ठीक है। तो इसके बीच में जो भी आंसर आएगा, क्या वो इन दोनों को सीरीज में जोड़ के आएगा? सीरीज में जो इक्विवेलेंट CAPACITANCE होता है, जो भी होगा वो टू सी और एक्स से कम आएगा। और जब मैं इस दोनों को पैरेलल जोड़ूँगा तो मेरा आंसर जो फाइनल आएगा वो सी से ज्यादा होगा, मतलब सी ए बी सी से ज्यादा होना चाहिए। अगर ये टू सी होता तो टू सी और सी पैरेलल में जोड़ के थ्री सी आता, लेकिन चूंकि ये टू सी से कम है तो ये थ्री सी से कम आएगा, मतलब मेरा आंसर सी और थ्री सी के बीच आएगा। कितने लोगों को यह बात फील आया? फील है भाई, फील है। कितने लोगों को यह बात फील आया कि सी और थ्री सी के बीच आएगा? अगर मैं ऐसा सर्किट बनाऊं, मैं ऐसा सर्किट बनाऊं, एक और नया सर्किट बनाता हूं, चल ऐसा सर्किट बनाऊं, नया सर्किट है बेटा, ध्यान से देखना, इसका यूनिट समझा समझना जिसके रिपीटेशन से ये बन रहा है, इसका यूनिट समझना जिसके रिपीटेशन से ये बन रहा है, समझना। हमें बताना है इक्विवेलेंट CAPACITANCE बिटवीन ए बी, ये सी, ये टू सी, ये सी, ये टू सी, ये सी, ये टू सी, सी, ये टू सी। मुझे एमआर स्टार दो, मुझे इसके लिए एमआर स्टार दो। चलो ये क्वेश्चन है, मुझे इसके लिए एमआर स्टार दो, सी ए बी निकालना है मुझे, मुझे इसके लिए एमआर स्टार दो। तो पता है इसका एमआर स्टार क्या होगा? पता है इसका, पता है इसका एमआर स्टार क्या होगा? मेरी बात सुन, सुन, इसके रिपीटेशन से बना ये सी, ये पहले हॉरिजॉन्टल फिर vertical, horizontal vertical, horizontal vertical, इसका ये यूनिट है। अगर मैं इस पॉइंट को कोई भी पॉइंट मान लेता हूं एक्स एंड वाई, इसके बीच CAPACITANCE मान लेता हूं मैं कुछ एक्स, एक्स एंड वाई के बीच में CAPACITANCE मान लेता हूं एक्स। अगर मैं इस एक्स और वाई के बीच में CAPACITANCE एक्स मान लिया, ऐसा एक और पार्ट में लगा दूं, ऐसा एक और पार्ट में यूनिट लगा दूं, ये सी एंड टू सी, तो इसका जो भी आंसर आएगा वो कैसे निकालेंगे? देखो इसको पैरेलल में जोड़ेंगे, सर पैरेलल में जोड़ने से ये टू सी से ज्यादा होगा, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद इस सी के साथ ये जो पैरेलल में जोड़ के आएगा, इस सी के साथ सीरीज में जोड़ूंगा, सर सी इक्विवेलेंट लॉक करो, चाहे कुछ भी कर लो, सी से कम ही आएगा आंसर, लेस देन सी। तुम जो भी इसका क्वाड्रेटिक आंसर लाओगे 200% तो सी से कम होगा, 200% सी से कम होगा। मैं बता रहा हूं, एक यूनिट ये है, एक यूनिट ये है, एक यूनिट ये है। अगर एक यूनिट छोड़ के मैं CAPACITANCE एक्स मान लेता हूं तो एक यूनिट लगा के भी एक्स आएगा। एक्स और टू सी का पैरेलल कॉम्बिनेशन मान लो कुछ आया, मान लो कुछ वाई आया, मान लो एक्स एंड टू सी का पैरेलल कॉम्बिनेशन कुछ भी आया, ये क्या आएगा? टू सी प्लस एक्स आएगा। ये two C plus X parallel में जोड़ के क्या एक्स के साथ सीरीज में जोड़ोगे तभी फाइनल आंसर आएगा। और सीरीज में जब एक्स जोड़ रहे हो, सीरीज में जब एक्स जोड़ रहे हो तो पक्की बात है, मैं कह रहा हूं इसको जोड़ोगे पैरेलल में, फिर इसके साथ ये सीरीज में जोड़ोगे सी को, तो अगर सीरीज में जब हम जोड़ते हैं तो जो भी छोटा होगा उससे भी कम आंसर आएगा, आ ही नहीं सकता सी से ज्यादा। बेटा अगर समझ आया तो जोरदार आग लगा के बता दो, जोरदार आग लगा के बता दो, ये फील आया कि नहीं आया? मुझे डर लग रहा है थोड़ा। फील आया कि नहीं आया? फील आया कि नहीं आया? लेस देन टू आर होगा। फील आया कि नहीं आया बताओ। अरे भाई साहब, अरे भाई साहब, सब तो हो गया, बचा क्या फिर? एक सिमेट्रिक सर्किट बचा, वो मैं करा देता हूं। ये एक पहले करो, पहले ए और बी के बीच CAPACITANCE निकालना है। पहले मैं इसमें मिस, प्रिंटिंग मिस्टेक थोड़ा ठीक कर देता हूं। सारे Capacitor की वैल्यू सी है, तो ए और बी के बीच में CAPACITANCE निकाल के दिखाओ। ए और बी के बीच में CAPACITANCE निकाल के दिखाओ। ए और बी के बीच में CAPACITANCE निकाल के दिखाओ। करंट इलेक्ट्रिसिटी में ऐसे ही कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। करंट इलेक्ट्रिसिटी में ऐसे ही करना ही होता है, और क्या कर क्या सकते हैं, ऐसे ही करते ही हैं, ऐसे ही करते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी में। करंट इलेक्ट्रिसिटी में ऐसे ही करते ही हैं। इसको करो तो सर ये सर्कल है और इसके ऐसे ऐसे एक वायर जोड़ के Capacitor लगा है। ये पॉइंट अगर बी है तो बेटा ये पॉइंट भी बी होगा, ये पॉइंट भी बी होगा, ये पॉइंट भी बी होगा सेंटर पे, तो चारों तुम्हारे हो जाएंगे पैरेलल में। सी ए बी आएगा बेटा फोर सी। क्लियर है क्या?
सी ए बी आएगा बेटा फोर सी। आओ अब तुम्हें सिमेट्रिक सर्किट हम समझाते हैं। इसको कहते हैं बेटा सिमेट्रिक सर्किट। सर इसमें क्या होता है? इसमें क्या होता है कि जैसा अंदर जाने का रास्ता होता है कुछ उसी तरीके का बाहर जाने का रास्ता होता है। जैसा अंदर जाने का रास्ता होता है उसी तरीके का कुछ बाहर जाने का रास्ता होता है। जैसे मान लो एक Capacitor लगा, ये सी, ये सी, ये सी, ये सी, ये सी, ये सी, ये सी और ये सी, तो इसको कहते हैं हम सिमेट्रिक सर्किट। सर सिमेट्रिक मानने की क्या जरूरत है, क्या हम डायरेक्ट इसको सॉल्व नहीं कर सकते? बेटा आप इसको डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि कितने Capacitor लगे? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। आठ Capacitor में से कोई भी दो Capacitor तुम ढूंढ सकते हो जो सीरीज और पैरेलल में होंगे। कोई भी दो Capacitor तुम ढूंढ सकते हो जो सीरीज और पैरेलल में होंगे? नहीं। तो यहां पे सिमेट्रिक सर्किट का कंसेप्ट ये लगता है कि जैसा अंदर घुसने का रास्ता वैसा ही बाहर निकलने का रास्ता। तो ऐसे जो चार्ज जाएगा, मान लो Q1 और Q2 अंदर घुसा है तो यहां से भी Q2 निकलेगा और यहां से Q1 निकलेगा। तो सर यहां से Q2 गया और यहां से Q2 आ रहा तो इधर भी Q2 जाएगा, मतलब ये शॉर्ट सर्किट हो गया, ये हमारे Capacitor काम के नहीं होंगे। जैसे यहां से Q1 गया, यहां से Q1 आया और यहां पे Q1 पहुंचना है तो Q1 जाएगा तभी तो Q1 पहुंचेगा, तो यहां से Q1 चला जाएगा, मतलब इस Capacitor पे चार्ज एक्युमुलेट नहीं होगा। तो ये तीनों सीरीज में हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे बेटा? क्या हो जाएंगे बेटा? ये तीनों सीरीज में हो जाएंगे C by three और ये हो जाएगा C by three. ए और बी के बीच में ये दोनों parallel, C by three, C by three, two C by three is your correct answer. Two by two C by three is your correct answer. Clear है बेटा? क्लियर है बेटा? चलो फटाफट तुम्हें व्हीट स्टोन ब्रिज का कंसेप्ट समझा दे। व्हीट स्टोन ब्रिज क्या होता है? व्हीट स्टोन ब्रिज क्या होता है? देखो व्हीट स्टोन ब्रिज होता है कि मान लो ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये CAPACITANCE C1, ये C2, ये C3, ये C4, ये C5। If if C1 by C2 का ratio C3 by C4 के रेशियो के बराबर है, then then charge on C5 will be zero. ऐसा क्यों होता है? ऐसा बेटा इसलिए होता है कि अगर C1 by C2 C3 by C4 के बराबर है तो इस पॉइंट और इस पॉइंट का पोटेंशियल बेटा सेम हो जाता है, Vx बराबर Vy। अगर यहां पे यहां पे पोटेंशियल सेम तो Potential Difference जीरो, तो इस पर चार्ज जाएगा ही नहीं, इस पर चार्ज जाएगा ही नहीं। इसका एग्जाम्पल एक हम यहां बना लेते हैं। जैसे मान लो ये Capacitor बनाया हमने, ये Capacitor बनाया हमने, ये Capacitor बनाया हमने। ये है चार माइक्रोफैराड, ये है दो माइक्रोफैराड, ये है तीन माइक्रोफैराड, ये आठ माइक्रोफैराड और ये है चार माइक्रोफैराड। तो बताइए ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट CAPACITANCE कितना होगा, करके दिखाइए। ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट CAPACITANCE कितना होगा, ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट CAPACITANCE कितना होगा। ये ए है और ये बी है, इसके बीच इक्विवेलेंट CAPACITANCE कितना होगा। तो बेटा रेशियो देखो, चार बटा दो दो, आठ बटा चार दो, तो इसमें कोई नहीं जाएगा, तो ये होगा तुम्हारा आठ चौक बत्तीस बटा बारह, <laughs> बत्तीस बटा बारह, और ये होगा चार दूना आठ बटा छः, आठ बटा छः। तो अगर आप बारह एलसीएम लेते हो तो बत्तीस प्लस सोलह तो फोर्टी एट बाई ट्वेल्व। अरे वाह, चार माइक्रोफैराड आएगा क्या? अरे भाई साहब वाह यार, वाह यार, चार माइक्रोफैराड बिल्कुल सही है, चार, मजा आ गया। चलो लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, चलो लास्ट क्वेश्चन है। <clears throat> ये क्या किया भाई, ये क्या किया भाई, रुक रुक रुक, एक पेज का CAPACITANCE बताया नहीं, मैं बताता हूँ। एक सवाल पूछूं, इस सी की वैल्यू बताओ ताकि ये व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा हो। सी की वैल्यू बताओ ताकि ये व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा हो। इस सी की वैल्यू बताओ, इस सी की वैल्यू क्या होगा कि ये व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाए। ये पॉइंट है एक्स और ये पॉइंट को नाम दे देता हूं वाई। सी की वैल्यू बताओ ताकि ये व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा बन जाए। ले सवाल को जोरदार बनाया, बड़ा आसान है, बड़ा आसान है। इस सी की वैल्यू क्या होगा, find C, find C so that circuit between A and B behave as Wheatstone bridge, Wheatstone bridge. A और बी के बीच में इसका बिहेवियर व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा हो। तो देख बेटा देख, ऐसा है कि ये वाई के बाद एक बारह माइक्रोफैराड और ये बारह माइक्रोफैराड सीरीज में, ये दोनों अगर बेटा ये दोनों सीरीज में है तो इस बारह बारह को हटा के यहाँ पे छह लगा सकते हो। चलो देखो, ये छह माइक्रोफैराड, उसके बाद उसके बाद ये बारह, ये छह, ये बारह माइक्रोफैराड और ये तेरा छह माइक्रोफैराड। यहां पे इस बारह बारह को हटा के छह लगा लोगे, सिक्स माइक्रोफैराड, और यहाँ पे तुम बोल रहे हो कि ये सी है। तो थोड़ा समझना कि ए और बी के बीच ये बिल्कुल व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा बन रहा। कैसे, हमें तो दिख ही नहीं रहा। ये वाई और ये एक्स है, ये वाई है और ये अगर तुम एक्स मानते हो तो बेटा देखो, अरे सॉरी सॉरी एक्स नहीं, ये ये एक्स नहीं है, ये एक्स मानते हो तो देखो इसको स्ट्रेच करके एक्स को ऊपर ले जाओ, वाई को नीचे ले जाओ, तो ये तुम्हारा ऐसा बनेगा। ये ए, ये Capacitor लगा ए और एक्स के बीच, देखो ए और एक्स के बीच ये एक्स है, ये Capacitor 12 माइक्रोफैराड का एक्स और वाई के बीच ये वाई है। तो सर ये वाई और ए के बीच, हाँ ये वाई और ए के बीच, सर ये एक्स और बी के बीच लगा है, हाँ ये एक्स और बी के बीच लगा है, और ये हो जाएगा तुम्हारा वाई और बी के बीच। ये ये है तुम्हारा 12, ये है तुम्हारा सी, ये तुम्हारा 6, ये तुम्हारा 6, ये है तुम्हारा 6। तो ऑब्वियस सी बात है ये 6 6 1, तो ये 6 होगा तभी तो आंसर आएगा। सी की वैल्यू 6 माइक्रोफैराड। बोल समझ आया कि नहीं आया? मैंने सी इक्विवेलेंट नहीं पूछा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक था, यहाँ से इसका सवाल बना दिया। थ्री बाई टू गलत है बेटा, थ्री बाई टू गलत है, आंसर आएगा 6। 12 ओम गलत है, कैसे थ्री बाई टू कह रहे हो सक्षम बेटा? थोड़ा सोचो, री रीथिंक करो बेटा, कोई बात नहीं, रीथिंक करो, स्पैम मत करो। सारे बच्चे 6 जवाब दे रहे हैं, तो सीधी बात है 6 ही होगा आंसर, 6 ही होगा आंसर। क्लियर है क्या ये बात? चलो चलो, भन्ना गया एकदम दिमाग, सर दर्द करने लग गया यार, वैसे नहीं करता था, आज कर रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं बेटा, बहुत बढ़िया। चलिए, आपका बहुत बहुत शुभकामनाएँ, thank you. क्या बोलूं, अपने लिए मेहनत कर रहे हो, लेकिन जो मेहनत कर रहे हो बेटा, इतना याद रखना, ये दुनिया गोल है, तुम्हारा किया हुआ मेहनत तुम तक ही आके पहुंचेगा। मुझे वो डेल्टा टी नहीं पता कि तुम्हारा किया गया मेहनत तुम तक कब पहुंचेगा, लेकिन ये मुझे पता है कि तुम्हारा किया हुआ मेहनत, ये दुनिया गोल है, घूम के तुम तक ही पहुंचेगा, कोई और नहीं ले जा सकता। तो बहुत बहुत शुभकामनाएँ, all the best, best of luck, कि आप इतना संघर्ष और मेहनत कर रहे हैं, इसका रिजल्ट आपको जरूर मिले। ठीक है, ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।